अनुचित हो जाता था, इतनी बेतहाशा शेखी पखारता था। वेयांग ने अपना वाइन कप नीचे रखा। भाई फैंग झिंग, शांग कबीले के युवा मास्टर पद के लिए प्रतिस्पर्धा कोई छोटी बात नहीं है। कबीले के एक बुजुर्ग के रूप में मैं इसमें हस्तक्षेप नहीं कर सकता। भाई वेयांग की मदद की कोई जरूरत नहीं है। योजना दो साल पहले ही बनाई जा चुकी थी और ये सब निंग की बदौलत है। Fang Yuan मुस्कुराया। ए तुरंत सभी की निगाहें बाई निंग बिंग पर केंद्रित होगी। ध्यान का केंद्र बनते हुए बाई निंग बिंग ने फिर भी अपनी उदासीन अभिव्यक्ति बरकरार रखी, लेकिन उसके मन में संदेह उठने लगा और वो चुपचाप शाप देने से खुद को नहीं रोक सकी। इससे मेरा क्या लेना देना? निंग बिंग निंग बिंग इतने प्यार से मेरा नाम पुकार रहा है, क्या उसे सच में लगता है कि हमारा रिश्ता इतना अच्छा है? अध्याय 310। तुम बेशर्म बदमाश। देखते ही देखते तीन चार दिन बीत गए। करवी ताकत गु। अध्ययन कक्ष में शांग्याजी ने गु को अपने हाथ में पकड़ रखा था। उसकी भौहें सिलवटों में मुड़ी हुई थीं, क्योंकि उसके अंदर एक जबरदस्त इच्छा थी हाइफन इस गु कीड़े को कुचलकर मार डालने की, लेकिन उसे खुद पर काबू रखना था। इस करवी ताकत गु ने उसे आठ सौ दस हजार आदिम पत्थरों की कीमत चुकाई। अगर उसने इसे कुचल दिया तो उसका दिल दुख जाएगा। जब भी वो इस गु को देखता, शांग्याजी को बेहद निराशा महसूस होती। उसे ये भ्रम था कि करवी ताकत गु चुपचाप उसका मजाक उड़ा रही थी, उसे हर पल उसकी मूर्खता की याद दिला रही थी। कुछ दिन पहले नीलामी में Fang Yuan ने सबके सामने उन्हें धोखा दिया था। अभी वो हंसी का पात्र था। यहाँ तक कि उनके आसपास के कुटुंबियों ने भी उनसे मिलने से इनकार कर दिया। कोई बात नहीं अगर वो मूर्ख था, लेकिन वो शांग कबीले का युवा मास्टर था। इस तरह के कृत्य ने पूरे शांग कबीले को शर्मसार कर दिया। शांग कबीले के युवा मास्टर के रूप में शांग्याजी की हर गतिविधि शांग कबीले का प्रतिनिधित्व करती थी और उसकी छवि रखती थी। नीलामी में उनका प्रदर्शन न केवल उनके लिए अपमानजनक था, बल्कि उनके शांगकुल के लोगों के गौरव और गौरव को भी मिट्टी में मिला दिया। जहां तक शांग्यान फी का सवाल है, उन्होंने इस मामले के संबंध में एक शब्द भी नहीं कहा, लेकिन इससे शांग्याजी को और भी अधिक असहज महसूस हुआ। नहीं, मुझे अपनी प्रतिष्ठा बचानी होगी। मुझे ये सुनिश्चित करना होगा कि पिता मुझे एक अलग नजरिए से देखें। मुझे मेरे बारे में अपने कुलजनों की धारणा बदलनी होगी। शांग्याजी ने अपने दांत पीसते हुए अपने दिल में निर्णय लिया। Fang झिंग, तुमने मेरा विरोध करने की हिम्मत की और मुझे मूर्ख की तरह खेला। मैं सुनिश्चित करूंगा कि तुम एक भयानक कीमत चुकाओगे। जब वो हेनरी फैंग से निपटने के तरीकों के बारे में सोच रहा था तो उसकी आंखें एक गहरी भयावह चमक से चमक उठी, टिमटिमा रही थीं। इस मामले के बाद हेनरी फैंग के प्रति उसकी नफरत चरम सीमा पर पहुंच गई थी। ये नफरत उसकी आत्मा में घुस गई थी।
युवा मास्टर, युवा मास्टर, परेशानी है। इसी समय एक वफादार नौकर अध्ययन कक्ष के सामने चिल्लाता हुआ आया। तुम इतने उन्मत्त क्यों हो? क्या यही उचित मर्यादा है? यहाँ आओ। शांग्याजी ने नाखुश होकर डांटा। कमरे का दरवाजा धक्का देकर खुला गया। जैसे ही नौकर फर्श पर घुटनों के बल बैठा, उसका चेहरा भय से लाल हो गया। युवा मालिक, परेशानी है। चारों ओर एक अफवाह चल रही है, ये पूरे शांग कबीले शहर में फैल गई है। ये कहता है कि आप और फैंग झिंग ने एक बार लेरी एनयू के लिए प्रतिस्पर्धा की थी, लेकिन आप उससे हार गए। इसके परिणामस्वरूप आप दोनों के बीच मनमुटाव पैदा हो गया। इस प्रकार आपको फैंग झिंग के साथ परेशानी का सामना करना पड़ा। लेरी एन यू, वो किन्यान वेश्यालय की वेश्या, वो क्या बकवास है? शांग्याजी ने तिरस्कार पूर्वक हंसते हुए अपने होंठ सिकोड़ लिए, लेकिन नौकर ने जारी रखा। वे ये भी कह रहे हैं, वार्षिक मूल्यांकन पास करने के लिए आपने फैंग झिंग के साथ एक गुप्त सौदा किया था और और फर्जी खाते बनाए। क्या? शांग्याजी ने ये सुना और चिल्लाया। उसकी अभिव्यक्ति बदल गई। वो अपनी सीट से उछल पड़ा, जिससे उसकी मेज पर रखा ब्रश और स्याही कंपन होकर गिर गए। नौकर ने सावधानी से लेकिन उत्सुकता से जारी रखा। युवा मास्टर, अफवाह इतनी विस्तृत है, उनके पास लेन देन का समय भी है और खाते की सटीक राशि प्रसारित की जाती है। ऐसा लगता है कि कबीले के आंतरिक मामलों के हॉल को सतर्क कर दिया गया है और वह मामले की जांच के लिए गुमास्टर्स को यहाँ भेजा जा रहा है। हुए शांग्याजी अवाक रह गया, मानो उसके मस्तिष्क पर बिजली गिर गई हो। उस पल उसका चेहरा पीला पड़ गया, जैसे उसके शरीर से खून बह गया हो। उसका दिल तेजी से धड़कने लगा, उसका शरीर नरम हो गया और वो लगभग जमीन पर गिर पड़ा। उसने स्टडी टेबल को कमजोर तरीके से पकड़कर खुद को खड़ा कर लिया। ये प्रभाव बहुत तेज, बहुत भारी, बहुत अचानक था। मैं समाप्त हो गया हूँ, पूर्णतया समाप्त हो गया हूँ। फर्जी हिसाब किताब का मामला उजागर होते ही मैं युवा मास्टर का पद खो दूंगा। ये कुल के नियमों का उल्लंघन है, यहाँ तक कि माँ भी मेरी रक्षा नहीं कर सकती। पिता से भीख मांगने का कोई मतलब नहीं है। एक बार जब मैं ये पद खो देता हूँ तो अनगिनत लोग मुझे निगलने की प्रतीक्षा कर रहे होते हैं। जैसे ही संकट आया, शांग्याजी बेहद भयभीत हो गई और घबराहट की स्थिति में आ गई। ऐसी खबरें कैसे प्रसारित हो सकती हैं? सौदे के दौरान मैं पूरी तरह सावधान था। फैंग झिंग के अलावा किसी अन्य व्यक्ति को इसकी जानकारी नहीं थी। असंभव, ये असंभव है।
शांग्याजी ने मन ही मन बुदबुदाया क्योंकि उसकी अभिव्यक्ति अचंभित थी। वो अभी भी बहुत छोटा था, उसे प्रशिक्षित करने के लिए कोई जीवन घातक खतरा नहीं था। हालांकि उसने दो साल तक दुकानें संभाली और उसके पास अच्छे प्रबंधन कौशल थे, लेकिन उसने केवल सतही तौर पर काम किया। एक बार जब कोई समस्या आ जाती है तो वो हैरान और असहाय हो जाता है। नानके उद्यान, झील के बीच में मंडप। हल्की हवाएं चली, जिससे झील की सतह पर छोटी छोटी लहरें बनने लगीं। झील बड़ी नहीं थी, किनारे चट्टानी पत्थरों को जमाकर बनाए गए थे। झील की सतह पर बड़े बड़े कमल के पत्ते थे, जो एक श्रृंखला की तरह एक दूसरे से जुड़े हुए थे। गुलाबी सफेद फूल की कली अभी तक नहीं खुली थी। गोल्ड और ऑरेंज कार्प पानी में तैरते रहे, कभी कभी सतह पर आ गए। मंडप ईंटों से बना था और इसमें रंगीन छत और लाल खंभे थे। ये स्पष्ट रूप से सावधानी पूर्वक डिजाइन किया गया था। मंडप में शतरंज की बिसात बिछी हुई थी और दो युवक खेल रहे थे। एक युवक ने काले कपड़े पहने थे, उसकी आंखें रसातल की तरह काली थीं। दूसरी महिला सफेद कपड़े पहने हुए थी, जिसके चांदी के बाल और नीली आंखें थीं, जिसमें ठंडी अभिव्यक्ति दिख रही थी। ये Fang Yuan और बाई निंग बिंग थे। बाई निंग बिंग ने बाहर झील की ओर देखने से पहले कुछ देर खेला। ये शांग्याजी वास्तव में बेवकूफ है, उसकी प्रतिक्रिया की गति बहुत धीमी है। मैंने बहुत पहले ही अफवाह फैला दी थी, वो अभी तक यहाँ क्यों नहीं आया? कोई चिंता नहीं, मैंने गार्ड को निर्देश दे दिया है कि उसे अंदर जाने दें, वो आ जाएगा। Fang Yuan मुस्कुराए, उन्होंने स्थिति पर नियंत्रण होने का आत्मविश्वास दिखाया। घबराने के बाद शांग्याजी का निश्चित रूप से Fang Yuan पर संदेह होगा। इस प्रकार वो आएगा और स्थिति की जांच करेगा, भले ही उसे कोई संदेह न हो। वो शांग कबीले द्वारा इस जांच से बचने के लिए, उसे कवर करने के लिए हेनरी फैंग को समझाने आएगा। बाई निंग बिंग ने अपनी आंखें मूंद लीं, आह भरते हुए कहा, Fang Yuan, मैं वास्तव में प्रभावित हूँ। आप वास्तव में जहर प्रतिज्ञा गो में इस कोट खामियों कोट का फायदा उठाने में कामयाब रहे। आपने दो साल पहले इसकी योजना बनाई थी, है ना? बस इंतजार करना और सहन करना जब तक इस जाल को सक्रिय करने का समय नहीं आ गया। Fang Yuan मुस्कुराया, अपना शतरंज का टुकड़ा खेलते हुए उसने उत्तर दिया, शांग्याजी एक छोटा आदमी है, वो निश्चित रूप से बदला लेगा। मैं इस तरह की धमकी क्यों छोड़ूंगा? मैंने पहले इसका उपयोग नहीं किया था क्योंकि शांगशिनसी अभी आया था। शांग कबीले की कोई नींव नहीं थी शांग्याजी के साथ, और शांगशिनसी आई आता है जो हम दोनों के लिए फायदेमंद है। बाई निंग बिंग अब कुछ नहीं बोली, लेकिन उसकी आंखें नीली रोशनी से चमक रही थीं। उसके दिल में ठंडक महसूस हुई।
Fang Yuan की योजनाएं एक के बाद एक आती गईं, बारीकी से जुड़ी हुई। एक बार जब कोई व्यक्ति इसमें एक कदम रखता है तो ये रेत में फंसने फंसने और असहाय होने जैसा होता है। सबसे चौंकाने वाली बात यह थी कि उन्होंने इस स्थिति की भविष्यवाणी करने के बाद दो साल पहले इसकी योजना बनाई थी। ऐसी दूरदर्शिता जिसने लोगों को झकझोर कर रख दिया। शांग्याजी उसके साथ दुश्मन बनकर मौत से मुकाबला कर रहा था। Fang झिंग, तुम कहाँ हो? अभी यहाँ से निकल जाओ। आखिरकार शांग्याजी की उग्र चीखें आईं। झील पर मंडप बिल्कुल भी छिपा हुआ नहीं था। शांग्याजी को दरबान द्वारा सूचित किए जाने के बाद उसने तुरंत फैंग और बाई को ढूंढ लिया। Fang झिंग, तुम्हें अभी भी शतरंज खेलने का मूड है? क्या तुम्हें पता है कि अफवाहें कितनी दूर तक फैल चुकी हैं? मुझे बताओ, क्या ये सब तुमने किया था? शांग्याजी पवेलियन में आया और Fang Yuan की ओर इशारा करते हुए गुस्से से चिल्लाया। Fang Yuan ने स्पष्ट रूप से बोलते हुए अपना शरीर घुमाया। अगर ये मेरे द्वारा किया गया होता तो क्या मैं जीवित होता? शांग्याजी, मुझे विश्वास नहीं हो रहा है कि आप मूर्ख और मूर्ख होते जा रहे हैं। क्या आप भूल गए कि हमने जहर प्रतिज्ञा का उपयोग एक साथ किया था? शांग्याजी ने गुराया, उसका गुस्सा थोड़ा कम हो गया। हेनरी फैंग सही था, अगर वो अपराधी होता तो वो पहले ही मर चुका होता। अब जब वो वहां सुरक्षित और स्वस्थ बैठा था तो इसका मतलब ये था कि अफवाहें उसकी वजह से नहीं थीं। लेकिन हेनरी फैंग के अगले वाक्य ने उसे गुस्से में डाल दिया। हालांकि मैंने अफवाह नहीं फैलाई, मेरे साथी बाई निंग बिंग ने बनाई। शांग्याजी स्तब्ध रह गया, उसका शांत चेहरा चमकदार लाल हो गया, जैसे कोई उल्का वातावरण में प्रवेश कर रहा हो। उसके हृदय में तीव्र क्रोध उत्पन्न हो गया। ये तुम ही थे, ये तुमने ही किया था। कुतिया, मैं तुम्हें मारने जा रहा हूँ। वो चिल्लाया, उसकी आंखें गुस्से से लाल होगी। उसने बाई निंग को घूर कर देखा जैसे वो उसे निगल जाएगा। उसकी आभा उन्मत्त थी, जैसे कोई तेंदुआ या भेड़िया अपने शिकार पर हमला करने की कोशिश कर रहा हो। ओह, तुम यहाँ हमला करना चाहते हो? मुझ पर हमला करो। बाई निंग धीरे से उठ खड़ी हुई, उसका बिल्कुल आश्चर्यजनक चेहरा बर्फ की तरह ठंडा था, क्योंकि उसके बर्फीले स्वर में तीव्र तिरस्कार था। मैं रैंक तीन शिखर चरण में हूँ, मैंने युद्ध चरण में एक भी लड़ाई नहीं हारी है और मेरे पास बैगनी कांटा है। तो कन, क्या तुम सचमुच मेरे साथ मृत्यु तक लड़ना चाहते हो? शांग्याजी के चेहरे की मांसपेशियां हिल गईं। उसने अपने दांत पीस लिए, उसकी आंखें आग से जलने लगीं और उसने बाई निंग बिंग को घूर कर देखा। आखिर में उसने हमला नहीं किया।
वो रैंक तीन के ऊपरी स्तर पर था और अपने पूरे जीवन एक आइवरी टावर में रहा, वो बाई निंग बिंग का मुकाबला नहीं कर सकता था। उसी समय बाई निंग बिंग के पास बैगनी कांटा टोकन था जो शांगयान फई ने उन्हें व्यक्तिगत रूप से दिया था। फैंग झिंग, आप अपने शब्दों से पीछे हट गए, आप एक दर्दनाक मौत मरेंगे। उसे हमारे सौदे के बारे में कैसे पता चला? रुको नहीं, आप अपने शब्दों से पीछे हट गए, आप अभी भी जीवित क्यों हैं? क्या आपको इसे निष्क्रिय करने का कोई तरीका मिला? जहर व्रत गुण। शांग्याजी ने अनिश्चितता महसूस करते हुए Fang Yuan की ओर देखा। नहीं हाइफन नहीं। Fang Yuan ने अपना सिर हिलाया। जहर प्रतिज्ञा थी हाइफन आप और मैं इसे गुप्त रखेंगे और हम कुछ किसी अनजान तीसरे पक्ष को जानकारी नहीं दे सकते। कोट लेकिन जहर प्रतिज्ञा गु का उपयोग करने से पहले मैंने पहले ही बाई निंग बिंग को बता दिया था। इस मामले में वो एक कुछ जानने वाली तीसरी पार्टी को थी। ये अफवाह मेरे द्वारा भी नहीं फैलाई गई थी। इस प्रकार मैंने जहर प्रतिज्ञा का उल्लंघन नहीं किया। शांग्याजी ने स्तब्ध भाव दिखाते हुए अपना मुंह चौड़ा किया। अब जब Fang Yuan ने इसका उल्लेख किया तो प्रतिज्ञा वास्तव में इस प्रकार थी। तो फिर उन्होंने उस समय इस खामी का पता क्यों नहीं लगाया? एक, अपनी मानसिकता के कारण उन्होंने नहीं सोचा था कि Fang Yuan इस मुद्दे पर चर्चा करने से पहले बाई निंग बिंग को बताएंगे। किसी अनजान तीसरे पक्ष को जानकारी नहीं दे सकते कोट। बस इस वाक्य को देखने से कोई दिक्कत नहीं हुई। दूसरा कारण ये था कि वो वही था जिसने जहर प्रतिज्ञा गु के प्रयोग की शुरुआत की थी। Fang Yuan बिना तैयारी के लग रहा था और सतर्क हो गया था, लेकिन वास्तव में उसने बहुत पहले ही इसकी भविष्यवाणी कर दी थी और वो सिर्फ शांग्याजी की इंद्रियों को शून्य करने की कोशिश कर रहा था। तीसरा, शांग्याजी एक युवा मास्टर के रूप में बने रहना चाहता था और उसके पास कोई अन्य रास्ता नहीं था। वो चिंतित था और चूंकि व्रत पढ़ना अत्यंत कष्टकारी था, इसलिए वो ठीक से सोच भी नहीं पा रहा था। लेकिन अब जब उसे पता चला तब तक बहुत देर हो चुकी थी। फैंग झिंग, तुम बेशर्म बदमाश, तुमने मुझे धोखा देने और मुझे इस तरह धोखा देने की हिम्मत की। तुम एक घृणित बदमाश हो, बहुत ही घृणित और बेशर्म। अध्याय तीन सौ ग्यारह। दरअसल मैं एक दयालु व्यक्ति हूँ। शांग्याजी ने बुरी तरह से सांस ली। जितना अधिक उसने Fang Yuan को डांटा, उतना ही उसे गुस्सा आया। आह! वो चिल्लाया, अब अपने गुस्से को दबा नहीं सका और पत्थर की मेज को पलट दिया। शतरंज के मोहरे उड़ गए और टेबल लगभग हेनरी फैंग के पैर पर लगी, लेकिन वो समय रहते चकमा दे गया। शांग्याजी तीन कदम पीछे चला गया, उसका सिर चकरा गया और उसकी नाक से खून के दो निशान बह निकले। शांग्याजी, मैं तुम्हें शांत होने की सलाह दूंगा। विष प्रतिज्ञा में कहा गया है कि तुम मुझे नुकसान नहीं पहुंचा सकते।
बचने के लिए मुझे धन्यवाद, अगर पत्थर की मज मेरे पैर पर लगी तो तुम्हारी चोटें अधिक गंभीर होंगी। हेनरी फैंग हल्के से हंसे। आह, फैंग झिंग, मैं तुम्हें टुकड़े टुकड़े कर दूंगा। मैं तुम्हारी नसें उखाड़ देना चाहता हूँ, तुम्हारी जिंदा खाल उतार देना चाहता हूँ और तुम्हारे खून की हर बूंद और मांस के टुकड़े को निगल जाना चाहता हूँ। युआन फैंग की मुस्कान चौड़ी हो गई। बाई निंग बिंग ने भौहें चढ़ाई। शांग्याजे, बेहतर होगा कि तुम चुप रहो, यदि नहीं तो मैं तुम्हें बलपूर्वक बाहर निकाल दूंगी। अब तुम एक शांग कबीले के युवा मास्टर हो, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि तुम लंबे समय तक एक ही बने रहोगे। अब आपका काम खत्म हो गया है। आंतरिक मामलों के हॉल ने जांच शुरू कर दी है। आपके पास यहाँ अधिक दिन नहीं बचे हैं। उसके शब्द शांग्याजी पर ठंडे पानी की बाल्टी की तरह थे। ये सही है, वो अपना युवा मास्टर पद खोने जा रहा था। उनकी स्थिति बचाना महत्वपूर्ण बात थी, लेकिन वो इसे कैसे बचा सकता था? जिसने भी परेशानी शुरू की उसे खत्म करनी चाहिए, उसे स्रोत को देखना होगा। वो अपनी बेगुनाही की घोषणा करने और फर्जी लेखांकन के किसी भी कृत्य से इनकार करने के लिए केवल हेनरी फैंग के साथ सहयोग कर सकता था। वास्तव में नानके उद्यान में आने का उनका मूल इरादा हेनरी फैंग को उनके साथ मिलीभगत करने के लिए ढूंढना था। शांग्याजी ने इसके बारे में सोचते ही अपने दिल में एक घृणित बीमारी महसूस की। ये दो बदमाश मेरी स्थिति के लिए दोषी हैं। मैं उनका मांस खाना चाहता हूं और उनका खून पीना चाहता हूं, लेकिन अब मुझे उनसे मेरे साथ सहयोग करने के लिए विनती करनी होगी। शांग्याजी इस तरह के अंत को स्वीकार नहीं कर सका, उसका दिल इसे स्वीकार नहीं कर सका। Fang Yuan ने उसकी अभिव्यक्ति देखी और शांग्याजी को उथल-पुथल में देखा। इस प्रकार उसने कहा, शांग्याजी, मैं वास्तव में एक दयालु व्यक्ति हूँ। मैं हमेशा दयालुता का बदला कृतज्ञता के साथ और घृणा का बदला बदला के साथ देता हूँ। यदि आपको मुझसे कई बार परेशानी नहीं हुई, कई बार गुप्त रूप से मेरे लिए परेशानी खड़ी की, यहाँ तक कि नीलामी में मुझसे कड़वी ताकत गु को छीनने की हद तक भी गए, मुझे आपके साथ परेशानी क्यों होगी? मैं स्वीकार करता हूँ, इस प्रतिज्ञा में कुछ खामियां थीं, लेकिन शांग कबीले शहर में आए मुझे दो साल हो गए हैं। क्या आपने मुझे इसका उपयोग करते देखा है? यदि आप नहीं होते जो अति कर देते, तो हम ऐसी स्थिति में क्यों पहुंचते? ये सभी समस्याएं अकेले ही आपके कारण उत्पन्न हुई। मैंने गार्डों से कहा कि वे आपको अंदर आने दें क्योंकि मैं चाहता हूं कि आप जाने हाइफन आपका शांग कबीला मजबूत है और मैं इसे अपमानित नहीं कर सकता, लेकिन आप सिर्फ एक युवा मास्टर हैं। मैं तुम्हारे खिलाफ जाने से नहीं डरता। छोड़ो, मैं तुम्हारा जीवन कठिन नहीं बनाना चाहता। उन्हें बेहतर ढंग से पकड़ने के लिए लगाम ढीली करना।
क्या सुंदर शब्द हैं। बाई निंग बिंग ने Fang Yuan पर नजर डाली, उसकी आंखों में एक ठंडा उपहास झलक रहा था। लेकिन शांग्याजी ने नहीं छोड़ा। वो लकड़ी के खंबे की तरह निश्चल वहीं खड़ा रहा। उसकी अभिव्यक्ति लगातार बदल रही थी, बारी बारी से पीली और हरी हो रही थी। कभी कभी वो क्रूर दिखता था, जबकि कभी कभी वो गहरी सोच में डूब जाता था। कुछ ही देर में उसका माथा पसीने से भर गया, क्योंकि जाहिर तौर पर वो खुद के साथ बड़े संघर्ष में पड़ गया था। Fang Yuan के शब्दों से शांग्याजी को एहसास हुआ कि उनका रिश्ता अभी तक सबसे खराब स्थिति में नहीं पहुंचा है, स्थिति को बचाने का मौका था। इसने उसे ये भी याद दिलाया कि गु की कड़वी ताकत ही इसका कारण थी। अपनी युवा मास्टर स्थिति की रक्षा के लिए मुझे ये सुनिश्चित करना होगा कि फैंग झिंग मेरे साथ सहयोग करें। सहयोग करें। शांग्याजी ने कड़वी ताकत गु के बारे में सोचते हुए अपने दांत पीस लिए। क्या मैं सचमुच इसे उसे दे दूं? मैंने इस पर आठ सौ दस हजार खर्च किए। अगर मैं इसे उन्हें दे दूं तो दूसरे मेरे बारे में क्या सोचेंगे? हो सकता है कि वे हंसी में उड़ा दें। लेकिन अगर मैं ऐसा नहीं करूंगा तो मैं अपनी ईमानदारी कैसे दिखाऊंगा? मैं हमारे रिश्ते को कैसे बचा सकता हूँ? मैं क्रोधित हूँ। अंत में मैंने गु को सिर्फ उसके लिए खरीदा। ये मेरे जीवन का सबसे बड़ा अपमान है। फैंग झिंग की वजह से मैंने एक कड़वी ताकत वाले गु को खरीदने के लिए आठ सौ दस हजार खर्च किए, जिससे हर कोई मेरा मजाक उड़ा रहा था। अब मुझे गु को उसे सौंपना होगा। क्या ये सिर्फ दयनीय नहीं है? नहीं, गु की कड़वी ताकत मुद्दा नहीं है। जो महत्वपूर्ण है वो मेरी युवा मास्टर स्थिति की रक्षा करना है। इसके बिना मैं कुछ भी नहीं हूँ, मेरे पास कुछ भी नहीं होगा। थोड़े समय में शांग्याजी ने अपने विकल्पों पर विचार किया। वो तब तक सोचता रहा जब तक कि उसके कान गूंजने नहीं लगे। हेनरी फैंग को पता था कि ये समय आ गया है जब उसने वो पीला चेहरा, स्तब्ध रूप और झूलता हुआ शरीर देखा। शांग्याजी, हमने तुम्हें जाने के लिए कहा था, तुम अभी भी यहाँ क्यों हो? इसे भूल जाओ, तुम दयनीय आत्मा, मैं तुम्हें धमकाना नहीं चाहता। चलो बाई निंग बिंग, मैंने सुना है कि जुकाई बेई और यानटू लड़ रहे हैं। आज युद्ध के चरण में अगर हम युद्ध के मंच पर हावी होना चाहते हैं तो हमें उनसे लड़ना होगा। ये उनके बारे में जानने का एक अच्छा अवसर है। Fang Yuan ने बाई निंग बिंग की ओर एक संकेत भेजा। बाई निंग बिंग खड़ी हो गई और जाने का नाटक करने लगी। जैसे ही वो दो कदम चली, शांग्याजी बोली, कृपया यहीं रहें। उसकी आवाज कर्कश थी। जैसे ही वो बोला, उसने कड़वी ताकत गु को बुलाया और कांपते हाथों से उसे पकड़ लिया। फैंग झिंग, पहले ये मेरी गलती थी। माफी के तौर पर ये गु की कड़वी ताकत है। जैसे ही उसने ये कहा, शांग्याजी को बेहद अनिच्छा महसूस हुई, लेकिन जैसे जैसे वो बोलता गया उसे इसकी आदत हो गई और अंत में शांग्याजी को लगा कि उसके कंधों से भारी बोझ उतर गया है। ये कड़वी ताकत है गु। बाई निंग बिंग ने एक नजर डालते हुए अपने कदम रोक दिए।
ये कड़वी ताकत गो एक ब्रिंग की तरह थी। छोटा शरीर और बड़ा शरीर, इसका शरीर अंडाकार और हथेली के आकार का था। इसका शरीर पीला भूरा था और इसकी सतह समान थी, क्योंकि इसकी पीठ पर गांठें उगाई थीं। जैसा कि अपेक्षित था, उसने कड़वी ताकत गु को सौंप दी। हेनरी फैंग अब बहुत खुश होगा, है ना? बाई निंग बिंग ने अपने दिल में आह भरी। मानव व्यवहार पर हेनरी फैंग की समझ उसके स्तर से कहीं अधिक थी। Fang Yuan जोर से हंसे, लेकिन कहा, शांग्याजे, मुझे पता है कि आपका क्या मतलब है, लेकिन क्या आपको लगता है कि मैं कड़वी ताकत गु के बिना जीवित नहीं रह सकता? हालांकि इसे परिष्कृत करना कठिन है, अगर मैं दृढ़ रहा तो अंततः मैं इसे प्राप्त कर लूंगा। क्या आपको लगता है कि जब आपका मन हो तो आप मेरे लिए समस्याएं खड़ी कर सकते हैं, फिर जब आपको जरूरत हो तब मेल मिलाप कर सकते हैं? जब आपका मन हो तब लड़ सकते हैं, जब आपका मन हो तब शांति बना सकते हैं। क्या ये दुनिया इतनी आसान जगह है? झेंग, मेरी अपनी गरिमा है, क्या तुम मुझे अपमानित करने की कोशिश कर रहे हो? आप गलती कर रहे हैं, शांग्याजी ने तुरंत समझाया। हेनरी फैग ने खड़ा डालिया। शांग्याजी ने उत्सुकता से विस्तार से बताया, मैं शांग्याजी कसम खाता हूँ, आज से मैं तुम्हारे लिए समस्याएं पैदा नहीं करूंगा। हम दोनों अच्छे गठबंधन साथी बन सकते हैं। आपस में लड़ने से केवल बाहरी लोगों का मनोरंजन होगा। कड़वी ताकत के अलावा मैं अन्य मुआवजे दे सकता हूँ। प्राचीन पत्थर, गुकीरे, गुशोधन सामग्री, मैं दुकानों का प्रभारी हूँ, मैं उन्हें तुम्हें दे सकता हूँ। क्या ऐसा है? हेनरी फैंग की अभिव्यक्ति शांत हो गई। शांग्याजी ने आग्रह करना जारी रखा। बाई निंग बिंग एक बाहरी व्यक्ति बन गई और अवाक होकर ये देख रही थी। शांग्याजी ने न केवल कड़वी ताकत गु को बाहर निकाला और Fang Yuan से इसे लेने की भीख मांगी, बल्कि अन्य सामग्रियों की भरपाई भी करनी पड़ी। लेकिन वो जानती थी कि वो सिर्फ इस संकट से उबरने की कोशिश कर रहा था। शांग्याजी एक छोटा आदमी था, वो भविष्य में निश्चित रूप से बदला लेगा। मैं कड़वी ताकत बनाए रखूंगा, मुझे इसके बारे में सोचने के लिए समय चाहिए। आखिरकार Fang Yuan ने कोई निर्णय नहीं लिया, लेकिन शांग्याजी को खुश करने के लिए ये काफी था। उसने सोचा कि Fang Yuan बहुत घमंडी था और अधिक मुआवजे की मांग करने के लिए स्थिति का उपयोग करने की कोशिश कर रहा था। मैं उन सभी से सहमत हूँ, भविष्य में मैं ये सुनिश्चित करूंगा कि तुम भयानक रूप से मरो। शांग्याजी के मन में बुरे विचार प्रकट हुए, क्योंकि वो और भी अधिक ईमानदारी से मुस्कुराया। भाई फैंग झिंग, मैं बहुत ईमानदार हूँ। कृपया विचार करने में ज्यादा समय न लगाएं। आंतरिक मामलों के हॉल की जांच इन कुछ दिनों में होगी।
युवा मास्टर पद के बिना मैं आपको मुआवजा नहीं दे पाऊंगा। हेनरी फैग ने सिर हिलाया, अब बात नहीं कर रहा हूँ। शांग्याजी बेहतर मूड में चला गया। जैसे ही Fang Yuan ने उसे पीछे से देखा, उसने बाई निंग से कहा, ठीक है, आप पहले से ही आंतरिक मामलों के हॉल में मामले की रिपोर्ट कर सकते हैं। बाई निंग बिंग ने ये सोचते हुए सिर हिलाया, आज रात मुझे वापस जाना चाहिए और Fang Yuan के साथ की गई प्रतिज्ञा को शब्द दर शब्द दोबारा पढ़ना चाहिए। कुछ दिनों के बाद स्टडी रूम में एक आह गूंज रही थी। शांगयान फे ने बिना किसी भाव के अपने कागजात नीचे रख दिए। सामग्री आंतरिक मामलों के हॉल से भेजी गई थी, जिसमें शांग्याजी का नकली लेखांकन मामला शामिल था। ऐसी बात छुप कर करना ही ठीक था, लेकिन एक बार उजागर होने के बाद कबीला इसे कैसे बर्दाश्त कर सकता था? शांग्याजे शांगयान फेई का दूसरा बेटा था। पहले आह एक पिता की अपने बेटे के प्रति निराशा थी। उसके युवा स्वामी का दर्जा रद्द करें और उसे गुलाम पकड़ने वाले समूह में शामिल होने के लिए दंडित करें। उसे तीन साल तक यहाँ वापस नहीं आना होगा। शांगयान फई ने अपना ब्रश उठाया और शांग्याजी के लिए सजा लिखी। वो शांग कबीले का नेता है, इस पहचान के कारण उसे पूरे कबीले का प्रतिनिधित्व करना पड़ा। उनके प्रत्येक कार्य और शब्द का सार्थक परिणाम होता था। फैंग झिंग, बाई निंग बिंग। शांगयान फी की आंखें तेज रोशनी से चमक रही थीं। शांग्याजी का मामला सुलझने के बाद भी ये मामला खत्म नहीं हुआ। शांग्याजी शांग कबीले का एक युवा मास्टर था, लेकिन दो युवा बाहरी लोगों ने उसकी साजिश रची थी। ये शांग कबीले का सम्मान नहीं कर रहा था और वो शांगयान थी। हम फ शांग्याजी आखिरकार मेरा दूसरा बेटा है। क्या मेरा बेटा ऐसा है जिसके साथ आप लोग खिलवाड़ कर सकते हैं? हालांकि फैंग और बाई ने एक बार शांगशिनसी को बचाया था, परिवार अभी भी परिवार था। शांगयान फी के दिल में उसकी रक्तरेखा करीब थी। इस प्रकार उसने इच्छा की। एक चमकदार लाल कागज की क्रेन गुड़ गई। अपने बेटे के खिलाफ साजिश रचते हुए उसके पिता के रूप में मुझे उससे बदला लेना होगा। ये तुम दोनों के लिए सजा है, लेकिन ये एक परीक्षा भी है। शांगयान फई बुदबुदाया। पेपर क्रेन गु की गति बेहद तेज थी, जो एक गुप्त कमरे में प्रवेश कर रही थी। कबीले के नेता ने एक पत्र भेजा है। कबीले के नेता चाहते हैं कि हम फैंग झिंग और बाई निंग बिंग को जबरदस्ती चुनौती दें। गुप्त कमरे में दो लोग थे। एक मीनार की तरह ऊंचा था, दूसरा माचिस की तीली की तरह पतला था। दोनों निःशब्द इस पत्र और एक दूसरे को देखते रहे। ये रैंक चार गु मास्टर सजोकाई बे और यान टू थे। क्या उनमें मतभेद नहीं थे?
यदि बाहरी लोग उन्हें शांति से एक साथ बैठे मुद्दों पर चर्चा करते हुए देखते तो उनके होश उड़ जाते। वे दोनों प्रारंभिक चरण में चौथे स्थान पर थे, एक दूसरे के खिलाफ प्रतिस्पर्धा करते हुए युद्ध चरण पर हावी रहे। उन दोनों ने शपथ ली कि जब तक वे एक दूसरे को हरा नहीं देंगे, वे युद्ध मंच नहीं छोड़ेंगे। लेकिन सच्चाई ये है कि वे शांगयान फे के गुप्त मोहरे थे। शांग कबीले के नियम थे, कोई भी गुप्त मास्टर जो युद्ध के चरण पर हावी हो जाता है और वे यांग के स्तर तक पहुंच जाता है, उसे शांग कबीले में एक बाहरी कबीले के बुजुर्ग के रूप में पदोन्नत किया जाएगा। जो काई बेई और यान टू युद्ध के चरण को नियंत्रित करने के शांगयान फी के तरीके थे। अध्याय 312। रैंक थ्री पीक स्टेज। एक बार फिर नानके उद्यान गुप्त कक्ष। कमरा अंधेरे से ढका हुआ था। प्रकाश का एकमात्र स्रोत तारों की रोशनी की एक पतली किरण थी जो कमरे के केंद्र की ओर पानी की तरह बह रही थी। केंद्र में Fang Yuan और बाई निंग बिंग मैट पर क्रॉस लेकर के बैठे थे। बाई निंग बिंग की हथेलियां Fang Yuan की पीठ पर रखी गई थीं। वो रैंक तीन peak stage snow silver primeval essence को Fang Yuan में स्थानांतरित कर रही थी। गुप्त कक्ष में बिल्कुल सन्नाटा था। हालांकि हेनरी फैंग के दिल में लहरें उठती रहीं। गड़गड़ाहट। एक बार पीला चांदी का झरना हाइफन ठंडा और राजसी हाइफन उसके छिद्र से हेनरी फैंग के प्राचीन समुद्र में गिर रहा था। ये rank three peak stage snow silver primal सार था जो हदी मानसिकता गु के माध्यम से चला गया था। रैंक तीन गु मास्टर सा प्राइमल सार चांदी था। प्रारंभिक चरण में प्राइमल सार में केवल चांदी के रंग की एक पतली परत होती थी, इसलिए इसे हल्के चांदी के प्राइमल सार कहा जाता था। मध्य चरण में अलग-अलग मात्रा में चांदी का रंग था, कुछ को बहुत अधिक और कुछ को थोड़ा, इस प्रकार ब्लॉसम सिल्वर प्राइमल सार कहा जाता था। ऊपरी चरण का आदिम सार चमकीला चांदी था, इस प्रकार इसे चमकीला चांदी का आदिम सार कहा गया। शिखर चरण प्राइमल सार बर्फ सफेद चांदी एक शानदार दृश्य था और बर्फ चांदी आदिम सार कहा जाता था। अभी Fang Yuan प्राथमिक बल के रूप में स्नो सिल्वर प्राइमल एसेंस और पूरक के रूप में ब्लॉसम सिल्वर प्राइमल एसेंस का उपयोग कर रहा था। उसके नियंत्रण में उन्होंने बढ़ती लहरें बनाई और छिद्र की दीवारों को लगातार साफ किया। छिद्र जो मूल रूप से एक पानी की झिल्ली थी जिसमें प्रकाश पानी की तरह बह रहा था, हिल रहा था। सफाई की प्रक्रिया कुछ समय तक चलने के बाद मात्रात्मक परिवर्तन जमा होकर गुणात्मक परिवर्तन बन गया। पानी की झिल्ली से प्रकाश बाहर निकला और ठीक उसी तरह जैसे पानी जमकर बर्फ बन जाता है, अब वो हिलता नहीं है और पत्थर की झिल्ली में तब्दील हो जाता है। पत्थर की झिल्ली दीप्तिमान और गौरवशाली थी और पानी की झिल्ली से भी अधिक मोटी और स्थिर थी। पत्थर की झिल्ली के निर्माण के साथ Fang Yuan रैंक तीन मध्य चरण से रैंक तीन ऊपरी चरण तक आगे बढ़ गया। एक स्थिर नींव का निर्माण करने पर सफलता स्वाभाविक रूप से आएगी।
चूंकि साधना समाप्त हो गई थी, बाई निंग बिंग ने धीरे से अपने हाथ हटा लिए। उसकी नीली पोटलियां भावनाओं से उतार चढ़ाव कर रही थीं। उसकी मदद से युआन फैंग की साधना तेजी से आगे बढ़ी थी और आखिरकार कदम दर कदम उसकी बराबरी कर रही थी। वो जानती थी कि हेनरी फैंग के पास अभी भी सफेद चांदी का अवशेष गुण है। उसने इसका उपयोग नहीं किया था और इस क्षण के लिए इसे बचाकर रख रहा था। कहने का तात्पर्य है कि आज रात के बाद हेनरी फैंग की साधना उसके समान स्तर पर तीन चरम चरणों में आगे बढ़ जाएगी। ये आदमी एक चालाक लोमड़ी है और बेहद विश्वासघाती है। हालांकि मुझे विश्वव्रत में कोई खामी नहीं मिली है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि विश्वव्रत में कोई खामियां नहीं हैं। बाई निंग बेंग चुप थी, लेकिन उसके विचार तेजी से चलते रहे। शांग्याजी का पतन एक गंभीर अनुस्मारक था। हेनरी फैंग द्वारा उसे दिया जा रहा मानसिक दबाव और भी बड़ा होता जा रहा था और अब उसे कुछ संदेह होने लगा था। चिंता मत करो, मैं तुम्हारे साथ सहयोग करने में ईमानदार हूँ। विश्वव्रत से कोई समस्या नहीं है। जैसे कि वो जानता था कि बाई निंग बिंग क्या सोच रही थी, Fang Yuan ने अचानक अपना मुंह खोला। हम फ अपने विचारों को उजागर करने के बाद बाई निंग बिंग की आंखों में ठंडक की झलक दिखाई दी और ठंडी विडंबना के साथ कहा, मुझे ऐसी उम्मीद है। हेनरी फैंग ने एक आह भरी। जब उसने शांग्याजी के खिलाफ योजना बनाई तो उसे पहले से ही बाई निंग बिंग की प्रतिक्रिया की उम्मीद थी। हर चीज के अपने गुण और दोष थे। अब शांग्याजी को उनके पद से हटा दिया गया, जिससे एक युवा मास्टर सा सीट खाली हो गई और शांगशिन सी आई को आगे बढ़ने का मौका मिला। हालांकि इसने Fang Yuan और बाई निंग बिंग के सहयोग में दरार पैदा कर दी। साथ ही इसने शांगयान फेई को भी अपना कदम उठाने के लिए मजबूर किया। कल ही जुकाई बेई और यानटू ने एक ही समय में Fang Yuan और बाई निंग बिंग के प्रति जबरन चुनौती जारी की थी। एक बार जब ये खबर फैली तो इसने तुरंत युद्ध के मंच पर एक बड़ा हंगामा खड़ा कर दिया और अनगिनत लोगों का ध्यान आकर्षित किया। जुकाई बेई और यानटू दोनों रैंक चार के प्रारंभिक चरण के गु मास्टर्स थे और उन्हें कोट युद्ध चरण का आधा आकाश कोट भी कहा जाता था। दो कोट आधे आकाश कोट के सहयोग से वे संपूर्ण आकाश बन गए। ये उपनाम उनकी स्थिति और ताकत का स्पष्ट विवरण देते थे। फैंग और बाई युद्ध मंच के दो उभरते सितारे थे। वे शानदार रहे, बिना एक भी हार के अपने सभी मैच जीते। ऐसी ताकत युद्ध स्तर पर पहले भी कम ही देखने को मिलती थी। जुकाई बेई और यांटू युद्ध मंच के दो नायक थे जो शिखर पर गर्व से खड़े थे। इन कुछ वर्षों में कई गु मास्टर्स थे जो बाहर खड़े होना चाहते थे और शांग कबीले के बाहरी बुजुर्ग बनना चाहते थे, लेकिन इन दोनों ने उन्हें रोक दिया और आगे बढ़ने की उनकी उम्मीदें खो दी।
लेकिन अब इन दोनों ने संयुक्त रूप से फैंग और बाई को चुनौती दी, जिससे स्वाभाविक रूप से हर कोई उत्सुक और आशंकित हो गया। किसी ने कहा कि फैंग और बाई बहुत मजबूती से आगे बढ़ रहे थे, जिससे वरिष्ठ जो काई बेई और यान टुआ सहज महसूस कर रहे थे और इस तरह वे इस समस्या को जल्दी खत्म करने जा रहे थे। एक अन्य ने कहा, जो और यान ने शर्त लगाई थी और जीत या हार का निर्धारण करने के लिए फैंग और बाई का उपयोग कर रहे थे। लगभग किसी ने नहीं सोचा था कि फैंग और बाई के पास इन दोनों के खिलाफ जीतने का मौका होगा। जो काई बेई और यान टू की दुर्जेय ताकत पहले से ही लोगों के दिलों में गहराई से अंकित थी। और भी महत्वपूर्ण बात, एक पक्ष रैंक चार गु मास्टर था, जबकि दूसरा पक्ष रैंक तीन गु मास्टर था। उनके स्तर में बहुत बड़ा अंतर था। जैसे जैसे गु मास्टर उच्च रैंक पर आगे बढ़ता है, प्रत्येक क्षेत्र के बीच का अंतर बड़ा हो जाता है और रैंकों के बीच लड़ना बेहद कठिन हो जाता है। पीछे से बाई निंग बिंग के खड़े होने की आवाज आ रही थी। कल आपके और यांटू के बीच मैच है, आपकी तैयारी कैसी चल रही है? क्या आपको मेरे स्वर्गीय सार खजाना कमल की आवश्यकता है? हमारी प्रतिज्ञा के अनुसार मैं आपकी मदद करने की पूरी कोशिश करूंगा। हेनरी फैग ने अंधेरे से धीरे से बात की। कोई जरूरत नहीं है, बाई निंग बिंग ने ठंडे स्वर में उत्तर दिया। हेनरी फैंग क्रॉस लेग बैठा था, उसने बिना मुड़े कहा, आप वास्तव में आश्वस्त हैं। तो क्या हुआ अगर वो चौथी रैंक पर है? इन दो वर्षों में आप अकेले नहीं हैं जिसने सुधार किया है। बाई निंग बिंग घूमी और चली गई। स्वर्गीय सार खजाना कमल Fang Yuan का था, ये बाई निंग बिंग की असली ताकत का प्रतिनिधित्व नहीं करेगा। वो यान टू के साथ मैच का उपयोग करके अपनी प्रगति की जांच करना चाहती थी। गुप्त कमरे का दरवाजा खुलता और बंद होता। बाई निंग बिंग के जाने के बाद Fang Yuan के होठों का कोना थोड़ा मुस्कुराहट में बदल गया। स्वर्गीय सार खजाना कमल को अस्वीकार करते हुए ऐसा लगता है कि उसके दिल में आत्मसंदेह का एक निशान बढ़ गया है। ये असुरक्षा बहुत छोटी है, शायद वो खुद इसके बारे में नहीं जानती होगी। बाई निंग बिंग, आप अभी भी बहुत अनुभवहीन हैं। हेनरी फैग ने अपने अव्यवस्थित विचारों को व्यवस्थित करने से पहले बुदबुदाया। उन्होंने सफेद चांदी का अवशेष गु निकाला। ये गु गोल मोती के समान था और सफेद चांदी के रंग का उंगली के आकार का था। पुनर्जन्म के बाद से Fang Yuan ने इसे एक बार गिंग माओ पर्वत पर देखा था। ये जिया कबीले के कारवां के दौरान था। सफेद चांदी के अवशेष गु की कीमत पचास हजार प्राचीन पत्थरों की थी। ये उस समय Fang Yuan के लिए एक अप्राप्य सपना था। रेलिक गु की सीरीज बेहद महंगी थी। आखिरकार एक प्रयोग से वे एक छोटे से दायरे में गु मास्टर सा खेती को बढ़ा सकते हैं, जिससे बहुत समय और ऊर्जा की बचत होती है। साथ ही उन्होंने एक स्थिर आधार प्रदान किया और इसका कोई दुष्प्रभाव नहीं हुआ। गुकीरे उपयोग के लिए खरीदे गए थे।
Fang Yuan को सफेद चांदी के अवशेष को सक्रिय करने में कोई झिझक नहीं हुई। तुरंत चमकदार और शानदार रोशनी पर चढ़ दीवारों पर चमक उठी। लगभग चार घंटे बाद Fang Yuan रैंक तीन के ऊपरी चरण से रैंक तीन के शीर्ष चरण पर पहुंच गया था। पुनर्जन्म के बाद से मैं एक बार फिर रैंक तीन के चरम चरण पर पहुंच गया हूं। हेनरी फैंग की आंखें चमक उठी और वो अपनी मुट्ठियां भींचने से खुद को नहीं रोक सका। उसका दिल भावनाओं और खुशी से उमड़ पड़ा। ये किंग माओ पर्वत के समय से अलग था। Fang Yuan ने उस समय स्टोने पर चरगु का उपयोग किया था और रैंक तीन शिखर चरण में आगे बढ़ने के लिए अपनी भविष्य की संभावनाओं को खोने की विनाशकारी कीमत चुकाई थी। इस बार Fang Yuan विकास की अपनी विशाल क्षमता को बरकरार रखते हुए तीसरे शिखर चरण में आगे बढ़ गया। आखिरकार अब उसके पास नर योग्यता है। वसंत शरद सिकाड़ा को देखते हुए दो साल से अधिक समय तक स्वस्थ रहने के बाद उसकी हालत तेजी से ठीक हो रही थी। उसका मुरझाया हुआ शरीर धीरे धीरे चमकदार होता जा रहा था। पंख जो मृत पत्तों की तरह सूख गए थे, अब उनमें हरे रंग की परत थी जो जीवन ऊर्जा से भरपूर थी। इसकी रिकवरी से स्वाभाविक रूप से Fang Yuan के एपर्चर पर काफी दबाव पड़ा। हालांकि पिछली बार की तुलना में बाइनिंग बिंग और हदी मानसिकता के कारण Fang Yuan की खेती तेजी से बढ़ रही थी। उसका रैंक तीन शिखर चरण एपर्चर अभी भी इस दबाव को सहन करने के लिए पर्याप्त था। स्थिति वास्तव में किंग माओ पर्वत पर दबाव डाल रही थी, लेकिन अब Fang Yuan इसे आसानी से संभाल रहा था। लेकिन मैं अभी आराम नहीं कर सकता। स्प्रिंग ऑटम सिकाड़ा की रिकवरी तेजी से हो रही है। मेरी साधना की गति को इसे पार करने की जरूरत है, अन्यथा वही स्थिति फिर से होगी। समय चुपचाप बीता गया और जल्द ही अगला दिन आ गया। सभी दर्शक बाइनिंग बिंग और यांटू के बीच लड़ाई का इंतजार कर रहे थे। इस विशाल आकार के युद्ध मंच पर हर तरफ हरी घास थी। ये एक घास का मैदान था और उत्तरी मैदानों में आमतौर पर देखा जाता था। फू मास्टर्स को देखने वालों की भीड़ ने युद्ध मंच के चारों ओर एक घेरा बना लिया था। उनकी सभी निगाहें युद्ध मंच पर दो नायकों पर टिकी हुई थीं। मैच शुरू नहीं हुआ था, लेकिन लोग कमेंट कर रहे थे। इस बार सब कुछ बाइनिंग बिंग के खिलाफ है। लॉर्ड यांटू का सामना करते हुए उसकी हार निश्चित है। वो एक परी की तरह सुंदर है, इससे लोगों को उसके प्रति सहानुभूति हो जाती है। उसकी हार के बारे में सोचकर ही मेरा दिल टुकड़ों में बच जाता है। एक वर्ष से अधिक के दौरान बाइनिंग बिंग ने मजबूत प्रचार प्राप्त करते हुए प्रभावशाली प्रतिष्ठा अर्जित की थी। उसकी शक्ल और स्वभाव जो एक बर्फ परी की तरह था, ने उसे बहुत अधिक ध्यान आकर्षित किया। मंच पर बाइनिंग बिंग और यांटू एक दूसरे के सामने खड़े थे। यांटू एक बूढ़ा आदमी था और उसका सिर बिखरे और लंबे बालों से भरा था। वो छड़ी की तरह पतला था और उसके पैर नंगे थे। चाहे उसके नाखून हो या पैर के नाखून, वे काफी समय से कटे नहीं थे और लंबे और टेढ़े मेढ़े थे।
उसने कपड़े पहने हुए थे और उसकी पीठ सड़क के किनारे खड़े बूढ़े भिखारी की तरह झुकी हुई थी। हे हे हे, छोटी बच्ची, तुम्हारी त्वचा बहुत चिकनी है, तुम सचमुच सुंदर हो। यांटू ने बाई निंग बिंग को आकार दिया और कर्कश आवाज में कहा। सफेद वस्त्र, नीली पोटली और चांदी के बाल पहने बाई निंग बिंग ने तुरंत भौहें चढ़ा दी और उसके दिल में हत्या का इरादा भर गया। बूढ़े मूर्ख, अपनी बेशर्मी बंद करो। छोटी बच्ची, तुम्हें कोई शिष्टाचार नहीं है। यांटू शुष्क रूप से हंसा, उसकी दसों उंगलियां एक दूसरे को रगड़ रही थीं। ऐसा लगता है कि मुझे तुम्हें ये सिखाना है कि अपने वरिष्ठों का सम्मान करना कितना महत्वपूर्ण है। व्यर्थ मजाक। बाई निंग बिंग की अभिव्यक्ति शांत थी। जब वो यांटू को घूर रही थी तो उसकी निगाहें बर्फ की तरह ठंडी थीं, उसकी हर हरकत में जोरदार लड़ाई की भावना थी। डिंग। घंटे की आवाज ने मैच शुरू होने का संकेत दिया। हिमलंबगो आग गोली गो। लगभग उसी समय बाई निंग बिंग और यांटू ने अपनी चालें चली। चार सफेद हिमलंब और अग्निचरों की तीन गेंदें एक दूसरे की ओर बढ़ीं। टकराना। एक बर्फीला तूफान और एक आग की गोली हवा में टकरा गई। हिमलंब पिघल गया, लेकिन आग की गोली अभी भी बाई निंग बिंग की ओर उड़ रही थी, बस उसकी शक्ति बहुत कम हो गई थी। बाई निंग बिंग का आईकॉल गु केवल दूसरे स्थान पर था, जबकि यांटू का फायर पेलेट गु तीसरे स्थान पर था। स्वाभाविक रूप से आग की गोली हिमलंब से एक पायदान ऊपर थी। मैं अग्नि गोली को केवल तभी दबा सकता हूं यदि मैं हिमलंबों को विस्फोटित करने के लिए बर्फ विस्फोट गु का उपयोग करूं। हालांकि यदि मैं ऐसा करता हूं तो मेरा आदिम सार बहुत खर्च हो जाएगा। ये लड़ाई अभी शुरू हुई थी। बाई निंग बिंग की नीली पोटलियां एक भयानक रोशनी से चमक उठी। वो फुर्ती से कूद दी और आग के छर्रों से बच गई, जिससे उनका निशाना चूक गया। साथ ही उसने अपना हाथ भी हिलाया। वाह! तीन हिमलंब यांटू की ओर उड़े। यांटू ने एक सूखी हंसी दी। उसने एक कदम आगे बढ़ाया और अपने शरीर को मोड़ लिया। एक अजीब शारीरिक मुद्रा के साथ हिमलंबों को चकमा देते हुए उसने उसी समय दौड़ना शुरू कर दिया। उनकी तर्जनी बार बार उठती रही और आग के छर्रों के गोले एक सघन हमले में तब्दील हो गए और उन्होंने बाई निंग बिंग को अपनी चपेट में ले लिया। बाई निंग बिंग ने ठंडी आवाज में कहा, मात न देने के लिए वो भी बार बार पैर पटकती थी और बर्फ के टुकड़ों से जवाबी हमला करती थी। एक पल के लिए दोनों बड़े घास के मैदान में दौड़ते हुए एक दूसरे के खिलाफ प्रतिस्पर्धा करते रहे। बर्फ के टुकड़े और आग के छड़े उड़े, दोनों ने चकमा दिया और बिना रुके हमला किया। मैच अभी शुरू ही हुआ था, लेकिन उसकी तीव्रता सबकी उम्मीदों से कहीं ज्यादा हो चुकी थी। अध्याय 313। बाई निंग बिंग बनाम यान टू। धीरे धीरे समय बीतता गया, दर्शक धीरे धीरे मैच की ओर आकर्षित होने लगे। ये सोचने के लिए कि बाई निंग बिंग वास्तव में इतनी मजबूत है, लॉर्ड यान टू के खिलाफ समान रूप से लड़ने में सक्षम है। वो यान टू के खिलाफ रैंक दो आईकॉल गु का उपयोग कर रही है, लेकिन उसे कोई नुकसान नहीं है।
चलते समय ठीक से हमला करने के लिए गुकीरे का उपयोग करने में सक्षम होना गु मास्टर लड़ाई में बुनियादी है, लेकिन बाई निंग बिंग इसे पूरी तरह से क्रियान्वित कर रही है। इसमें कोई शक नहीं, बाई निंग बिंग एक प्रतिभाशाली महिला है और उनकी नींव भी बेहद मजबूत है। कोई आश्चर्य नहीं, वो अब तक हारी नहीं है। Fang Yuan भीड़ के बीच था और शांति से मैच देख रहा था। वे यांग और शांगशिन सी भी आए थे और उसके पास खड़े थे। वे तीनों भेष बदल कर भीड़ के बीच छुपे हुए थे। बाई निंग बिंग बहुत मजबूती से लड़ रही है। भले ही वो हिमलंबेगो का उपयोग कर रही है, एक बार हिमलंबों की संख्या बढ़ने के बाद उसकी मूल सार खपत भी बढ़ जाएगी। वे यहाँ चिंतित थे। रैंक तीन और रैंक चार के आदिम सार के बीच अंतर है, लेकिन यान इसी तरह फायर पेलेट गु का उपयोग कर रहा है और उसका आदिम सार भी लगातार कम हो रहा है। वो रैंक चार का हो सकता है, लेकिन उसके पास केवल बी ग्रेड योग्यता है। बाई निंग बिंग यान की रैंक चार साधना का मुकाबला करने के लिए अपनी एक ग्रेड योग्यता की आदिम सार पुनर्प्राप्ति गति का उपयोग कर रही है। Fang Yuan ने एक नज़र से बाई निंग बिंग की युद्ध रणनीति को समझ लिया। अगर ऐसा है तो बाई निंग बिंग के लिए ये एक कठिन लड़ाई होगी, शांगशिन सी ने चिल्लाकर कहा। अब वो एक गुड मास्टर भी थी। शांगयान फी की सावधानी पूर्वक शिक्षाओं से उसकी दृष्टि का विस्तार हुआ और वो बहुत सी चीजों को देख सकती थी। जैसे ही तीनों ने बातचीत की, युद्ध के मंच पर स्थिति अचानक बदल गई। छोटी बच्ची, तुम्हें उछल कूद करना बहुत पसंद है। यानटू के होठों पर मुस्कुराहट फैल गई जो मुस्कुराहट जैसी नहीं थी। उसने अचानक अपना दाहिना हाथ उठाया और दर्जनों कदम दूर से बाई निंग बिंग की ओर पकड़ लिया। जैसे ही उसके दाहिने हाथ ने पंजों को हिलाया, उसकी हथेली पर गू कीड़े की छाप चमक उठी। वाह! आग की लपटें उठने की आवाज आ रही थी और पलक झपकते ही एक विशाल उग्र पंजा बना और बाई निंग बिंग की ओर गया। विशाल पंजे में केवल तीन उंगलियां थीं, जो बाज के पंजे जैसा दिखता था, सिवाय इसके कि ये नारंगी लाल था। आग की लपटें झुलसा देने वाली थी और पंजा उसके पास पहुंचने से पहले ही बाई निंग बिंग को पहले से ही तीव्र गर्मी का एहसास हो गया था। ये रैंक तीन का उग्र पंजा उठा। बाई निंग बिंग ने तुरंत अपनी गति बढ़ाने और उनके बीच कुछ दूरी खींचने के लिए अपनी गति गु का उपयोग किया। उसने पहले ही यान टू के बारे में जानकारी पूछ ली थी और तैयारी कर ली थी। वो जानती थी कि इस उग्र पंजे की आक्रमण सीमा अग्निचरों से छोटी थी। ये यानटू से केवल कई मीटर दूर जा सका। हालांकि यानटू ने चिल्लाया और अपने मूवमेंट गु का भी इस्तेमाल किया और जल्दी से बाई निंग बिंग पर आ गया। उनका आंदोलन गु चौथे स्थान पर था और बाई निंग बिंग की तुलना में इसका प्रभाव बेहतर था। इस प्रकार न केवल बाई निंग बिंग उनकी दूरी को बढ़ाने में सक्षम नहीं थी, बल्कि इसके बजाय यानटू करीब आ रही थी। उग्र पंजा लगातार उस पर उतर रहा था और हथियाने की हरकतें कर रहा था।
बाई निंग बिंग के लिए उग्र पंजे से बचना मुश्किल था क्योंकि आंटू के कुशल हेरफेर के तहत ये त्वरित और स्थिर था। बाई निंग बिंग की स्थिति और भी दयनीय होती जा रही थी क्योंकि वो बार बार घास के मैदान पर लौट रही थी। बूम! उग्र पंजा बाई निंग बिंग के कंधे से टकराकर घास के मैदान पर गिर गया, जिससे घास के मैदान के उस हिस्से में तुरंत आग लग गई। आग की लपटें तेज हो गईं और फैलने लगीं। यांटू ने इच्छा की और उग्र पंजा एक बार फिर आग की लपटों के भीतर से उठ खड़ा हुआ। ये सिर्फ इतना था कि ये उस समय की तुलना में कम खतरनाक लग रहा था जब इसे बुलाया गया था। हालांकि यांटू के प्राचीन समुद्र स्तर में थोड़ी कमी के साथ उग्र पंजे ने तुरंत अपनी भव्यता हासिल कर ली, जिससे सारी सुस्ती दूर हो गई। चौस्तिर बाई निंग बिंग ने अपना पैर फिर से जमा लिया और अपनी छोटी उंगली फैला दी। चौस्टे रोग उसमें रहता था और उसने एक नीला टैटू बनवाया था। बर्फीले नीले वाष्प का एक गोला संघनित हुआ। पलक झपकते ही पाले की भाप एक तीर में बदल गई। तीर ने उग्र पंजे पर प्रहार किया और उसकी प्रबल लपटों को दबा दिया। चौस्टे रोग चौथी श्रेणी का गुत्था जिसे बाई निंग बिंग ने नीलामी के दौरान खरीदा था। एक बार प्रयोग करने के बाद इसने तुरंत अपना प्रभुत्व स्थापित कर लिया। उग्र पंजा ऐसा लग रहा था मानो बुझने वाला हो। यांटू ने अपनी भौहों को थोड़ा सा सिकोड़ लिया, फिर खर्च पर विचार के बिना उसने आदिम सार डाला और उग्र पंजे ने ठीक होने के संकेत दिखाए। हालांकि बाई निंग बिंग उसे वो कैसे करने दे सकती थी जो वो चाहता था। खुश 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 उसने हिमलंबगु को सक्रिय कर दिया और साथ ही गुप्त रूप से बर्फ विस्फोट गु को भी सक्रिय कर दिया। धमाका उग्र पंजे से टकराते ही हिमलंब फट गए। भीषण विस्फोट ने उग्र पंजे को पूरी तरह से बुझा दिया। उग्र पंजाग वापस उड़ गया। यांटू इसे खोना नहीं चाहता था, इसलिए उसने तुरंत कई कदम उठाए और उग्र पंजे गु को पकड़ने के लिए अपने हाथ का इस्तेमाल किया क्योंकि ये वापस एक छाप में बदल गया। बाई निंग बिंग ने ये मौका नहीं छोड़ा। उसने दो लंबे बर्फ के ब्लेड बनाए और उन्हें चलाते हुए वो यांटू की ओर बढ़ी। इससे पहले कि ब्लेड उसके शरीर तक पहुंचते, यांटू को अपने चेहरे पर बर्फीली हवा की तरह तीव्र हत्या का इरादा महसूस हुआ। ये एक अच्छा ब्लेड है। यांटू ने एक अजीब सी मुस्कान दी और फिर अचानक खर्राटे लिए उसकी नाक से दो उग्र सांप उड़ गए। उग्र सांप शुरू में केवल एक हार के आकार के थे, लेकिन तेजी से विस्तारित हुए और पलक झपकते ही दो बड़े अजगरों में बदल गए जो कई मीटर लंबे और एक बाल्टी की चौड़ाई के थे। एक उग्र सांप बाई निंग बिंग के सामने आगे बढ़ा और बाई निंग बिंग के दो ब्लेडों को अवरुद्ध कर दिया, जबकि दूसरा उग्र सांप बाई निंग बिंग के बगल से पीछे की ओर घूमता रहा और अपने हमले शुरू कर दिए। वे प्रकट हुए, लॉर्ड यांटू का जुर्गा सांप का हमला। आह, मैं इस कदम से हार गया।
दो सांपों पर यांटू का नियंत्रण वास्तव में उत्कृष्ट है। प्रतिद्वंद्वी दोनों के खिलाफ बचाव करने में असमर्थ है, उनसे निपटना वास्तव में मुश्किल है। धधकते सांपों की आवाज से दर्शकों में हंगामा मच गया। बाई निंग बिंग की अभिव्यक्ति गंभीर थी, उसकी नीली पोटलियों में लड़ाई का इरादा बर्फ में जमा हो गया था। उग्र सांपों ने उस पर जबरदस्त दबाव डाला, लेकिन इसके बजाय उसने उसकी लड़ने की भावना को और भी उत्तेजित कर दिया। बाई निंग बिंग ने अपने दो ब्लेड चलाए और दो उग्र सांपों से लड़ाई की, जबकि यांटू लड़ाई की सीमा के बाहर खड़ी रही और सांपों के साथ छेड़छाड़ की। यांटू अपने दिमाग का उपयोग करके एक साथ तीन कार्य करने में सक्षम था। हालांकि अब वो केवल दो उग्र सांपों को ही नियंत्रित कर रहा था, उसकी चाल उत्तम थी और नियंत्रण सटीक था, इसके बजाय उसे अपनी मानसिक ऊर्जा अधिक खर्च करनी पड़ी। उग्र सांप गो एक रैंक चार गो था और दो रैंक चार गो के पिंसर हमले के तहत बाई निंग बिंग धीरे धीरे नुकसान में पड़ रही थी। उसे हमलों के खिलाफ बचाव करना अधिक कठिन लग रहा था। आखिरकार उसके गो और रक्षात्मक गो के आंदोलन उत्कृष्ट नहीं थे। बाई निंग बिंग एक आक्रामक प्रकार की गो मास्टर थी और उसके गुसेट ने हमले को मुख्य प्राथमिकता के रूप में रखा था, जबकि आंदोलन और बचाव कमजोर पक्ष पर थे। इस बारे में वो कुछ नहीं कर सकती थी। गु मास्टर सा आदिम सार की एक सीमा थी और वो अनंत नहीं था। इस प्रकार किसी को अपनी आदिम सार के उपयोग को उचित रूप से आवंटित करने की आवश्यकता है। बाई निंग बिंग ने अपने अधिकांश आदिम सार को हमले के पहलू में अनुपातित किया, जबकि आंदोलन और बचाव के लिए छोड़ा गया आदिम सार अपेक्षाकृत कम था। इस वजह से जिस आंदोलन गु और रक्षात्मक गु को उसने इकट्ठा किया वो गु था जिसने कम मौलिक सार का उपभोग किया था। गुकीड़े जो कम मौलिक सार का सेवन करते थे वे स्वाभाविक रूप से थोड़े कम प्रभावी थे। आखिरकार आप जिसके लिए भुगतान करते हैं वही आपको मिलता है। ये दो उग्र सांप बाई निंग बिंग के विकल्पों को सीमित कर रहे हैं। जरा देखिए, अगर उग्र सांप बाई निंग बिंग के हमलों से क्षतिग्रस्त हो जाते हैं तो यांटू बस अपना मौलिक सार खर्च करेगा और उन्हें ठीक करेगा। अगर ये जारी रहा तो अच्छा नहीं होगा। वे यांग मंच के पास खड़े थे, उनकी भौहें सिकुड़ी हुई थीं। हेनरी फैंग की निगाहें चमक उठी, वो कुछ नहीं बोला लेकिन बाई निंग बिंग की प्रतिक्रिया का इंतजार कर रहा था। बाई निंग बिंग अचानक हमलों से भड़क उठी। उसने एक के बाद एक चौस ब्रेथ गु और चौस्टे रोगो का इस्तेमाल किया। निरंतर ठंडी आभा धीमी हो गई और उग्र सांपों के आक्रमण पर लगाम लग गई। हालांकि हमलों की इस बौछार ने उसके आदिमसार व्यय में तेजी से वृद्धि की। छोटी लड़की, संघर्ष करना बंद करो। यांटू हंसा और आके गोले दागे। इनमें से कुछ फायरचरों ने बाई निंग बिंग की ओर गोली चलाई, जिससे उसे चकमा देने और अपनी ऊर्जा बर्बाद करने के लिए मजबूर होना पड़ा। अन्य गोलियां उग्र सांपों की ओर चलीं और उनमें विलीन होगी, जिससे कमजोर उग्र सांप और भी अधिक शक्तिशाली हो गए।
ये फायर पेलेट गु और फायर स्नेक गु की संयोजन युद्ध रणनीति थी। युद्ध स्तर पर सैकड़ों युद्धों से गुजरने के बाद यानटू ने इस रणनीति को परिष्कृत और पूर्ण किया था। उनकी तुलना में हालांकि बाई निंग बिंग में प्रतिभा थी, वो चतुर थी और उसकी समझ बहुत अच्छी थी, लेकिन उसने जो समय बिताया था वो बहुत कम था और उसके पास यांटू जितना संचित अनुभव नहीं था। बाई निंग बिंग विस्फोटक हमला करना चाहता था और दो उग्र सांपों को हराना चाहता था, लेकिन इसे यांटू ने देख लिया और उसने तुरंत पलटवार किया, बाई निंग बिंग के प्रयास को विफल कर दिया और अपनी चतुराई के साथ साथ अपने अनुभव का भी प्रदर्शन किया। वो इससे कैसे निपटेगी? वे यांग की भौहें कसकर बुनी हुई थीं। स्थिति अच्छी नहीं दिख रही है। शांगशिन सीआई ने भी धीरे धीरे मैच का विश्लेषण किया। बाई निंग बिंग की गहरी नीली पोटलियां एक निर्णायक रोशनी से चमक उठी। आइस क्रिस्टल गु। उसने अपने महत्वपूर्ण गु, अपने सच्चे तुरुप के पत्ते का इस्तेमाल किया। उसका इतनी जल्दी इसका उपयोग करने का इरादा नहीं था, लेकिन वो इसके बारे में कुछ नहीं कर सकती थी। जब से मैच शुरू हुआ, शुरुआत में गतिरोध के अलावा यांटू धीरे धीरे पहल हासिल कर रही थी और उसे दबा रही थी। बाई निंग बिंग एक आक्रमण प्रकार की गु मास्टर थी। यदि वो पहल वापस लेना चाहती थी तो उसे अपना आक्रमण और भी अधिक बढ़ाना होगा। चमराहट। बाई निंग बिंग के पूरे शरीर से पानी के बर्फ में जमने जैसी चमराती आवाजें निकल रही थीं। पलक झपकते ही वो एक ह्यूमनॉइड बर्फ के क्रिस्टल में बदल गई। उसका शरीर थोड़ा फैल गया और उसके चांदी के बाल ठंड से ढक गए, कठोर हो गए। बर्फ के क्रिस्टल दो बर्फ के ब्लेडों की ओर फैलते हैं, जिससे वे तेज, ठंडे और और भी अधिक दृढ़ हो जाते हैं। ओह, छोटी बच्ची, अब तुम सब बाहर जा रही हो? यांटू बोला, लेकिन जल्द ही उसकी मुस्कान उसके चेहरे पर जम गई। बाई निंग बिंग का पूरा शरीर बर्फ के क्रिस्टल में बदल गया और उसे कोई हिचकिचाहट नहीं थी क्योंकि उसका हमला और बचाव एक में एकीकृत हो गया था। उसने यांटू की ओर बढ़ते हुए उग्र सांपों के हमलों के माध्यम से सीधे आक्रमण किया। किसी घुड़सवार को गोली मारने के लिए पहले उसके घोड़े को गोली मारो। डाकुओं को पकड़ने के लिए सबसे पहले उनके सरगना को पकड़ें। यांटू ने तुरंत एक और उग्र सांप जुटाया और बाई निंग बिंग को अवरुद्ध कर दिया। ठंडी सांसें गु। बाई निंग बिंग ने नीली ठंड की सांस ली। अपने बर्फ के रूप में उसने जो ठंडी आभा छोड़ी वो उच्च स्तर की थी। उग्र सांप तुरंत इस ठंडी सांस की आभा से सिकुड़ गया। बाई निंग बिंग ने यांटू पर हमला करना जारी रखा। बूढ़े आदमी यांटू, अगर तुम में हिम्मत है तो आओ मुझसे लड़ो।
यांटू गंभीर हो गया, वो करीबी मुकाबले में माहिर नहीं था। बाई निंग बिंग की ताकत विस्मयकारी थी, अगर वो उसके साथ करीबी मुकाबले में लड़ता तो वो निश्चित रूप से मुसीबत में पड़ जाता। वो शायद चौथी रैंक पर था और शक्तिशाली अग्निपथ पर चला था, लेकिन यांटू की लड़ने की शैली हिट एंड रन थी और उसके चतुर स्वभाव के कारण वो बाई निंग बिंग की टिप्पणियों से उत्तेजित नहीं हुआ और अपनी आंदोलन गु के साथ पीछे हटना शुरू कर दिया। बाई निंग बिंग का दिल डूब गया। उसका शरीर बर्फ के क्रिस्टल में बदल गया था, इसलिए उसका मूवमेंट गु पहले से कम प्रभावी था। अगर वो यांटू को पकड़ना चाहती है तो उसे यांटू की गति धीमी करनी होगी। इसके बाद बाई निंग बिंग ने बार बार क्रॉस तीर चलाए। ठंडे तीरों की ठंडी ठंडी आभा में मांसपेशियों और रक्त को जमने का प्रभाव था, जिससे लक्ष्य की गति धीमी हो गई। हालांकि यांटू अपनी शानदार तकनीक से आसानी से चकमा दे गया। कोई भी ठंडा तीर उस पर नहीं गिरा। चौस तीर यांटू को नहीं मार सके, जिससे बाई निंग बिंग और उसके बीच की दूरी बड़ी हो गई। यांटू ठंडे स्वर में हंसा। एक जूनियर द्वारा पीछा किए जाने पर उसे कोई शर्मिंदगी महसूस नहीं हुई। उन्होंने सबसे अच्छा निर्णय दिया। आइस क्रिस्टल गु का बार बार उपयोग नहीं किया जा सकता था। यदि इसे लंबे समय तक उपयोग किया जाता है तो ये उपयोगकर्ता को पूरी तरह से बर्फ के क्रिस्टल में बदल सकता है और बर्फ की मूर्ति बन सकता है। इस प्रकार बाई निंग बिंग ने अपनी जीवन शक्ति को बनाए रखने के लिए बर्फ क्रिस्टल गु के समान ही जीवन शक्ति गु का उपयोग किया। हालांकि यहाँ तक कि जीवन शक्ति गु भी केवल उस समय को बढ़ा सकती है जब बर्फ क्रिस्टल गु का उपयोग किया जा सकता है। यांटू ये स्पष्ट रूप से जानता था। बाई निंग बिंग ने उनकी जांच की थी, उन्होंने बाई निंग बिंग की भी जांच की थी। जब तक वो इस मैच को लंबा खींचेंगे, जीत उनकी निश्चित होगी। हालांकि इस तरह की विधि ने अग्निपथ फू मास्टर्स के प्रभुत्व को थोड़ा सा भी प्रदर्शित नहीं किया, ये निस्संदेह सबसे इष्टतम रणनीति थी। बाई निंग बिंग रुक गई। मैं इस बूढ़े आदमी पर प्रहार करने में सक्षम नहीं हूँ, केवल वो कदम ही अब स्थिति बदल सकता है। उसकी आंखों में झिझक की झलक चमक उठी। क्या मुझे इस कदम का उपयोग करना चाहिए या नहीं? अध्याय 314 विजय और हानि दोहरा अध्याय। बाई निंग बिंग केवल एक सेकंड के लिए झिझकी, इससे पहले कि उसकी नीली आंखें निर्णायक रोशनी से चमकने लगीं। बर्फ की धार वाला तूफान एक बार फिर प्रकट होगा। बाई निंग बिंग ने धीरे से आह भरी। उसने अपनी भुजाएं ऊपर उठाईं। तेज बर्फ की धारें उसकी भुजाओं के विस्तार के रूप में काम कर रही थीं। उसके बर्फ के क्रिस्टल रूप ने एक गंभीर दबंग आभा प्रदान की। विटालिटी गु ने एक गर्म धारा छोड़ी और उसके हृदय, यकृत और अन्य अंगों में प्रवाहित हुई, जिससे उसकी जीवन शक्ति का एक हिस्सा बना रहा और बाई निंग बिंग को पूरी तरह से बर्फ के क्रिस्टल में बदलने से रोका गया। विटालिटी गु का एक और फायदा था, वो ये कि एक बार सक्रिय होने पर ये जीवन शक्ति से भरी गर्म धारा में बदल जाता है और अपने आप चला जाता है। इसे सचेत रूप से नियंत्रित करने की कोई आवश्यकता नहीं थी। भंवर गु, बवंडर गु।
बाई निंग बिंग ने इन दोनों गु का क्रमिक रूप से उपयोग किया। स्विर्ल गु एक मूवमेंट गु था जिसने गु मास्टर सा की टर्निंग गति को बढ़ा दिया। अब इसके सक्रिय होने से बाई निंग बिंग का पूरा शरीर तेजी से घूमने लगा और बवंडर गु की सक्रियता ने तुरंत एक बवंडर पैदा कर दिया। बवंडर ने बाई निंग बिंग को ढक लिया और कुछ ही सेकंड में बवंडर में बदल गया। गहरे नीले रंग का बवंडर एक युवा नीले ड्रैगन की तरह था जो हवा में उठ रहा था। बर्फ की धार गु, बर्फ क्रिस्टल गु, भंवर गु और बवंडर गु। बाई निंग बिंग एक साथ चार काम करने के लिए अपने दिमाग का इस्तेमाल कर रही थी। नहीं, ये अभी भी खत्म नहीं हुआ था। ठंडी सांस गु। बाई निंग बिंग ने सांस छोड़ी और ठंडी आभा तुरंत उसके आसपास व्याप्त हो गई। अपने नश्वर मांस शरीर के साथ वो अपने मुंह और जीभ को जमने से बचाने के लिए बीच बीच में फ्रॉस्ट ब्रेथ को सक्रिय कर सकती थी। हालांकि बर्फ के क्रिस्टल में बदलने के बाद वो लगातार ठंडी सांसें ले सकती थी। ठंडी आभा बवंडर में मिल गई, जिससे वो बर्फीले बवंडर में बदल गया। हर जगह हवा चली, घास उड़ गई, घास के मैदान पर हल्की नीली बर्फीली ठंड बन गई। इस समय बाई निंग बिंग एक साथ पांच कार्य कर रही थी। ये उन दस चरम शरीर वालों की प्रतिभा थी जो दुनिया का नीची नजर से देख सकते थे। इस पहलू पर बाई निंग बिंग पहले ही Fang Yuan से आगे निकल चुकी थी। फिर दिखी जानलेवा चाल, आइस ब्लेड स्टॉर्म। ठंडी हवाएं बढ़ीं और आसपास का तापमान काफी गिर गया। बर्फ की तेज धारों ने बवंडर को और भी अधिक शक्ति प्रदान कर दी। दो उग्र सांप अनजाने में बवंडर की ओर बढ़े और गंभीर रूप से घायल हो गए। बर्फीले तूफान से सांपों के सिर और उनके शरीर का अधिकांश भाग कट गया। उग्र सांप शीघ्रता से पीछे हट गए। जैसे ही सांपों के सिर और उनके शरीर फिर से सुधरे, आग की लपटें उनमें विलीन होगी, लेकिन उनके शरीर का आकार पहले से आधा भी नहीं रह गया था। बर्फीले तूफान की शक्ति बढ़ती जा रही थी। घास के मैदान पर बड़ी मात्रा में पाला फैल गया था। घास के मैदान के जो हिस्से जल रहे थे वे पहले से ही पाले के कारण बुझने के संकेत दे रहे थे। ये दृश्य देखकर यांटू की आंखें सिकुड़ गईं और उसने उग्र सांपों को वापस अपनी नाक में याद कर लिया। ये कौन सी चाल है? मैंने कभी भी बाई निंग बिंग को इस कदम का इस्तेमाल करते नहीं देखा। हत्यारी चाल, ये बिल्कुल हत्यारी चाल है। जैसे ही उन्होंने जोर जोर से चर्चा शुरू की तो दर्शकों में हड़कंप मच गया। यहाँ तक कि वे यांग ने आश्चर्यचकित भाव दिखाया। इतनी शक्तिशाली हत्यारी चाल, इस हमले के लिए बाई निंग बिंग ने कितने गु का उपयोग किया? शांगशिनसी की निगाहें घबराई हुई और उम्मीद से भरी थीं। ये चाल इतनी मजबूत है, वो यांटू के खिलाफ जीतने में सक्षम हो सकती है। मैच पर ध्यान केंद्रित करते हुए Fang Yuan चुप था। उसने पहले ही बाई निंग बिंग को बर्फ ब्लेड तूफान का उपयोग करते देखा था, लेकिन बर्फ ब्लेड तूफान की शक्ति अब बिल्कुल नए स्तर पर पहुंच गई थी।
बाइनिंग बिंग की वृद्धि आश्चर्यजनक थी। उसमें असाधारण योग्यता और प्रतिभा थी। अपने गुसेट के साथ मिलकर वो एक अद्वितीय गु मास्टर थी। अब इसे देखते हुए उसने अपनी सावधानी पूर्वक डिजाइन की गई हत्यारी चाल आइस ब्लेड स्टॉर्म को नहीं छोड़ा था, बल्कि इसमें सुधार किया था। तुम्हारे पास अभी भी ऐसा तुरुप का एका बचा हुआ था। यांटू अब शांत नहीं था। जैसे ही बर्फ की धार वाला तूफान आया, उसने अपना आत्मविश्वास थोड़ा खो दिया। उसका हृदय तेजी से धड़कने लगा। वास्तव में उसे ऐसी भावना एक जूनियर रैंक थ्री मास्टर से मिल रही थी। बाइनिंग बिंग की ताकत यांटू की अपेक्षाओं से अधिक थी और उसे एक तीव्र खतरे का एहसास हुआ। हत्यारी चाल अक्सर एक साथ कई गुगिरे का उपयोग करके सावधानी पूर्वक जोड़ी के माध्यम से एक बेहद मजबूत चाल का जन्म होता है। जानलेवा चाल सभी गु मास्टर्स के पास नहीं थी। केवल प्रचुर अनुभव या महान प्रतिभा वाले लोग ही अपनी घातक चालें विकसित कर सकते हैं। हत्यारों की चालें अक्सर बहुत सारा मौलिक सार ले लेती थी और दिमाग पर बहुत दबाव डालती थीं, लेकिन उनकी ताकत निस्संदेह कल्पना से परे दुर्जेय थी। ये अच्छा नहीं है, ये कदम मजबूत होता जा रहा है, मुझे इसे जल्दी ही दबाना होगा। अगर मैं इसे बढ़ने देता हूँ और गति जमा करता हूँ, तो ये वास्तव में अजेय होगा। यांटू एक अनुभवी खिलाड़ी थे जिनके पास काफी अनुभव था और जल्द ही उन्हें एक कमजोरी नजर आई। यदि ये अन्य गो मास्टर्स होते तो उनमें से अधिकांश बिना सोचे समझे डर जाते और चुपचाप बदलाव देखना पसंद करते। हालांकि यांटू बेहद चतुर था और उसने इस हत्यारे की चाल की कमजोरी को पहचान लिया। उसे सामान्य चालों से रोकना मुश्किल होगा। मैं बस उसके मूल सार को बर्बाद कर दूंगा। चूंकि ऐसा है, मैं उसकी हत्यारी चाल के खिलाफ अपनी हत्यारी चाल का उपयोग करूंगा। यांटू ने खुद ही समाधान कर लिया। ईंधन तेल गो। उसने अपना मुंह पूरा खोला और बड़ी मात्रा में ईंधन तेल उगल दिया। एम्बर रंग के ईंधन तेल से तीखी गंध आ रही थी। यांटू ने ईंधन तेल गो को सक्रिय करने में अपनी पूरी ताकत लगा दी, जरा भी संकोच करने की हिम्मत नहीं की। ईंधन तेल घास के मैदान पर एक छोटे झरने की तरह बह निकला और लहरें बन गया। ईंधन तेल की लहरों ने कुछ ही सेकंड में पूरे युद्ध क्षेत्र को जलमग्न कर दिया। बर्फ की धार वाला तूफान बड़ा होता जा रहा था, ठंडी आभा और भी फैल रही थी। तूफान के करीब आते ही ईंधन तेल की गति तुरंत धीमी हो गई, क्योंकि बड़ी मात्रा में तेल उड़कर आया था। आइस ब्लेड तूफान में विस्फोटक शक्ति थी, लेकिन ठंड ईंधन तेल को जमने के लिए पर्याप्त नहीं थी। एक ही बार में पूरे युद्ध क्षेत्र में ईंधन तेल की वर्षा होने लगी। बर्फीले तूफान के आसपास के क्षेत्र के अलावा ईंधन तेल की एक मोटी परत ने घास के मैदान के अन्य सभी क्षेत्रों को ढक दिया, जिससे लगभग एक दलदल बन गया। उग्र सांप गुट।
यांटू ने सूंघा और पहले वाले दो उग्र सांप फिर से प्रकट हो गए। उग्र सांपों को एक बार फिर अपने चरम आकार और शक्ति में वापस लाने के लिए पीले सोने के आदिम सार का 20 प्रतिशत खर्च किया गया था। उग्र सांप जमीन पर उतरे और तुरंत ही धधकती हुई लपटें पैदा कर दी। लाल लपटें तेजी से फैल गई क्योंकि पूरा युद्ध मंच तुरंत आग के समुद्र में बदल गया। घास के मैदान पर आग की लपटें तीव्र रूप से भड़क उठी, हरी घास मुरझा गई और राख में बदल गई, जिसने फिर धधकती आग को और भड़का दिया। सुपर आकार के युद्ध चरण में केवल एक स्थानक से सुरक्षित रहा और इसके बजाय बर्फ में जमा हुआ था। यहीं पर बाई निंग बिंग का बर्फीला तूफान था। उसने और यांटू ने घास वाले इलाके को बर्फ और आग में बदल दिया था। दो चरम सीमाओं का टकराव। दो अग्नि सांप खुशी से आग के समुद्र में घूम रहे थे, घूमते हुए बर्फ के ब्लेड तूफान का चक्कर लगा रहे थे और हमला करने की जल्दी में नहीं थे। बाई निंग बिंग का बर्फीला तूफान भी लगातार बढ़ रहा था और शक्ति में जमा हो रहा था। लगातार गति के कारण बवंडर का शीर्ष पहले से ही गुंबद के आकार में बदल गया था। खुश खुश खुश। बर्फीले बवंडर ने हिंसक आवाजें पैदा की और एक राजसी आभा दी, जिससे दर्शक प्रत्याशा में अपने होंठ पीटने लगे। मेरा काम अभी तक पूरा नहीं हुआ है, उग्र पंजागु। यांटू अचानक चिल्लाया। उसके चार उग्र पंजे गु थे और अभी उसने उन सभी को बाहर भेज दिया। उनके आदिम सार को गंभीर आघात लगा। उनके क्षेत्र में मौजूद प्राचीन समुद्र में तेजी से उतार चढ़ाव आया क्योंकि शानदार सुनहरे समुद्र का स्तर तेजी से गिर गया। चार उग्र पंजे गुने बर्फीले तूफान की ओर आक्रमण नहीं किया, इसके बजाय वे उग्र सांपों की ओर गए और विलीन हो गए। एक पल में दो उग्र सांपों ने एक जोड़ी पंजे विकसित कर लिए। पंजे वाले सांप अब सांप नहीं बल्कि ड्रैगन थे। दो उग्र ड्रैगन आग के समुद्र में अपने सिर ऊंचे करके अपने पंजे लहराते हुए और एक उदंड आक्रामकता प्रकट करते हुए उड़ गए। भगवान यांटू ने रैंक पाँच के उग्र ड्रैगन गु की ताकत का एक हिस्सा प्रदर्शित करने के लिए उग्र सांप गु और उग्र पंजा गु को संयुक्त किया है। ये सोचने के लिए कि इस मैच में हमें लॉर्ड यांटू की हत्यारी चाल हाइफन फायर सीत ड्रैगन किल देखने को मिलेगी। बाई निंग बिंग सिर्फ एक नौ से किया है, वो खुद पर गर्व कर सकती है। यांटू को अपनी हत्यारी चाल का उपयोग करने के लिए मजबूर करने में सक्षम है। इस दृश्य को देखकर सभी दर्शक उत्साहित थे। दोनों पक्षों ने अपनी कटिलाना चालें चली। लड़ाई अचानक चरम पर पहुंच गई थी। हत्यारी चाल बनाम हत्यारी चाल। क्या विजेता यांटू का फायर सीत ड्रैगन होगा जो अपनी विशाल और राजसी शक्ति से मारेगा, या क्या ये बाई निंग बिंग का विश्व को घेरने वाला बर्फीला तूफान होगा जो कोट युद्ध मंच के आधे आकाश कोट को हरा देगा?
सभी की निगाहें युद्ध के मंच पर टिकी हुई थीं, वे प्रतीक्षा कर रहे थे। उग्र ड्रैगन ने अपना सिर उठाया और दो तरफ से आगे बढ़ने से पहले एक ध्वनि रहित फुसफुसाहट छोड़ी। उग्र ड्रैगन ने बर्फीले तूफान पर प्रहार किया, अपने उग्र पंजों से उसे चीर डाला। उनका पूरा शरीर बर्फीले तूफान के इर्द गिर्द लिपट गया। सफेद और नीला बर्फीला तूफान एक विशाल स्तंभ की तरह था, जो हमलों के सामने सीधा खड़ा था। बर्फ की तेज धारें उग्र पंजों से टकराईं और लगातार उग्र ड्रैगन के शरीर को काटती रहीं। कुछ समय बाद दो उग्र ड्रैगन इसे सहन नहीं कर सके और पीछे हट गए। वे आग के समुद्र में डूब गए और आग की लपटों को अवशोषित कर लिया, जिससे तुरंत उनकी शक्ति वापस आ गई। घास का मैदान जल रहा था। इस अतिप्रवाहित नरकंकाल ने उग्र ड्रैगन के लिए पर्याप्त पुनःपूर्ति प्रदान की। यांटू ने इस घास के मैदान का पूरा उपयोग किया था। दोनों उग्र ड्रैगन ने बार बार हमला किया और हर बार हार गए। हार के बाद वे फिर से लगातार आक्रमण करेंगे। फायर सीत ड्रैगन किल बाई निंग बिंग को नीचे नहीं धकेल सकता। क्या आसमान टूट रहा है? अगर ऐसा ही चलता रहा तो बाई निंग बिंग को यांटू के खिलाफ जीतने की उम्मीद है। दर्शक बार बार आश्चर्यचकित हो रहे थे। नहीं, बर्फ की धार वाले तूफान को रोक दिया गया है। हवा के प्रवाह को बलपूर्वक काट दिया गया है और अधिक शक्ति जमा नहीं की जा सकती। बाई निंग बिंग को चलना शुरू कर देना चाहिए और अपने प्रतिद्वंद्वी को मारना शुरू कर देना चाहिए। वे यांग की अभिव्यक्ति गंभीर थी। युद्ध में उनकी विशेषज्ञता पतंगबाजी थी। युआन फैंग की भौहें थोड़ी सी कुरगी, उसकी आंखों में एक अस्पष्ट रोशनी चमक उठी। वो बता सकता था कि कुछ गलत था। बाई निंग बिंग की बुद्धिमत्ता से वो निश्चित रूप से जानती थी कि वो इसका विरोध नहीं कर सकती और चलते समय लड़ना चाहिए। हालांकि उसने ऐसा नहीं किया। ऐसा लगता है ये हत्यारा कदम अभी भी अपूर्ण है। हेनरी फैग ने अंदर ही अंदर अनुमान लगाया। अभी बाई निंग बिंग अपने आंदोलन को निर्देशित करने में असमर्थ थी। ये पहली बार था जब उसने युद्ध में संशोधित बर्फी ब्लेड तूफान का उपयोग किया था। उसने इसकी योजना अच्छी तरह से बनाई थी, लेकिन अब उसे एक गंभीर समस्या का पता चला। आइस ब्लेड तूफान में आगे की गति का अभाव था। ये केवल मौके पर ही घूम सकता था। ये सचमुच एक अकथनीय शर्मिंदगी थी। मैं बर्फ के क्रिस्टल रूप में बदल गया और लगातार ठंडी सांस लेता रहा। अब बवंडर बहुत घना हो गया है और मेरे आगे बढ़ने का कोई रास्ता नहीं है। बाई निंग बिंग ने इस स्थिति को बदलने के लिए अपने आंदोलन को सक्रिय करने के लिए अपने सभी प्रयास किए। हालांकि वो पहले से ही एक साथ पांच काम कर रही थी और ये उसकी सीमा थी। उसका दिमाग पहले ही अपनी सीमा तक खिंच चुका था और उसके पास कोई अतिरिक्त ऊर्जा नहीं बची थी। सौभाग्य से यांटू को अभी भी इसकी खोज नहीं हुई थी।
उसने बाई निंग को अधिक शक्ति जमा करने से रोकने के लिए हमला करने की पहल की, लेकिन इससे उसे इस गलती को कवर करने में मदद मिली। अब केवल एक ही रास्ता बचा है, इस निराशाजनक रास्ते पर चलते रहना। बर्फ के तूफान का विस्तार जारी रखें, हो सकता है कि हवा का प्रवाह इसे स्थानांतरित करने के लिए पर्याप्त मजबूत हो जाए। बाई निंग बिंग की लड़ने की भावना गायब नहीं हुई थी, बल्कि इस कठिन परिस्थिति ने उसे और मजबूत कर दिया था। हालांकि चाहे वो वो हो या यांजू, दोनों का मौलिक सार तेजी से कम हो रहा था। दर्शक भी खामोश हो गए थे। राजसी बर्फीले तूफान और आग के भयानक नारंगी समुद्र ने युद्ध के चरण को पूरी तरह से अलग अलग इलाकों में विभाजित कर दिया। युद्ध स्थल के चारों ओर लगे अवरोध ने अधिकांश शक्ति को अलग कर दिया, लेकिन हवा फिर भी बह रही थी। ये हवा कभी गर्म और कभी ठंडी होती थी, जिससे दर्शकों को युद्ध की तीव्रता का व्यक्तिगत अनुभव होता था। आग का समुद्र धधक उठा। दो नारंगी उग्र ड्रैगन ने बर्फीले तूफान को हिला दिया। वे बार बार पराजित हुए, लेकिन हर बार अपना हौसला खोए बिना आगे बढ़ते रहे। ये लॉर्ड यांटू की ताकत है, रैंक चार गुरु मास्टर की शक्ति। किसी ने आह भरी। इस हद तक लॉर्ड यांटू से लड़ने में सक्षम होने के कारण बाई निंग बिंग को युद्ध चरण में तीसरा सबसे मजबूत कहा जा सकता है। किसी ने उनके चेहरे पर स्पष्ट आश्चर्य के साथ टिप्पणी की। युद्ध के चरण में यांटू और जू काई बेई ने दर्जनों लड़ाइयां लड़ी थीं, लेकिन कोई स्पष्ट विजेता निर्धारित नहीं किया गया था। वे युद्ध के चरण में सबसे मजबूत दो थे। इस लड़ाई के माध्यम से बाई निंग बिंग की युद्ध शक्ति को भी लोगों ने पहचाना और उन्हें तीसरा सबसे मजबूत माना गया। समय मिनटों और सेकंडों में बीतता गया। जैसे जैसे हवा का प्रवाह कम होता गया, बर्फ की धार वाला तूफान धीरे धीरे धीमा होता गया। इस बीच धधकती आग भी लगभग बुझ गई। ईंधन तेल खर्च हो चुका था और हरी घास सब राख में बदल चुकी थी। हालांकि उग्र ड्रैगन पहले की तरह शक्तिशाली थे। उन्हें न केवल आग के समुद्र से पुनः पूर्ति मिली, बल्कि आंटू के पीले सोने के आदिम सार का समर्थन भी मिला। बाई निंग बिंग का आदिम सार धीरे धीरे उसके खर्च का समर्थन करने में अपर्याप्त हो गया। इस स्तर पर खेती स्तरों के बीच का अंतर स्पष्ट रूप से दिखाया गया था। यदि उसके पास स्वर्गीय सार खजाना कमल होता तो वो अभी भी लड़ने की ताकत रखती। दुर्भाग्य से उसने Fang Yuan के अच्छे इरादे को अस्वीकार कर दिया। ये खत्म हो गया है। यांटू हंसा और उसके दिमाग में बदलाव के साथ दो उग्र ड्रैगन अचानक एक में विलीन हो गए और एक और भी बड़ा उग्र ड्रैगन बन गया। इस बदलाव ने कई लोगों को अनजाने में आश्चर्यचकित कर दिया। ये चाल यांटू की गुप्त चाल थी और इसका खुलासा कभी नहीं किया गया था, लेकिन अब उसे बाई निंग बिंग के बर्फीले तूफान को भेदने के लिए गोपनीयता की परवाह नहीं थी। उग्र ड्रैगन ने अपना मुंह खोला, चार उग्र पंजे एक साथ लहराए और बर्फीले तूफान पर बेरहमी से वार किया। लेकिन अचानक तूफान आ गया।
बाई निंग बिंग ने गुस्से में ठंडी साँसें गु को सक्रिय कर दिया और सभी उग्र पंजों को जमा दिया। बर्फ की धार वाला तूफान अचानक बढ़ गया और राक्षस की तरह उग्र ड्रैगन के अधिकांश शरीर को अपनी चपेट में ले लिया। क्या? यांटू डर से पीला पड़ गया। उसे अचानक एहसास हुआ कि पहले कमजोर होना केवल बाई निंग बिंग का दिखावा था। उसने तुरंत उग्र अजगर को पीछे हटने के लिए कहा। उग्र अजगर को गंभीर चोटें लगीं, उसकी ताकत कम हो गई थी। इसके दो उग्र पंजे नष्ट हो गए और इसका आकार भी घटकर आधे से भी कम रह गया। इस पर दर्शक तुरंत हंगामा करने लगे। क्या बाई निंग बिंग जीतने वाली है? वे इतने लंबे समय से तीव्रता से लड़ रहे थे, लेकिन वास्तव में उसके पास ऊर्जा बची हुई है। यांटू की अभिव्यक्ति गंभीर थी। बाई निंग बिंग के अचानक हमले ने उसे विनाशकारी क्षति पहुंचाई। एक पल में उसने एक उग्र सांप गु और दो उग्र पंजे गु को खो दिया था। बर्फीला तूफान अचानक पूरी तरह से तितर बितर हो गया। बाई निंग बिंग ने आइस क्रिस्टल गु को रद्द कर दिया और अपने मूल नश्वर शरीर में लौट आई। उसने अपनी आदिम सार का उपयोग कर लिया था। उसका छिद्र पूरी तरह से सूखा था। मैं हार स्वीकार करता हूँ, उसने ठंडे स्वर में घोषणा की। कुछ देर के लिए सन्नाटा छा गया, लेकिन इसके बाद पूरा युद्ध मंच हंगामे में बदल गया। बाई निंग बिंग मान रही थी हार। दर्शकों को इसकी उम्मीद नहीं थी। जब उसने यांटू को भारी नुकसान पहुंचाने के लिए उस अंतिम विस्फोट का इस्तेमाल किया तो उसे अपना सारा आदिम सार खत्म कर देना चाहिए था। हेनरी फैंग को एहसास हुआ, अगर मैं जीत नहीं सका तो भी मैं तुम्हें बुरा महसूस कराऊंगा। बाई निंग बिंग की पसंद समझदारी थी और उन्होंने इसे निर्णायक और बेरहमी से किया। ये महसूस करने के बाद यांटू क्रोधित हो गया, लेकिन एक निराकार शक्ति ने ऊपर से दबाव डाला और उसे दबा दिया। वो हिल नहीं सकता था। ये थी युद्ध मंच की क्षमता। मेजबान गु मास्टर ने युद्ध के चरण में प्रवेश किया जो मान्यता से परे बदल गया था और परिणाम की घोषणा की। नियमों के अनुसार विजेता को हारने वाले से गु सौंपने की मांग करने का अधिकार है। मुझे आपका आइस क्रिस्टल चाहिए गु, यांटू ने नफरत से कहा। इसे लें। बाई निंग बिंग ने ठंडे स्वर में सूंघा और बर्फ का क्रिस्टल गु को सौंप दिया। दोनों ने मौके पर ही स्थानांतरण पूरा किया। आइस क्रिस्टल गु बाई निंग बिंग की महत्वपूर्ण गुत्थी थी। जैसे ही उसने इसे खोया, उसके साथ छिद्रों से खून बहने लगा। यांटू की अभिव्यक्ति अभी भी भली थी। उसने बाई निंग बिंग को सबक सिखाने के लिए आइस क्रिस्टल गु को चुना था, लेकिन फिर भी उसका नुकसान बहुत अधिक था। रैंक तीन का आइस क्रिस्टल गु उसके नुकसान को कवर नहीं कर सका। इस लड़ाई के बाद बाई निंग बिंग भले ही हार गई, लेकिन इससे उनकी प्रसिद्धि स्थापित हो गई। कोई कह सकता है वो बहुत ही शानदार ढंग से काम कर रही थी। शांगशिनसी ने गंदी हवा का झोंका छोड़ा और उसके मन को शांत किया। ये अफसोस की बात है, अगर बाई निंग बिंग ने मेरी सलाह सुनी होती और उस समय चौस दानव गु को चुना होता तो स्थिति बहुत बेहतर होती।
वे यांग ने शौक व्यक्त किया। आइस क्रिस्टल गु पुरुषों के लिए उपयुक्त था जबकि फ्रॉस्ट दानव गु महिलाओं के लिए उपयुक्त था। बाई निंग बिंग ने आइस क्रिस्टल गु को खो दिया, शायद ये उसके लिए फ्रॉस्ट दानव गु को चुनने का मौका है। वे यांग ने आशा भरे स्वर में कहा। अध्याय तीन सौ पंद्रह। हाडक्यूई गु, क्या आपने वो लड़ाई देखी? वो सचमुच बहुत शानदार थी। बाई निंग बिंग को अपनी पहली हार का सामना करना पड़ा और यान टू की जीत भी आसान नहीं थी। जब मैंने लड़ाई देखने के लिए बीस आदिम पत्थर खर्च किए तो मेरा दिल दुख गया, लेकिन मैच के बाद मुझे लगता है कि ये वास्तव में इसके लायक था। बाई निंग बिंग और यान टू की लड़ाई झील में गिरने वाले एक पत्थर की तरह थी, जिसकी लहरें पूरे शांग कबीले शहर में फैल रही थीं। हर गली मोहल्ले में लोग मैच की चर्चा कर रहे थे। पुराना अदरक युवा अदरक की तुलना में अधिक गर्म होता है। अंत में लॉर्ड यान टू की जीत हुई, लेकिन बाई निंग बिंग शानदार ढंग से हार गई। उस स्तर तक लड़ना ये दर्शाता है कि उनका भविष्य असीमित है। ये बहुत दुर्भाग्य की बात है कि मैं वो मैच नहीं देख सका। बाई निंग बिंग ने अपना महत्वपूर्ण गु खो दिया होगा और प्रतिक्रिया का सामना करना पड़ा होगा, लेकिन आ इस क्रिस्टल गु आसानी से मिल जाता है, इसका उस पर बहुत बड़ा प्रभाव नहीं पड़ेगा। मैं अब वास्तव में फैंग झिंग और जुकाई बे के बीच मैच का इंतजार कर रहा हूँ। सही है, ये निश्चित रूप से ड्रैगन और बाघ के बीच लड़ाई होगी। Fang Yuan और जुकाई बे के बीच मैच सात दिन बाद निर्धारित किया गया था और बाई निंग बिंग के उत्कृष्ट प्रदर्शन के कारण उनके मैच ने अनगिनत ध्यान आकर्षित किया। हालांकि बाई निंग बिंग लापता हो गई। उस मैच के बाद वो नानक्यू गार्डन में वापस नहीं लौटी। क्या उसे कुछ हुआ? शांगशिन सी चिंतित थी। चिंता मत करो, मैं उसे समझता हूँ। वो बहुत घमंडी स्वभाव की है। इतनी हार झेलने के बाद उसे कुछ समय अकेले में चाहिए। Fang Yuan ने शांगशिन सी आई को सांत्वना दी। बाई निंग बिंग का शरीर भले ही महिला का था, लेकिन उनका दिल एक पुरुष का था। सभी मनुष्य सिंह और भेड़िए के समान थे। जब उन्हें चोटें लगती तो वे एकांत जगह की तलाश करते और चुपचाप अपने घावों को चाटते। महिलाएं अलग थीं। जब उन्हें महसूस होता है कि उनके साथ अन्याय हुआ है तो वे अपनी शिकायतें सामने रखना चाहेंगे। वे सुरक्षा और आराम के प्यासे हैं। शांगशिन सी ने सिर हिलाया। उसकी सुंदर और कोमल आंखों ने हेनरी फैंग को चिंता से देखा। क्या लड़ना संभव नहीं है? वो जुकाई बे यान जितनी ही प्रसिद्ध है। बड़ी बहन बायून हार गई और उसे अपना आइस क्रिस्टल गु छोड़ना पड़ा। जुकाई बे एक शक्तिपद गु मास्टर है। अगर बिग ब्रदर हेई तो अपना पूरा प्रयास खो देता है गु।
बाई निंग बिंग ने आइस क्रिस्टल गु को खो दिया, लेकिन इसकी भरपाई की जा सकती है। हालांकि अगर Fang Yuan गु का पूरा प्रयास हार गया तो उसके पास दूसरा पाने का कोई रास्ता नहीं था। Fang Yuan मुस्कुराया। ठीक इसी वजह से मैं हार नहीं सकता। ठीक है, मैं गु को परिष्कृत करने के लिए कुछ दिनों के लिए एकांत साधना में रहूंगा। आपको पहले वापस जाना चाहिए। Fang Yuan ने पहले ही जुकाई बेई की ताकत के बारे में पूछताछ कर ली थी। बाई निंग बिंग और यांटू के मैच के बाद वो और भी अधिक अनुमान लगाने में सक्षम थे। जुकाई बेई प्रारंभिक चरण के चौथे रैंक मास्टर थे और यांटू के साथ समान रूप से मेल खाते थे। Fang Yuan ने अनुमान लगाया कि उनकी मौजूदा ताकत के साथ जुकाई बेई के खिलाफ जीतने की केवल तीस प्रतिशत संभावना थी। जीत की तीस फीसदी संभावना ज्यादा नहीं दिख रही थी, लेकिन वास्तव में यदि आप दो बड़े क्षेत्रों के बीच अंतर पर विचार करें तो तीस प्रतिशत पहले से ही बकाया था। यदि मैं उस गु को परिष्कृत करने में सफल हो गया तो इसकी सहायता से मेरे पास साठ प्रतिशत संभावना होगी। मैं केवल आशा कर सकता हूं कि शोधन सफल हो। Fang Yuan ने गुप्त कमरे में प्रवेश किया और परिष्कृत करना शुरू किया। पहला भीतरी शहर। एक अध्ययन कक्ष में उज्ज्वल और धीमी रोशनी जल रही थी। शांगयान फेई ने चुपचाप हवा में तैरते रंगीन धुएं के एक गोले को देखा। रंग बिरंगा धुआं उछला और बाई निंग बिंग और यांटू के बीच मैच का दृश्य सामने आ गया। शांगयान फेई ने इस लड़ाई को शुरू से अंत तक देखा और फिर रंगीन धुएं को दूर कर दिया। बाई निंग बिंग हार गई थी। उसने अपना महत्वपूर्ण गुण खो दिया और प्रतिक्रिया का भी सामना करना पड़ा। फेंक्यू मैनर से मिली जानकारी के अनुसार बाई निंग बिंग डॉक्टर सुशौ के यहाँ स्वास्थ्य लाभ कर रही थी। इससे उसे अपने दूसरे बेटे के खिलाफ साजिश रचने की सजा और सबक मिल गया था। शांगयान फे ने अपनी आंखें बंद कर लीं और कुर्सी के पीछे झुक गए। बाई निंग बिंग हार गई। उन्होंने परीक्षा पास नहीं की, लेकिन उनके जन्मजात उपहार और प्रतिभा को जनता ने पहले ही पहचान लिया था। कुछ समय दिए जाने पर वो निश्चित रूप से यांटू से आगे निकल जाएगी और बड़ी उपलब्धि हासिल करेगी। ये एक सच्ची प्रतिभा थी। शांगयान फे प्रतिभाशाली लोगों की कद्र करते थे और उनके शौकीन थे। बाई निंग बिंग के प्रदर्शन को देखकर उन्हें शांगशिन सीआई के लिए भर्ती करने की और भी अधिक इच्छा हुई। इसके बाद फैंग छिंग की बारी है। मुझे आश्चर्य है कि वो मुझे क्या आश्चर्य देगा। हमा, मैंने सुना है कि उसके पास स्वर्गीय सार खजाना कमल हो सकता है। स्वर्गीय सार खजाना कमल शांग कबीले शहर के जीवित खजाना द्वार में इनमें से दो थे।
साथ में एक स्वर्गीय सार निधि सम्राट कमल भी था। हालांकि इन खजाना कमलों को निकालने के लिए उन्हें और भी अधिक कीमत चुकानी होगी। जीवित खजाना दरवाजा खजाने की रक्षा करता था और यहाँ तक कि कबीले के नेता शांगयान फेई को भी अपने पूर्वजों द्वारा निर्धारित नियमों का पालन करना पड़ता था। फैंग झिंग एक शक्तिपद गु मास्टर है, स्वर्गीय सार खजाना कमल उसके हाथों में अपना असली मूल्य दिखाने में सक्षम नहीं होगा। शिनसियाई के लिए ये बेहतर है। शांगयान फेई ने सीधे बैठकर कुछ देर सोचा। विचार करने के बाद उसने एक पेपर क्रेन गुप्त पत्र भेजा। कागज की क्रेन अंधेरे रास्ते पर चली और एक गुप्त कमरे के अंदर गई। जुकाई बेई और यांटू को जल्द ही प्रतिक्रिया महसूस हुई और वे गुप्त कमरे में एकत्र हो गए। मास्टर ने फिर से एक गुप्त पत्र भेजा है। यांटू ने गुप्त पत्र खोला और उस पर नजर डालने के बाद उसने उसे जुकाई बेई को दिया, ये तुम्हारे लिए है। जुकाई बेई ने गुप्त पत्र को सरसरी तौर पर पढ़ा और बुदबुदाया। मास्टर को लगता है कि Fang Yuan के पास स्वर्गीय सार खजाना कमल हो सकता है। अगर मैं ये लड़ाई जीतता हूँ तो वो चाहता है कि मैं इस घास गु के लिए प्रयास करूं और अनुरोध करूं। इसके अलावा भले ही वो ऐसा न करता हो, मेरे पास ये नहीं है, मुझे संपूर्ण प्रयास चुनने की अनुमति नहीं है। इसे पढ़ने के बाद जुकाई बेई की भौहें तन गई। उसने Fang Yuan के संपूर्ण प्रयास गु की मांग करने की योजना बनाई थी। ये महान गु अपने जैसे शक्तिपद गु मास्टर के लिए बेहद आकर्षक था। दुर्भाग्य से शांगयान फे ने ऐसा आदेश भेजा। मास्टर प्रतिभाओं से प्यार करता है और फैंग झिंग के विकास की रक्षा करना चाहता है। यांटू ने विश्लेषण किया। उसने अपना सिर उठाया और जुकाई बेई की भौहों को देखा और मध्यस्थता करते हुए कहा, भाईजू, अपनी मानसिक स्थिति पर ध्यान दें। हम शांग कबीले के छिपे हुए बुजुर्ग हैं और हमें कबीले नेता के आदेशों का पालन करना चाहिए। समय उस समय से अलग है जब हम स्वतंत्र रूप से घूमते थे दुनिया और वही किया जो हम चाहते थे। जुकाई बेई ने गंभीरता से अपना सिर हिलाया और याद करते हुए कहा, वे यादगार समय थे। दुनिया में अकेले, स्वतंत्र और बेलगाम घूमना। क्या ऐसा हो सकता है कि भाई जू फिर से एक राक्षसी गु मास्टर बनने की सोच रहे हों? यांटू का स्वर गंभीर था। जुकाई बेई ने उपहास किया, भाई यांटू, क्या आप अभी भी मुझे नहीं जानते? ये सिर्फ एक आकस्मिक टिप्पणी थी। राक्षसी फू मास्टर स्वतंत्र और अनियंत्रित हो सकते हैं, लेकिन दबाव और जोखिम बहुत बड़े हैं। उनकी लाश जंगल में पाई जा सकती है दिन भर और लाश निकालने के लिए लोग भी नहीं होंगे। इस पर यांटू की अभिव्यक्ति शांत हो गई।
जुकाई बेई और यांटू एक समय के लिए राक्षसी फू मास्टर्स थे। दक्षिणी सीमा पर घूमते हुए उन्होंने अपना नाम भी कमाया था और दस वर्षों तक संघर्ष किया था। हालाँकि जैसे जैसे समय बीतता गया वे थकते जा रहे थे। राक्षसी फू मास्टर्स बेहद स्वतंत्र जीवन जीते थे, लेकिन उन पर भारी दबाव था। उन्हें अपने फू के लिए भोजन, प्राचीन पत्थरों, अपनी सुरक्षा और अन्य चीजों के बारे में चिंता करते रहना पड़ता था। दोनों धीरे धीरे ऐसी जिंदगी से तंग आ चुके थे, लेकिन उनमें अपने तरीके बदलने की हिम्मत नहीं थी। एक दिन पहले तक जब इन दोनों का जंगल में एक दूसरे से सामना हुआ, राक्षसी फू मास्टर्स के बीच विश्वास की अत्यधिक कमी थी। जैसे ही इन दोनों ने दूसरे को देखा, उन्होंने तुरंत ये सुनिश्चित करने के लिए हमला कर दिया कि उन्होंने पहल की है। किसने कल्पना की होगी कि ये दोनों समान रूप से मेल खाते थे और दिन से रात तक लड़ते थे। उन्होंने अपनी बुद्धि, जाल और हर तरह की चाल का इस्तेमाल अपनी पूरी ताकत से किया जो वे जानते थे। जब भोर हुई तो दोनों के पास अपनी लड़ाई जारी रखने की ताकत नहीं थी। उनका आदिम सार पूरी तरह से नष्ट हो गया था और उनके शरीर घावों से भर गए थे। वे दोनों एक दूसरे की पहुंच में थे, लेकिन उनमें अंतिम हमला करने और दूसरे को मारने की ताकत नहीं थी। जब सुबह की रोशनी उनके चेहरों पर चमकी तो इन दोनों ने एक समान निर्णय लिया। मैं इस जीवन से थक गया हूँ। आह, अगर मैं इस लड़ाई से बच सका तो मैं शांग कबीले शहर जाऊंगा और धर्म मार्ग पर चलूंगा। यांटू धीरे से बुदबुदाया। मैं इससे बहुत तंग आ चुका हूँ। इस लड़ाई के बाद मैं शांग कबीले शहर जाऊंगा और उस बाहरी बुजुर्ग के पद के लिए लड़ूंगा। जुकाई बे ने जमकर श्राप दिया। उन्हें नहीं पता क्यों, लेकिन दोनों ने एक ही समय पर बात की। अपनी बात खत्म करने के बाद दोनों ने एक दूसरे की ओर देखा। एक पल की चुप्पी के बाद दोनों एक ही समय में दिल खोलकर हंसे। ये भाग्य था, ये स्वर्ग की इच्छा थी। इस दिन दो अनुभवी राक्षसी फू मास्टर्स, जिनमें जरा भी भरोसा नहीं था, को जीवन भर के लिए एक सबसे अच्छा दोस्त मिल गया। जैसे कि वे अपने अतीत को पूरी तरह से त्यागना चाहते थे, उन्होंने बदलना शुरू कर दिया और एक दूसरे पर भरोसा करना चुना। ये ट्रस्ट बिना किसी आपत्ति के ट्रस्ट था। दोनों एक छोर से दूसरे छोर पर चले गए। विषय पर लौटते हुए, भाई यांटू, इस बार आपको बहुत नुकसान हुआ, आप दयनीय स्थिति में पहुंच गए। जुकाई बे ने आंख मारते हुए मजाक उड़ाया। कोई भी बाहरी व्यक्ति कल्पना नहीं कर सकता कि वो ऐसी अभिव्यक्ति कर सकता है। आमतौर पर जुकाई बे लोहे की तरह गंभीर थी और बहुत सावधानी बरतती थी, लेकिन वास्तव में ये केवल एक मुखौटा था जो उसने तब पहना था जब वो राक्षसी रास्ते पर चल रहा था। केवल अपने सबसे अच्छे दोस्त यांटू के सामने ही उसने अपना असली स्वभाव प्रदर्शित किया। यांटू ने ठंडी सांस ली, उसने अपनी भौहों को शिथिल करते हुए आह भरी। ये बाई निंग सरल नहीं है, एक दिन वो हमसे आगे निकल जाएगी। मैं केवल एक छोटे अंतर से जीता था, अगर वो चौथे स्थान पर होती तो लड़ाई किसी भी तरफ जा सकती थी।
जुकाई बे ने सिर हिलाया। मैंने आपका मैच देखने के लिए भेष बदला था। ये वास्तव में युवा पीढ़ी का उदय है। यांटू ने जुकाई बे के कंधे को थपथपाया। वो फैंग झिंग बाई निंग बिंग जितना ही प्रसिद्ध है। वे शांग कबीले शहर में एक साथ आए और एक साथ रहते भी हैं। उनका रिश्ता निश्चित रूप से सामान्य नहीं है। उन्हें युद्ध के मंच के जुड़वा सितारे कहा जाता है और कुछ लोग उन्हें काले और सफेद राक्षस भी कहते हैं। बाई निंग बिंग के पास पहले से ही ऐसी ताकत है, फैंग छिंग निश्चित रूप से कमजोर नहीं होंगे। भाई जो, आपका सबसे मजबूत क्षण भी आपका सबसे कमजोर क्षण है, आपको सावधान रहने की जरूरत है। जुकाई बे गर्व से मुस्कुराई। भाई, अनुमान लगाओ क्या है? उसने अपने छिद्र से एक गु निकाला। ये गुब्रिंग जैसा था, लोहे जैसा काला था और मुट्ठी के आकार का था। एक हार्ड क्यूई गु। यांटू आश्चर्यचकित हो गया, इससे पहले कि उसका चेहरा खुशी से भर जाए। ये बहुत अच्छा है भाईजू। जब आप अपनी घातक चाल का उपयोग करते हैं तो आपकी रक्षा कमजोर हो जाती है। ये गु आपकी कमजोरी की भरपाई कर देगा। ये गु अनमोल और दुर्लभ है, आपको इसे सावधानी से उठाना होगा। जुकाई बे ने सिर हिलाया और कठोर क्यूई गु को वापस रख दिया, फिर उसने एक आह भरी। ये बहुत अफसोस की बात है कि ये केवल एक कठिन क्यूई गु है और ताकत क्यूई गु नहीं है। अगर ये ताकत क्यूई गु होती तो मेरी लड़ाई की ताकत होती। गुणात्मक परिवर्तन से गुजरें और दो या तीन गुना वृद्धि करें। यांटू जोर से हंसा। ये सिर्फ आपका लालच है, जैसे एक सांप एक हाथी को निगलने की कोशिश कर रहा है। प्राचीन क्यूई पथ पहले ही गायब हो चुका है, शक्ति क्यूई गु विलुप्त है। ये आपका सौभाग्य है कि आप एक कठिन क्यूई गु प्राप्त कर सके। डॉन लालची मत बनो। जुकाई बे भी हंसी। हाँ, लेकिन अंतहीन लालच भी मानव स्वभाव है। हा हा हा। प्राचीन क्यूई पथ शक्ति पथ से पहले प्रकट हुआ था। क्यूई पथ गुकिरे आकार और निराकार के बीच वैकल्पिक हो सकते थे। उनकी क्षमता बेहद चमत्कारिक थी। प्राचीन समय में जब क्यूई पथ फला फूला तो दस में से आठ गु मास्टर्स क्यूई पथ पर चलते थे। हालांकि फूल खिलते हैं और मुरझा जाते हैं, शक्तियां बढ़ती हैं और गिर जाती हैं। ये प्राकृतिक नियम है और क्यूई पथ को इससे छूट नहीं मिली है। अपने चरम के बाद क्यूई पथ में धीरे धीरे गिरावट आई और उसकी जगह शक्ति पथ ने ले ली। बाई निंग बिंग की जीवन शक्ति गु, जुकाई बेई की कठिन क्यूई गु और Fang Yuan का वातावरण गु सभी क्यूई पथ से संबंधित थे। अध्याय तीन सौ सोलह। पूर्ण विजय। राक्षसी हृदय। सात दिन बीत गए और युद्ध के मंच पर लंबे समय में देखी गई सबसे बड़ी लड़ाई हुई। जुकाई बेई ने जबरदस्ती Fang Yuan को चुनौती दी। पूर्व एक अनुभवी वरिष्ठ विशेषज्ञ था, उसकी प्रसिद्धि शहर में गहराई से व्याप्त थी। उत्तरार्ध पिछले दो वर्षों में एक उभरता हुआ सितारा था जो रात के आकाश की तरह चमक रहा था। नई पीढ़ी का एक युवा विशेषज्ञ था।
इस लड़ाई के उत्साह के अलावा इससे ठीक पहले बाई निंग बिंग और यांटू के बीच लड़ाई हुई थी, जो पूरी तरह से इस चरमोत्कर्ष तक ले गई। सात दिनों के प्रसार के बाद पूरा शांग कबीला शहर इस मैच को लेकर उत्साहित था। इस प्रकार आज युद्ध स्थल पर ये लोगों से खचाखच भरा हुआ था। युद्ध मंच ने भी जानबूझकर इस युद्ध को बढ़ावा दिया था, जिससे ये एक भव्य आयोजन बन गया। युद्ध चरण के प्रभारी व्यक्ति शांग ची ने अपने व्यवसाय के राजस्व में भारी वृद्धि की और पिछले कुछ दिनों से बेहद खुश थे। लड़ाई शुरू होने से पहले ही लोग आपस में बातें करने लगे। क्या अधिक अनुभवी विशेषज्ञ जुकाई बेई जीतेंगे या फैंग झिंग बाधाओं पर काबू पालेंगे? कुछ लोग इस पर चर्चा कर रहे थे। एक अनुभवी और उभरते सितारे के बीच की लड़ाई एक लोकप्रिय विषय थी। वे दोनों शक्तिपथ गु मास्टर्स हैं। ये शक्तिपथ का पुनरुत्थान युद्ध है। इस युद्ध के प्रति प्रबल प्रत्याशा रखते हुए कई शक्तिपथ फू मास्टर्स को गर्व था। उनकी नज़र में ये उनके लिए बहुत मायने रखता था। चाहे कुछ भी हो, फैंग छिंग को अपनी पूरी ताकत से लड़ना होगा, अन्यथा उसका पूरा प्रयास गुकाजुकाई बेई द्वारा ले लिया जाएगा। फैंग छिंग केवल तीसरी रैंक के मध्य चरण का है, हालाँकि वो लड़ने में बहुत माहिर है। उसकी साधना जुकाई बेई के विपरीत बाई निंग बिंग से भी कम है। दसियों लड़ाइयों के बाद युआन फेंग की ताकत को अब छुपाया नहीं जा सका। ज्यादातर लोगों ने नहीं सोचा था कि वो जीत सकता है, क्योंकि खेती में अंतर बहुत बड़ा था। फैंग झिंग यहाँ है, कोई चिल्लाया। Fang Yuan धीरे धीरे चला, शांतिपूर्ण नजर के साथ युद्ध के चरण में प्रवेश किया। ये एक सुपर आकार का युद्ध मंच, काले पत्थर का वन क्षेत्र था। Fang झिंग मंच के केंद्र में खड़ा था, अपनी बाहें मोड़ रहा था और अपने आसपास देख रहा था। मोटे और सख्त काले पत्थर के खंभे पूरे वन क्षेत्र में लगाए गए थे। बाहर लोगों की भीड़ थी और उन्होंने मंच को पूरी तरह से घेर लिया था। ये वो सबसे अधिक लोग थे जिन्हें Fang Yuan ने अपने दो वर्षों के संघर्ष में एक युद्ध में देखा था। Fang Yuan को स्पष्ट रूप से पता था, शांगशिन और वे यांग भीड़ में थे, यहाँ तक कि बाई निंग बिंग भी यहाँ थी, लेकिन प्रच्छन्न रूप से। उन्होंने शांगशिन को ये कहते हुए भी सुना कि शांग कबीले के कुछ युवा स्वामी यहाँ थे। इससे उन्हें अपनी पहली लड़ाई की याद आ गई। उस समय बमुश्किल कोई दर्शक था, Fang Yuan अभी भी कोई नहीं था, लेकिन अब वो पहले से ही प्रसिद्ध था, ध्यान आकर्षित करने वाला व्यक्ति बन गया था। ये अंतिम लड़ाई है। हेनरी फैग ने अपने दिल में आह भरी। तीन राजाओं की विरासत शुरू हो रही थी। यात्रा में लगने वाले समय को देखते हुए समय नहीं बचा था। इसे जीतने के बाद भी उसे शांगशिनसी की सहायता करनी थी और उसे एक युवा मास्टर बनाना था। ये उनकी भविष्य की योजनाओं के लिए महत्वपूर्ण था। जिस दिन शांगशिनसी एक युवा मास्टर बन जाएगा, वही दिन होगा जब Fang Yuan शांग कबीले शहर को छोड़ देगा। जुकाई बेई और यानटू की गुप्त पहचान के बारे में दूसरों को ये नहीं पता था, लेकिन हेनरी फैंग को स्पष्ट रूप से पता था।
जब तक कोई युद्ध के मंच पर हावी रहता है, वो शांग कबीले का बाहरी बुजुर्ग बन जाएगा। Fang Yuan ने युद्ध मंच पर हावी होने के बारे में कभी नहीं सोचा था। शांग कबीले के बाहरी बुजुर्ग की पहचान ये कई लोगों का सपना हो सकता है। गौरैया घर में घोंसला बनाती है, केवल चे चट्टान के पास अपना घोंसला बना सकती है। शांग कबीले के बाहरी कबीले के बुजुर्ग ही नहीं, Fang Yuan को शांग कबीले के नेता पद में भी कोई दिलचस्पी नहीं है। ये सभी भूमिकाएं गौरवशाली होते हुए भी प्रसिद्धि और धन की जंजीरें थीं। दयनीय, जो लोग नश्वर क्षेत्र में रहते हैं उनमें से कौन जानता है कि इन जंजीरों ने कितने लोगों को बांध रखा है। जुकाई बे भी मंच पर पहुंची। मीनार जैसा शरीर, औलाद जैसी अभिव्यक्ति। उनके शरीर का ढांचा बड़ा था और मांसपेशियां भी घनी थीं, इससे लोगों को एक मजबूत दमनकारी एहसास होता था। Fang Yuan की पिछले जीवन की यादों में येतियान पर्वत के महान धार्मिक राक्षसी युद्ध में जुकाई बेई ने भी शानदार प्रदर्शन किया था। उन्होंने कई स्थापित राक्षसी फू मास्टर्स को मार डाला और शांगयान फी के सक्षम जनरलों में से एक थे। उनमें चतुर्थ श्रेणी की आभा प्रवाहित होती थी। लड़ाई शुरू होने से पहले ही उसने हेनरी फैंग पर मानसिक दबाव डाल दिया था। खेती के मामले में Fang Yuan नुकसान में था। वो रैंक तीन के शिखर चरण में था, लेकिन उसने सांस छुपाने वाले गु का इस्तेमाल किया। इस प्रकार सतह पर वो रैंक तीन के मध्य चरण में था। लेकिन भले ही उसकी साधना कम हो तो क्या? हे हे हे। हेनरी फैग ने तिरछी नजरें झुका लीं, उसकी आंखें चमक से चमक उठीं। कुछ दिन पहले उन्होंने उस गु को सफलतापूर्वक परिष्कृत किया था और उनके जीतने की संभावना साठ प्रतिशत तक बढ़ गई थी। भले ही उनका प्रतिद्वंद्वी मजबूत था, Fang Yuan को जीत का भरोसा था। ये न तो अति आत्मविश्वास था और न ही घमंड, और निश्चित रूप से अहंकार नहीं, बल्कि एक रवैया था। राक्षसी हृदय, हार नहीं सकते, गिर नहीं सकते, जीतना ही होगा, हर कीमत पर जीतना ही होगा। जीतने की दस प्रतिशत से भी कम संभावना होने पर भी, जीतने की कोई संभावना न होने पर भी उसे पूर्ण विजय का दृष्टिकोण रखना था। एक राक्षसी फू मास्टर के लिए एक बार जब वे असफल हो जाते हैं तो ये आपदा की ओर ले जाता है। इस प्रकार उसे हर बार जीत कर सफल होना है। कोई कोट अगर कोट नहीं है, कोई कोट क्या अगर कोट नहीं है। उनके पाँच सौ वर्षों के अनुभव ने Fang Yuan को ऐसी मानसिकता विकसित करने की अनुमति दी। विजेता सब कुछ ले लेता है, दूसरों की लाशों पर कदम रखता है और ऊंचे चढ़ जाता है, शीर्ष पर पहुंच जाता है। केवल मैं ही दुनिया का नीचा दिखा सकता हूँ। न्याय और सत्यनिष्ठा, प्रसिद्धि, भाग्य और सुंदरता, घृणा और दयालुता जो भी हो, वे बाधा नहीं होंगे बल्कि उपयोग करने के लिए उपकरण मात्र होंगे। यहीं पर Fang Yuan बाई निंग बिंग से भिन्न था। बाई निंग बिंग के पास जीत हासिल करने का दिल था, लेकिन Fang Yuan के पास पूर्ण जीत का दिल था। कोई भी चीज मुझे रोक नहीं सकती, यहाँ तक कि मौत भी मेरे शैतानी दिल को वश में नहीं कर सकेगी।
जुकाई बे हेनरी फैंग की ओर चली, स्थिर खड़ी रही और चुप रही। उसे बात करना पसंद नहीं था। इसी तरह Fang Yuan को फालतू बातें करने से नफरत थी। दोनों बाहरी आवाजों का नजरअंदाज करते हुए एक दूसरे को देखते हैं, एक लोहे की नजर से देखता है जबकि दूसरे की गहरी गहरी पोटलियां होती हैं। डिंग! जैसे ही घंटी बजी, युद्ध शुरू हो गया। संपूर्ण प्रयास गु। एक पल में Fang Yuan की आंखों से रोशनी फूट पड़ी और उसने अपनी आदिम सार को इंजेक्ट कर दिया, जिससे उसके पीछे एक घोड़ा प्रेत दिखाई देने लगा। घोड़े ने दौड़ते हुए अपना सिर उठाया। घोड़े की ताकत के साथ Fang Yuan ने ऊर्ध्वाधर क्रश गु को सक्रिय कर दिया। झपट्टा मारना। वो जुकाई बेई की ओर बढ़ा, उसकी गति सरपट दौड़ते घोड़े जितनी तेज थी। लेकिन जब वो जुकाई बेई के पास पहुंचा तो घोड़ा प्रेत गायब हो गया और एक सुअर प्रेत में बदल गया। सुअर की आंखें लाल लाल थीं क्योंकि उसके दांत आगे की ओर चुभते थे, जिससे भयंकर आभा निकलती थी। घोड़े की ताकत ने चार्जिंग को तेज कर दिया, जबकि सुअर की ताकत ने मारने के प्रभाव को मजबूत बना दिया। हेनरी फैंग पहले से ही अपनी इच्छानुसार अपने जानवर के प्रेत को बदलने में सक्षम था। हेनरी फैंग को अपनी ओर आते देख जुकाई बे ने भावहीन होकर अपना मुंह खोला। उसका मुंह साफ सफेद दांतों से भरा हुआ था। इस समय दो नुकीले दांत तेजी से बढ़े, जो उसके मुंह से दो हाथी के दांतों की तरह निकल रहे थे। दांत अंदर की ओर मुड़े हुए थे। उसकी नुकीली और घुमावदार नोक जुकाई बे की छाती में चुभ रही थी, लेकिन उसके घाव पर कोई खून नहीं था। इसके बजाय संपर्क के क्षेत्र में एक शुद्ध सफेद कवच बन गया। बर्फ की दुधिया परत की तरह कवच तेजी से उसके ऊपरी शरीर पर बन गया। Fang Yuan प्रभावशाली तरीके से आया। सही समय पर जुकाई बे ने चकमा नहीं दिया, बल्कि एक कदम आगे बढ़ाया, अपनी कमर को थोड़ा झुकाया और हेनरी फैंग के आक्रमण को सीधे ले लिया। बम! एक तेज आवाज हुई और दोनों के कंधे टकरा गए। Fang Yuan पांच कदम पीछे हट गया, जबकि जुकाई बे को उड़ते हुए भेजा गया। इससे कई लोग सदमे में चिल्लाने लगे। ये कैसे हो सकता है? जुकाई बे फैंग झिंग से मेल नहीं खाती। गु का संपूर्ण प्रयास वास्तव में बहुत शक्तिशाली है। अजीब बात है, फैंग झिंग की रैंक तीन शिखर चरण साधना क्यों है? एक बार जब Fang Yuan ने हमला किया तो सांस छुपाने वाले फू का प्रभाव खत्म हो गया और उसकी रैंक तीन शिखर चरण की आभा उजागर हो गई, जैसा कि कई लोगों ने तुरंत देखा। जुकाई बेई की आंखों में थोड़ा आश्चर्य दिखा, लेकिन वो जल्दी ही गायब हो गया। वो जमीन से उड़ गया, उसे ज्यादा नुकसान नहीं हुआ, केवल उसके कंधे का कवच टूटकर टूट गया था। लेकिन जल्द ही ये दरारें गायब होगी। कवच का विस्तार जारी रहा। थोड़ी देर के बाद उसकी बाह और कमर ढक गई।
ये हाथी दांत कवच गु का प्रभाव था जिसे जुकाई बेई उपयोग कर रही थी। आइवरी कवच गु मजबूत रक्षा के साथ एक रैंक चार गु, लेकिन कमजोरी ये थी कि इसे बढ़ने के लिए कुछ समय चाहिए था और इसमें लचीलापन नहीं था। लड़ाई समाप्त होने के बाद गु मास्टर को इसे स्वयं तोड़ना होगा। थोड़ा दर्द महसूस करते हुए Fang Yuan ने अपना कंधा हिलाया। इससे पहले उन्होंने गोल्डन शील्ड गु का उपयोग नहीं किया था। केवल कांस्य त्वचा, लोहे की हड्डियों और स्टील टेंडन के संयोजन ने उनकी रक्षा को असाधारण बना दिया था। ताकत स्वयं और दुश्मन दोनों को प्रभावित करती है। ताकत गु मास्टर के लिए रक्षा के संदर्भ में बड़ी आवश्यकताएं थीं। पहले का हमला तो एक छोटा सा परीक्षण था। इस जुकाई बेई के पास महान शारीरिक शक्ति है। मेरे पुनर्जन्म के बाद से वो सबसे मजबूत प्रतिद्वंद्वी हैं जिसका मैंने सामना किया है। वो महान शारीरिक शक्ति और रक्षा वाला दुश्मन है। जब Fang Yuan फिर से झपटा तो उसकी निगाहें गहरी और डरावनी थीं। बम बम बम। दोनों ने एक दूसरे पर वार किया, हर बार अपने मुक्के मारे, क्योंकि जुकाई बेई का नुकसान हो रहा था। Fang Yuan ने स्वाभाविक रूप से उसे आगे बढ़ने का कोई मौका नहीं दिया, क्योंकि हाथी दांत कवच Fang Yuan की लोहे की मुट्ठी से कई बार टूट गया, अपने पूर्ण रूप तक पहुंचने में असमर्थ था। लेकिन जुकाई बेई की ताकत मजबूत होती जा रही थी। शुरू में तो उसे दबाया गया, लेकिन हेनरी फैंग के साथ बंधा रहने लगा। ये आश्चर्य की बात नहीं थी। Fang Yuan को जुकाई बेई की जानकारी से पता था कि उसके पास रैंक चार की आदतन ताकत गु है। सर्वव्यापी प्रयास गु बहुत पहले ही विलुप्त हो गया था। इस प्रकार इसे बदलने के लिए वर्तमान शक्तिपद गु मास्टर्स ने अभ्यस्त शक्ति गु का निर्माण किया। आदतन ताकत गु की निचली रैंक रैंक तीन स्टार ताकत गु है। स्टार स्ट्रेंथ गु ऊर्जा को स्टोर कर सकता है और इसे धीरे धीरे हमले के बाद जारी कर सकता है, लेकिन ऐसा करने के लिए समय की आवश्यकता होती है और उस अवधि के दौरान गु मास्टर बिल्कुल भी नहीं चल सकता है, इसलिए इसका आमतौर पर उपयोग नहीं किया जाता है। लेकिन रैंक चार पर स्टार की ताकत गु को आदतन ताकत गु में परिष्कृत करने के बाद ये कमजोरी समाप्त हो जाती है। सक्रियता के बाद गु की आदतन ताकत समय के साथ जुकाई बेई की ताकत जमा करने का कारण बनेगी। साथ ही उसे स्वतंत्र रूप से घूमने की इजाजत है। बम। Fang Yuan की मुट्ठियां जुकाई बेई की छाती पर लगी, जबकि जुकाई बेई की हथेली Fang Yuan के कंधे पर कट गई। दोनों छह कदम पीछे चले गए। इस बार मुकाबला बराबरी पर छूटा, लेकिन हेनरी फैंग की मुट्ठी सुना थी। इसके विपरीत जुकाई बेई की छाती हाथी दांत कवच से ढकी हुई थी और उस पर केवल कुछ दरारें थीं। जैसे जैसे समय बीतता गया, जुकाई बेई आगे बढ़ती रही और हाथी दांत का कवच मोटा होता गया, जिससे जुकाई बेई की त्वचा राक्षसी रूप से मोटी हो गई।
जुकाई बेई की ताकत दिखने लगी थी। न केवल उसके पास रैंक चार पीला सोना प्रधान सार है, बल्कि उसके पास रैंक चार गुकीरे भी हैं। सिर्फ हाथी दांत का कवच Fang Yuan के स्टील टेंडन, लोहे की हड्डियों और कांस्य त्वचा के संयोजन के साथ प्रतिस्पर्धा कर सकता है। अध्याय तीन सौ सत्रह। Fang Yuan बनाम जुकाई बेई, एक हुक, हथेली का प्रहार, कोहनी का प्रहार, किक। Fang Yuan और जुकाई बेई ने एक के बाद एक चालों का आदान प्रदान करते हुए आमने सामने लड़ाई की। घूंसे और लातें टकराने से तीव्र कंपन उत्पन्न हुआ। दोनों एक दूसरे से टकराते हुए आगे बढ़ते थे। वे जिस भी पत्थर या पेड़ से टकराते थे, वो तेज आवाज के साथ गिर जाता था। फैंग झिंग घाटे में जा रहा है। धीरे धीरे दर्शकों को स्थिति समझ में आ गई। जुकाई बेई से निपटने के लिए उसे जितनी जल्दी हो सके नीचे ले जाना होगा और उसे कोई समय नहीं देना होगा। किसी ने आह भरी। जुकाई बेई के पास आधा टन ताकत गुत थी। जैसे जैसे वो सक्रिय रहा, उसकी ताकत बढ़ती गई। आपके लिए ये कहना आसान है, कौन उसे शुरू में ही गिरा सकता है। उसके पास रैंक चार की खेती, हाथी दांत का कवच गु और भरपूर युद्ध का अनुभव है। इस हद तक उससे लड़ने में सक्षम होने के कारण Fang झिंग को सुंदर कहा जा सकता है। अच्छा, बाई निंग बिंग ने भीड़ के भीतर से चुपचाप मैच देखा। उसने अनुभव किया था कि Fang Yuan अभी दबाव में था। केवल वे ही लोग जिन्होंने व्यक्तिगत रूप से रैंक चार गु मास्टर्स के खिलाफ लड़ाई लड़ी थी, रैंक तीन और रैंक चार के बीच के बड़े अंतर को जानते होंगे। भाई हेटू, शांगशिनसी ने अपनी मुट्ठियां कसकर बीच ली। उसकी खूबसूरत आंखें Fang Yuan का पीछा कर रही थीं। वे यांग के भाव में धीरे धीरे सिकुड़ गईं। चिल्लाओ। अचानक एक जंगली जानवर की दहाड़ फूट पड़ी। एक ड्रैगन हाथी प्रेत अचानक जुकाई बे के पीछे उठ खड़ा हुआ। जबरदस्त ताकत दिखा रहे हैं। ड्रैगन हाथी एक विशाल हाथी को संदर्भित करता है जिसके पास ड्रैगन का खून होता है। इसका शरीर किसी विशाल से भी बड़ा था। ये एक विशालकाय जानवर था। यदि शेर और बाघ उसके सामने आते तो वे उसके चारों ओर चक्कर लगा लेते और हमला करने का साहस नहीं करते। इस प्रकार के क्रूर जानवर को मारकर ड्रैगन हाथी की विशाल शक्ति को प्राप्त करने की बहुत संभावना थी। ड्रैगन हाथी की विशाल शक्ति गु चौथी श्रेणी का गुत्था। जबकि सरपट दौड़ने वाले घोड़े की ताकत वाले गु, ग्रीन बुल लेबर गु और Fang Yuan द्वारा इस्तेमाल किए गए अन्य गु केवल तीसरे स्थान पर थे। जब से जुकाई बे रैंक चार फू मास्टर बने, उन्होंने तीन ड्रैगन हाथी विशाल ताकत फू का इस्तेमाल किया और अपने लिए तीन जानवर प्रेत बनाए। अभी वो ड्रैगन हाथी की ताकत से मुक्का मार रहा था। Fang Yuan की पोटलियां तेजी से सिकुड़ गईं। संकट की इस घड़ी में उसने झट से अपनी दोनों भुजाएं ऊपर कर दी। संपूर्ण प्रयास गुह हाइफन पत्थर की कछुए की ताकत। उसके पीछे एक विशाल कछुआ प्रेत दिखाई दिया। बूम!
जू काई बेई की कटोरे के आकार की मुट्ठी ने Fang Yuan की बाहों पर बेरहमी से प्रहार किया। टक्कर से प्रचंड शक्ति उभरी। जू काई बेई केवल एक कदम पीछे हटे जबकि Fang Yuan को उड़ते हुए भेजा गया। जोरदार धमाके के साथ ढह गया पत्थर का कछुआ प्रेत, जबकि ड्रैगन हाथी का प्रेत आकाश में ऊंची उड़ान भर गया। पत्थर के कछुए की ताकत स्पष्ट रूप से ड्रैगन हाथी की ताकत से मेल नहीं खाती थी। Fang Yuan को लगभग तीस कदम तक उड़ान भरते हुए भेजा गया और अंत में रुकने से पहले वो दो पत्थर के खंभों से टकरा गया। हेनरी फैंग फिर से अपने रुख पर वापस आ गया और उसने अपनी दर्द भरी और सुन्न भुजाओं को हिलाया। वो दयनीय लग सकता है लेकिन उसे जरा भी नुकसान नहीं हुआ। लोहे की हड्डी, स्टील कंडरा और कांस्य त्वचा के संयोजन ने उसे बहुत मजबूत सुरक्षा प्रदान की। जू काई बे को ड्रैगन हाथी की ताकत से मुक्का मारा गया। मंच के बाहर कई दर्शक आश्चर्य से चिल्लाने लगे। वो शुरू से ही आदतन ताकत गु का उपयोग कर रहा है और अब उसकी ताकत बहुत अधिक हो गई है। ये अभी भी केवल एक ड्रैगन हाथी की ताकत है। वरिष्ठ जू काई बे के पास कुल तीन ड्रैगन हाथी प्रेत हैं। मैं एक बार उसे तीन ड्रैगन हाथियों की ताकत से हमला करते देखा। उसने तुरंत अपने प्रतिद्वंद्वी की खोपड़ी को कुचल दिया। फैंग झिंग जू काई बे को रोक नहीं सकता। जू काई बे का ड्रैगन हाथी की ताकत से हमला करना इस मैच में उसके प्रभुत्व की प्रस्तावना है। एक बार फिर जू काई बे की ओर बढ़ते हुए Fang Yuan अभिव्यक्तिहीन था। दोनों ने फिर से चालें बदली। हिमरजत आदिमसार लगातार सर्वव्यापी प्रयास में डाला गया। सुअर, भूरा भालू, मगरमच्छ, हरा बैल, घोड़ा, पत्थर का कछुआ, सफेद हाथी और काला अजगर। आठ जानवरों के प्रेत एक के बाद एक चमकते रहे। पत्थर के कछुए की ताकत गु के बाद Fang Yuan ने सफेद हाथी प्रेत और काले अजगर प्रेत को हासिल करने के लिए सफेद हाथी की आदिम ताकत गु और काले अजगर की कुंडलित ताकत गु का इस्तेमाल किया था। आठ जानवर प्रेत Fang Yuan के शरीर की सीमा थे। इस प्रकार गु को लपेटने वाली काले अजगर की ताकत का उपयोग करने के बाद उसने अब अन्य ताकत गु का उपयोग नहीं किया। मंच पर Fang Yuan ने हमलों की झड़ी लगा दी। उसके खून से हवा में टूट गए और बेहद हिंसक थे। ऐसी भयानक आक्रामक शक्ति ने दर्शकों में भय पैदा कर दिया। जू काई बे ने हाल ही में एक ड्रैगन फैंटम की ताकत को तोड़ दिया था और उसकी ताकत अब पहले जैसी हो गई थी। आदतन ताकत गु ने एक बार फिर से शक्ति जमा करना शुरू कर दिया था। अवसर का लाभ उठाते हुए Fang Yuan ने तुरंत पहल वापस लेते हुए बाहर जाना शुरू कर दिया। उनके आठ जानवरों के प्रेत लगातार हवा में चमकते रहे, जबकि ड्रैगन हाथी के प्रेत कभी-कभार ही दिखाई देते थे। हालांकि हर बार जब ड्रैगन हाथी का प्रेत प्रकट होता था तो ये Fang Yuan को उड़ने के लिए भेज देता था। जैसे जैसे समय बीतता गया, हेनरी फैंग की चोटें बढ़ती गईं। कांस्य त्वचा जू काई बेई की भारी ताकत का विरोध नहीं कर सकी और घायल हो गई।
जुकाई बेई का पूरा शरीर हाथी दांत के कवच की एक परत से ढका हुआ था, इसलिए हालांकि उस पर कई निशान और दरारें थीं, वो शुरू से ही सीधा खड़ा था, जैसे कि लोहे की मीनार धरती पर ऊंची खड़ी हो। कुछ समय के बाद एक मौका था। जुकाई बेई ने एक बहुत छोटी सी गलती की जो नीले चांद में केवल एक बार दिखाई दे सकती है। Fang Yuan ने इस क्षणिक अवसर का फायदा उठाया और अचानक जुकाई बेई की पीठ पर चला गया और तमाचा मारा। भूरे भालू का प्रेत। यदि ये विशाल और भारी शक्ति हमला करती तो जुकाई बेई निश्चित रूप से बड़ी मात्रा में खून बहाती। जुकाई बेई के पास इसे रोकने का समय नहीं था, इसलिए वो घूम सकता था और अपनी बाहें साफ कर सकता था। चिल्लाओ। सहसा एक हाथी की चिंखार सुनाई दी। ड्रैगन हाथी प्रेत प्रकट हुआ और भूरे भालू प्रेत को पूरी तरह से दबा दिया। इसके बजाय Fang Yuan को उड़ान भरने के लिए भेजा गया। ये आठवीं बार था। ड्रैगन हाथी प्रेत की उपस्थिति की आवृत्ति अधिक हो गई। जब ये प्रकट नहीं हुआ तो हेनरी फैंग ने थोड़ी सी पहल की, लेकिन एक बार जब ये प्रकट हुआ तो हेनरी फैंग का कोई भी प्रेत इसका मुकाबला नहीं कर सका। Fang Yuan के जानवर प्रेत सभी सामान्य जंगली जानवर थे, लेकिन ड्रैगन हाथी में ड्रैगन रक्त रेखा का निशान था और उसे एक उत्परिवर्तित जानवर माना जाता था। मैच शुरू होने के एक घंटे बाद चिल्लाओ, चिल्लाओ। जुकाई बेई के पीछे एक ही समय में दो ड्रैगन हाथी प्रेत दिखाई दिए। उसकी दो मुट्ठियों ने Fang Yuan की छाती पर बेरहमी से प्रहार किया और उसे दूर तक उड़ा दिया। Fang Yuan ने मुंह से खून का एक और हवा में उछाल दिया और उसकी दृष्टि हिल गई। जोर जोर से जोर जोर से जोर जोर से धक्के। जमीन पर गिरने से पहले उसने पांच पत्थर के खंभों को तोड़ दिया। धूल उठी और उसके शरीर को ढक दिया। इतना दयनीय। इस दृश्य को देखकर कई गु मास्टर्स की आंखें नम हो गईं। हेनरी फैंग की वर्तमान स्थिति बहुत भयावह थी। रैंक तीन जानवर फैंटम रैंक चार ड्रैगन हाथी फैंटम के मैच नहीं है। फैंग झिंग के पास गु का हर संभव प्रयास हो सकता है, लेकिन वो एक समय में केवल एक जानवर प्रेत का उपयोग कर सकता है। इसके विपरीत जुकाई बेई की आदतन ताकत गु बहुत बेहतर है। ये कैसे हो सकता है? पूरे प्रयास से गु एक पौराणिक गु है, लेकिन वास्तव में सामान्य अभ्यस्त ताकत गु से कमतर है। कोई आश्चर्य से चिल्लाया। जल्द ही किसी ने समझाया, ये पूरे प्रयास गु की समस्या नहीं है, बल्कि समस्या फैंग झिंग में है। फैंग झिंग में आठ जानवरों की ताकत है। वे एक विशाल पानी के जार की तरह हैं, लेकिन आउटलेट केवल है एक छोटा बांस का पाइप। गु इस छोटे बांस के पाइप से अधिकतम गति से पानी निकाल सकता है, जबकि आदतन ताकत गु एक बाल्टी की तरह है जिसे पानी के जार से पानी निकालने की जरूरत होती है, एक पतली धारा, जबकि आदतन ताकत गु फूटने से पहले जमा हो जाती है। भाई हेटू, शांगशिनसी का दिल उछल पड़ा और उसे घुटन महसूस हुई जब उसने Fang Yuan की धूल से सनी हुई आकृति देखी। हालांकि जल्द ही दर्शकों ने देखा कि धुएं के भीतर से एक काली आकृति धीरे धीरे खड़ी हो रही है। तीन पसलियां टूट गई हैं और आंतरिक रक्तस्राव हो रहा है। इतना शक्तिशाली हमला। तीव्र दर्द ने Fang Yuan पर हमला किया, लेकिन उसके होठों का कोना मुस्कुराहट में बदल गया। उसके पास दृढ़ इच्छा शक्ति थी। ये थोड़ा सा दर्द कैसा था? ये छोटी सी चोट क्या थी? जलती हुई अग्नि के समान वेदना से उस कारण संकल्प उठ खड़ा हुआ। उसका खून खौलते पानी की तरह खौल उठा। इस प्रकार की लड़ाई सबसे अधिक संतुष्टिदायक होती है। इतने मजबूत दुश्मन को हराने पर ही ये दिलचस्प होता है। हे हे हे, हा हा हा। Fang Yuan धूल के भीतर से अपना सिर ऊंचा करके खड़ा हो गया और बिना किसी रोक टोक के हंसने लगा। फैंग झिंग क्या कह रहा है? वो हंसता हुआ प्रतीत हो रहा है। क्या उसका मस्तिष्क जो काइबेई द्वारा क्षतिग्रस्त किया गया था? मंच के चारों ओर बैरियर लगे होने के कारण दर्शकों को साफ सुनाई नहीं दे रहा था। जुकाई बेई, जो लड़ाई की शुरुआत से ही उदासीन दिख रहा था, हेनरी फैंग की पागल हंसी सुनने के बाद पहली बार उसकी अभिव्यक्ति में बदलाव आया। ये बच्चा। उसकी अभिव्यक्ति गंभीर हो गई क्योंकि उसे उस हंसी से एक परिचित और साथ ही अजीब एहसास हुआ। थोड़ा सा सोचने पर उसे तुरंत एहसास हुआ। ये थी राक्षसी मार्ग की आभा। चाकू की तरह तेज हत्या का इरादा, दुनिया को नष्ट करने की पागल इच्छा, अहंकार जो दुनिया को तुच्छ समझता था, निर्दयता जो सभी जीवित चीजों को रौंद देती थी। इस हंसी ने मानो जोकाई बे को अतीत में लौटा दिया। वो दर्दनाक और असहनीय अतीत। उसे लगभग हर दिन कत्ले आम में शामिल होना पड़ता था, जैसे कि वो अंतहीन अंधेरे में अकेला चल रहा हो, जहां कोई बात करने वाला न हो, भय में दबा हुआ अंतहीन अकेलापन हो, शैतानी रास्ते पर चलने वाला जीवन जो मौत से भी बदतर हो। आपको आगे बढ़ते रहना चाहिए और जीतते रहना चाहिए। कोट ये चट्टानों के बीच स्टील की रस्सी पर चलने जैसा था। आपकी नसें सीमा तक खिंच गईं और आपके पास आराम करने का कोई क्षण नहीं था। केवल एक नुकसान से आप खाई में गिर सकते हैं, शाश्वत अभिशाप के लिए समर्पित हो सकते हैं। जुकाई बे इस तरह के जीवन से तंग आ गई थी, इसलिए उसने शांग कबीले में अपना भाग्य आजमाया और एक छिपा हुआ बुजुर्ग बन गया। इन वर्षों में उसे ऐसा महसूस हुआ जैसे वो एक ऐसा व्यक्ति था जो संघर्ष करने और करवाहट के समुद्र में लगभग डूबने के बाद किनारे पर आ गया था। वो पहले से ही किनारे पर खड़ा था, लेकिन Fang Yuan की हंसी एक ज्वार की तरह थी जो उसे करवाहट के समुद्र में वापस देखने पर मजबूर कर रही थी। इस हंसी ने जुकाई बेई में डर की झलक पैदा कर दी। मैं अपने अतीत में वापस नहीं जा सकता।
मैं अतीत के बारे में नहीं सोचना चाहता। मैंने एक नया पत्ता बदल दिया है। मैंने पहले ही एक नया जीवन शुरू कर दिया है। मैं पहले से ही धर्मपथ का सदस्य हूँ। धर्मात्मा राक्षसी के साथ एक साथ नहीं रह सकते। जू काइबे के चेहरे पर एक भयावह भाव प्रकट हुआ। उसे अपने दिल की गहराई से Fang Yuan के प्रति अत्यधिक नफरत महसूस हुई। ड्रैगन यात्रा बाघ कदम जू काइबे ने हमला करने की पहल की। उसने बाघ या अजगर की तरह बड़े कदम उठाए और धूल में हमला कर दिया। उनके हर कदम के साथ ड्रैगन की चीख और बाघ की दहाड़ भी सुनाई दे रही थी। ये रैंक चार dragon travel tiger steps गुत्था और इसने जोकाई बे को तेजी से आगे बढ़ने की अनुमति दी। ये भी क्रश गु को चार्ज करने के समान था और जोकाई बे की संग्रहित ताकत को बाहर लाने के लिए चार्जिंग और क्रशिंग बल का उपयोग किया गया था। जोकाई बे ने धूल में जमकर धावा बोला, सीधे हेनरी फैंग की ओर। चिल्लाओ। ड्रैगन हाथी प्रेत फिर प्रकट हुआ। वो केवल एक प्रेत था, दो प्रेत नहीं। हालांकि ये Fang Yuan को दबाने के लिए पर्याप्त था। हेनरी फैंग ने इसे टाला नहीं और इसे सीधे ले लिया। पत्थर का कछुआ प्रेत उसके पीछे उड़ गया। दोनों में जोरदार टक्कर हुई। टक्कर से भयंकर हवा की लहर पैदा हुई, जिससे धूल उड़ गई। पांच कदम पीछे हटते ही जू काई बे की आंखें चकित रह गईं, जबकि Fang Yuan थोड़ा सा भी नहीं हिला। मंच के बाहर केवल स्तब्धता थी। दुनिया में क्या चल रहा है? ये सीन लगभग हर किसी की उम्मीदों से परे था। ये ड्रैगन हाथी की ताकत के खिलाफ वही पत्थर कछुए की ताकत थी, लेकिन परिणाम पूरी तरह से अलग क्यों था? जुकाई बे ने फिर से आगे बढ़ते हुए अपने दांत पीस लिए। टकराना। एक तेज आवाज। जमीन पर दुर्घटनाग्रस्त होने से पहले उसे Fang Yuan द्वारा रेत के थैले की तरह उड़ते हुए भेजा गया था। वो कठिनाई से उठा और हेनरी फैंग के ऊपर की जगह को घूर कर देखने लगा। हवा में भूरा भालू प्रेत और सुअर प्रेत धीरे धीरे गायब हो गए। एक ही समय में दो भूत प्रेत का उपयोग करना, ये कैसे संभव है? ये सामान्य ज्ञान के विरुद्ध है। दर्शकों में आश्चर्य और चिंता की चीखें थीं। अध्याय 318। Fang Yuan बनाम जुकाई बेई दो दो जानवर प्रेत। मेरी आंखों ने मुझे धोखा नहीं दिया, है ना? यांटू की आंखें खुली हुई थी। वो एक ही समय में दो जानवरों के प्रेत को बाहर लाने के लिए एक इस गु का उपयोग कर रहा है। जुकाई बेई की अभिव्यक्ति गंभीर हो गई क्योंकि वो Fang Yuan पर नजर गड़ाए हुए था। उसकी पोटलियां अचानक सिकुड़ गईं। आओ। लंबवत दुर्घटना गु। हेनरी फैंग की अभिव्यक्ति भावशून्य थी और उसकी आंखें गहरी माया में रंगी हुई थी। उसने जुकाई बेई की ओर आरोप लगाया। उसी समय उसके सिर के ऊपर एक घोड़ा और सुअर का प्रेत प्रकट हुआ। सुअर की ताकत ने उसके चार्ज की शक्ति को बढ़ा दिया, जबकि घोड़े की ताकत ने उसकी गति को तुरंत बढ़ा दिया, जिससे उसकी चार्जिंग की गति और भी तेज हो गई।
दो शक्तियों के सशक्तिकरण के साथ हेनरी फैंग एक उग्र घोड़े की गति से दौड़ने वाले एक भयंकर सुअर में बदल गया। जुकाई बेई की नजरों में उसका फिगर तेजी से बड़ा हो गया। ड्रैगन यात्रा बाघ कदम Fang Yuan के शक्तिशाली हमले का सामना करते हुए जुकाई बेई एक अजगर की चीख और एक बाघ की दहाड़ के साथ कूद पड़ी। इस बार वो अपनी मर्जी से चकमा दे गया और Fang Yuan से आगे निकल गया। ऊर्ध्वाधर दुर्घटना गु की कमजोरी उजागर हुई, ये केवल एक सीधी रेखा में चार्ज कर सकता था। प्रतिद्वंद्वी आसानी से दिशा निर्धारित कर सकता है और चकमा दे सकता है, जिससे हमला विफल हो जाता है। जुकाई बेई ने चकमा देने की पहल की है। वो हमेशा आमने सामने हमला करता रहा है और शायद ही कभी चकमा देता है। जब से लड़ाई शुरू हुई है, ये पहली बार है कि वो बिना हमला किए चकमा दे गया है। Fang झिंग एक ही समय में दो राक्षसों को बाहर लाने में सक्षम है, जबकि जुकाई बेई की आदत ताकत गु को फिर से ताकत जमा करनी है। चकमा देना एक समझदारी भरा कदम है। Fang झिंग अभी भी बहुत अनुभवहीन है, हालांकि उसके पास उच्च गुणवत्ता वाले गुकीरे हैं, उसका युद्ध का अनुभव जुकाई बेई से बहुत कम है। ये हमला एक व्यर्थ प्रयास था। ओह, ये दर्शक अभी टिप्पणी कर ही रहे थे कि अचानक मंच में बदलाव हुआ। जब Fang Yuan ने जुकाई बे को पीछे छोड़ दिया तो उसने अचानक गु का पूरा प्रयास बंद कर दिया। दो जानवर प्रेत गायब हो गए। उसकी चार्जिंग शक्ति तुरंत कम हो गई क्योंकि वो एक काले पत्थर के खंभे से टकरा गया। जैसे ही काले पत्थर का खंभा ढह गया, हेनरी फैंग की गति रुक गई। क्षैतिज आवेश गु हेनरी फैंग ने अपना शरीर घुमाया और क्षैतिज रूप से हमला किया। उसकी दोनों भुजाएं सीधे हमला कर रही थीं। भूरे भालू और सफेद हाथी के दो बड़े प्रेत अचानक ऊपर उठे। दूरी बहुत करीब थी और जुकाई बे को बिना तैयारी के पकड़ लिया गया। हमले ने उस पर जोरदार प्रहार किया और उसका लंबा शरीर उड़ गया। जिस व्यक्ति ने अभी अभी Fang Yuan का मूल्यांकन कोट बहुत अनुभवहीन कोट के रूप में किया था, उसकी जुबान बंद थी। कई दर्शकों की आंखें चमक उठीं। Fang Yuan का आक्रमण सामान्य लग रहा था, लेकिन इसमें कई कारक शामिल थे और ये एक असाधारण शानदार कदम था। संपूर्ण प्रयास से सक्रिय होने पर गो भयानक आक्रामक शक्ति प्रकट कर सकता है, इसे निरस्त भी किया जा सकता है। सक्रियण और निरस्तीकरण के बीच निरंतर स्विच Fang Yuan को बड़े लचीलेपन के साथ सुचारू रूप से चलने देता है। साथ ही उन्होंने अपनी गति को रोकने के लिए इलाके का इस्तेमाल किया। जुकाई बे को Fang Yuan ने मारा था, इसलिए नहीं कि वो बुद्धिमान नहीं था, बल्कि इसलिए क्योंकि वो गु को आदतन ताकत देने का आदी था और उसके प्रचुर अनुभवों ने उसके विचारों में एक अंधा स्थान पैदा कर दिया था। हेनरी फैग ने फिर से आरोप लगाया। जुकाई बेई विरोध करने के लिए उठी, लेकिन Fang Yuan के दो जानवर प्रेत एक पागल शेर की तरह फूट पड़े। क्रूर दहाड़ ने दर्शकों के दिलों की धड़कन भी बढ़ा दी। जुकाई बेई का थैला बन गया, उसके पास जवाबी कार्रवाई करने का कोई रास्ता नहीं बचा। उसने सख्त बचाव करते हुए अपनी सांसें रोक ली।
हेवेंसा, फैंग छिंग केवल रैंक तीन शिखर चरण है, लेकिन वास्तव में जुकाई बे को दबा रहा है। ऐसा अकल्पनीय दृश्य सचमुच मेरी आंखों के सामने घटित हो रहा है। पूरा प्रयास गु आखिरकार एक पौराणिक गु है, ये शक्तिशाली है और इसके अद्भुत उपयोग हैं। यहाँ तक कि रैंक चार की आदतन ताकत गु भी इसकी तुलना नहीं कर सकती है। फैंग झिंग ने गु के संपूर्ण प्रयास का उपयोग पहले ही सिद्ध कर लिया है। हो सकता है कि उसके पास प्रचुर अनुभव न हो, लेकिन उसकी जन्मजात युद्ध प्रतिभा बाकी सभी चीजों की भरपाई करने के लिए पर्याप्त है। दर्शक शोर मचा रहे थे। बम! धूल उड़ गई। जुकाई बेई का टॉवर जैसा शरीर एक बोरे की तरह हो गया, क्योंकि उसने कई मोटे काले पत्थर के खंभों को तोड़ दिया था। खांसी। उसने फिर मुंह से खून बहाया। उसने उठने के लिए संघर्ष किया, लेकिन हेनरी फैंग पहले से ही उसके ऊपर था और उसने उसे राहत लेने का कोई मौका नहीं दिया। वो जमीन पर पैर पटकने लगा। घोड़े और हरे बैल के जानवर प्रेत एक ही समय में प्रकट हुए। जुकाई बेई दुखी अवस्था में हमले से बचते हुए जमीन पर लुढ़क गई। हेनरी फैंग का दाहिना पैर जमीन पर जोर से टकराया। एक धीमी आवाज गूंज उठी, मिट्टी और पत्थर टूट कर गए, पूरा युद्ध मंच थोड़ा हिलता हुआ प्रतीत हुआ। उसके पैरों के ठीक नीचे एक स्पष्ट अवतल गड्ढा दिखाई दिया। लंबवत दुर्घटना युआन फैंग ने आरोप लगाया, भूरे भालू और सफेद हाथी के प्रेत एक साथ प्रकट हुए। धत तेरे के। इस बार जुकाई बे के पास चकमा देने के लिए पर्याप्त समय नहीं था, वो केवल अपने दांत पीस सकता था और विरोध करने के लिए अपनी विशाल भुजाएं उठा सकता था। चिल्लाओ, चिल्लाओ। उसके पीछे दो ड्रैगन हाथी प्रेत अचानक प्रकट हुए और हवा में उठे। युआन फैंग के भूरे भालू और सफेद हाथी के प्रेत तुरंत तुलना में फीके पड़ गए। Fang Yuan जुकाई बेई से जोरदार टकराया। जुकाई बेई को केवल थोड़ा पीछे धकेल दिया गया, जबकि Fang Yuan खुद उड़ गया। दो पशु प्रेत एक ड्रैगन हाथी की ताकत को दबा सकते थे। हालांकि Fang Yuan दो ड्रैगन हाथी ताकत के खिलाफ हार जाएगा। आखिरकार दो ड्रैगन हाथियों की ताकत सामने आई। जुकाई बेई ने गंदी हवा में सांस छोड़ी, वो हेनरी फैंग की हिंसक ताकत से हैरान था। केवल तभी जब दो ड्रैगन हाथी की ताकतें फूट पड़ी, तभी उसने अपना पैर वापस जमाया। आदतन ताकत गु का दर्जा चौथा हो सकता है, लेकिन ये वास्तव में पूरे प्रयास से कमतर था। जुकाई बे को आदतन ताकत गु को सक्रिय करके अपनी ताकत को लगातार जमा करना और बढ़ाना था, फिर जानवर प्रेत को बुलाना था। हालांकि वो भी नहीं जानता था कि ये कब सामने आएगा। यदि उसने हमला किया और एक ड्रैगन हाथी की ताकत दिखाई दी, तो उसे फिर से ताकत जमा करनी होगी, जिससे उसकी युद्ध शक्ति अस्थायी रूप से कम हो जाएगी।
जुकाई बेई की ताकत एक पानी के घड़े की तरह थी और उसकी आदत ताकत गो एक बाल्टी की तरह थी, उसे हर बार उसमें से पानी निकालना पड़ता था। इसके विपरीत फू का संपूर्ण प्रयास एक धारा थी और इसे कभी भी इस्तेमाल किया जा सकता था। जब भी हेनरी फैंग चाहे तब इसे लागू किया जा सकता था। वास्तव में यदि Fang Yuan इसका उपयोग नहीं करना चाहता था तो वो इसे बंद भी कर सकता था। इस तरह के लचीले उपयोग के साथ Fang Yuan आगे बढ़ सकता था या पीछे हट सकता था। वो हमला करने या जल्दी से दूर जाने के लिए इस्तेमाल कर सकता था। अगर मैं संपूर्ण प्रयास वाला होता आह, दुर्भाग्य से अगर मैं जीत भी जाता तो शांगयान फेई मुझे इस पर दावा करने की अनुमति नहीं देता। जुकाई बे को पछतावा हुआ। जब वो एक राक्षसी फू स्वामी था तो उसे पूरी आजादी थी और वो जो चाहे कर सकता था। धार्मिक मार्ग पर समर्पण करके उसे सुरक्षा और स्थिरता प्राप्त हुई। उसके पास पर्याप्त संसाधन थे, लेकिन काम करते समय उसे अपने हाथ और पैर बंधे हुए महसूस होते थे। अगर मैं गु के आदेशों की परवाह न करते हुए हर संभव प्रयास चुनूं तो क्या होगा? ये विचार प्रकट होते ही तुरंत दूर हो गया। यदि उसने वास्तव में ऐसा किया तो इसमें कोई संदेह नहीं कि शांगयान फेई का अपमान हुआ। शांगयान फेई न केवल पांचवीं श्रेणी के विशेषज्ञ थे, बल्कि उन्होंने शांग कबीले को भी नियंत्रित किया था। यदि जुकाई बे ने उसकी अवज्ञा की, भले ही वो भाग भी गया हो, उसका भविष्य कभी भी शांतिपूर्ण नहीं होगा। एक क्षण रुकें, मैं किस बारे में सोच रहा हूँ? अब महत्वपूर्ण बात Fang झिंग को हराना है। जुकाई बेई की निगाहें केंद्रित होगी, जिससे ड्रैगन ट्रेवल टाइगर स्टेप से गु सक्रिय हो गया और Fang Yuan पर हमला हो गया। हमले से Fang Yuan के मुंह से खून बहने लगा, उसकी लोहे जैसी बांह की हड्डियां टूट गईं। तीव्र दर्द ने उसे प्रभावित किया, लेकिन हेनरी फैंग मुस्कुराया और हंसने लगा। संपूर्ण प्रयास गु भूरा भालू, सफेद हाथी और हरा बैल, तीन प्रेत एक साथ फूट पड़े। यहाँ तक कि जुकाई बे भी स्तब्ध भाव प्रकट करते हुए चौड़ी आंखों से घूरने से खुद को नहीं रोक सके। अभी जो Fang Yuan के साथ हुआ था, उसके तुरंत बाद खुद के साथ भी हुआ। जुकाई बे ने जल्दी से हमला करने का मौका लेने के बारे में सोचा था और हमला करने की पहल की थी, लेकिन इसके बजाय उसे उड़ा दिया गया। उसकी छाती पर मोटे और ठोस हाथी दांत कवच में एक बड़ा छेद था। उसने भारी मात्रा में खून बहाया और धूल के बादल के रूप में जमीन पर गिरने से पहले काले पत्थर के खंभों को तोड़ दिया। जुकाई बे ने जल्दी से उठते ही अपने दांत भींच लिए। तीन जानवर प्रेत। दर्शक स्तब्ध रह गए। दृश्य अत्यंत स्पष्ट था। हेनरी फैंग पर तीन भूतों का प्रभाव पड़ा। उस पुरुष ने ये कैसे किया? कई दर्शक एक दूसरे की ओर देखने लगे। उसने अभी अभी दो भूत प्रेतों से हमला किया था, लेकिन अब तीन हो गए हैं। कई लोग अवाक रह गए, लेकिन इससे भी अधिक लोगों ने पहले से ही अनुमान लगाया था। क्या ये हो सकता है?
जुकाई बे ने हेनरी फैंग को घूर कर देखा और उसने अपने दांतों से नाम निकाला, करवी ताकत गु। ये सही है, ये करवी ताकत थी गु। करवी ताकत वाला गु रैंक चार का गु था और ताकत पथ वाले गु मास्टर्स के लिए आदर्श साथी था। गु मास्टर को जितनी अधिक चोटें लगीं, उन्हें उतना ही अधिक दर्द महसूस हुआ, वे उतनी ही अधिक ताकत ला सके। स्वाभाविक रूप से गु मास्टर द्वारा प्रदर्शित की जा सकने वाली ताकत की एक सीमा थी और ये गु मास्टर सा फाउंडेशन पर निर्भर था। हेनरी फैंग के पास आठ पशु शक्ति वाले प्रेत थे। उनकी शक्ति एक बड़े जलकुंड के समान थी। संपूर्ण प्रयास गु एक बांस के पाइप की तरह था जिसे इच्छानुसार खोला और बंद किया जा सकता था और लगातार टब से पानी खींच सकता था। अभी जैसे ही Fang Yuan को चोटें लगीं और उसने कड़वी ताकत गु का इस्तेमाल किया, ऐसा लगा जैसे पानी के कुंड में कई छेद दिखाई देने लगे। पूरे प्रयास से गु ने इन सभी छेदों में बांस के पाइप जोड़े और हेनरी फैंग को अपनी इच्छानुसार उनका उपयोग करने की अनुमति दी। गु के पूरे प्रयास के बाद हेनरी फैंग के पास पानी खींचने के लिए केवल एक बांस का पाइप था और इस प्रकार वो केवल एक जानवर प्रेत का उपयोग कर सकता था। लेकिन अब उसकी चोटों और गु की कड़वी ताकत के प्रभाव में ये पानी के कुंड में दोनों आउटलेट जोड़ने जैसा था। इस प्रकार जब Fang Yuan ने अब फू के सभी प्रयासों का उपयोग किया तो वो एक साथ तीन पशु प्रेत का उपयोग कर सकता था। ये सोचने के लिए कि उसके पास एक कड़वी ताकत गु है। क्या शांग्याजी ने इस गु को नीलामी में नहीं खरीदा था? क्या ये कड़वी ताकत गु शांग्याजी के पास है? यांटू ने उत्तर का अनुमान लगाया। उसकी आंखें सिकुड़ गईं और उसकी अभिव्यक्ति अभूतपूर्व रूप से गंभीर थी। अगर Fang झिंग के हाथ में कड़वी ताकत शांग्याजी की नहीं है तो निस्संदेह उसने नीलामी में शांग्याजी के साथ खिलवाड़ किया। लेकिन अगर ये कड़वी ताकत गु वो थी जिसे शांग्याजी ने खरीदा था तो स्थिति भयावह है। शांग्याजी को कुछ समय पहले ही Fang झिंग के साथ गलत हिसाब किताब के कारण उसके युवा मास्टर पद से हटा दिया गया था। शायद ये कड़वी ताकत गु Fang झिंग की जीत का फल है। ये बच्चा सरल नहीं है, आपको सावधान रहना होगा। यांटू जुकाई बेई की स्थिति के बारे में चिंता किए बिना नहीं रह सका। जुकाई बेई को केवल अपने मुंह में कड़वाहट महसूस हुई। पहले संपूर्ण प्रयास गु, अब कड़वी ताकत गु। ये दोनों गु वही थे जो वो जुकाई बेई हर दिन तरसते थे और उन्हें निष्फल रूप से खोजते थे। हालांकि Fang Yuan जो इतना छोटा था ने दोनों गु को पकड़ रखा था। ऐसे भाग्य के कारण ये वरिष्ठ ईर्ष्या से हरा हो गया। कड़वी ताकत गु के साथ Fang Yuan को जितनी भारी चोटें लगेंगी, उसके पानी के कुंड में उतने ही अधिक छेद होंगे और वो भी मजबूत हो जाएगा। दूसरे शब्दों में, हर बार जब जुकाई बेई नुकसान पहुंचाता था तो वो इसके बजाय Fang Yuan की युद्ध शक्ति को बढ़ाता था। ये एक अप्रिय एहसास था। उसकी मानसिक सहन शक्ति पर भी असर पड़ा। वो अब हेनरी फैंग के साथ लड़ना नहीं चाहता था।
जितना अधिक युआन फैंग ने संघर्ष किया, वो उतना ही मजबूत होता गया। उसे जितनी भारी चोटें लगीं, उसकी ताकत उतनी ही अधिक थी। सबसे महत्वपूर्ण बात यह थी कि उसके पास आठ पशु प्रेत थे। यदि वे सभी एक साथ फूट पड़ते, भले ही जुकाई बे के तीन ड्रैगन हाथी एक साथ प्रकट होते, तो ये बेकार होता। जिस बात ने जुकाई बे के मनोबल को और भी कम कर दिया, वो ये था कि वो जानता था कि Fang Yuan के पास आत्मनिर्भर गु है। आत्मनिर्भरता गु का उपचारात्मक प्रभाव Fang Yuan के प्रति बेहद शक्तिशाली था। चोटों से पीड़ित होने के बावजूद Fang Yuan ठीक हो रहा था और उसकी ताकत भयानक स्तर पर बनी हुई थी। संपूर्ण प्रयास गु, करवी ताकत गु और आत्मनिर्भरता गु, इन तीनों ने एक मजबूत संयोजन बनाया जिससे एक सुरक्षित और ठोस नींव तैयार हुई। इस चरण तक पहुंचते पहुंचते जिस गुसेट की योजना Fang Yuan ने पहले बनाई थी, वो कंकाल का निर्माण करते हुए पहले ही प्रारंभिक सफलता तक पहुंच चुका था। उनके प्रभाव उत्कृष्ट थे और यहाँ तक कि रैंक चार जुकाई बे भी इस संयोजन से पीड़ित थे। Fang Yuan अब दो साल से अधिक समय से शांग कबीले शहर में था। उसने पहले ही कुछ ऐसा हासिल कर लिया था जिसे अधिकांश गुमास्टर्स अपने जीवन का अधिकांश समय बिताने के बाद भी हासिल नहीं कर पाएंगे। यहाँ तक कि जुकाई बे जैसा अनुभवी व्यक्ति भी ईर्ष्यालु और हरी आंखों वाला था। अध्याय तीन सौ उन्नीस। Fang Yuan बनाम जुकाई बेई तीन। भले ही फैंग झिंग के पास करवी ताकत गु हो, लेकिन वो जो ताकत छोड़ सकता है वो अधिकतम आठ जानवर प्रेत हैं। करवी ताकत गु अपनी ताकत को असीमित रूप से नहीं बढ़ा सकता है। शांग कबीले के नेता ने मुझे हर संभव प्रयास न करने का आदेश दिया। गु मैं केवल इस करवी ताकत गु को चुन सकता हूँ। ये सोचते ही जुकाई बेई की आंखें चमक उठीं। चाहे वो संपूर्ण प्रयास गु हो या करवी ताकत गु, वे दोनों शक्तिपद गु मास्टर्स के लिए बेहद आकर्षक थे। मैं अभी भी नहीं हारा। मैं शुरुआती चरण में चौथे स्थान पर हूँ। मैं आदिमसार के मामले में श्रेष्ठ हूँ और मेरे पास अपनी हत्यारी चाल भी है। जुकाई बे के पास भरपूर अनुभव था और थोड़े समय के विचार के बाद वो अपने अव्यवस्थित दिमाग को व्यवस्थित करने में सक्षम थे। उनमें जोश आ गया और उनका गिरा हुआ मनोबल ऊपर उठ गया। दोनों ने फिर से चालों का आदान प्रदान शुरू कर दिया। लड़ाई को अब अधिक तीव्र नहीं बताया जा सकता। हताश अधिक उपयुक्त था। दोनों ने एक के बाद एक मुक्का और लात मारी, हमला किया और बचाव किया। जुकाई बेई का हाथी दांत कवच लगातार टूट रहा था और खुद की मरम्मत भी कर रहा था। समय समय पर वो मुंह से खून उगल देता था। Fang Yuan भी ज्यादा बेहतर नहीं था। वो आत्मनिर्भर गो पर लगाम लगा रहा था, जिसके कारण उसका पूरा शरीर चोटों से भर गया और लगातार खून रिसने लगा। उसकी हड्डियां टूट गईं और अंतहीन दर्द उसके दिमाग पर ज्वार की तरह हमला करता रहा। उसे जितनी गंभीर चोटें लगीं, वो उतना ही मजबूत होता गया। कुछ ही समय बाद वो पांच पशु प्रेतों को बाहर ला सका। जुकाई बे बहुत अधिक खतरनाक स्थिति में गिर गई और लगभग इस स्थिति में दब गई कि वो अपना सिर भी नहीं उठा पा रही थी।
ये कुछ ऐसा था जिसका अनुभव उसने युद्ध स्तर पर कभी नहीं किया था। यहाँ तक कि आंच भी उनके बराबर का ही था। जूनियर, तुम बहुत घमंडी हो। जुकाई बे ने गुस्से से अपनी बाहें झुका लीं। तीन ड्रैगन हाथी। वो अचानक भड़क उठा, जैसे ही विशाल ड्रैगन हाथी का प्रेत उसके पीछे प्रकट हुआ। Fang Yuan को उड़ान भरते हुए भेजा गया। तीन ड्रैगन हाथी पांच पशु प्रेतों को दबा सकते थे। हमले के कारण Fang Yuan की भुजाएं मुड़ गईं, वे पूरी तरह से फ्रैक्चर हो गईं। उसका बायां हाथ भी एक समकोण में मुड़ा हुआ था और टूटी हुई हड्डियां ताज़ा खून के साथ बह रही थीं। जब Fang Yuan ने आत्मनिर्भरता गु को सक्रिय किया तो उसने अपने दांत खींच लिए और दर्द सहन किया। ऐसी चोटों ने पहले ही उनकी युद्ध क्षमता को प्रभावित कर दिया था और उन्हें इसे ठीक करना था। उन्होंने सबसे पहले अपने दाहिने हाथ को ठीक किया, उसके बाद अपने बाएं हाथ को मोड़कर वापस उसकी उचित स्थिति में ला दिया और आत्मनिर्भरता गु को सक्रिय करते हुए टूटे हुए हिस्सों को जबरदस्ती जोड़ दिया। टूटी हुई हड्डियां फिर से बड़ी होकर जुड़ने लगीं। फिर ये मांस के टुकड़े थे और अंत में त्वचा। उपचार प्रक्रिया के दौरान Fang Yuan ने क्षैतिज चार्ज गु और ऊर्ध्वाधर क्रश गु का उपयोग करके लगातार जो काइबेई के हमलों से बचा लिया। एक ही बार में तीन कार्य करके जो काइबेई के साथ मुकाबला किया। जब उसने हमला किया तो उसने दबंगई से जमकर हमला बोला, लेकिन जब वो चकमा दे गया तो ये बिल्कुल अलग शैली थी। वो शांत था और खतरे के सामने फिसलन भरी नाव की तरह घबराया नहीं था। उसने अपने अधिकतम लाभ के लिए काले पत्थर के जंगल के इलाके का उपयोग किया, इसलिए हालांकि जुकाइबेई की ड्रैगन यात्रा बाघ के कदम Fang Yuan से तेज थी, लेकिन वो Fang Yuan को नहीं पकड़ सका। उपचार समाप्त होने के बाद हेनरी फैंग ने पलटकर फिर से हमला करना शुरू कर दिया। समय बीतता गया, युद्ध की स्थिति और अधिक विकट होती गई। युआन फैंग के प्रेत धीरे धीरे पांच से बढ़कर छह और फिर सात हो गए, जब तक कि आठ प्रेत नहीं हो गए। लड़ाई की शुरुआत में दर्शक मौजूद थे जो समय समय पर टिप्पणी कर रहे थे और चिल्ला रहे थे, लेकिन जैसे जैसे मैच आगे बढ़ा दर्शक खामोश हो गए। Fang Yuan और जुकाइबेई की भयानक ताकत ने उनके दिलों को ठंडा और आश्चर्यचकित कर दिया। बहुत भयानक। ऐसी शक्ति कोई केवल कल्पना ही कर सकता है कि प्राचीन शक्तिपथ कितना समृद्ध रहा होगा। अगर ये मैं होता तो मैं पहले ही मांस के पेस्ट में बदल चुका होता, भले ही मैं उनमें से किसी से भी लड़ता। दर्शक अवाक रह गए, लेकिन और भी गुप्त रूप से Fang Yuan और जुकाइबेई की एक भावना के प्रति प्रशंसा महसूस की। ये दोनों सच्चे फौलादी योद्धा थे। ऐसे नतीजे की किसी ने भविष्यवाणी नहीं की थी। हेनरी फैंग मजबूत था और आज प्रेतों को बाहर लाने के बाद वो ज्यादातर समय जुकाई को दबा रहा था। हालांकि जुकाई कमजोर नहीं थी, उनका गुण उपचार भी काफी उत्कृष्ट था।
ड्रैगन गट्स गु, dragon travel tiger steps गु और ड्रैगन हाथी गु के संयोजन ने उनके समान कानून के टुकड़ों के कारण दाव चिन्हों की प्रतिध्वनि बनाई। इससे उसके ड्रैगन हाथी प्रेत को बाहर लाने की संभावना बहुत बढ़ गई। शांगशिन सी के भीगे हुए हाथों में पसीना आ गया। वे यांग की भ्रांति और गहरी हो गई थी और गांठ में बदलती जा रही थी। वो देख सकता था कि Fang Yuan थक रहा था। यहाँ तक कि युआन फैंग का लौह शरीर भी आठ पशु प्रेतों की ताकत को उजागर नहीं कर सका। उसके शरीर से पसीना बारिश की तरह गिर रहा था और उसकी मांसपेशियां पहले से ही दर्द कर रही थीं और सुन्न हो रही थीं। इससे भी बड़ा खतरा एक और था। एक साथ आठ प्रेतों को बुलाने में सक्षम होने का मतलब था कि उसकी चोटें बेहद गंभीर थी और वो खतरे में था। Fang Yuan एक स्टील के तार पर चल रहा था। अगर वो जो काइबे के तीन ड्रैगन हाथी प्रेत की चपेट में आ जाता तो वो हमले से मर सकता था। वो युद्ध में अपनी जान जोखिम में डाल रहा था। ये चरम की लड़ाई थी। शुरू से लेकर अब तक दो घंटे से ज्यादा हो चुके थे। मैच धीरे धीरे चरम पर पहुंच गया। दोनों अपनी सीमा तक पहुंच चुके थे। उनके हमले स्पष्ट रूप से धीमे होने लगे थे। हालांकि मैच और अधिक रोमांचक होता जा रहा था और यहाँ तक कि बाई निंग बिंग की अभिव्यक्ति भी गंभीर थी। पूरा दृश्य शांत था। सभी दर्शक मैच पर ध्यान केंद्रित कर रहे थे। जुकाई बे ने अंततः अपना धैर्य खो दिया। वो तीन ड्रैगन हाथियों की ताकत से हमला करने में सक्षम हो सकता है, लेकिन ये सब भाग्य पर निर्भर था और कोई आश्वासन नहीं था। कभी-कभी प्रेत गलत समय पर निकल आते थे और हेनरी फैंग आसानी से इससे बच जाते थे या इसका विरोध करते थे। उसका आदिम सार समाप्त क्यों नहीं हुआ? यहाँ तक कि रैंक चार शक्तिपथ फू मास्टर जुकाई बे के पास भी इस स्तर पर बहुत अधिक मौलिक सार नहीं बचा था। हालांकि रैंक तीन गुण मास्टर Fang Yuan वास्तव में प्रचुर मात्रा में मौलिक सार रखते थे और बहुत ऊर्जावान थे। क्या ऐसा हो सकता है? उसके पास वास्तव में एक स्वर्गीय सार खजाना कमल है। जो काइबेई मदद नहीं कर सके, लेकिन शांगयान फई द्वारा भेजे गए उस गुप्त पत्र को याद कर सकी। अगर फैंग झिंग के पास वास्तव में ये है तो उसकी किस्मत बिल्कुल स्वर्ग को मात देने वाली है। जुकाई बे ने अपने दांत पीस लिए। आदिम सार में अपेक्षित श्रेष्ठता मौजूद नहीं थी, जिससे उनकी लड़ाई की भावना कम हो गई। लेकिन सच्चाई ये थी कि हेनरी फैंग के पास न केवल स्वर्गीय सार खजाना कमल था, बल्कि रक्त खोपड़ी गो और चार स्वाद शराब कीड़ा भी था। यदि जुकाई बे को ये पता होता तो उनकी अभिव्यक्ति निश्चित रूप से शानदार होती। मैं हार नहीं सकता। ऐसा लगता है कि मैं केवल अपनी घातक चाल का उपयोग कर सकता हूँ।
जुकाई बे ने अपना निर्णय लिया। ड्रैगन यात्रा बाघ कदम वो अचानक पीछे हट गया और इस असामान्य हरकत ने तुरंत हेनरी फैंग का ध्यान आकर्षित किया। हालांकि Fang Yuan उसे पकड़ नहीं सका। ड्रैगन यात्रा बाघ के कदम वास्तव में तेज थे, सेटिज चार्जगु और ऊर्ध्वाधर क्रश गु से कहीं अधिक। इस इलाके को देखते हुए भी उसका पीछा करना नुकसानदेह था। लगभग तुरंत ही सभी दर्शकों ने जुकाई बे को देखा, कई लोगों को कुछ एहसास हुआ। ये बुरा है। इस दृश्य पर वे यांग की अभिव्यक्ति अचानक बदल गई और वो आश्चर्य से चिल्लाए बिना नहीं रह सका। ये क्या है? शांगशिन ने तुरंत उसकी ओर देखा। जुकाई बे अपनी कटलाना चाल का इस्तेमाल करने वाला है। ये मैच आखिरकार चरमोत्कर्ष पर पहुंच गया है। वे यांग की आवाज गहरी थी और उसके माथे से पसीना बह रहा था। वो बेहद घबरा गया था और उसने जल्दी से समझाया, जुकाई बेई की हत्यारी चाल में एक दोष है। अगर फैंग झेंग इस दोष को समझ सकता है तो वो जीत हासिल कर सकता है। यदि नहीं तो मुझे डर है कि जुकाई बेई विजेता होगी। वे यांग ने अभी बोलना समाप्त ही किया था, तभी मंच में बदलाव हुआ। जिन्न हृदय गु, जिन्न शरीर गु, जिन्न मन गु, तीन रैंक चार गु को एक साथ सक्रिय किया गया। शरीर, हृदय और मन संयुक्त, सार, क्यूई और आत्मा का विलय हो गया। जुकाई बेई का शरीर अचानक तीन गुना बढ़ गया। उनके शरीर के चारों ओर एक सफेद आभा दिखाई देने लगी, मानो किसी देवता के अवतरण का संकेत हो। इसके साथ ही उनकी दबंग उपस्थिति काफी बढ़ गई। ये उसका हत्यारा कदम था। हाइफन चिन्ह परिवर्तन। इससे गु मालिक की ताकत तीन गुना बढ़ गई और यहाँ तक कि उसकी मानसिक ऊर्जा भी तीन गुना बढ़ गई। गु मास्टर ने गुगिरे को नियंत्रित करने के लिए अपनी मानसिक ऊर्जा का उपभोग किया। यदि वे इसका अधिक उपयोग करते तो उनके दिमाग में सुस्ती महसूस होती, लेकिन जो काइबेई की मानसिक ऊर्जा अब बढ़ गई और वो फिर से ऊर्जावान हो गए। साथ ही उसकी ताकत तीन गुना बढ़ गई। तीन ड्रैगन हाथी की ताकत नौ ड्रैगन हाथी की ताकत बन गई। एक बार जब नौ ड्रैगन हाथी प्रेत फूट पड़े तो आठ जानवर प्रेत कुचल दिए जाएंगे और हेनरी फैग निश्चित रूप से हार जाएगा। जुकाई बे अपनी सबसे मजबूत स्थिति में पहुंच गई। हालांकि ठीक इसी समय उसके पूरे शरीर को ढकने वाला हाथी दांत का कवच उसके आकार के कारण टूट गया। कई रक्षात्मक गुण को उपयोगकर्ता के साथ नहीं बढ़ाया जा सका और हाथी दांत कवच उनमें से एक था। इस समय वो पूरी तरह से रक्षाहीन है। उसका सबसे मजबूत क्षण भी उसका सबसे कमजोर क्षण है। जल्दी से जीत के लिए इस एकल अवसर का लाभ उठाएं। वे यांग की आंखें चौड़ी हो गईं और वो मुठ्ठियां भींचकर बड़बड़ाने लगा। कमरे के दूसरे कोने में बाई निंग बिंग की आंखें भी अचानक चमक उठीं। जैसे कि उसने वे यांग का सुझाव सुना हो। Fang Yuan ने हमला करने की मुद्रा अपना ली, लेकिन अचानक उसकी हरकत रुक गई।
वे यांग के चेहरे पर जो उत्साहित और प्रसन्न भाव अभी अभी दिखाई दिया था, वो स्तब्ध हो गया। हड़ताल। वो चिल्लाए बिना नहीं रह सका, उसका दिल तेजी से धड़कने लगा। दुर्भाग्य से मंच के चारों ओर की बाधा ने ध्वनि को अलग कर दिया। आसपास के दर्शकों ने उस पर अजीब निगाहें डाली। हेनरी फैग हिले नहीं, लेकिन शांति से देखते रहे। टूटा हुआ हाथी दांत का कवच बढ़ने लगा था। नए कवच ने जुकाई के पूरे शरीर को कसकर ढक दिया था। Fang Yuan की जीत का मौका फिसलता जा रहा था और अस्पष्ट होता जा रहा था। वे यांग ने चिंता से अपने पैर पटक दिए, लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ। उसने अपना सिर उठाया और एक लंबी आह भरी। आह, फैंग छिंग हार गया, उसने अपना एकमात्र मौका खो दिया। Fang Yuan ने हमला नहीं किया और जुकाई बे के लिए ये काफी आश्चर्य की बात थी। उसे उम्मीद थी कि Fang Yuan उस पर हमला करेगा और उसने पहले से ही इसके लिए तैयारी कर ली थी, लेकिन हालांकि Fang Yuan ने ऐसा कोई प्रयास नहीं किया। ये सचमुच अफसोस की बात थी, क्योंकि ठीक पहले उसने हार्ड क्यूगु को सक्रिय किया था। हार्ड क्यूगु उसके पूरे शरीर को ढकने वाली निराकार हवा की एक गेंद में बदल गया। उस पल ऐसा लग रहा था जैसे उसके पास कोई बचाव नहीं है, लेकिन वास्तव में उसका बचाव एक चट्टान की तरह बेहद कड़ा और ठोस था। उसने अपनी सबसे बड़ी कमजोरी को कठोर क्यूइगु से छुपा लिया था। यदि Fang Yuan ने हमला किया था तो उसे जुकाई बे के सामने से हमले का सामना करना निश्चित था और संभवतः हारना था। हालांकि Fang Yuan नहीं हिला। जुकाई बे ने हेनरी फैंग को लुभाने के लिए हाथी दांत कवच की पुनर्जनन गति को भी धीमा कर दिया था, लेकिन वो हिले नहीं और चुपचाप एक दर्शक की तरह देखते रहे। क्या उसने इसका पता लगाया? असंभव। हार्ड क्यू एक गुण निराकार है। मुझे ये अभी हाल ही में मिला है और मैंने पहले कभी इसका उपयोग नहीं किया है। हम फ, जब आप हमला नहीं कर रहे हैं तो मुझे कदम उठाने दीजिए। जुकाई बे की आंखों में चमकीली किरणें फूट पड़ी और चमक उठी। जिन परिवर्तन तीन रैंक चार गु का उपयोग करके बनाया गया एक हत्यारा कदम था। चाहे वो उसका पीला सोना आदिम सार हो या मानसिक ऊर्जा, वे दोनों तेजी से घट रहे थे। शारीरिक शक्ति और मानसिक ऊर्जा दोनों तीन गुना बढ़ गई, लेकिन साथ ही खपत भी तीन गुना बढ़ गई। जुकाई बेई का जिन परिवर्तन लंबे समय तक कायम नहीं रह सका। ड्रैगन यात्रा बाघ कदम। जुकाई बेई ने Fang Yuan पर आरोप लगाया। सेट जावेश ऊर्ध्वाधर दुर्घटना। Fang Yuan पीछे हट गया और हमले से बच गया। जुकाई बे को जंगली बना दिया गया।
Fang Yuan ने अपनी शैली बदल दी और अचानक पीछे हट गया। क्या ये समय के लिए रुकना था? व्यर्थ। मेरा शरीर अब तीन गुना बड़ा है और मैं जो भी कदम उठाता हूँ वो तीन गुना दूर है। ड्रैगन ट्रेवल टाइगर स्टेप से गु के साथ मेरी गति और भी तेज हो गई है। जुकाई बे ने मन ही मन उपहास किया। भले ही हेनरी फैग ने काले पत्थर के वन क्षेत्र का उपयोग किया हो, फिर भी ये व्यर्थ था। अब तक लगभग सभी काले पत्थर के स्तंभ नष्ट हो चुके थे। इसके अलावा जिन परिवर्तन अपने रास्ते में आने वाली हर चीज को पूरी तरह से कुचल सकता है। वर्तमान जुकाई बे तक भूभाग पैनकेक की तरह समतल था। अध्याय 320 आकाश को चीर दो। ये देखकर कि हेनरी फैंग पकड़ा जाने वाला था, शांगशिन सी का दिल कड़ा हो गया। Fang Yuan को गंभीर चोटें आईं। अगर वो जुकाई बे की नौ ड्रैगन हाथी ताकत से मारा गया तो इसका मतलब मौत थी। अभी जुकाई बे दमनकारी थी। अगर Fang Yuan नजदीकी लड़ाई में फंस गया तो उसकी स्थिति गंभीर होगी। लेकिन दुर्भाग्य से Fang Yuan की गति जुकाई बे से कम थी। एकमात्र रास्ता ये था कि जुकाई बे को रोकने के लिए उसके पास लंबी दूरी का मजबूत हमला होता। फैंग झिंग, तुम हार गए। जुकाई बे ने बड़े कदम उठाए और पास आए। उन्हें पता था कि Fang Yuan के पास ब्लड मून गु है, लेकिन इतना कमजोर हमला उन्हें रोक नहीं सका। लंबी दूरी का सामान्य हमला भी उसे रोक नहीं सका। यहाँ तक कि पूरे युद्ध चरण में केवल यांटू का फायर सीत ड्रैगन किल ही उसके जिन ट्रांसफॉर्मेशन के हमले को रोक सका। फैंग झिंग हारने वाला है। अंत में जुकाई बे इस लड़ाई की विजेता है। अनुभव अभी भी निर्णायक कारक है। मंच के बाहर लोगों ने चर्चा की तो स्थिति अब बेहद साफ हो चुकी थी। आह! वे यांग ने गहरी आह भरी। शांगशिन सी ने दर्द से अपनी आंखें बंद कर ली। यहाँ तक कि बाई निंग बिंग की नजर भी धुंधली हो गई। हे हे हे। यांटू हल्के से हंसा। एक बार जब Fang Yuan हार गया तो शांगयान फी का मिशन पूरा हो जाएगा। जब तक Fang Yuan के पास एक मजबूत लंबी दूरी का हमला नहीं था जो जुकाई बेई की प्रगति को रोक सकता था। लेकिन स्ट्रेंथ पाथ फू मास्टर्स ज्यादातर नजदीकी दूरी के लड़ाकू विमान हैं। उनके पास लंबी दूरी के तरीके बहुत कम या बिल्कुल नहीं थे। ये ज्यादातर स्थिति जन्य तकनीकें थीं। ये इन दिनों स्ट्रेंथ पाथ गु मास्टर्स की एक आम कमजोरी थी। इस कमजोरी का आसानी से फायदा उठाया जा सकता था। यांटू और जुकाई बे के बीच कई तीव्र लड़ाइयाँ हुई। उनकी लड़ाइयों का एक हिस्सा यांटू पर निर्भर था, जो जुकाई बे को प्रतिबंधित करने के लिए लंबी दूरी के हमलों का उपयोग करता था और फिर बहुत कम अंतर से जीतता था। अन्य सभी स्थितियों में जहां यांटू जुकाई बे को प्रतिबंधित करने में विफल रहा, उसके करीब पहुंचने के बाद उसे हार का सामना करना पड़ा। नजदीकी सीमा, लंबी दूरी, ये एक शक्तिपद गु मास्टर से लड़ने का साथ था। वास्तव में ये एक लड़ाई में निर्णायक कारक था। सब खत्म हो गया।
जुकाई बेई पहले से ही Fang Yuan के बेहद करीब थी, जैसा कि कई लोगों ने आह भरी। लेकिन इस समय हेनरी फैंग के होठों पर एक फीकी मुस्कान आ गई। उसकी काली भयानक आंखें ठंडी चमक के साथ बाहर आ गईं। अब समय आ गया है। आठ प्रेत तुरंत उसके पीछे प्रकट हुए। इसके बाद उसने अपने कुवर्म को सक्रिय किया और अपनी उंगली से इशारा किया। उसके छिद्र में हिम रजत आदिम सार भारी मात्रा में गिर गया। एक पल में 40 प्रतिशत से अधिक खर्च हो गया। कुछ रहस्यमय परिवर्तन हुआ था। मूल रूप से दाव चिन्हों से प्रकट होने वाले जानवर प्रेत अधिक ठोस हो गए थे, खोखले से वास्तविक में बदल गए थे। एक खोखले प्रेत से वे ठोस प्रेत बन गए। सुअर, भूरा भालू, मगरमच्छ, हरा बैल, घोड़ा, पत्थर का कछुआ, सफेद हाथी, काला अजगर एक तेज दहाड़ के साथ जुकाई बेई की ओर बढ़ते हुए आकाश से नीचे उतरे। इस वक्त हर कोई स्तब्ध रह गया। परिवर्तन इतनी तेजी से हुआ था। जुकाई बे अपनी मुट्ठी की ताकत के तहत हेनरी फैंग को लगभग हारते हुए देख सकती थी। फिर भी अगले ही पल आठ प्रेत सभी दिशाओं से उसे घेरते हुए उसकी ओर बढ़े। जंगली सुअर ने हमला किया, भूरे भालू ने मारा, मगरमच्छ ने काटा, हरे बैल ने अपने सींग से हमला किया, घोड़े ने कुचल दिया, पत्थर के कछुए ने दबा दिया, सफेद हाथी ने अपने दांतों से हमला किया और काले अजगर ने कुंडली मारी। ब्यम ब्यम ब्यम, चिल्लाओ चिल्लाओ चिल्लाओ, बूम बूम बूम। आठ जानवर प्रेत क्रोध में आ गए और जुकाई बेई पर बेरहमी से हमला कर दिया। धुआं उठा और चट्टानें उड़ गईं। बीच में घिरे रहने के दौरान जुकाई बेई को आठ महान प्रेतों ने कुचल दिया। सभी दिशाओं से हमले के कारण जुकाई बेई का विशाल शरीर, जो मूलाकार से तीन गुना बड़ा था, एक विशाल पंचिंग बैग बन गया। उसका हाथी दांत कवच इसे और बर्दाश्त नहीं कर सका। सफेद चोकड़े उड़ते ही टूट गए। जिन क्षेत्रों में ये नहीं टूटा वहां दरारें दिखाई दी। बहुत से लोग इस दृश्य को आश्चर्य से देखते रहे। उन्होंने अपनी आंखें और मुंह चौड़े कर लिए, अवाक रह गए। लगभग एक हजार गु मास्टर से ये देख रहे थे, फिर भी किसी ने एक शब्द भी नहीं कहा, क्योंकि उन्होंने जुकाई बे को घेरते हुए आठ क्रूर प्रेतों को देखा। एक क्षण बाद आठ प्रेत फिर से खोखले हो गए, क्योंकि वे बिना किसी निशान के गायब हो गए। धुआं छंट गया और जुकाई बे आधे घुटनों के बल जमीन पर बैठ गए और अपने सिर को पकड़कर मोटे तौर पर सांस ली। आखिरकार ये खत्म हो गया। उसने हेनरी फैंग की ओर देखते हुए धीरे से अपनी बाहें नीचे कर ली। हेनरी फैंग ने दो आदिम पत्थरों को पकड़ रखा था, जितना वो कर सकता था अपने आदिम सार को पुनः प्राप्त कर रहा था। उसके पास नरद योग्यता और स्वर्गीय सार खजाना कमल था। अब वो बहु कार्य करता था, दोनों आदिम पत्थरों से सार को अवशोषित करता था। उसका आदिम सार पहले ही सत्तर प्रतिशत तक ठीक हो चुका था। ये देखकर जुकाई बेई की आंखें चमक उठीं। उसने कसकर भींचे हुए अपने दांतों को ढीला कर दिया, खून और टूटे हुए दांतों के टुकड़े बाहर फेंक दिए। उसके शरीर के सभी हिस्सों में तीव्र दर्द हुआ, जिससे उसे चक्कर आने लगा और उसके कान गूंजने लगे।
उसे बहुत बुरी तरह पीटा गया। अगर मैंने हाथी दांत के कवच गु को इतनी सख्ती से सक्रिय नहीं किया होता तो शायद मैं पहले ही बेहोश हो गया होता। जुकाई बे को कुछ बात का डर महसूस हुआ, लेकिन क्योंकि उसने ऐसा किया था, उसके पास बहुत अधिक पीला सोना आदिम सार नहीं बचा था। उन्हें घटना के इस बदलाव की उम्मीद नहीं थी। जब उन्होंने पीछे हटने के लिए ड्रैगन ट्रेवल टाइगर स्टेप से गु का उपयोग करने के बारे में सोचा, तब तक बहुत देर हो चुकी थी। आठ प्रेतों ने उसे घेर लिया और उसे दूर जाने से रोका। जुकाई बे ने आकलन किया, उनके शरीर में दस से अधिक क्षेत्र थे जहां हड्डियां टूटी हुई थीं। ऐसी चोटों के साथ वो केवल महत्वपूर्ण क्षेत्रों को ठीक करने का विकल्प चुन सकता था, क्योंकि उसका आदिम सार खत्म हो रहा था। उसके पास प्राचीन पत्थर भी थे, लेकिन युद्ध के दौरान वो प्राकृतिक सार को अवशोषित नहीं कर सका। Fang Yuan उसे मौका नहीं देगा। ऐसा करने के लिए उसे एक अच्छे मौके की जरूरत थी। पहले की तरह जब जुकाई बे को तब तक पीता गया जब तक वो असहाय नहीं हो गया, Fang Yuan के पास अपने प्राचीन पत्थरों का उपयोग करने के लिए खाली समय था। फिर भी Fang Yuan जोखिम ले रहा था। वो एक साथ दो कार्य कर रहा था, अपने प्राचीन पत्थरों से सार को अवशोषित कर रहा था जबकि अपने पशु प्रेतों को नियंत्रित कर रहा था। इस अवधि के दौरान उसके गु पर उसका नियंत्रण कम हो गया था। मैंने पहले क्या देखा था? अविश्वसनीय भूत प्रेत ठोस हमलावरों में बदल गए। स्ट्रेंथ पाथ गु मास्टर्स कब से इतने मजबूत हो गए? उनके पास इतना मजबूत हमला था। थोड़ी देर के बाद दर्शकों ने अंततः प्रतिक्रिया व्यक्त की और आश्चर्य से पूछा। युद्ध स्थल के बाहर फिर से अराजकता फैल गई। शांगशिनसी ने अपनी आंखें चौड़ी करके देखा, हैरान और बहुत खुश, उसकी आंखों में शानदार रोशनी चमक रही थी। अच्छा लड़का, वे यांग ने उत्साह से चिल्लाते हुए अपनी मुट्ठियां मारी। हालांकि बाई निंग बिंग शांत थी, उसकी आंखें एक भयानक नीली रोशनी से चमक रही थीं। खोखले जानवरों के प्रेत को ठोस आकृतियों में बदलने में सक्षम। ऐसा गुकीरा, क्या ऐसा हो सकता है? यांटू की अभिव्यक्ति गंभीर थी, क्योंकि उसने उस गु के बारे में सोचा था जिसे जुकाई बे इतने लंबे समय से चाहती थी और लगातार उसे बताती थी। जो आपने पहले इस्तेमाल किया था, क्या वो ताकत क्यों गु है? जुकाई बे धीरे से उठ खड़ा हुआ, उसकी आवाज कर्कश थी क्योंकि करवाहट का संकेत सुना जा सकता था। उसने हमला नहीं किया और Fang Yuan इससे खुश था क्योंकि उसने प्राकृतिक सार को अवशोषित कर लिया था। उसने कहा, आपने सही अनुमान लगाया, ये क्यों गु की ताकत है। जुकाई बे एक जटिल अभिव्यक्ति दिखाने से पहले थोड़ी देर के लिए शांत होगी, जिसमें ईर्ष्या, ईर्ष्या, असहायता और करवाहट शामिल थी। ताकत क्यों गु, ताकत क्यों गु।
हे हे। जैसे ही उसने अपना सिर उठाया, उसने आह भरी। प्राचीन शक्तिपथ फूकीड़े लगभग विलुप्त हो चुके थे। जब भी उनकी कोई खबर छपती तो इससे जोकाई बे को अत्यधिक दिलचस्पी हो जाती। उसने कई वर्षों तक खोज की थी, लेकिन ये सोचने के लिए कि वो इस युवा Fang Yuan से क्यों गु की ताकत का अनुभव करेगा। पशु प्रेत महान दाव के निशान थे, खोखले और सारहीन, वे सीधे हमला नहीं कर सकते थे। लेकिन एक बार गु मास्टर के पास क्यूई गो की ताकत आ गई तो गु मास्टर इसे सक्रिय कर सकता है और ताकत की निराकार क्यूई बना सकता है। जानवर के प्रेत Fang Yuan के शरीर को छोड़ देते हैं और सीधे हमला करने की क्षमता हासिल करते हुए खुद को ताकत की क्यूई से जोड़ लेते हैं। उसके बाद क्यूई गायब हो जाएगी, जानवर के प्रेत अपने मेजबान को खो देंगे और नष्ट हो जाएंगे और Fang Yuan के शरीर में लौट आएंगे। Fang Yuan की ताकत क्यूई गु उसके बंद दरवाजे के शोधन का उत्पाद थी। ताकत क्यूई गु बनाने के लिए मुख्य घटक रैंक चार वातावरण गुत्था। जब Fang Yuan ने इसे नीलामी में देखा तो उनके मन में इसे तुरंत खरीदने का विचार आया। वातावरण गु शक्ति क्यूई गु वे दोनों क्यूई पत गु थे। उनमें कानून समान थे, इस प्रकार उन्हें शोधन का उपयोग करके एक दूसरे में परिवर्तित किया जा सकता था। ये रूपांतरण उसका अत्यंत जटिल था। रिवर्स शोधन करने के लिए 20 से अधिक सामग्रियों का उपयोग करते हुए इसमें 30 से अधिक चरण थे। गर्मी और समय को सटीक रूप से नियंत्रित करना होगा और कोई त्रुटि नहीं हो सकती। हालांकि सफलता दर कम नहीं थी, 80% से भी अधिक थी। ताकत क्यू गु केवल एक रैंक तीन गुठा। Fang Yuan ने क्यूई गु की ताकत को सफलतापूर्वक परिष्कृत करने के लिए अपने समृद्ध अनुभव और शांत रवैये का उपयोग करते हुए बिना किसी आराम के गुप्त कमरे में रहकर कई दिन और रातें बिताईं। उनके पिछले जीवन में 200 वर्षों के बाद ही ये नुस्खा नुस्खा विशेषज्ञों के बीच लोकप्रिय हो गया और सार्वजनिक रूप से जाना जाने लगा। अभी तक इसे बनाने वाला नुस्खा मास्टर अभी तक पैदा भी नहीं हुआ था। बेशक इसके बारे में किसी को पता नहीं था। जारी रखने की कोई जरूरत नहीं है। मैं आत्मसमर्पण करता हूँ। ये जानते हुए कि हेनरी फैंग के पास क्यूई गो की ताकत थी, जुकाई बे ने आत्मसमर्पण करते हुए लड़ने की इच्छा खो दी। इस गो के साथ Fang Yuan के पास एक मजबूत लंबी दूरी की आक्रमण पद्धति थी। नजदीकी सीमा, लंबी दूरी, दोनों में बेहद मजबूत होना, ये था सच्चे प्राचीन शक्तिपथ का मार्ग। जुकाई बे अब Fang Yuan के करीब नहीं पहुंच सकती थी, भले ही उसने जिन परिवर्तन का इस्तेमाल किया हो। इसके विपरीत हेनरी फैंग के पास उसे खत्म करने के कई तरीके थे। आठ प्रेतों के हमले, जुकाई बेई इसे दोबारा अनुभव नहीं करना चाहती थी। बेशक जुकाई बेई क्यूई गु की ताकत की कमजोरी को बहुत स्पष्ट रूप से जानती थी। इसमें बहुत सारे आदिम सार खर्च हुए। एक जानवर के प्रेत को शामिल करने के लिए पाँच प्रतिशत बर्फ चांदी के आदिम सार की आवश्यकता थी।
आठ पशु प्रेत की राशि चालीस प्रतिशत होगी। यहाँ तक कि हेनरी फैंग की चरम अवस्था में भी, जिसमें नब्बे प्रतिशत मौलिक सार था, वो इस चाल का उपयोग केवल दो बार ही कर सका। और ये केवल सिद्धांत में था। एक वास्तविक लड़ाई में हेनरी फैंग को अपनी आंदोलन गु, रक्षा गु, संपूर्ण प्रयास गु और अन्य का उपयोग करने की आवश्यकता थी। उसके आदिम सार को अधिक तरीकों से खर्च किया जाएगा और जितनी बार वो आठ प्रेत का उपयोग कर सकता है वो केवल होगा एक बार। इस तरह के कदम का उपयोग आसानी से नहीं किया जा सकता है, क्योंकि अत्यधिक खपत के कारण यदि इसका कोई परिणाम नहीं निकला तो गुरु मास्टर खुद को कमजोर कर रहा होगा। इस प्रकार Fang Yuan ने इसे अंत तक छोड़ दिया। जुकाई बेई द्वारा जिन परिवर्तन का उपयोग करने के बाद उन्होंने अपने दिमाग को शांत किया। इस तरह के रवैये को Fang Yuan ने पकड़ लिया। इस प्रकार वो उसे भारी रूप से घायल करने में कामयाब रहा। जब गु मास्टर से लड़ाई करते हैं तो वे गुकीरे का उपयोग करते हैं, लेकिन वो व्यक्ति स्वयं अभी भी कुंजी था। एक बार जब कोई व्यक्ति किसी दोष का खुलासा कर देता है तो वो सबसे बड़ी खामी होगी। इस समय होस्टिंग गु मास्टर आए और परिणाम की घोषणा की। जुकाई बे ने हार मान ली। कई लोग इस बात को स्वीकार नहीं कर पाए। Fang झिंग ने वास्तव में आकाश से उड़ान भरी। दुनिया बदल रही है, दुनिया बदल रही है। जुकाई बे को कोट युद्ध मंच का आधा आकाश कोट कहा जाता था, लेकिन तब इस कोट आकाश कोट में Fang Yuan को शामिल नहीं किया जा सकता था। इस लड़ाई के बाद हेनरी फैंग की प्रतिष्ठा आसमान छू गई। अध्याय तीन सौ इक्कीस। शांग कबीले शहर में हंगामा। रैंक चार के खिलाफ रैंक तीन शिखर चरण कल्टीवेशन का उपयोग करने के बावजूद Fang झिंग फिर भी जीत गया। न केवल उसने बाधाओं पर काबू पाया, बल्कि उसने जुकाई बे जैसे मजबूत विशेषज्ञ को भी हरा दिया। वो वास्तव में एक होनहार युवा है। ये निसंदेह एक शानदार जीत है। जुकाई बे ने अपनी हत्यारी चाल जिन परिवर्तन का भी इस्तेमाल किया, लेकिन फिर भी उसे तब तक पीता गया जब तक कि उसे Fang झिंग ने हार स्वीकार करने के लिए मजबूर नहीं किया। आठ जानवरों के प्रेतों का हमला वास्तव में भयानक है। ये सोचने के लिए कि Fang झिंग के पास क्यों एक गो की ताकत थी, वो बहुत भाग्यशाली है। मैंने सुना है कि ये गो उसके मूल कबीले का एक बेशकीमती खजाना था। चाय घरों, रेस्तरां और सड़कों पर लोग अपने खाली समय में Fang Yuan और जुकाई बेई की लड़ाई पर चर्चा करते थे। ऐसे समय में जब दोनों अपने चरम पर थे, रैंक चार को रैंक तीन की कल्टीवेशन से हराना वास्तव में शानदार था। युद्ध स्थल पर लगभग एक हजार दर्शक मौजूद थे, सभी ने पूरी प्रक्रिया देखी। Fang Yuan ने निष्पक्ष रूप से जीत हासिल की, कोई चालबाजी या योजना नहीं थी। उसने शुद्ध ताकत के माध्यम से जुकाई बेई पर पूरी तरह से हावी हो गया। जहां तक ताकत क्यूई गो की उत्पत्ति का सवाल है, Fang Yuan ने फर्जी खबरें दी और हर किसी के अनुमान को गुयू कबीले से जोड़ा। आज से लॉर्ड Fang झिंग मेरे आदर्श हैं।
इस लड़ाई के बाद कई लोग Fang Yuan को कोट भगवान कोट कहने लगे। उनकी युद्ध शक्ति ने सभी की पहचान बना ली थी। लॉर्ड फैंग झिंग वास्तव में विस्मयकारी हैं, जुकाई बेई का युग समाप्त हो गया है। कुछ महिला गु मास्टर्स ने चमकती आंखों से कहा। नई पीढ़ी पुरानी पीढ़ी की जगह ले लेती है, जैसे ही जुकाई बेई गिरती है, ये सब फैंग झिंग की प्रतिष्ठा में योगदान देता है। कुछ पुराने गु मास्टर्स ने एक नए युग के उदय को महसूस करते हुए कहा। Fang झिंग ने जुकाई बे को हरा दिया, मुझे आश्चर्य है कि क्या वो यांचु को हरा सकता है। यदि वो यांचु को भी हरा देता है तो वो इन सभी वर्षों में युद्ध के मंच पर हावी होने वाला एकमात्र व्यक्ति होगा। जब तक वो 18 वर्षों तक अपनी स्थिति का बचाव करता है, लड़ाई के बाद वो शांग कबीले का बाहरी बुजुर्ग बन जाएगा। इस युद्ध से रणभूमि में त्राहि त्राहि मच गई। पुराना ढांचा ढह गया और एक नई शक्ति का उदय हुआ। लोगों ने उत्साह और प्रत्याशा महसूस करते हुए Fang Yuan के भविष्य को देखना शुरू कर दिया। शांग कबीले को 10 वर्षों से अधिक समय से कोई बाहरी बुजुर्ग नहीं मिला था। यदि Fang Yuan ने जुकाई बे को हल्के लाभ से हरा दिया और कठिन समय बिताया तो उनकी उम्मीदें इतनी बड़ी नहीं हो सकती थीं। लेकिन जब Fang Yuan ने जबरदस्त ताकत का प्रदर्शन किया और जुकाई बे को कुचल दिया तो उन्होंने विश्लेषण करना शुरू कर दिया। हाइफन फैंग झिंग के पास संपूर्ण प्रयास गुण, करवी ताकत गुण, आत्मनिर्भरता गुण और ताकत क्यू गुण है। यहाँ तक कि एक प्राचीन शक्तिपद गुण मास्टर भी केवल इस स्तर तक पहुँच सकता है। संपूर्ण प्रयास गुण ने अपने हमलों को क्रूर और प्रभावशाली बनाने की अनुमति दी। करवी ताकत गुण ने उसे लड़ने के दौरान मजबूत होने की अनुमति दी। आत्मनिर्भर गुण के साथ जोड़ा, ये बस पूर्णता थी। ताकत क्यू गुण उसे अनुमति देती है एक मजबूत लंबी दूरी का हमला और उसकी कमजोरी को पूरी तरह से खत्म कर देता है। आठ जानवरों के प्रेतों का एक साथ हमला करने का दृश्य बहुत ही भयानक है। जुकाई बेई की हार कोई आकस्मिक घटना नहीं थी। हालांकि वो रैंक चार पर है और उसे साधना का लाभ मिला था। शक्तिपथ का आदिम सार के लिए बहुत कम उपयोग होता है, जो उसके पास मौजूद लाभ को सीमित करता है। इसके अलावा Fang झिंग के गुकीरे बहुत अच्छे हैं, वे एक शक्तिशाली समूह में बनते हैं और सभी एक दूसरे से घनिष्ठ रूप से जुड़े हुए हैं। निराश होने के बाद शायद जुकाई बे ने हार मान ली। किसी व्यक्ति की किस्मत और मुलाकातें इतनी अच्छी कैसे हो सकती हैं? Fang झिंग की किस्मत खराब है। वो केवल कुछ वर्षों के लिए शांग कबीले शहर में था, फिर भी वो पहले से ही इतना विकसित है। उसका गोसेट इतना मजबूत है, उसके लिए काफी है दक्षिणी सीमा पर अपना नाम फैलाने और अपनी उपाधि हासिल करने के लिए। शीर्षक उसके पास ये पहले से ही है। कई लोग उसे और बाई निंग बिंग को ब्लैक एंड व्हाइट डेमन से कह रहे हैं, लेकिन उससे भी अधिक लोग Fang झिंग को लिटिल बीस्ट किंग कह रहे हैं।
Fang Yuan ने आठ जानवरों के प्रेत को नियंत्रित किया था और उसकी युद्ध शैली हमला करने और दुर्घटनाग्रस्त होने की एक क्रूर लड़ाई थी। लिटिल बीस्ट किंग का शीर्षक उसके लिए उपयुक्त था। उसे कोट बीस्ट किंग कोट क्यों नहीं कहा जाता? ऐसा इसलिए है क्योंकि बीस्ट किंग पहले से ही एक स्थापित राक्षसी गुट मास्टर है। उसने सौ जानवरों को अपनी सेना के रूप में इस्तेमाल करते हुए बाईशो पर्वत पर कब्जा कर लिया और वो रैंक पाँच गुट मास्टर अनुचित, क्रूर और दुष्ट था। वो धार्मिक और राक्षसी दोनों ही गुटों के लिए परेशानी पैदा करने वाला व्यक्ति था। Fang Yuan अभी भी रैंक तीन के शिखर चरण पर थे, हालांकि उन्होंने जोकाई बे को हराया और रातों रात प्रसिद्धि हासिल की। वो अभी भी कोट बीस्ट किंग कोट के स्तर पर पहुंचने से बहुत दूर था जो रैंक पाँच गुट मास्टर था। दूसरे पहलू से लोगों द्वारा उसे लिटिल बीस्ट किंग कहने का मतलब था कि वे हेनरी फैंग और उसके भविष्य के बारे में बहुत सोच रहे हैं। मैं उनके युद्ध चरण की रक्षा लड़ाई का इंतजार कर रहा हूँ। प्रत्येक प्रमुख विशेषज्ञ की रक्षा लड़ाई एक क्लासिक है। उस समय लॉर्ड वेयांग ने युद्ध के चरण पर हावी होने के लिए रैंक तीन मध्य चरण साधना का उपयोग किया था, जो अब फैंग झिंग से भी कमजोर है। हर उनकी एक लड़ाई क्लासिक थी। एक वरिष्ठ मास्टर को याद किया गया। जल्द ही कई लोगों ने Fang Yuan की भविष्य की संभावनाओं पर चर्चा करना शुरू कर दिया। इस बिंदु पर फैंग झिंग के मैच कितने हैं? जुकाई बेई, यांटू, ठीक है, और बाई निंग बिंग। लेकिन जुकाई बे ने पहले ही अपना जिन्न दिमाग फैंग झिंग के हाथों खो दिया था। वो वास्तव में निर्दयी था। जिन्न शरीर, जिन्न दिल और जिन्न दिमाग के बीच जिन्न मन को प्राप्त करना सबसे कठिन था। इसके बिना जुकाई बेई की हत्यारी चाल संभव नहीं है। पूर्ण Fang झिंग के लिए ये कम खतरा है। यांटू अब Fang झिंग का सबसे बड़ा प्रतिद्वंद्वी है। वो और जुकाई बेई दोनों कोट युद्ध मंच के आधे आकाश को थे। उसकी ताकत कोई मजाक नहीं है। लेकिन Fang झिंग जुकाई बेई को हराने में सक्षम है और उसके पास क्यूई गो की ताकत है। उसकी कमजोरी को खत्म करने के लिए यांटू को हराने की बहुत अधिक संभावना है। किसी ने बाई निंग बिंग का भी उल्लेख किया। बाई निंग बिंग को कम नहीं आंका जाना चाहिए। यांटू से हारने के बाद अपने अगले मैच के दौरान वो पहले ही प्रारंभिक चरण में चौथे स्थान पर पहुंच गई थी। इस उम्र में चौथी रैंक कैसी प्रतिभा की बात यह है कि लेकिन उसका और Fang झिंग का गहरा रिश्ता है। जब वे Fang झिंग की मदद करने के लिए मिलेंगे तो वो हार मान सकती है। बाई निंग बिंग और Fang Yuan का नानक्यू गार्डन में एक साथ रहना कोई रहस्य नहीं था। कई लोगों ने अनुमान लगाया कि वे पहले भी अंतरंग हरकतें कर चुके हैं। लेकिन फिर जैसे ही चर्चाएं अपने चरम पर थीं, हेनरी फैग ने अचानक घोषणा की कि वो युद्ध के मंच से सेवानिवृत्त हो रहे हैं। एक बार ये खबर बाहर आई तो हर कोई हैरान रह गया। Fang झिंग ने इतना अच्छा मौका क्यों छोड़ा?
बाहरी बुजुर्ग युद्ध के मंच पर हावी होने के बाद ये ठीक उसके सामने हैं। कई लोगों ने दया भरी आह भरी। क्या कोई छिपी हुई परिस्थितियां हैं? राक्षसी फू मास्टर्स ने अनुमान लगाना शुरू कर दिया। क्या ऐसा हो सकता है? शांग कबीला अब बाहरी बुजुर्गों को नहीं चाहता है और Fang झिंग को हार मानने के लिए मजबूर किया है। राक्षसी फू मास्टर्स में अक्सर सुरक्षा की भावना का अभाव होता था। या क्या शांग कबीला अपनी नीति को संशोधित करना चाहता है और बाहरी बड़े पद को हटाना चाहता है? संदेह के कारण कई लोग अनिश्चित हो गए। शांग कबीले द्वारा अपने बाहरी बुजुर्ग के रूप में राक्षसी फू मास्टर्स की भर्ती दक्षिणी सीमा में एकमात्र मामला था। दक्षिणी सीमा में कई कुलों के युद्ध मंच हैं। सबसे बड़ा और सबसे लोकप्रिय युद्ध मंच दक्षिणी सीमा के नंबर एक कबीले हाइफन वू कबीले में स्थित है। लेकिन ये युद्ध चरण अधिकतर अपने ही कुल के लोगों के लिए थे, शायद ही कभी बाहरी लोगों के लिए। परिणामस्वरूप शांग कबीले की बाहरी बुजुर्ग नीति बेहद लोकप्रिय हो गई, जिसने कई प्रतिभाओं को आकर्षित किया। यहाँ तक कि जब वे बाहर व्यापार करते थे, तब भी कई राक्षसी फू मास्टर्स शांग कबीले के कारवां को नहीं लूटते थे। ऐसा बाहरी बुजुर्ग नीति के कारण है और इन राक्षसी मास्टर्स को अपने लिए बैकअप योजना की आवश्यकता थी। शांगयान फे को कुछ गड़बड़ महसूस हुई और उन्होंने तुरंत इस मुद्दे को स्पष्ट कर दिया। हालांकि उसने युद्ध के चरण को नियंत्रित करने के लिए गुप्त रूप से दो प्यादों जुकाई बेई और यान टू का उपयोग किया था, लेकिन ऐसी बात को उजागर नहीं किया जा सकता है। शांगयान फे के अधिकार के कारण ये मामला तुरंत बंद हो गया। इसके तुरंत बाद, कुछ दिनों बाद, Fang Yuan ने सार्वजनिक रूप से घोषणा की, वो शांगशिनसी की सहायता करने जा रहा था और उसे युवा मास्टर के पद पर चढ़ने में मदद करेगा। तुरंत सभी का ध्यान युद्ध के मंच से हटकर युवा मास्टर प्रतियोगिता की ओर चला गया। क्योंकि शांगयाजी का नकली लेखा जोखा उजागर हो गया था, उसका युवा मास्टर पद रद्द कर दिया गया था और अब एक स्थान खाली था। शांगयान फे के कई बच्चे इस पद को अत्यधिक लालच की दृष्टि से देख रहे थे। मैंने बहुत पहले सुना था, ये Fang झिंग वफादार और धर्मी है। उसके जीवन के सिद्धांत थे, जरूरत में मिलने वाले पानी की एक बूंद का बदला झरने से चुकाना और नफरत का सौ गुना बदला लेना। वो वास्तव में जिम्मेदार है। किसी ने उनकी तारीफ की। शांगशिनसी को युवा मास्टर का पद प्राप्त करने में सहायता करने के लिए उन्होंने बाहरी कबीले के बुजुर्ग की पहचान भी छोड़ दी जो कि दिखाई दे रही थी। ये वास्तव में है। कुछ लोग समझ नहीं पाए। हो सकता है कि उनका और शांगशिनसी का कोई भूमिगत रिश्ता हो। अगर मैं होता तो मैं भी ऐसा बलिदान देता। ये संभव है, रुको। अगर ऐसा है तो बाई निंग बिंग के बारे में क्या? लोगों का गपशप करने का स्वभाव था और ये जंगल की आग की तरह फैल गया।
Fang Yuan, बाई निंग बिंग और शांगशिन सी आई का त्रिकोणीय संबंध एक गर्म विषय बन गया है। इसके तुरंत बाद कुछ ही दिनों में बाई निंग बिंग भी युद्ध मंच से सेवानिवृत्त होगी। बाई निंग बिंग भी शांगशिन सी की सहायता के लिए गई थी। किसी ने चिल्लाकर कहा, ये दुनिया क्या हो गई है? कोई भी बाहरी बुजुर्ग नहीं बनना चाहता। कुछ लोगों का विश्व दृष्टिकोण धूमिल हो गया। बाई निंग बिंग में बहुत साहस है, वो उसे जाने देने के लिए अनिच्छुक है। प्यार के लिए उसने हस्तक्षेप करने का फैसला किया। वास्तव में उन तीनों और उनके आपस में जुड़े रिश्ते की शुरुआत उसी क्षण हुई जब वे मिले थे। अफवाहें फिर से फैलने लगीं। लोगों द्वारा अनगिनत परिदृश्य गढ़े गए, यहाँ तक कि शांग कबीले शहर में फैंग, बाई और शांग के त्रिकोण संबंधों को दर्शाने वाले नाटक और नाटक भी प्रदर्शित हुए, और ये हॉटकेक की तरह बिक रहा था। इन विवरणों को भूल जाइए, लेकिन फैंग और बाई की स्थिति में बदलाव ने शांगशिन सी आई को सफलतापूर्वक ध्यान का केंद्र बना दिया। बाई निंग बिंग प्रारंभिक चरण में रैंक चार पर थी। रैंक चार गु मास्टर मध्यम या छोटे आकार के कुलों में एक कबीले का नेता था। हालांकि Fang Yuan रैंक तीन के शिखर स्तर पर था, उसकी युद्ध शक्ति रैंक चार गु मास्टर के बराबर थी। एक बार जब वो चौथी रैंक पर आ जाएगा तो कौन सोच सकता है कि वो कितना मजबूत हो जाएगा। वे दोनों बहुत छोटे थे और उनमें आगे बढ़ने की गुंजाइश थी, इसलिए उनके बारे में बहुत सारी सकारात्मक टिप्पणियां थीं। दो विशेषज्ञों की सहायता पाकर शांगशिन सी तुरंत युवा मास्टर पद के लिए प्रतिस्पर्धा करने वाला दूसरा सबसे लोकप्रिय व्यक्ति बन गया। उनसे पहले लोगों ने सोचा था कि युवा मास्टर बनने की सबसे अधिक उम्मीद वाला व्यक्ति शांग के फैन था। फैंग और बाई द्वारा उसकी सहायता करने के बाद स्थिति बदल गई और ये दोनों पक्षों के बीच एक प्रतियोगिता बन गई। शांग के फैन लंबा नहीं था, वास्तव में वो थोड़ा छोटा था। गर्व जैसी नाक और छोटी छोटी आंखों के कारण उसकी नजर तेज थी। शांगशिन सी वो अपने अध्ययन कक्ष में लकड़ी की कुर्सी पर बैठ गया और इस व्यक्ति के बारे में सोचते समय उसकी निगाहें अनिश्चित रूप से घूम गईं और बड़बड़ाने लगा। उससे पहले एक व्यक्ति था। ये कोई और नहीं बल्कि शांगयाजी थी। छोटे भाई ये फैन, मैं आपकी मदद करने के लिए यहाँ हूँ। शांगशिन सी के पास फैंग और बाई की मदद है, वो आपकी सबसे बड़ी प्रतिद्वंद्वी होगी। विशेष रूप से फैंग झिंग से आपको सावधान रहना होगा। वो षड्यंत्रकारी और कुटिल है, उसने मेरे पतन का कारण बना। शांगयाजी ने दांत पीसकर बोला। अध्याय तीन सौ बाईस। प्रतिस्पर्धी दबाव। शांगयाजी ने कहा, मैं हार गया, लेकिन मैं अभी तक पूरी तरह से विफल नहीं हुआ हूँ। पिता ने मुझे तीन साल के लिए गुलाम पकड़ने वाले समूह में भेजा था, लेकिन तीन साल के बाद मैं वापस आऊंगा। लेकिन उससे पहले मेरे पास तुम्हें देने के लिए कुछ चीजें हैं। ऐसा कहते हुए शांगयाजी ने शांग के फैन को कुछ दस्तावेज दिए। शांग के फैन ने दस्तावेज लिए और उन पर नजर डाली।
दस्तावेजों में शांगयाजी की गुप्त संपत्ति, उसके जासूस और कुछ करीबी सहयोगी शामिल थे। भाई याजी, ये है। शांग फैन ने चौंका देने वाली अभिव्यक्ति दी। भाई ये फैन, आप हमारे भाई बहनों के बीच युवा मास्टर बनने की सबसे अधिक संभावना वाले व्यक्ति हैं। मैं यहाँ आपकी मदद करूंगा और आशा करता हूँ कि आप जीतने में कामयाब होंगे। जहाँ तक इन संसाधनों की बात है, बेझिझक उनका उपयोग करें। तीन साल बाद मैं वापस आऊंगा, बस उन्हें मुझे लौटा देना। शांगयाजी ने आह भरी। उसे गुलाम पकड़ने वाले समूह में प्रशिक्षण लेने के लिए मजबूर किया गया। वो अपने नौकरों और अधीनस्थों को साथ नहीं ला सका। वो वहां मौज मस्ती करने नहीं, बल्कि सजा पाने जा रहा था। अब जब उसने अपनी युवा मास्टर पहचान खो दी है, तो ये ताकतें अंततः ध्वस्त हो जाएंगी। हो सकता है कि वो उन्हें शांग के फैन को सौंप दे, जबकि उसके पास अभी भी शक्ति है और वो उन्हें उनकी देखभाल करने देगा। तीन साल के बाद शांगयाजी वापस आ जाएगी और उसे फिर से सब कुछ फिर से शुरू नहीं करना पड़ेगा। शांग फैन तुरंत उठ खड़ा हुआ और अपनी मुट्ठियां भींचते हुए बोला, मैं भाई याजी की मदद को नहीं भूलूंगा। भविष्य में अगर मैं युवा मास्टर बन गया तो मैं तुम्हें दस गुना चुकाऊंगा। आह, हम भाई हैं, पुनर्भुगतान के बारे में बात करने की कोई जरूरत नहीं है। हे हे हे। हालांकि उसने ऐसा कहा, शांगयाजी के होठों पर मुस्कान आ गई। उनके बातचीत करने के बाद शांग फैन ने जाते ही शांगयाजी को दरवाजे पर भेजा। ये देखकर कि वो चला गया था, शांग फैन की मुस्कान ठंडी हो गई। शांगयाजी, आपके पास क्या शानदार योजना है? आप चाहते हैं कि मैं आपके लिए अपनी सेना सुरक्षित रखूं? हे हे, तो मैं इस अवसर का उपयोग आपकी सभी संपत्तियों पर कब्जा करने और उन्हें अवशोषित करने के लिए करूंगा। इसे बिना लौटाए उधार लेना कहा जाता है। वो शुरू से ही शांगयाजी की योजना को जानता था। तीन साल, तीन साल में कई चीजें हो सकती हैं। क्या आपको अब भी लगता है कि आपके पास मौका है? हम फ नादान, इतना भोलापन, कोई आश्चर्य नहीं कि फैंग और बाई ने तुम्हें धोखा दिया। तुम हमारे शांग कबीले के लिए अपमानजनक हो। शांग के फैन हंसे, लेकिन Fang Yuan और बाई निंग बिंग के बारे में सोचते हुए उसकी अभिव्यक्ति उदास हो गई। शांगशिन सी, वो उसका नाम बड़बड़ाता रहा। जैसे ही शांगयाजी गिरा, उसने सोचा कि ये युवा मास्टर पद उसकी झोली में है। लेकिन ये सोचना कि शांगशिन सी कहीं से प्रकट हुई और उसकी सबसे बड़ी बाधा बन गई। शांग के फैन की आंखें झुक गईं जब उसने चमकती आंखों से खुद का विश्लेषण किया। शांगशिन सी का सबसे बड़ा लाभ पिता का स्नेह है। पिता अपने अन्य बच्चों की तुलना में उस पर अधिक ध्यान देते हैं। लेकिन कबीले के नियम हैं, क्योंकि हर कोई युवा मास्टर के लिए प्रतिस्पर्धा करता है। स्थिति खुलकर पिता खुलेआम धोखा नहीं दे सकेंगे। दरअसल भगवान पिता के एहसान के कारण इसने हमारे अन्य भाई बहनों में शांगशिन सी के प्रति बुरी भावनाएं पैदा की या यहाँ तक कि शत्रुता भी पैदा की।
शांगशिनसी की सबसे बड़ी खूबी उसकी सबसे बड़ी कमजोरी भी है। शांगशिनसी का दूसरा लाभ उसकी वास्तविक ताकत है, वो फैंग झिंग और बाई निंग बिंग हैं। ये दोनों वास्तव में है। उन दिनों के बारे में सोचते हुए शांग के फैन के चेहरे पर अजीब ईर्ष्यालु, ईर्ष्यालु और अविश्वसनीय भाव दिखाई दिए। ये दोनों, मुझे नहीं पता कि वे क्या चाहते हैं। उन्होंने शांगशिनसी की मदद करने के लिए बाहरी बुजुर्ग की भूमिका को अस्वीकार कर दिया। ये एहसास वैसा ही है जैसे कोई तिल तोड़ने के लिए तरबूज छोड़ दे। शांगशिनसी ने उन्हें कैसे मना लिया? उसकी किस्मत वास्तव में अच्छी है, उसने इन दो मजबूत जनरलों को आसानी से पा लिया। वो बाई निंग बिंग पहले से ही चौथे स्थान पर है और फैंग झिंग चुकाई बे को भी हरा सकता है। उसने इसी तरह रैंक चार युद्ध शक्ति के साथ दो मास्टर्स प्राप्त किए। यहाँ तक कि उनके सबसे बड़े भाई शांग की उन्हीं के पास भी रैंक चार का अधीनस्थ नहीं था। दस वर्तमान युवा मास्टरों में से केवल युवा कबीले नेता शांग तुओहाई के पास दो रैंक चार अधीनस्थ थे, लेकिन वे दो अधीनस्थ शांग तुओहाई की निजी सेना नहीं थे, बल्कि कबीले द्वारा उनकी सहायता के लिए भेजे गए थे। युवा कबीले नेता के रूप में शांग तुओहाई ने एक कारवां को नियंत्रित किया। जब वो बाहर व्यापार करता था तो उसे सभी प्रकार की स्थितियों से निपटने के लिए पर्याप्त ताकत की आवश्यकता होती थी। लेकिन अब शांगशिनसी एक युवा मास्टर भी नहीं थी, फिर भी उसके पास पहले से ही दो रैंक चार विशेषज्ञों की मदद है। इस स्थिति के कारण शांगयान फे के कई बच्चे ईर्ष्या और भय महसूस करने लगे। लेकिन उन दिनों की मदद से भी क्या हुआ? युवा मास्टर का पद मेरा है। शांग फैन ने अपने होंठ चाटे, जैसे ही उसने कुछ सोचा उसकी भावना उठ गई। उसी समय नानके उद्यान में शांग कबीले में कबीले के नियमों की एक जटिल और पूर्ण प्रणाली है। विशेष रूप से उत्तराधिकारियों के मामले में नियम बेहद कठोर हैं। जैसा कि उन्होंने समझाया, वे यांग शांगशिनसी के सामने फैंग और बाई के पास खड़े थे। यदि लेडी शिनसी युवा मास्टर बनना चाहती हैं तो आपको शांग कबीले की परीक्षा उत्तीर्ण करनी होगी। ये परीक्षा एक परंपरा है और केवल एक ही प्रकार की परीक्षा है जो व्यापार है। शांग कबीले ने व्यापार को फलने फूलने के लिए इस्तेमाल किया। शांग कबीले के विकास को व्यापार से अलग नहीं किया जा सकता। जब शांग कबीला एक नए युवा मास्टर को चुनता है तो वे अपने व्यावसायिक कौशल का परीक्षण करेंगे। ट्रेडिंग को हेय दृष्टि से न देखें, ये सोचकर कि ये केवल पैसा कमाने का एक तरीका है। ट्रेडिंग से उत्तराधिकारी के गुणों का आकलन किया जा सकता है, क्योंकि जब आप ट्रेड करते हैं तो अक्सर कई समस्याएं आती हैं।
परीक्षा आपकी बुद्धिमत्ता और योजना पर है कि आप परिस्थितियों के साथ कैसे तालमेल बिठाते हैं, आपकी साधना शक्ति और अन्य। कबीला किसी भी प्रतिस्पर्धी बच्चे को एक लाख आदिकालीन पत्थरों का स्टार्टअप फंड देगा। तीन महीने बाद जो भी सबसे अधिक कमाएगा वो नया युवा मास्टर बन जाएगा। वे यांग कबीले के नियमों के प्रति स्पष्ट थे। फिर इस प्रतियोगिता को जीतने के लिए हमें कितना कमाने की आवश्यकता है? Fang Yuan ने पूछा। शांग कबीले की युवा मास्टर प्रतियोगिता शहर में प्रसिद्ध थी। पूरे शांग कबीले ने इस पर बहुत ध्यान दिया। Fang Yuan को पता था कि उसे यहाँ के नियमों का पालन करना होगा। आमतौर पर जब तक लेडी शिनसी के पास तीन महीने के अंत तक लगभग तीन लाख होंगे, वो अपने अधिकांश प्रतिस्पर्धियों को खत्म कर देगी। यदि उसके पास छह लाख हैं तो जीतने की उच्च संभावना होगी। सात से आठ सौ हजार पिछले वर्षों के मूल्यांकन का प्रथम श्रेणी परिणाम है, लेकिन यहाँ वे यांग रुक गए। इस बार प्रतियोगियों के बीच एक ऐसा व्यक्ति है जिसकी मां लॉर्ड कबीले नेता की चचेरी बहन है। शांग कबीले में उसके पास एक बड़ी ताकत है, उसे शांग के फैन कहा जाता है, जो इस युवा मास्टर प्रतियोगिता में सबसे पसंदीदा प्रतियोगी है। साथ में उसकी मां गुप्त रूप से उसकी मदद कर रही थी। अंत में उसके पास कम से कम छह लाख होंगे। यदि आप उसे हराना चाहते हैं तो लेडी शिनसी को और भी बेहतर परिणामों की आवश्यकता होगी। शांग के फैन के पास कम से कम छह लाख होंगे। इस प्रकार युवा मास्टर पद पाने के लिए शांग शिनसी आई को प्रथम श्रेणी के परिणाम प्राप्त करने की आवश्यकता होगी। लेकिन शांग शिनसी के पास शांग कबीले में कोई अधिकार या ताकत नहीं थी। उनकी मां भी झांग कबीले की थी, जिससे उनकी राजनीतिक कमजोरी हो गई। शांग के फैन के विपरीत उसे कोई मदद नहीं मिलेगी। उसका एकमात्र समर्थक शांगयान फे है, लेकिन कबीले नेता के रूप में वो खुले तौर पर उसका पक्ष नहीं ले सकता। इस प्रकार अब उस पर दबाव बहुत अधिक था। वे यांग ने बोलना समाप्त करने के बाद शांग शिनसी की ओर चिंतित होकर देखा। वो जानता था कि सात से आठ लाख की कमाई आमतौर पर विशेष परिस्थितियों के कारण होती है। पिछले वर्षों में बहुत कम युवा मास्टर इसे हासिल कर सके। इसके लिए प्रतिभा, मदद और इससे भी अधिक भाग्य की आवश्यकता थी। मूल रूप से शांगयानफी को उम्मीद नहीं थी कि शांगशिनसी इतनी जल्दी युवा मास्टर पद के लिए प्रतिस्पर्धा करेगी। ये सब भैंक और बाई के उसे प्रभावित करने के कारण था। शांगशिनसी ने वे यांग के शब्दों को सुनने के बाद वो थोड़ी देर के लिए शांत रही और फिर पूछा, क्या मैं जान सकती हूँ शांग कबीले शहर के इतिहास में सबसे अच्छा परिणाम क्या था? वे योंग दंग रह गए। बेशक ये आठ लाख से अधिक हो गया, नौ सौ हजार तक पहुंच गया, लेकिन इतिहास में बहुत कम लोग ऐसा कर पाए। कुल संख्या बीस से भी कम है। हमारे वर्तमान युवा कबीले नेता शांग तुओहाई को केवल आठ सौ नब्बे हजार मिले और इससे पहले से ही एक बड़ा हंगामा हुआ, परंतु तुम्हारे पिता उस समय नौ सौ बीस हजार तक पहुंच गए थे।
बस इतना ही, ये शांग कबीले के ऐतिहासिक रिकॉर्ड में दर्ज हो गया। जैसे ही वो बोला, वे यांग फिर रुके। लेकिन शांग कबीले के इतिहास में सबसे अच्छा परिणाम एक लाख एक सौ दस हजार है। उसे शांग गुइकाई कहा जाता है। उसके पास एक राक्षसी प्रतिभा थी, लेकिन दुर्भाग्य से वो दस चरम काया वाला था। नौ सौ बीस हजार, एक लाख एक सौ दस हजार। शांगशिन सी ने सुना और उसकी आंखें चमक उठी। उसने अपनी मुट्ठियां कसकर भींच लीं। उनमें व्यवसाय करने की अद्भुत प्रतिभा थी। हालांकि Fang Yuan ने उसे इस प्रतियोगिता के लिए बहुत प्रोत्साहित किया, वो स्वयं एक इच्छुक प्रतिभागी थी और उसे ऐसा करने के लिए मजबूर नहीं किया गया था। शांगशिन सी की अभिव्यक्ति देकर वे यांग को आश्वासन मिला। ठीक है, मुझे जाना होगा, लेकिन उससे पहले मैं तुम्हें कुछ सलाह दूंगा। शांग कबीले का पूरा ध्यान इस प्रतियोगिता पर है। शॉर्टकट या खामियां अपनाने की कोशिश न करें और नियमों का उल्लंघन करें। अपने भाई वे पर भरोसा रखें। अतीत में धोखाधड़ी करने की कोशिश करने वाले सभी लोग कभी सफल नहीं हुए। युवा स्वामी शांग कबीले का भविष्य थे। ये अत्यंत महत्वपूर्ण था और कोई भी गलती बर्दाश्त नहीं की जा सकती थी। शांगयाजी एक युवा मास्टर थे, लेकिन एक नकली लेखांकन के कारण उन्हें निर्वासित कर दिया गया था। इससे पता चलता है कि शांग कबीले युवा मास्टर्स और उनके कार्यों को कितना महत्व देते हैं। शांग के फैन को उसकी मां के कबीले का समर्थन प्राप्त था, लेकिन वे केवल नियमों की सीमाओं के भीतर ही उसकी मदद कर सकते थे। उन्होंने धोखा देने की हिम्मत नहीं की। इसके तुरंत बाद वे यांग ने नानक्यू उद्यान छोड़ने से पहले कुछ और हार्दिक सलाह दी। वो कबीले का एक महत्वपूर्ण बुजुर्ग था और शांगयान फी का सहयोगी था। नियमों के अनुसार उसे उनसे मिलने से बचना चाहिए, लेकिन वो फिर भी शांगशिन सी के लिए इतना कुछ समझाते हुए नानक्यू गार्डन में दाखिल हुआ और चला गया। इससे पता चलता है कि वो कितना अच्छा दोस्त था। भाई वे हमारे लिए बहुत दबाव झेल रहे हैं, हम उन्हें और परेशान नहीं कर सकते, शांगशिन सी ने कहा। Fang Yuan चुप रहे। बाई निंग बिंग ने भौहें चढ़ाई। तीन महीने के कारोबार में शुरुआती राशि से छह गुना कमाई, ये कहना जितना आसान है, करना उतना ही आसान है। हालांकि वो एक स्वाभाविक प्रतिभा थी, व्यापार और व्यवसाय के प्रति उसकी प्रतिभा शून्य थी। अब वो बेहद परेशान महसूस कर रही थी। लेकिन शांगशिन सी की आंखें चमक उठी और वो मुस्कुराते हुए आत्मविश्वास से बोली, वास्तव में मेरे पास एक अच्छी योजना है। जब तक हम सफल होते हैं, मुझे यकीन है कि हम छह लाख कमा सकते हैं। ओह, क्या योजना है?
बाई निंग बिंग ने पूछा। शांगशिनसी ने अपनी योजना बताते हुए Fang Yuan को गहराई से देखा। मुझे प्रेरणा भाई हेटू की लड़ाई से मिली जब मैं उसे युद्ध के चरण में देखने गया था। हम बुद्धि के संबंध में व्यवसाय कर सकते हैं। जानकारी बेचना। बाई निंग बिंग ने भौहें चढ़ा दी। अध्याय 323। तीन राजाओं की विरासत की शुरुआत। ये सही है, सूचना व्यवसाय। शांग कबीले के युद्ध चरण में प्रतिदिन सौ से अधिक लड़ाइयाँ होती हैं। युद्ध चरण में बहुत सारे अवसर छिपे होते हैं जिनका हम उपयोग कर सकते हैं। मैंने इसके बारे में सोचा है, हम मास्टर जानकारी एकत्र कर सकते हैं युद्ध चरण के प्रतिभागी और उन्हें बेच सकते हैं। हम युद्ध से पहले भविष्यवाणियां करने और युद्ध के बाद आलोचना करने आदि के लिए कुछ प्रसिद्ध लोगों को नियुक्त कर सकते हैं। जवाब देते समय शांगशिनसी मुस्कुराई। शानदार, बाई निंग बिंग ने खुशी जताई। ये विचार अद्भुत था। बाई निंग बिंग ने कई लड़ाइयों में भाग लिया था, वो गहराई से जानती थी कि ये विचार कितना शानदार था। तुरंत उसे पता चल गया कि ये विचार उनके लिए भारी मुनाफा ला सकता है। यहाँ तक कि हेनरी फैग ने भी आश्चर्य से उसकी ओर देखा। उसने अपने पिछले जीवन में इस विचार के बारे में सोचा था, यहाँ तक कि उसने इसे वो कबीले में भी प्रयोग किया था। वो कबीले का युद्ध मंच अधिक भव्य था और उसमें और भी अधिक जीवंत माहौल था। Fang Yuan के विचार ने एक बड़ा हंगामा खड़ा कर दिया और उसे हर दिन बहुत सारे पैसे मिलने लगे। लेकिन कुछ ही समय बाद वो कबीले ने हस्तक्षेप किया और सभी प्रकार की प्रतिस्पर्धा और दमन आया। कुछ ही महीनों में उसका मुनाफा डूब गया और उसके व्यवसाय को आधे साल के बाद बंद करने के लिए मजबूर होना पड़ा। हेनरी फैग ने प्रतिबिंबित किया, वो पृथ्वी की अपनी यादों के कारण इस विचार के साथ आने में सक्षम था, लेकिन एक मूल निवासी के रूप में शांगशिनसी के बारे में सोचने में सक्षम होना बेहद प्रभावशाली था। इसने व्यवसाय और व्यापार में उनकी बेहतर प्रतिभा को दिखाया। हालांकि ये विचार अच्छा था, Fang Yuan ने अपना सिर हिला दिया। शांगशिनसी ने दांत पीसते हुए कहा, क्या भाई हेतु को लगता है कि ये विचार बुरा है? विचार अच्छा है, लेकिन ये काम नहीं करेगा। शिनसी, क्या तुम्हें मुझ पर भरोसा है? हेनरी फैग ने शांगशिनसी को गहराई से देखा। शांगशिनसी धीरे से मुस्कुराया। भाई हेतु ने मेरी जान बचाई, ऐसी कौन सी चीज है जिस पर भरोसा नहीं किया जा सकता? बाई निंग ने मन ही मन उपहास किया, लेकिन चुप रही। वो एक अंदरूनी सूत्र थी, साथ ही वो बेहद स्पष्ट थी। शांगशिनसी का दुख अकेले ही Fang Yuan के कारण हुआ था। Fang Yuan ने सिर हिलाया। चूंकि तुम्हें मुझ पर भरोसा है, मेरी बात सुनो। हमें तुम्हारे प्राचीन पत्थरों को तीन गुना करने के लिए बस बीस दिन चाहिए।
वास्तव में, शांगशिनसी ने अपनी जिज्ञासा व्यक्त की। तब मैं भाई के निर्देश सुनूंगा। इस बार वो कौन सी योजना लेकर आ रहा है? वो किसे नुकसान पहुंचाने की योजना बना रहा है? बाई निंग बिंग ने अपने दिल में अनुमान लगाते हुए अपनी आंख के कोने से Fang Yuan को देखा। सेंचा पर्वत जुओ कबीले के लिंक झान पर्वत और चे कबीले के फेलाई पर्वत के मध्य में स्थित है। जुओ कबीला और चे कबीला पहले का इतिहास 600 साल पुराना था, जबकि दूसरे का 580 साल पुराना था। दोनों शत्रु थे। सदियों से चली आ रही नफरत और द्वेष के कारण दोनों कुल नश्वर शत्रु बन गए। पिछले सौ वर्षों से दोनों कुलों का विस्तार हो रहा था और सेंचा पर्वत पर कब्जा करने के लिए उनमें लड़ाई हुई। सांचा पर्वत की कमर पर एक गहन युद्ध हुआ था और ये अंत के करीब था। जमीन पर खून बह रहा था, जैसे कि दसियों मास्टर की लाशें जमीन पर पड़ी थीं। वहां सात लोग अभी भी खड़े थे। जुओ कबीले से तीन, चे कबीले से चार। जुओ कबीले के बुजुर्ग जुओ वुशिंग की छाती में एक गहरा छेद हो गया, जिससे खून बहने लगा। जब वो जुओ चान्यू के सामने खड़ा हुआ तो उसने अपनी चोट पर दबाव डाला और गंभीर अभिव्यक्ति के साथ कहा, बिग मेसी, अभी जाओ, हम उन्हें रोक देंगे। जुओ चान्यू जुओ कबीले के नेता की सबसे बड़ी बेटी थी, जिसमें एक ग्रेड योग्यता थी और वो जुओ कबीले की भविष्य की उम्मीद थी। वो युवा और सुंदर थी। 20 साल की उम्र से भी पहले वो साधना के तीसरे मध्य चरण में थी। वो यहाँ मरना बर्दाश्त नहीं कर सकती थी। बुजुर्ग वुशिंग जुओ चान्यू ने गहरी झिझक और निराशा दिखाई। छोड़ना चाहते हो? सपना देखते रहो। बाहर निकलते समय चे कबीले के बुजुर्ग चेयुइन ने व्यंग्य किया। बूढ़े आदमी वुशिंग, ये सोचने के लिए कि ये दिन आएगा। हे हे हे, आज मैं ये सुनिश्चित करूंगा कि आप तीनों बिना उचित दफन के मर जाएं। उसका हत्या करने का इरादा फूट पड़ा। लेकिन इतना कहने के बाद उन्होंने अपने बगल में एक युवा महिला मास्टर को निर्देश दिया, जियांगिर, तुम्हें चोट लगी है, बाद में जब हम लड़ेंगे तो पीछे रहना और हमारा ध्यान रखना। चेकियाओ जियांग ने तुरंत भौहें चढ़ा दी। पिताजी, मुझे केवल थोड़ी सी चोट लगी है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। मैं आपके साथ लड़ना चाहता हूँ। वो बहुत चिंतित थी। ज़ुओ वुशिंग दसियों वर्षों तक अपने पिता की प्रतिद्वंद्वी थी। वे लगभग एक ही ताकत के थे। हालांकि ज़ुओ वुशिंग घायल हो गया था, लेकिन उसे मारना आसान नहीं होगा। उसका मरते हुए पलटवार भयानक होगा। बकवास, चेयुइन ने डांटा। आज्ञाकारी बनो और पिता की बात सुनो, ये एक आदेश है। चेकियाओ जियांग चिल्लाया, डांटने ही वाला था, लेकिन अचानक हंसी की आवाज सुनाई दी। हा हा हा, हे हे हे, who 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 हा।
ये एक अजीब हंसी थी जिसे सुनकर किसी को बुरी हवा चलने का एहसास हुआ। इस हंसी के बाद एक पहाड़ी चट्टान पर कोई दिखाई दिया। ये व्यक्ति अत्यंत सुंदर था। उसने फूलों का वस्त्र पहना हुआ था जिस पर गुलाबी तितलियां बनी हुई थीं। उन्होंने अपने सिर पर एक पुष्प मुकुट पहना था और मुकुट पर एक लाल फूल की गेंद सिली हुई थी। जैसे ही वो हंसा, गेंद में कंपन हुआ, जिससे वो एक अत्यंत प्रफुल्लित करने वाले जोकर की तरह दिखने लगा। लेकिन चाहे वो ज़ुओ वुशेंग हो या चेयुइन, जब उन्होंने उसे देखा तो कोई हंसी नहीं बल्कि तीव्र भय था। आह, आपको पिंक बटरफ्लाई जेंटलमैन कोट हैं। कोंगरी तियान। दोनों ने उसकी पहचान उजागर करते हुए बात की। इस पर बाकी लोगों के हाव भाव भी बदल गए। विशेष रूप से ज़ुओ चान्यू और चेक्टियाओ जियांग के चेहरे पीले पड़ गए और वे बेहद घबरा गए। ये कोंगरी तियान एक दुष्ट फू मास्टर था जिसकी प्रतिष्ठा खराब थी। उन्हें फूलों की पोशाक पहनना पसंद था जिस पर गुलाबी तितलियां बनी हुई थीं, इसलिए उन्हें कोट गुलाबी तितली सजन कोट कहा जाता था। लेकिन सच्चाई ये है कि वो एक सिलसिलेवार बलात्कारी था जो कुंवारी महिलाओं को निशाना बनाता था। सभी लोग उससे बेहद नफरत करते थे, इसलिए वो अकेला था। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि उनके पास रैंक चार की खेती थी। एक बार जब वो प्रकट हुए तो युद्ध की स्थिति बदल गई। जुओ कबीले और चे कबीले अपनी बुद्धि के अंत में थे। उनके मुख्य सेनानी चे यून और ज़ुओ वुशेंग घायल हो गए थे और उनके पास केवल रैंक तीन खेती थी। हा हा हा, हे हे हे, हो हो हो, ये सही है, मैं कोंगरी तियान हूँ। हालांकि वो उजागर हो गया था, गुलाबी तितली सजन बेहद खुश थे, फिर से उसी अजीब तरीके से हंस रहे थे। अचानक उसने अपनी आस्तीन लहराई और अपने आदिम सार को इंजेक्ट किया, जिससे युद्ध के मैदान में फूलों की पंखुड़ियों की बारिश होने लगी। गुलाबी पंखुड़ियां तितलियों में बदल गईं, हवा में उड़ने लगीं। तुरंत ही पूरे युद्ध क्षेत्र में सुगंध फैल गई। जुओ कबीले और चे कबीले ने तुरंत बचाव किया और अपनी क्षमताओं का प्रदर्शन किया। कोंगरी तियान ने इस अवसर का उपयोग हमला करने के लिए किया, जिससे फूलों की बारिश तेज हो गई क्योंकि उसका शरीर तेजी से इधर-उधर हो गया। आठ सिन और राउंड के बाद कोंगरी तियान के शरीर में चमक आ गई क्योंकि वो पीछे हट गया और युद्ध के मैदान से बाहर चला गया। वो पीछे हट गया। वो करीब था। चेयुइन और ज़ुओ वुशेंग ने एक साथ आह भरी, लेकिन जल्द ही उनके भाव बदल गए। मेरे प्रिय चान्यू, कियाओ जियांग, बदमाश, मेरी बेटी को रिहा करो। दोनों बुजुर्ग क्रोध से जल रहे थे। हा हा हा, हे हे हे, हो हो हो।
कोंगरी तियान हंसा, क्योंकि दो महिलाएं क्रमशः उसके बाएं और दाएं हाथ पर थीं। ये जियाओ जियांग और जुओ चान्यू थे, जो अराजक लड़ाई के दौरान उसके द्वारा पकड़े जाने के बाद बेहोश हो गए थे। कोंगरी तियान महिला गु मास्टर्स के साथ काम करने में माहिर हैं। आज बहुत बढ़िया पुरस्कार है, ये सोचना कि मुझे यहाँ दो सुंदरियां मिलेंगी। हा हा हा, हे हे हे, हु हु हु। कोंगरी तियान बेहद संतुष्ट थे। तभी अचानक एक बदलाव आया। पूरा सांचा पर्वत कांपने लगा। झटके के कारण पहाड़ की चट्टानें गिरने लगीं। क्या हो रहा है? दुनिया में क्या हो रहा है? जैसे ही हर कोई सदमे में चिल्लाया, सेंचान पर्वत की तीन पर्वत चोटियों से तीन प्रकाश स्तंभ फूट पड़े। तीन विशाल प्रकाश स्तंभ पीले, नीले और लाल बादलों के ऊपर आकाश में फैले हुए थे। इस समय सेंचा पर्वत पर उपस्थित सभी लोगों के बीच एक आवाज सुनाई दी। हाइफन तीन राजाओं की विरासत आज खुल रही है। धर्मी या राक्षसी की परवाह के बिना केवल भाग्य मायने रखता है। हर कोई ये दृश्य आश्चर्यचकित होकर देखता रह गया। यहाँ तक कि कांग्रेतियान भी अपनी बाहों में दो सुंदरियों को भूल गया। तीन राजाओं की विरासत, ये वास्तव में तीन राजाओं की विरासत है। सभी ने प्रतिक्रिया व्यक्त की और बेहद उत्साहित अभिव्यक्ति दिखाई। तीन राजाओं की विरासत, हे भगवान, तीनों राजा पांचवीं श्रेणी के फू मास्टर थे। ये उनकी विरासत है, ये वास्तव में उनकी विरासत है। तीन दिन बाद शांग कबीले शहर में नानके उद्यान अध्ययन कक्ष। एक दस्तावेज को मेज पर हल्के से रखते हुए हेनरी फैंग की आंखों में चमक आ गई। तीन राजाओं की विरासत आखिरकार खुल गई। तारीख देखने पर यह उसकी पिछली जिंदगी जैसी ही थी। इससे पता चलता है कि इस दुनिया में भले ही पुनर्जन्म इतिहास को बदल सकता है, लेकिन महत्वपूर्ण घटनाओं को आसानी से नहीं बदला जा सकता है। अब जबकि तीन राजाओं की विरासत खुल गई है, मेरे पास बहुत कम समय बचा है। एक बार जब शांगशिनसी युवा मास्टर बन जाएगा तो मुझे प्रस्थान करना होगा। हेनरी फैंग को अपने दिल में एक इच्छा महसूस हुई, उसे तेजी से कार्य करने की जरूरत थी। तीनों राजाओं की विरासत सामान्य विरासत से भिन्न थी। फूल वाइन की विरासत और सफेद हड्डी की विरासत जो उसने पहले ली थी, प्रत्येक केवल एक ही विरासत थी। लेकिन इस बार ये एक ही स्थान पर तीन सामूहिक विरासतें थीं। यदि वो तीनों को प्राप्त कर सकता है तो Fang Yuan की ताकत कई गुना बढ़ जाएगी और रैंक चार फूकेड़े जो उसे चाहिए थे वे ज्यादातर भर जाएंगे। कम से कम पांचवें रैंक से पहले उन्हें अब संसाधनों की चिंता करने की जरूरत नहीं होगी। लेकिन तीन राजाओं की विरासत राक्षसी विरासत थी, खतरनाक थी। अंदर कुत्तों के कई समूह थे और गुजरने के लिए कई चौकियां थीं। अपने पिछले जीवन में अनगिनत जिंदगियों का बलिदान दिया गया था और केवल आधे साल के बाद ही कोई अंत तक पहुंच सका और विरासत प्राप्त कर सका। ऐसे में फिलहाल जाने का कोई मतलब नहीं था। तीन राजाओं की विरासत की खबर छुप नहीं सकती।
आसमान तक पहुंचने वाले वो तीन खंभे कैसे छुप सकते हैं? हेनरी फैंग को पता था कि ये तीन स्तंभ विरासत के प्रवेश द्वार थे, लेकिन प्रवेश के लिए कुछ आवश्यकताएं थीं। अब मैं अंततः बड़े पैमाने पर कुत्ते की दास्ता गु, पेपर क्रेन गु और विस्फोटित अंडा गु खरीद सकता हूँ, Fang Yuan ने विश्लेषण किया। इससे पहले हालांकि उसके पास नकदी थी, फिर भी उसने गुप्त रूप से बाजार से तीन प्रकार की गु खरीद ली। उनका स्वभाव सतर्क था, वो पूरी तरह अंदर नहीं जाते थे। जब तीन राजाओं की विरासत की खबर जारी हुई, तभी उन्हें पता चल गया कि समय आ गया है। तादाद में खरीदी। पाँच दिन बाद Fang Yuan ने बड़ी संख्या में रैंक एक कुत्ता दास्ता गु, रैंक दो पेपर क्रेन गु और रैंक एक विस्फोट अंडा गु खरीदा। न केवल शांगशिन के एक लाख प्राचीन पत्थर, बल्कि तीन लाख पत्थर भी जो उसे बाई कबीले से मिले थे। Fang Yuan ने एक बार बाई कबीले से तीन मिलियन प्राचीन पत्थरों की उगाही की थी। उन्होंने इसका लगभग आधा भुगतान पहले ही कर दिया था। बाई निंगबिंग के पैसे जोड़कर Fang Yuan की खरीदारी योजना एक बड़ी सफलता थी। अध्याय 324 भाग्य कमाना। शांगशिन सी ने इन तीन गुकीड़ों को खरीदने के लिए अपने सारे धन का उपयोग किया। अध्ययन कक्ष में शांग फैन कागज का एक टुकड़ा पकड़े हुए था। ये दस्तावेज उसकी मां ने भेजा था। शांग फैन की मां शांगयान फी की चचेरी बहन थी। उनका बहुत प्रभाव था और कई मुखबिर थे। रैंक वन कुत्ते को गुलाम बनाने वाला गु, रैंक दो पेपर क्रेन गु और रैंक वन फूटने वाला अंडा गु, इनका क्या उपयोग है? शांग फैन ने गहराई से सोचा, बहुत सोचा, लेकिन कोई स्पष्टीकरण नहीं मिल सका। मैंने सुना है कि शांगशिन सी ने फैंग झिंग को पूरे एक लाख रुपए दे दिए। हालांकि फैंग झिंग युद्ध में मजबूत है, लेकिन मैंने व्यवसाय में उसकी प्रतिभा के बारे में कभी नहीं सुना। इस तरह से बेतरतीब ढंग से खरीदारी करने से केवल उसे ही नुकसान होगा। क्या मैंने उन्हें अधिक महत्व दिया था? शांग फैन ने विचार किया। हालांकि उनके पास उच्च खेती नहीं थी, लेकिन उन्होंने व्यवसाय करने की अपनी क्षमता को प्रशिक्षित किया था। उन्हें बाजार की बहुत अच्छी समझ थी। सामान्यतया इस तरह थोक में गुकीड़े खरीदना कोई भी अनुभवी व्यापारी इस तरह का तरीका नहीं चुनेगा, क्योंकि इस निवेश की कोई संभावना नहीं थी। लेकिन जैसे ही शांग फन सोचता रहा, उसके दिल की बेचैनी दूर नहीं हुई। उसे लगा कि उससे कुछ छूट गया है, जैसे इस निरर्थक थोक खरीदारी के पीछे कोई गहरी योजना थी। इस समय बूढ़े प्रबंधक ने दरवाजे के बाहर सूचना दी, युवा मास्टर, कुछ बहुत बड़ा घटित हुआ है, मुझे आपको रिपोर्ट करने की आवश्यकता है। ओह, कृपया झांग आइए। शांग फैन ने तुरंत उसे अंदर आने के लिए कहा। ये बूढ़ा झांग अपनी मां का योग्य अधीनस्थ था। उनके पास साधना की तीसरी शीर्ष अवस्था थी। वे अपनी पकड़ बनाए रखने में सक्षम थे और उनके पास बहुत अच्छा अनुभव था।
शांग फैन उनके साथ एक सामान्य अधीनस्थ की तरह व्यवहार नहीं कर सकते थे। शांग फैन की मां ने भी उसे पुराने झांग के प्रति विनम्र रहने और व्यापार के बारे में अधिक जानने के लिए उससे सलाह लेने का निर्देश दिया था। बूढ़ा झांग अंदर आया, उसकी अभिव्यक्ति गंभीर थी। युवा मास्टर ये फैन, चीजें अच्छी नहीं लग रही हैं। सेंचा पर्वत से खबरें हैं कि किसी ने विरासत में प्रवेश करने का सही तरीका खोज लिया है। हालांकि तीन राजाओं की विरासत पहले खोली गई थी, जो पीले, नीले और लाल बत्ती के तीन स्तंभों में विभाजित थी। विरासत द्वारा निर्धारित विशेष मानदंड थे और कोई भी इसमें प्रवेश नहीं कर सकता था। इन कुछ दिनों के दौरान कई लोगों के प्रयोग और परीक्षण के बाद उन्हें अंततः तीन राजाओं की विरासत भूमि में प्रवेश करने का रास्ता मिल गया। ओल्ड झांग के शब्दों को सुनकर शांग फैन ने तीव्र जिज्ञासा दिखाई। ओ, तीन राजाओं की विरासत में प्रवेश करने के लिए किसी को क्या करना होगा? रुको, मुझे मत बताओ। अचानक उसकी अभिव्यक्ति बदल गई, जैसे ही उसने मेज पर रखे उस दस्तावेज को ध्यान से देखा। उसने एक संभावना के बारे में सोचा, जैसे ही वो धीरे से खड़ा हुआ। बूढ़ा झांग फूट फूट कर हंसा। युवा मास्टर ये फैन ने अनुमान लगाया, ये सही है, विरासत में प्रवेश करने के लिए तीन अलग अलग गु की आवश्यकता होती है। पीले स्तंभ में प्रवेश करने के लिए किंग वन की विरासत एक गु मास्टर को परिष्कृत करने की आवश्यकता है, रैंक वन कुत्ते की दास्ता गु। नीले स्तंभ राजा शिन की विरासत में प्रवेश करने के लिए गु मास्टर को कागज क्रेन गु की आवश्यकता होती है। यदि वे लाल स्तंभ राजा बाओ की विरासत में प्रवेश करना चाहते हैं तो उन्हें कम से कम एक विस्फोटित अंडे की आवश्यकता होगी। गु ये कैसे हो सकता है? शांग फैन चिल्लाया। वो निराश होकर अपनी सीट पर गिर पड़ा। आखिरकार उसे समझ आ गया कि फैंग और बाई ने इन तीन गु को थोक में क्यों खरीदा, तो यही कारण था। अभी तीनों राजाओं की विरासत की खबर पूरी दक्षिणी सीमा पर फैल चुकी थी। एक साथ तीन रैंक पांच फू मास्टर्स की विरासत, कौन जानता है कि कितने लोगों की रुचि बढ़ेगी और वे जाकर पाई का अपना हिस्सा प्राप्त करना चाहेंगे। लेकिन इसमें प्रवेश करने के लिए व्यक्ति को उन तीन गु में से कम से कम एक की आवश्यकता होती है। लेकिन अभी शांग कबीले शहर में ये तीनों गु शांगशिन सीआई के थे। जब तक कोई मूर्ख नहीं है, वो कल्पना कर सकता है कि वो उन गुकीड़ों को बेचकर कितना मुनाफा कमा सकती है। शांग फैन मूर्ख नहीं था, वास्तव में वो चतुर था, कम से कम शांगयाजी से अधिक। उन्हें ऐसी जानकारी कहाँ से मिली और इतनी सटीक? नहीं, अब इसका समय नहीं है, ये अब महत्वपूर्ण नहीं है। इससे भी महत्वपूर्ण बात यह है कि मैं उन्हें कैसे रोकूंगा। शांग फैन की आंखों में एक भयानक रोशनी चमकती रही, जैसे उसने ध्यान केंद्रित किया और सोचा। लेकिन एक क्षण बाद ही उसने निराशा और लाचारी दिखाई। कोई रास्ता नहीं था।
शांगशिनसी ने यहाँ बेहतरीन काम किया। ये एक बहुत ही सामान्य निवेश था, लेकिन तीन राजाओं की विरासत के कारण ये पूरी तरह से अलग कहानी बन गई। जब उन्होंने गु खरीदा तो शांगशिनसी ने एक लाख से अधिक प्राचीन पत्थरों का इस्तेमाल किया, लेकिन ये नियमों के खिलाफ नहीं था, अधिक से अधिक ये एक कर्व बॉल था। जब तक वे आदिम पत्थर अर्जित कर सकते हैं और उसकी प्रारंभिक पूंजी के आधार पर उसके मुनाफे की गणना कर सकते हैं, कोई समस्या नहीं थी। यदि शांग फैन यहाँ समस्याएं ढूंढना चाहता था तो उसके पास इसका कोई कारण नहीं था। ऐसा इसलिए है क्योंकि उसने अपनी मां से भी ताकतें उधार ली थीं, जैसे कि ओल्ड झांग। सच कहें तो उसका कर्व बॉल शांगशिन सीआई से कहीं ज्यादा खराब था। युवा मास्टर ये फैन दूसरे पक्ष के पास इस बार सबसे सटीक जानकारी थी। सौदे के बाद उनकी पूंजी कम से कम तीन गुना हो सकती है। हमें उनके साथ कोई समस्या नहीं मिल सकती है, नहीं हम किसी गुप्त साधन का उपयोग कर सकते हैं। हमें इसका उपयोग करना होगा हमारा शेष समय है और हम अपना खुद का व्यवसाय करेंगे। तीन महीने में आपके पास कम से कम छह लाख युवा मास्टर होंगे, हम अभी भी जीत सकते हैं। बूढ़े झांग ने समझाया। हाँ, हम केवल यही आशा कर सकते हैं। शांग फैन ने गहरी सांस ली, लेकिन उसके दिल में चिंता दूर नहीं हुई। युवा मास्टर प्रतियोगिता के संबंध में ये तो बस शुरुआत थी, लेकिन उसे ऐसा कोट आश्चर्य कोट पहले ही मिल चुका था। कौन जानता है कि बाद में क्या होगा। आश्वस्त शांग फैन को संदेह होने लगा। तीन राजाओं, उन्होंने किंग क्वान, किंग शिन और किंग बनवाओ का उल्लेख किया। उनकी उत्पत्ति का पता 300 साल पहले लगाया गया था। तीनों राजा वांग कबीले से आए थे। वांग कबीले को उनके नश्वर दुश्मन वू कबीले ने खत्म कर दिया था एक, लेकिन वे वांग कबीले के तीन बच्चों से चूक गए। ये तीन बच्चे, दो नर और एक मादा। सबसे बड़ा आठ साल का था, वो भविष्य का राजा क्वान बनेगा। सबसे छोटा पांच वर्ष का था, वो राजा बाओ था। जहां तक महिला भावी राजा शिन की बात है, वो उस समय केवल छह वर्ष की थी। वो कबीला वांग कबीले से अपने लाभ को पूरी तरह से बचाने के लिए उनकी बची हुई ताकतों को अवशोषित करने में व्यस्त था। तीन बच्चे क्या कर सकते थे? वे गुमास्ता भी नहीं थे, इसलिए उन्होंने बच्चों की परवाह नहीं की, केवल गिरफ्तारी वारंट भेजा और उनके बारे में भूल गए। जिस व्यक्ति को उन्हें मारने के लिए भेजा गया था वो भी एक आलसी आदमी था। उसने तीन बच्चों को मारने के लिए उठाया, ये दिखावा करते हुए कि उसने अपना मिशन पूरा कर लिया है और वापस लौट आया। इस प्रकार तीन बच्चे अनजाने में बच गए। उन्होंने कठिनाई, पीड़ा का अनुभव किया और बमुश्किल जीवित रह पाए। जैसे जैसे उन्होंने एक दूसरे का समर्थन किया, उनके बीच गहरा रिश्ता बन गया।
जैसे जैसे वे बड़े होते गए, वो कबीले के प्रति उनकी नफरत गहरी होती गई। लेकिन वो कबीले द्वारा वांग कबीले को अपने में समाहित करने के बाद वे बहुत मजबूत हो गए और एक बड़ा कबीला बन गया जिसके पास तीन पहाड़ों का स्वामित्व था। वर्षों के संचालन के बाद उनकी सेनाएं और भी अधिक गहरी होगी। तीनों राजा अकेले थे, उन्हें अपनी आत्मा को जगाने का मौका भी नहीं दिया गया। वो कबीले से बदला लेना उनके लिए एक असंभव सपना था, लेकिन जीवन अनिश्चित था और भाग्य रहस्यमय तरीके से काम करता था। आप कभी नहीं जान सकते कि भविष्य में आपका भाग्य क्या होगा। एक समय जब वे अपनी जान जोखिम में डालकर अपनी आजीविका चलाने के लिए पहाड़ पर जड़ी बूटियां इकट्ठा कर रहे थे, तीनों को एक प्राचीन विरासत भूमि में फेंक दिया गया था। ये कोई सामान्य विरासत नहीं थी, इसे एक रहस्यमय रैंक छह अमर ने पीछे छोड़ दिया था। इस प्रकार तीनों राजाओं ने भाग्य में बदलाव का अनुभव किया। उनमें से प्रत्येक को रैंक छह अमर की विरासत का एक हिस्सा विरासत में मिला और उन्होंने लगभग सौ वर्षों तक खेती करने के लिए कड़ी मेहनत की। तीनों ने एक दूसरे को प्रोत्साहित किया और साथ मिलकर कड़ी मेहनत की। जब वे सभी पांचवें स्थान पर पहुंच गए तो उन्हें लगा कि समय आ गया है और इस प्रकार उन्होंने वो कबीले से बदला लेने के लिए विरासत के मैदान को छोड़ दिया। उस समय वो कबीला अपने विकास के चरम पर था। तीनों राजाओं ने कोई योजना या साजिश नहीं की, बल्कि सीधे उनके दरवाजे पर पहुंच गए। वो कबीले का नेता रैंक पाँच गु मास्टर था। वो तीन रैंक पाँच गु मास्टरों के हमले को कैसे सहन कर सकता था, खासकर जब इन तीन रैंक पाँच गु मास्टर्स को एक प्राचीन विरासत विरासत में मिली। राजा क्वान ने शिकारी कुत्तों की अपनी सेना बुलाई। जैसे ही उसने अपना हाथ हिलाया, ये एक शक्तिशाली सेना थी। शिकारी कुत्तों के समूह समुद्र की तरह थे जो वो कबीले के गांव को अपनी चपेट में ले रहे थे। राजा जिन तेज और फुर्तीली थी, एक भूत की तरह घूम रही थी। उसने वो कबीले के सभी उच्च अधिकारियों को मार डाला, जिससे उनके पास कोई नेता नहीं रह गया और वे अराजकता में पड़ गए। राजा बाओ हिंसक और प्रत्यक्ष थे। एक बार जब उन्होंने हमला किया तो इससे आकाश हिल गया, क्योंकि उन्होंने पहाड़ की चट्टानों में विस्फोट कर दिया। मजबूत और अजेय वो कबीले को तीन राजाओं ने तीन दिनों में नष्ट कर दिया। तीन पहाड़ों के आत्मा झरने नष्ट हो गए, क्योंकि पहाड़ की पगडंडियों पर लाशें बिछी हुई थीं। जमीन पर खून बह रहा था। ये एक विचित्र दृश्य था। वो कबीला पूरी तरह से नष्ट हो गया, लेकिन तीन राजाओं को भारी कीमत चुकानी पड़ी। हालांकि वे बदला लेने के लिए ऐसा करने को तैयार थे। अपना बदला लेने के बाद तीनों राजाओं को लगा कि जीवन ने अपना अर्थ खो दिया है। वे वांग कबीले का पुनर्निर्माण नहीं करना चाहते थे, क्योंकि एक कबीला, चाहे वे कितने भी मजबूत क्यों न हों, सच्चे विशेषज्ञों के खिलाफ बचाव नहीं कर सकते थे।
वे एकांत में रहने लगे, अब बाहर नहीं निकलते। वे तीन टूटते सितारों की तरह गायब हो गए। दक्षिणी सीमा पर बड़ी घटना को अंजाम देने के बाद वे तेजी से गायब हो गए, फिर कभी उनके बारे में नहीं सुना गया। कोई नहीं जानता कि उसके बाद तीन राजाओं का क्या हुआ, हाल तक जब उनकी विरासत सामने आई। किंग वान के पास कम से कम तीन रैंक पांच कुत्तों को गुलाम बनाने वाला गुण है। उनके साथ कोई भी असंख्य जानवर राजाओं को गुलाम बना सकता है और दुनिया पर विजय प्राप्त करते हुए एक सेना की कमान संभाल सकता है। किंग शिन गु को परिष्कृत करने में सबसे कुशल हैं। उन्होंने सामान्य रैंक दो पेपर क्रेन गु से गुवर्म्स का एक अनूठा सेट विकसित किया, जिससे उन्हें आसानी से जानकारी मिल सके। ये उनकी वजह से था कि किंग वान और किंग बनबाओ को सुरक्षा खामियों का पता चला। वो कबीले गांव में वो वो कबीले को खत्म करने में एक बड़ा कारक थी। और वहाँ राजा बाओ है, उसका स्वभाव आग की तरह था। हर बार जब वो हमला करता था तो इससे बड़े विस्फोट होते थे जिससे जमीनें हिल जाती थीं। उसकी शक्ति जंगली और दबंग है, जो कोई भी उसकी विरासत प्राप्त करेगा वो दुनिया पर कब्जा करने में सक्षम होगा। तीन रैंक पांच विरासत, एक प्राप्त करने से एक को सत्ता में आने की अनुमति मिलेगी, दो उन्हें इतिहास में अपना नाम छोड़ने की अनुमति देगी और तीन परम अधिपति को जन्म देंगे। ये एक बहुत बड़ा अवसर है। जब तक मैं अपना सर्वश्रेष्ठ प्रयास नहीं करूंगा, मैं संतुष्ट नहीं होऊंगा। मुझे वहां जल्दी जाना होगा। अगर मुझे देर हो गई और दूसरों को मिल गया तो मुझे जीवन भर इसका पछतावा रहेगा। जैसे ही तीन राजाओं की विरासत की प्रवेश विधि की खबर बाहर आई, शांग कबीले शहर में कई लोग जंगली हो गए। मैं फूटने वाला अंडा गु खरीदना चाहता हूँ। मुझे पेपर क्रेन चाहिए गु। मुझे कुत्ते की गुलामी चाहिए गु, पेपर क्रेन गु और फूटता हुआ अंडा गु। क्या ये गु इतने महंगे क्यों हैं? कीमतें पहले से तीन गुना हैं। सक, अगर तुम गरीब हो तो भाग जाओ, बहुत सारे लोग खरीदने के लिए इंतजार कर रहे हैं। धिकार है। मैं इसे खरीदूंगा। मैं खरीदना चाहता हूँ, मुझे इसे खरीदना होगा। कई लोगों ने दांत खींच लिए, बेईमान व्यापारी को बुरी तरह डांटा, लेकिन फिर भी बड़ी पीड़ा के साथ अपनी मेहनत की कमाई निकाल ली। पीछे अध्याय 325। अमर की धन्य भूमि। इन पिछले दस दिनों के दौरान हमने प्रतिदिन औसतन बीस हजार कमाए। कुल मिलाकर शुरुआती सौ हजार पहले ही तीन गुना हो गए थे, अब हमारे पास तीन सौ हजार हैं। अपने हाथ में खाता बही पकड़कर शांगशिनसी आश्चर्यचकित और प्रसन्न हुई। युवा मास्टर प्रतियोगिता के दस दिन बाद शांगशिनसी ने पहले ही अपने हाथों में शुरुआती पूंजी तीन गुना कर ली थी। वो तुरंत अपने प्रतिस्पर्धियों से अलग हो गई। तीन लाख, और ये केवल युवा मास्टर सा की पूंजी से अर्जित राशि है। Fang Yuan और बाई निंग बिंग ने भी इसमें काफी निवेश किया था। फिलहाल उन्होंने खूब पैसा कमाया। Fang Yuan के आदिम बुजुर्ग अब पर्याप्त नहीं थे, क्योंकि उन्होंने दो और खरीदे। उनकी कुल संपत्ति दो मिलियन और चार सौ हजार तक पहुंच गई थी। बाई निंग बिंग ने भी खूब कमाई की।
शांगशिनसी के नौकर जियोडाई और जियोलेन Fang Yuan को रंगीन नजर से देखते थे। वे जानते थे कि ये आश्चर्यजनक परिणाम हेनरी फैंग के कारण था। एक अच्छी शुरुआत आधी सफलता थी। दोनों नौकरों को शांगशिनसी के युवा मास्टर पद के लिए प्रतिस्पर्धा करने पर संदेह था, लेकिन अब वे और अधिक आश्वस्त थे। लेकिन हेनरी फैंग को तीन राजाओं की विरासत के बारे में इतनी सटीक जानकारी कैसे पता चली? बाई निंग बिंग एक तरफ बैठ गई क्योंकि उसे संदेह हुआ। हेनरी फैंग इस अवसर का उपयोग करने और इस बार कमाई करने में सक्षम होने का कारण उसके पास मौजूद जानकारी थी। क्या इसका मतलब ये है कि हेनरी फैंग के पास तीन राजाओं की विरासत के बारे में कुछ रहस्य था, या क्या उसके पास जानकारी का कोई रहस्यमय स्रोत था? इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि ये क्या था, सच्चाई ये दर्शाती है कि Fang Yuan बिल्कुल भी सरल नहीं था। हालांकि बाई निंग बिंग ने भी बहुत कुछ कमाया, लेकिन उसके दिल में एक मजबूत दबाव महसूस हुआ। उसने Fang Yuan के साथ काफी समय बिताया था। उसने पाया कि अक्सर Fang Yuan उसके लिए कुछ ऐसे सरप्राइज लेकर आता था जब उसे इसकी बिल्कुल भी उम्मीद नहीं होती थी। हालांकि वो बाहर से बिल्कुल भी रहस्यमय नहीं दिखता है, वास्तव में वो कोहरे की मोटी परत में ढका हुआ है। सटीक रूप से क्योंकि उसने उसके साथ इतना समय बिताया था, वो ये महसूस कर सकती थी और अनुभव कर सकती थी कि हेनरी फैंग कितना अथाह था। भाई हेटू, इस बार आपका बहुत बहुत धन्यवाद। इस तीन लाख के साथ मैं अब अपनी योजनाओं को बेहतर ढंग से क्रियान्वित कर सकता हूँ, शांगशिनसी ने मुस्कुराते हुए कहा। लेकिन Fang Yuan ने अपना हाथ लहराया। कोई चिंता नहीं शिनसियाई, आपके पास बहुत अच्छा विचार था, लेकिन इसे क्रियान्वित करना बहुत मुश्किल है। उन्होंने आगे कहा, एक व्यवसाय जो युद्ध के चरण में जानकारी बेचता है वो हमारे थोक में गु खरीदने के विपरीत है। इस बार मैंने तब प्रहार किया जब आपके प्रतिद्वंद्वियों को पकड़ लिया गया, लेकिन सबसे महत्वपूर्ण बात यह थी कि दुकानों को नियंत्रित करने वाले शांगयाजी चले गए थे और एक दृढ़ नेता के बिना शांग कबीले की दुकानों का प्रबंधन करने वाला कोई नहीं था। भले ही अन्य लोग हस्तक्षेप करना चाहें, वे ऐसा नहीं कर सकते थे और केवल हमें ये लाभ कमाते हुए देख सकते थे। लेकिन एक सूचना व्यवसाय अलग है। इसे शुरू करने के लिए न केवल आपको संसाधनों की अत्यधिक आवश्यकता है, बल्कि आपकी सहायता के लिए जनशक्ति और एक विशाल नेटवर्क की भी आवश्यकता है। अन्यथा आपके प्रतिस्पर्धी आपके व्यवसाय को दबा देंगे और बर्बाद करने का प्रयास करेंगे। हमारी नींव कमजोर है, हम किसी भी असफल प्रयास को बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं। एक बार जब हम किसी व्यवसाय में निवेश करते हैं तो उसे सफल होना ही पड़ता है, इसलिए हमें तैयारी करने की आवश्यकता होती है। शांगशिनसी की अभिव्यक्ति गंभीर हो गई। उसने सिर हिलाया। भाई हेटू, आप सही हैं, लेकिन मुझे शांग कबीले शहर में आए कुछ ही साल हुए हैं। मेरी मदद के लिए केवल जियोडाई और जियोल एन हैं।
जहां तक नेटवर्क की बात है, मेरे पास बमुश्किल कोई संपर्क है। जो डाई एक नौकरानी थी जिसे वो झांग कबीले से लाई थी, वो वफादार थी और अब जब वो उसे शांगशिन सीआई द्वारा मास्टर के रूप में पाला गया था तो उसके पास बी ग्रेड की अच्छी योग्यता थी। जियोलाइन के लिए वो रैंक तीन हीलिंग मास्टर है जिसे शांगयान फई ने शांगशिन सीआई की सहायता के लिए भेजा था, वो विश्वसनीय और भरोसेमंद थी। Fang Yuan ने हंसते हुए कहा, शिनसी, अपने बारे में बहुत नीचा मत सोच। ओ शांगची वेन जो युद्ध के चरण को नियंत्रित करते हैं, उनके आपके साथ अच्छे संबंध हैं। हम एक दूसरे से जुड़ सकते हैं क्योंकि हम लड़कियां हैं। साथ ही एक इंटेल व्यवसाय उसके राजस्व में मदद करता है। मेरा मानना है कि वो आपत्ति नहीं करेगी। शांगशिन सीआई ने विश्लेषण किया और कहा, शिनसीआई, मैंने कहा था कि मैं आपको युवा मास्टर पद दिलाने में मदद करूंगा। मेरे पास अपनी योजनाएं हैं और जीतने का पूरा भरोसा है। चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है, बस मैं जो कहता हूँ वो करो, जीतने की बहुत अधिक संभावना है। हेनरी फैग ने आश्वस्त किया। मैं भाई हेतु के निर्देशों को सुनूंगा। शांगशिन सी ने बिना किसी हिचकिचाहट के उत्तर देते हुए हंसा। Fang Yuan कुर्सी पर बैठे, उनकी रणनीतिक मुद्रा ने शांगशिन सी आई को सुरक्षा की मजबूत भावना दी। शिनसीआई, सबसे पहले आपको लोगों की भर्ती करनी होगी। यदि आप ये व्यवसाय करना चाहते हैं तो आपको बड़ी संख्या में वफादार अधीनस्थों की आवश्यकता है, लेकिन उससे पहले आपको एक प्रबंधक की आवश्यकता है। उसे रैंक तीन खेती की आवश्यकता है और होना चाहिए अपनी पकड़ बनाए रखने में सक्षम, व्यापार में अनुभवी और सक्षम होने के कारण मुझे ऐसा व्यक्ति पहले ही मिल चुका है। उसका नाम झो उगवान है, वो शांगयाजी के अधीन एक दुकानदार था। हेनरी फैग ने योजना बनाना जारी रखा। शांगशिन सी थोड़ा निराश था। झो उक्वान, मैं उसे जानता हूँ, लेकिन वो रैंक तीन फू मास्टर है। वो घमंडी और घमंडी है। वो एक समय झो कबीले के कबीले नेता थे। उनके पास रैंक चार की खेती थी, लेकिन उसके बाद एक आंतरिक संघर्ष था और कबीले को राक्षसी गुमास्टर्स द्वारा मार डाला गया। वो भारी चोटों के साथ बच गया। इस प्रकार केवल तीसरे स्तर की ऊपरी चरण की खेती बची। वो दुकानों की देखभाल करता है और हमेशा अन्य सभी दुकानदारों के बीच सबसे अच्छा प्रदर्शन करता है, लेकिन शांगयाजी को भी उसकी वफादारी नहीं मिल सकी। ऐसे व्यक्ति से मुझे डर है। Fang Yuan ने अपना हाथ लहराया। यदि आप प्रयास नहीं करेंगे तो आपको कैसे पता चलेगा? शिनसी, आपको आश्वस्त होना होगा। मुझ पर विश्वास करें, आपके पास एक अद्वितीय करिश्मा है। भविष्य में कई लोग स्वेच्छा से आपकी सेवा करेंगे और आपके लिए लड़ेंगे। झोकवान एक कठिन लक्ष्य है। हो सकता है कि आप सफल न हो, लेकिन जब तक आप अपनी ईमानदारी प्रदर्शित करेंगे, आपकी कड़ी मेहनत निश्चित रूप से सफल होगी। हाँ भाई हेतु, मैं कड़ी मेहनत करूंगा। शांगशिनसी ने अपनी मुट्ठियां भींच ली। Fang Yuan ने सिर हिलाया। अच्छा, फिर आगे बढ़ें।
शांगशिनसी के जाने के बाद वे यांगनान के उद्यान में पहुंचे। Fang Yuan ने झील के मंडप में उनकी देखभाल की। मैं समझता हूँ कि भाई वे यहाँ क्यों हैं, कृपया बैठ जाएं। इतना कहते हुए Fang Yuan ने वे यांग को एक कप चाय पिलाई। वे यांग हंसे, भाई फैंग झिंग बुद्धिमान हैं, तो कृपया मुझे इसके बारे में बताएं। हेनरी फैग ने तीन राजाओं की विरासत का उपयोग धन कमाने के लिए किया। ये सब इसलिए था क्योंकि उसके पास इसके बारे में पहले से गुप्त जानकारी थी। शांगयानफी कोई मूर्ख नहीं था, उसे तुरंत पता चल गया कि हेनरी फैंग के पास बहुमूल्य जानकारी है। तीन राजाओं की विरासत पिछले पचास से साठ वर्षों की सबसे बड़ी घटना थी। अभी इसने पूरी दक्षिणी सीमा को प्रभावित किया था और कई ताकतों का ध्यान आकर्षित किया था। लेकिन चूंकि दक्षिणी सीमा के पहाड़ी इलाके में हर जगह खतरा मंडरा रहा था, इसलिए विरासत की जमीन तक पहुंचना आसान नहीं था। फिर भी कई कुलों ने जब तक वे कर सकते थे फू मास्टर्स के अपने अपने समूह भेजे। तीन रैंक पांच फू मास्टर्स की विरासत, यहाँ तक कि सुपर क्लास शांग कबीले को भी स्थानांतरित कर दिया जाएगा। मेरी जानकारी बाई गो पर्वत से आई। ग्राइबोन स्कॉलर ने एक बार तीन राजाओं की विरासत भूमि की खोज की थी और कुछ जानकारी एकत्र की थी। सच्चाई ये है कि अब उन्होंने जो तीन राजाओं की विरासत भूमि की खोज की है वो एक प्राचीन गोस्वामी की धन्य भूमि है। Fang Yuan ने आधे सच में उत्तर दिया। उनकी जानकारी स्पष्ट रूप से बाई गो पर्वत से नहीं थी, लेकिन धन्य भूमि के बारे में जो जानकारी थी वो सत्य थी। इसकी पुष्टि उन्होंने अपने पिछले जन्म में ही कर दी थी। धन्य भूमि, इस वाक्यांश को सुनकर वे यांग की आंखों में एक तेज रोशनी चमक उठी। धन्य भूमि, धन्य भूमि, ये आशीर्वाद की भूमि है। फू मास्टर्स के अमर होने के बाद उनका निवास स्थान है। धन्य भूमि में दृश्यावली एक चित्र की तरह है जिसमें एक अद्वितीय वातावरण और बड़ी मात्रा में खजाना और कीमती सामग्री है। अंदर का आदिम सार अक्सर बाहरी दुनिया की तुलना में दर्जनों गुना अधिक मोटा और सघन होता है। एक धन्य भूमि एक स्वतंत्र छोटी दुनिया थी, एक यूटोपिया जो दुनिया से अलग थी। गु अमर भूमि पर शासन करता है और जो कोई भी इसमें रहता है वो शांति और खुशी का अनुभव कर सकता है। भाई फैंग झिंग, क्या आप गंभीर हैं? वे यांग का स्वर और अधिक चिंतित हो गया। उसे गंभीर होना था। रैंक पाँच नश्वर था, रैंक छह अमर था। रैंक पाँच और छह के बीच एक गुणात्मक अंतर था जिसने उन्हें दुनिया भर में अलग बना दिया। तीन रैंक पाँच गु मास्टर्स की विरासत केवल शांग कबीले की रुचि को बढ़ा सकती है, लेकिन अगर इसमें रैंक छह गु अमर की विरासत शामिल है तो दक्षिणी सीमा के सभी सुपर कबीले इसके दीवाने हो जाएंगे। रैंक छह गु अमर की विरासत बहुत मूल्यवान थी। ये इतना महत्वपूर्ण था कि वे एकांत रैंक छह फू इमोर्टल सभी एक के बाद एक प्रकट होंगे।
Fang Yuan ने हंसते हुए कहा। मैं सटीक विवरण के बारे में निश्चित नहीं हूँ, लेकिन ग्रेबोन स्कॉलर के नोट्स में यही लिखा गया था। वो इस जानकारी को पहले उजागर करने से नहीं डरते थे, क्योंकि ऐसा करने पर कोई बुरा परिणाम नहीं होता था। उनकी स्मृतियों के अनुसार कुछ ही दिनों में लोगों में इसकी समझ विकसित होने लगेगी। वैसे भी थोड़े समय के बाद शांग कबीले को भी इसके बारे में पता चल जाएगा। वो वेयांग को उनका विश्वास अर्जित करने के लिए पहले ही बता सकता है। भाई वेई, शांत हो जाइए। हालांकि ये एक धन्य भूमि है जिसे रैंक छह अमर द्वारा छोड़ा गया है, ये लंबे समय से खराब हो रही थी। अभी ये ढहने के कगार पर है। पुराने दिनों में इस धन्य भूमि पर कब्जा कर लिया गया था तीन राजाओं द्वारा और उन्होंने अंदर के सभी संसाधनों और खजानों को खोद डाला। अभी तीन राजाओं ने इस धन्य भूमि का उपयोग अपनी विरासतों का निर्माण करने के लिए किया, जिससे धन्य भूमि को और भी अधिक दबाव महसूस होगा और अंततः ये नष्ट हो जाएगी। शंका में हेनरी फैग ने धीरे से कहा, ओह, क्या ये ऐसा है? वे यांग ने तेजी से जानकारी संसाधित करते हुए अपनी आंखें झपकाईं। ये सभी ग्रेबोन स्कॉलर के नोट्स में दर्ज थे, लेकिन अपनी सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए मैंने इन सभी दस्तावेजों को पहले ही नष्ट कर दिया था। मैं उन्हें आपको नहीं दिखा सकता। हेनरी फैंग हल्के से मुस्कुराए। भाई, ये बहुत बड़ा मामला है। ऐसा नहीं है कि मुझे आप पर भरोसा नहीं है, लेकिन मुझे लॉर्ड कबीले के नेता को रिपोर्ट करना होगा और उसे निर्णय लेने देना होगा। वे यांग गंभीर थे। Fang Yuan ने अपनी समझ व्यक्त की। यदि शांग कबीला एक अन्वेषण दल भेजना चाहता है तो मेरे पास यहाँ कुछ जानकारी है जो सहायक हो सकती है। Fang Yuan को विरासत के अंदर की चीजों की कुछ समझ थी। हाँ हाँ, उस स्थिति में मैं तुम्हें खोने नहीं दे सकता। कीमत बताओ। वे यांग फेंगयू जागीर के प्रभारी थे और शहर में खुफिया जानकारी को नियंत्रित करते थे। हेनरी फैग ने इसके बारे में सोचा और कहा, चार लाख। वे यांग ने भौहें चढ़ाई। रैंक छह अमर की विरासत के बारे में जानकारी के लिए चार लाख बहुत कम है, लेकिन जानकारी की विश्वसनीयता की पुष्टि अभी तक नहीं हुई है। मैं आपको पहले चार लाख बताऊंगा। थोड़ी देर के बाद जब इसका मूल्यांकन किया जाएगा तो कोई चिंता नहीं छोटे भाई, आपके भाई वे के साथ आप हार नहीं मानेंगे। मैं भाई वे के शब्दों से आश्वस्त हूँ। Fang Yuan हंसे। ये जानकारी मिलने के बाद शांगयान फे ने इस पर बहुत ध्यान दिया और तीन टीमों को सेंचा पर्वत पर भेजा। प्रत्येक टीम में कम से कम तीन बुजुर्ग थे। ये एक मजबूत निवेश था। कुछ दिनों बाद Fang Yuan को जानकारी के संबंध में वे यांग से मुआवजा मिला। उनके द्वारा प्रदान की गई जानकारी से शांग कबीले की टीमों को बहुत मदद मिली और कई मौतें होने से बच गईं।
धनराशि मिलने के बाद Fang Yuan ने ली रेन से संपर्क किया। ली रेन वू कबीले द्वारा भेजा गया एक जासूस था। अभी वो तीसरे आंतरिक शहर युद्ध चरण के अंदर था। उसकी पहचान अभी भी गुप्त थी और Fang Yuan के अलावा कोई नहीं जानता था। मुझे तीन राजाओं की विरासत के बारे में कुछ जानकारी है। मुझे यकीन है कि आपके वो कबीले को इसमें दिलचस्पी होगी। Fang Yuan ने ली रेन से गुप्त रूप से मुलाकात की और तुरंत कहा। अध्याय 326। नौ आंखों वाला शराब का कीड़ा। दिन बीतते गए और तीन राजाओं की विरासत की खबर के साथ सेंचा पर्वत पर शांति का समय शुरू हो गया। कई दुर्जय राक्षसी फू मास्टर्स, धर्मी फू मास्टर्स और सभी व्यवसायों और लक्ष्यों के लोग सेंचा पर्वत की ओर दौड़ पड़े। सबसे पहले शांग कबीले ने स्थिति को नियंत्रित किया, लगातार सुदृढ़ीकरण भेजा और विरासत के प्रवेश द्वारों पर अत्याचार पूर्वक कब्जा कर लिया। इस विरासत को प्राप्त करने के प्रति अपने दृढ़ संकल्प को प्रदर्शित किया। हालांकि वो कबीला आगे बढ़ गया और उसने शांग कबीले की नाकाबंदी को तोड़ दिया। इसके बाद लगातार खबरें फैलती गईं। तथ्य है कि तीन राजाओं की विरासत वाली जगह रैंक छह फू अमर धन्य भूमि थी, जिससे भारी हंगामा हुआ और अनगिनत लोग सेंचा पर्वत की ओर उमड़ पड़े। कई अन्य शीर्ष रैंक वाले कबीले भी इस खबर से चिंतित हो गए और एक के बाद एक दुर्जय फू मास्टर्स के समूह भेजे। इससे शांग कबीले और वो कबीले भी लोगों की विशाल लहर को नहीं रोक सके। सांचा पर्वत अराजकता में गिर गया। हर दिन हताहत होते थे। विरासत में प्रवेश करने के अवसर का लाभ उठाने के लिए धर्मी और राक्षसी के बीच तीव्र युद्ध हुए। राक्षसी और राक्षसी, धर्मी और धर्मात्मा। सेंचा पर्वत की स्थिति में हर बदलाव ने कई लोगों के दिलों को प्रभावित किया। Fang Yuan भी इस पर पूरा ध्यान दे रहा था। विरासत खुलने के बाद लगभग एक महीना बीत चुका था। कुछ लोगों ने पहले ही विरासत में कुछ लाभ प्राप्त कर लिए हैं, जिससे कई अन्य लोगों में विरासत का पता लगाने का जुनून बढ़ गया है। हालांकि Fang Yuan को इन लाभों की परवाह नहीं थी। अपने पिछले जीवन की यादों से वो जानता था कि तीन राजाओं की विरासत का असली सार विरासत की जमीन की गहराई में छिपा है। वहां पहुंचने से पहले कम से कम सौ बाधाएं थी और ये एक समय और ऊर्जा लेने वाली प्रक्रिया थी। कभी-कभी लोग खो जाते थे और कोहरे में फंस जाते थे और बाहर निकलने का रास्ता नहीं ढूंढ पाते थे। कभी-कभी कुत्तों के हमले होते थे और कई गो मास्टर इन कुत्तों के नुकीले नुकीले दांतों के नीचे मर जाते थे। तीनों राजा राक्षसी फू मास्टर्स थे। ये आसुरी विरासत थी। राक्षसी विरासत में हर तरफ खतरे छिपे हुए थे। कई मामलों में उन्हें तलाशने के लिए किसी को अपनी जान जोखिम में डालनी पड़ी। सेंचा पर्वत पर जाने के लिए अभी भी बहुत जल्दी है, समय अभी तक पका नहीं है। दूसरों के प्रयासों से लाभ उठाना और अपनी ताकत बनाए रखना बेहतर है।
जब वे बाधाओं को हटा देंगे और बाधाओं को दूर कर देंगे, वही समय होगा जब मैं इसका लाभ उठाऊंगा। पुरस्कार। अभी के लिए मुझे गु को परिष्कृत करना चाहिए। हेनरी फैग ने पहले ही एक योजना बना ली थी। इस बार वो जिस गु को परिष्कृत करने जा रहा था वो कोई और नहीं बल्कि शराब का कीड़ा था। रैंक वन शराब का कीड़ा हरे तांबे के मूल सार को एक छोटे दायरे से शुद्ध कर सकता है। रैंक दो चार स्वाद शराब कीड़ा एक छोटे दायरे से लाल इस्पात आदिम सार शुद्ध कर सकता है। रैंक तीन सात सुगंध शराब कीड़ा एक छोटे दायरे से सफेद चांदी आदिम सार शुद्ध कर सकता है। रैंक चार नौ आंखों वाला शराब का कीड़ा पीले सोने के आदिम सार को एक छोटे दायरे से शुद्ध कर सकता है। हालांकि रैंक पाँच का शराब कीड़ा मौजूद नहीं था। शराब के कीड़ों की रेसिपी पर शोध करने वाले रेसिपी ग्रैंड मास्टर में अद्भुत प्रतिभा थी, लेकिन जब वो छोटे थे तो दुश्मनों ने उन्हें मार डाला और उनकी असामयिक मृत्यु हो गई। प्रतिभाएं केवल एक संभावना का प्रतिनिधित्व करती हैं। ऐसी कई प्रतिभाओं के मामले थे जिन्हें परिपक्व होने से पहले ही मार दिया गया था। हालांकि वर्तमान Fang Yuan और बाई निंग बिंग को पहले से ही परिपक्व कहा जा सकता है। उन्हें मारना आसान नहीं होगा। Fang Yuan द्वारा शराब के कीड़ों को चार स्वादों के शराब के कीड़ों में मिलाने के बाद उन्होंने इसका उपयोग नहीं किया था और केवल इसे बढ़ा रहे थे। ऐसा इसलिए था क्योंकि उसके पास हदी मानसिकता गु और बाई निंग बिंग की मदद थी कि चार स्वाद वाले शराब के कीड़े ने अपना मूल्य खो दिया। हालांकि अब ये अलग था। बाई निंग बिंग चौथे स्थान पर थी जबकि Fang Yuan तीसरे स्थान पर था। कुछ ही समय बाद वो शुरुआती चरण में चौथे स्थान पर भी पहुंच जाएगा। उस समय उनकी साधना एक जैसी होगी। हारमांस की एकता गुट द्वारा Fang Yuan को दी जाने वाली मदद बहुत कम हो जाएगी। उस समय एक रैंक चार नौ आंखों वाला शराब कीड़ा उसकी खेती की गति को तेज कर देगा। नौ नेत्र मदिरा कीड़ा परिष्कृत करें। जब शांगशिन सी आई झोकवान को भर्ती करना शुरू कर रहा था, Fang Yuan ने गु को परिष्कृत करने के लिए बंद दरवाजे वाली खेती में जाने का फैसला किया। बाई निंग बिंग ने भी गु को गुप्त रूप से परिष्कृत करते हुए बंद दरवाजे वाली खेती में जाने का फैसला किया। चार स्वाद वाले शराब के कीड़े, दो रैंक एक के शराब के कीड़े और खट्टे, मीठे, कड़वे और मसालेदार स्वाद की शराब की आवश्यकता थी। सात सुगंधों वाले शराब के कीड़ों को परिष्कृत करने के लिए दो चार स्वादों के शराब के कीड़ों और सात प्रकार के मसालों की आवश्यकता होती थी। नौ आंखों वाले शराब के कीड़ों को परिष्कृत करने के लिए दो सात सुगंध वाले शराब के कीड़ों और नौ अलग अलग सुपरशु राजाओं की आंखों की आवश्यकता होती है। अभी Fang Yuan शांग कबीले शहर में था और उसे एक बड़ा फायदा हुआ था। यदि ये अन्य स्थानों पर होता तो उसे शराब के कीड़ों को परिष्कृत करने के लिए सामग्री खोजने के लिए बड़ी मात्रा में ऊर्जा खर्च करनी पड़ती। हालांकि शांग कबीले शहर में जब तक उसके पास पैसे थे, वो उन्हें आसानी से खरीद सकता था।
Fang Yuan के पास पहले से ही चार स्वाद वाला शराब का कीड़ा था। उन्होंने दो शराब के कीड़े खरीदे और उन्हें दूसरे चार स्वाद वाले शराब के कीड़ों में मिला दिया। फिर उन्होंने इन दो चार स्वाद वाले शराब के कीड़ों को सात सुगंध वाले शराब के कीड़ों में मिला दिया। इस चरण तक की प्रक्रिया उनके द्वारा सुचारू रूप से पूरी की गई। हालांकि दूसरे सात सुगंध वाले शराब के कीड़ों को परिष्कृत करते समय उन्हें कठिनाई का सामना करना पड़ा। जब वो तीसरे चार स्वाद वाले शराब के कीड़े और दूसरे सात सुगंध वाले शराब के कीड़े को फ्यूज कर रहा था तो फ्यूजन विफल हो गया। इस पर खर्च किए गए सभी प्राचीन पत्थर बर्बाद हो गए। उसे पूरक सामग्री खरीदनी पड़ी और इसे फिर से शुरू करना पड़ा। सौभाग्य से दो सात सुगंधों वाले शराब के कीड़े का संलयन पूरी तरह से आसानी से हो गया। तीन दिन बाद Fang Yuan को नौ आंखों वाला शराब का कीड़ा मिला। नौ आंखों वाला शराब का कीड़ा रेशम के कीड़े के समान था और मोती के समान शुद्ध सफेद था। उसके सिर पर कोई आंखें नहीं थीं, बल्कि उसकी आंखों के समान नौ रंग थे, हाइफन लाल, नारंगी, पीला, हरा, नीला और इसी तरह हाइफन मानो वे उसके शरीर पर जड़े हुए बहुमूल्य रत्न हों। नौ आंखों वाला शराब का कीड़ा पीले सोने के आदिम सार को एक छोटे दायरे से शुद्ध कर सकता है। Fang Yuan ने इसे परिष्कृत करने के लिए बहुत खर्च किया था। उसका खर्चा लगभग दो लाख प्राचीन पत्थरों तक पहुंच गया था। कोई भी गु मास्टर गु को परिष्कृत करने में विफलताओं से नहीं बच सकता। Fang Yuan भले ही कई बार असफल हुआ हो, लेकिन उसकी किस्मत बहुत अच्छी थी। उनकी सारी असफलताएं चार स्वाद वाले शराब के कीड़े और सात सुगंध वाले शराब के कीड़े को परिष्कृत करने के शुरुआती चरण में केंद्रित थीं। आखिरी समय में उन्हें एक प्रयास में सफलता मिल गई। गु मास्टर को गु को परिष्कृत करने में जिस बात का सबसे अधिक डर था, वो बात के चरण में विफल हो रही थी। उस तरह का नुकसान विनाशकारी था। अब मेरी नौ आंखें हैं शराब का कीड़ा। हेनरी फैग ने संतुष्टि पूर्वक उसे अपने छिद्र में डालने से पहले थोड़ी देर तक गु का अवलोकन किया। वो अभी भी रैंक तीन के चरम चरण पर था और नौ आंखों वाले शराब के कीड़े का उपयोग नहीं कर सकता था। वो इसका उपयोग करने से पहले केवल चौथी रैंक तक पहुंचने तक इंतजार कर सकता था। बाइनिंग बिंग इसका उपयोग कर सकती थी। हालांकि पीले सोने के मध्य चरण के आदिम सारकाय पर चढ़ दीवारों पर एक मजबूत सफाई प्रभाव था। बाइनिंग बिंग के पास उत्तरी काली बर्फ जैसी आत्मा काया थी और उसने जो कहा उससे उसकी योग्यता पहले ही बढ़कर छियानवे प्रतिशत हो गई थी। नौ आंखों वाला शराब का कीड़ा उसे फायदे से ज्यादा नुकसान पहुंचाएगा। जब मैं चौथे प्रारंभिक चरण में पहुंचूंगा और इस नौ आंखों वाले शराब के कीड़े का उपयोग करूंगा तो मेरे पास पीले सोने के मध्य चरण का प्राइमल सार होगा। उस समय मेरे प्राइमल सार की गुणवत्ता पहली बार बाइनिंग बिंग से आगे निकल जाएगी।
Fang Yuan को एहसास हो गया था कि वो रैंक चार के दायरे तक पहुंचने से ज्यादा दूर नहीं है। हालांकि उन्होंने एक कोट प्रतिज्ञा कोट ली थी, लेकिन वो बाइनिंग बिंग नामक खतरे को कभी नहीं भूले थे। Hyphen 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 दिन पर दिन समय बीतता गया। कोंगरी तियान के बाद सेंचा पर्वत विरासत मैदान में एक महान राक्षसी पथ की आकृति दिखाई दी। वो उनका किंग तियान था, कोट वो जिसने एक बार आकाश को हरे रंग में रंग दिया था, कोट एक प्रसिद्ध जहर पतगु मास्टर। जब वो विरासत के मैदान में प्रकट हुआ तो उसने शांग कबीले के तीन बुजुर्गों को जहर देकर मार डाला और राक्षसी पथ के मनोबल को भारी बढ़ावा दिया। सौभाग्य से दो दिन बाद वो कबीले ने लॉन्ग किंग तियान को रोकने के लिए रैंक चार एल्डर वुटोंग शेन को भेजा। इससे सेंचा पर्वत में स्थिति फिर से संतुलन में आ गई। शांगशिनसी की ओर से जैसा कि अपेक्षित था, जो उगवान को भर्ती करते समय उसे असफलताओं का सामना करना पड़ा और उसकी प्रगति धीमी थी। जो उगवान घमंडी और अभिमानी था, उसका रवैया थोड़ा भी कम नहीं हुआ और उसके लहजे से भी ऐसा लग रहा था जैसे उसका चर्चा करने का कोई इरादा नहीं था। हेनरी फैग नौ आंखों वाले शराब के कीड़ों को परिष्कृत करने में सफल होने के बाद वो अपनी सारी ऊर्जा खेती में लगा रहे थे। चूंकि बाइनिंग बिंगो से लगातार पीला सोना आदिम सार प्रदान कर रही थी, उसकी साधना की गति तेज हो गई थी और तेजी से रैंक चार के दायरे में आ रही थी। हालांकि इन दिनों स्प्रिंगबॉटम सिकाड़ा की रिकवरी गति भी तेज होती जा रही थी और Fang Yuan के रैंक तीन पर चर पर इसका दबाव अधिक स्पष्ट हो गया था। इस दिन शांग कबीले शहर ने शुभ त्योहार का स्वागत किया। ये शांग कबीले का पारंपरिक त्योहार था। ये एक महत्वपूर्ण उत्सव था जो उस पूर्वज की याद में मनाया जाता था जिन्होंने हजारों साल पहले शांग कबीले की स्थापना की थी और पहली बार एक स्टॉल लगाया था। शांग कबीले के पहले पूर्वज एक महान व्यक्ति थे। वो मूल रूप से एक नश्वर व्यक्ति था जो गरीबी में रहता था और व्यापार करके अपनी आजीविका चलाता था। एक निश्चित लेना देन पर उसने अप्रत्याशित रूप से एक मास्टर सा विरासत टोकन प्राप्त किया। उन्होंने गुड मास्टर की विरासत को प्राप्त करने के लिए इस टोकन पर भरोसा किया और एक पूरी नई दुनिया में कदम रखा। वो लगातार और कदम दर कदम आगे बढ़ता गया। उसकी संपत्ति और शक्ति लगातार बढ़ती गई जब तक कि उसने अंततः शांग कबीले शहर की स्थापना नहीं की। इस प्रकार त्योहार के दिन शांग कबीले के आंतरिक शहर को लालटेन और रंगीन बैनरों से सजाया गया था। सभी बड़े स्टोर, वेश्यालय, रेस्तरां वगैरह ने अपना कारोबार दिन भर के लिए बंद कर दिया। लोग खुशी के मूड में थे और उत्साह से सड़कों पर चल रहे थे, स्टॉल लगा रहे थे। पुरुष, महिलाएं, बूढ़े और जवान सभी उत्सव के इस जीवंत माहौल में डूबे हुए थे। इस दिन खरीद बिक्री को एक दिलचस्प खेल माना जाता था। हालांकि त्योहार के खुशी भरे माहौल का शांगशिन सीआई पर कोई प्रभाव नहीं पड़ा।
युवा लड़की अपनी खूबसूरत बाहों के साथ एक मेज के सामने बैठी थी और उदासी के साथ मेज पर रखे कई निमंत्रण पत्रों को देख रही थी। ये सभी निमंत्रण कार्ड नौ युवा मास्टर्स की ओर से आए थे। शुभ उत्सव के दौरान युवा स्वामी भव्य भोज आयोजित करते थे, जिसमें सभी पक्षों के लोगों को आमंत्रित किया जाता था और उन्हें पुरस्कृत किया जाता था। बड़े भाई हेतु मुझे क्या करना चाहिए? शांगशिन सी दुविधा में थी और मार्गदर्शन के लिए अवचेतन रूप से Fang Yuan की ओर देखा। शिनसियाई, हमारी बिक्री ने आपकी एक लाख पूंजी को तीन गुना कर दिया है और अब आप युवा मास्टर प्रतियोगिता जीतने वाले सबसे लोकप्रिय उम्मीदवारों में से एक हैं। वे स्वाभाविक रूप से आपको भाग लेने के लिए आमंत्रित करेंगे। Fang Yuan मुस्कुराई और जारी रखा। हालांकि हम केवल इन नौ निमंत्रणों में से एक को चुन सकते हैं। सतह पर ये एक खुशी और सौहार्दपूर्ण भोज की तरह दिखता है, लेकिन ये वास्तव में ये निर्धारित करने के लिए एक राजनीतिक कदम है कि आप कहाँ खड़े हैं। Fang Yuan ने इन निमंत्रणों के पीछे के गहरे राजनीतिक अर्थ को समझाया। शांग कबीले में केवल दस युवा स्वामी थे। इन दस युवा स्वामियों के बीच गठबंधन था और आंतरिक संघर्ष भी थे। शांगशिनसी युवा मास्टर पद के लिए प्रतिस्पर्धा कर रहे थे और सबसे लोकप्रिय उम्मीदवारों में से एक भी थे। स्वाभाविक रूप से नौ युवा मास्टर्स ने उस पर पूरा ध्यान दिया। शांगशिनसी को अभी युवा मास्टर बनना बाकी था, लेकिन वे पहले से ही उसे अपने साथ जोड़ने की कोशिश कर रहे थे। इस दुनिया में समझौते तो करने ही पड़ते हैं। शांग कबीले के उच्च पद का हिस्सा बनने के लिए कोई भी राजनीतिक भंवर में फंसने से बच नहीं सकता था। क्या मुझे शांग चीवेन का निमंत्रण चुनना चाहिए? आखिरकार वो युद्ध चरण की प्रभारी है और हमारी बात की योजनाओं के लिए एक बड़ी मदद होगी। शांगशिनसी ने आवाज दी। Fang Yuan ने अपना सिर हिलाया। ऐसा लगता है कि नौ निमंत्रण है, लेकिन वास्तव में ऐसा नहीं है। शांग कबीले के युवा आकाओं के बीच सबसे बड़ी शक्ति शांग की उनयु है, जो पहली पत्नी का सबसे बड़ा बेटा है और इस प्रकार उसे सबसे बड़ा फायदा है। दूसरा गुट शांग पुलाओ, शांग सुआन्नी और शांग बीशी का गठबंधन है। तीसरा गुट शांग चाओ फेंग और शांग फूशी का गठबंधन है। शांग चीवेन की कोई महत्वाकांक्षा नहीं है, जबकि शांग पीशियू बहुत चंचल है। शिनसियाई, शांग कबीले शहर में आपकी नींव बहुत कमजोर है। यदि आप चयन करने जा रहे हैं तो आपको अपनी कमजोरी के लिए इन तीन गुटों के बीच चयन करना होगा। शांग ची वेन के लिए वहां बहुत कुछ नहीं होगा, फर्क इससे पड़ता है कि आप उसे चुनते हैं या नहीं। तो ये इस तरह था। सुनते ही शांग शिनसी की आंखें चमक उठीं।
Fang Yuan के शब्दों को सुनकर उसे ऐसा लगा जैसे उसने अपने चारों ओर का कोहरा दूर कर दिया है और साफ आसमान को देख रही है। वो जो घबराहट पहले महसूस कर रही थी वो और दूर हो गई। उसने थोड़ा सोचा और अपनी पसंद बना ली। उसने तीसरे गुट शांग चाओ फेंग के निमंत्रण को चुना। तीनों गुटों में से पहला और दूसरा गुट एक दूसरे के खिलाफ प्रतिस्पर्धा कर रहे हैं। अगर मैं उनमें से किसी एक को चुनता हूं तो मैं निश्चित रूप से दूसरे को नाराज करूंगा। तीसरे गुट को चुनना और इस राजनीतिक भंवर में प्रवेश करना बेहतर है, लेकिन फिर भी इससे बाहर रहना चाहिए। ये फिलहाल के लिए है। शांगशिन सी ने Fang Yuan को समझाया। शांगशिन सी ने अपनी उच्च बुद्धि से तुरंत समझ लिया। इस पर Fang Yuan खुश थे, लेकिन उन्हें थोड़ी विडंबना भी महसूस हुई। अपने पिछले जीवन में शांग चाओ फेंग और शांग शिनसी ने शांग कबीले के नेता के पद के लिए लड़ाई और प्रतिस्पर्धा की थी। ये सोचने के लिए कि इस जीवन में ये दो कट्टर दुश्मन एक साथ चलना पसंद करेंगे। अध्याय 327। सुंदर और प्रतिभाशाली जिंसी की प्रतिभा, यहाँ छोटा भाई बड़े भाई को तुष्ट बनाता है। शांग फैन खड़ा हुआ और मुस्कुराते हुए शराब का कप उठाते हुए अपनी पीठ झुका ली। पूरे हॉल में शानदार रोशनी थी। गायन और नृत्य किया जा रहा था और पारंपरिक संगीत हर किसी के कानों में बह रहा था। हर कोई दावत का आनंद ले रहा था और माहौल गर्म था। अच्छा, शांग की उन्हीं मुख्य सीट पर खड़े थे। उसने शांग की फैन की ओर शराब का प्याला उठाया और एक घूंट में शराब पी ली। शांग की उन्हीं के सलाहकार ने कहा, मास्टर ये फैन युवा मास्टर की उन्हीं के भोज में भाग लेने का चयन करना निसंदेह एक समझदारी भरा निर्णय है। चिंता न करें, मेरे युवा मास्टर आपके साथ गलत व्यवहार नहीं करेंगे। सबसे बड़ा भाई की उन्हें हमेशा से मेरा आदर्श रहा है। सच तो ये है कि मैं हमेशा से सबसे बड़े भाई के करीब जाना चाहता था और आपके मार्गदर्शन में बहुत सी चीजें सीखना चाहता था। शांग फन मुस्कुराया। शांग की उन्हें वर्तमान युवा आकाओं के बीच पहले प्रमुख गुट के प्रमुख थे और शांग फैन की मां के पक्ष के साथ उनका गहरा संबंध था। यदि शांग शिनसी ने शांग की उन्यु का पक्ष चुना तो उसे शांग फैन द्वारा एक तरफ धकेल दिया जाना निश्चित था। हालांकि शांग की उन्यु ने पहले ही शांग शिनसी आई को निमंत्रण भेजने की पहल कर दी थी। अगर शांग शिनसी आए तो वो निश्चित रूप से खुश होंगे। क्यों? क्योंकि शांग शिनसी के पक्ष में फेंग और बाई दो महान रैंक चार विशेषज्ञ थे। ये कुछ ऐसा था जो किसी अन्य युवा मास्टर के पास नहीं था और कई लोग इससे ईर्ष्या करते थे। युवा मास्टर अधीनस्थ ने पूछताछ की है कि शांग शिनसी गया था।
इस समय एक गुट मास्टर ने हॉल में प्रवेश किया और अपनी कमर झुकाकर शांग की उन्हीं के कान में फुसफुसाया। जानकारी मिलने पर शांग की उन्हीं की निगाहें थोड़ी उदास होगी। शांग की फैन ने शांग की उन्हीं की अभिव्यक्ति को ध्यान से देखा और सोचा, ऐसा लगता है कि शांग शिन सी ने सबसे बड़े भाई के गुट को नहीं चुना, क्या वो शांग पुलाव के गुट में गई थी? शांग की उन्हीं पहले ही बहुत सी चीजों का अनुभव कर चुका था, इसलिए उसकी भावनाएं उसके चेहरे पर स्पष्ट रूप से नहीं दिखीं। उनकी अभिव्यक्ति में भी कोई बदलाव नहीं आया, इसलिए शांग के फैन बिना किसी सुराग के केवल अनुमान लगा सकते थे। हालांकि थोड़ी देर बाद शांग के फैन को भी खबर मिल गई। शांग शिनसी ने शांग चाओ फेंग के उत्सव भोज में भाग लेने का निमंत्रण स्वीकार कर लिया था। इसका मतलब ये था कि उसने शांग चाओ फेंग के गुट को चुना। खबर मिलते ही शांग के फैन गुप्त रूप से खुश होने से खुद को रोक नहीं सका। शांग चाओ फेंग और शांग फूशी तीसरा गुट हो सकते हैं, लेकिन उन पर शुरू से ही दबाव रहा है। वे सबसे बड़े भाई की उन्यू के मुकाबले कैसे हो सकते हैं? मेरे पास है अब युवा मास्टर पद लेने का और भी अधिक मौका। हालांकि पुराने प्रबंधक झांग ने अपना सिर हिलाया, उसकी अभिव्यक्ति भारी थी। मास्टर, युवा मास्टर की उन्यु का गुट और युवा मास्टर पुलाव का गुट एक लड़ाई में बंद हैं। मुझे मास्टर उधार लेने की संभावना का डर है। शांगशिन सीआई से निपटने के लिए युवा मास्टर की उन्यु की मदद बहुत बड़ी नहीं है। ये इस महत्वपूर्ण क्षण में युवा मास्टर की उन्हें एक और दुश्मन बनाने का जोखिम नहीं उठा सकते। शांगशिनसी की पसंद चतुर है। वो राजनीतिक बवंडर से बच गई है और फिलहाल किनारे से देखने में कामयाब रही है। जब तक दोनों गुटों का समाधान नहीं हो जाता, उनके मुद्दे युवा मास्टर पद के लिए प्रतिस्पर्धा पहले ही खत्म हो जाएगी। शांगशिन सीआई के पास दो महान रैंक चार विशेषज्ञ हैं। वो जिस भी गुट को चुनेगी वो उसे आसानी से स्वीकार करेगा और गठबंधन बनाएगा। युवा मास्टर शांग चाओ फेंग निश्चित रूप से उसकी मदद करेंगे। पुराने प्रबंधक झांग ने स्थिति का गहन विश्लेषण किया। इसका मतलब ये है कि भले ही मैं शांग की उन्हीं के गुट में शामिल हो गया, फिर भी मैं शांग शिनसी के साथ व्यवहार नहीं कर सकता। शांग के फैन की अभिव्यक्ति बदी हो गई। मैं केवल ये कह सकता हूँ कि हम शांग की उन्हीं की ताकत उधार नहीं ले सकते। बूढ़े प्रबंधक झांग ने अपनी सफेद दाढ़ी पर हाथ फेरते हुए कहा, हालांकि शांग शिनसी की समस्या भी छोटी नहीं है। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि उसके पास अभी भी सक्षम जनशक्ति की कमी है। मैंने सुना है कि वो झोकवान को भर्ती करने की कोशिश कर रही है। हमसा, वो भी कैसे हो सकता है संभव हो? बूढ़े प्रबंधक ने व्यंग्य किया और जारी रखा, जो उगवान एक समय एक कबीले का नेता था। वो घमंडी और अभिमानी है और उसकी क्षमता मुझसे दस गुना है। ऐसे आदमी के लिए खुद को इस अनुभवहीन छोटी लड़की से जोड़ना कैसे संभव होगा? मेरे पास है पहले से ही सभी प्रकार की अफवाहें और बदनामी करने के लिए लोगों को गुप्त रूप से लामबंद किया गया है।
झोगवान को अपनी प्रतिष्ठा की बहुत परवाह है और अफवाहों ने उसे पहले ही शांगशिन सीआई में शामिल होने से रोक दिया है। शांगशिन सीआई गुप्त रूप से झोकवान को भर्ती करने की कोशिश कर रहा है, लेकिन असफल रहा। ऐसा करो, वो अपनी बहुत सारी प्रतिष्ठा खो देगी और उसकी शुरुआत नुकसानदेह होगी। वो हंसी का पात्र भी बन सकती है। जब वो अपने शब्दों के अंत तक पहुंचा तो प्रबंधक झो बुरी तरह हंसने लगा। शांग चाओ फेंग का अध्ययन सरल तरीके से व्यवस्थित किया गया था। वहां एक चौड़ी पत्थर की मेज और चौड़ी पीठ वाली पत्थर की कुर्सियां थीं जो एक गंवार और मजबूत आभा प्रदान करती थीं। जिस तरह शांग के फैन और पुराने प्रबंधक झांग बात कर रहे थे, शांग चाओ फेंग, शांग शिन सीआई के साथ Fang Yuan और बाई निंग बिंग भी कुछ चर्चा कर रहे थे। ये चर्चा काफी समय से चल रही थी। सच में शांग चाओ फेंग शांग शिन सीआई के अपने पक्ष में शामिल होने से कुछ हद तक आश्चर्यचकित थे। उसने सोचा था कि शांग शिन सी शांग की उन्यू या शांग पुलाव में शामिल हो जाएगा। उनका अपना गुट केवल तीसरे स्थान पर था और वे फिलहाल अपनी ताकत जमा करते हुए किनारे से देख रहे थे। सामान्य समय में वे बहुत कम महत्वपूर्ण होते थे और समस्या या विरोधाभास होने पर पीछे हटना पसंद करते थे। उन्होंने कभी नहीं सोचा था कि वे शांगशिन सीआई की रुचि प्राप्त कर सकते हैं। शांगशिन सी की खेती केवल एक रैंक पर थी, जबकि उसकी योग्यता बदतर थी और शांग कबीले शहर में उसकी लगभग कोई नींव नहीं थी। हालांकि उसके पास Fang Yuan और बाई निंग बिंग थे। ये दो महान दर्जा चार शक्तियां थीं। यहाँ तक कि शांगयान की जब युवा मास्टर थे, तब भी उनके पास ऐसे विशेषज्ञ नहीं थे। अपने अधीन दो ऐसे विशेषज्ञों को रखने में सक्षम होने के लिए कोई भी युवा स्वामी नहीं था जो ईर्ष्या महसूस न करता हो। शांग चाओ फेंग ने भी शांग शिन सीआई की किस्मत पर स्वाभाविक रूप से आह भरी थी। अब यदि उसने शांग शिन सी को स्वीकार कर लिया तो वो परोक्ष रूप से फैंग और बाई की सहायता प्राप्त कर सकता है। ये एक ऐसा प्रलोभन था जिसे शांग चाओ फेंग मना नहीं कर सकते थे। पढ़ाई का माहौल सौहार्दपूर्ण था। ठीक पहले की बातचीत में शांग चाओ फेंग ने पहले ही ईमानदारी से युवा मास्टर प्रतियोगिता में शांग शिन सी आई का पूरे दिल से समर्थन करने का इरादा व्यक्त किया था। सिस्टर शिन सी, आप गुकीरे बेचकर पहले ही तीन लाख आदिकालीन पत्थर कमा चुकी हैं। हम कह सकते हैं कि आप वर्तमान में शीर्ष पर हैं, लेकिन केवल तीन लाख पत्थर काफी नहीं हैं। आप आगे क्या करने की योजना बना रही हैं? शांग चाओ फेंग ने फिर कहा, बस ये कहो और मैं अपनी सर्वश्रेष्ठ क्षमता से आपकी मदद करूंगा। शांग शिन सी ने Fang Yuan पर नजर डाली। हेनरी फैंग ने बेहोश होकर अपना सिर हिलाया। फिर उसने ईमानदारी से कहा, मैं इसे बिग ब्रदर चाओ फेंग से नहीं छिपाऊंगी। मैं जानकारी एकत्र करने का व्यवसाय करने के बारे में सोच रही हूँ। सूचना एकत्रित करने का व्यवसाय।
शांग चाओ फेंग अपनी भौहें ऊपर उठाने से खुद को नहीं रोक सका। हाँ, शांग शिनसी ने अपनी योजना को विस्तार से बताना शुरू किया। कौन जानता था कि शांग चाओ फेंग की अभिव्यक्ति बदल जाएगी और ये सुनने के बाद अपना सिर हिला देगा। आप युद्ध के चरण के संबंध में जानकारी एकत्र करने का व्यवसाय करना चाहते हैं? ये उपयुक्त नहीं है, उपयुक्त नहीं है। उन्होंने शांग शिनसीआई की योजना से अपनी स्पष्ट असहमति व्यक्त करते हुए दो बार कोट उपयुक्त नहीं कोट कहा। आह, इसमें गलत क्या हो सकता है? कृपया मुझे बिग ब्रदर चाओ फेंग सिखाएं, शांग शिनसी ने गंभीर स्वर में कहा। शिनसियाई, मैं आपसे इस योजना को बदलने का आग्रह करता हूँ। आप एक नवागंतुक हैं और इसलिए आप इसके बारे में स्पष्ट नहीं हैं, ये समझ में आता है। आपको युद्ध के चरण में अचानक नहीं आना चाहिए। शांग चाओ फेंग ने एक आह भरी और जारी रखा, शांग कबीले शहर का युद्ध चरण अन्य कुलों के युद्ध चरण से अलग है। यहाँ राक्षसी गु मास्टर्स हमारे शांग कबीले के बाहरी बुजुर्ग बन सकते हैं। ये हमारे शांग कबीले के लिए विशेष नीति है और हम रहे हैं इससे कई प्रतिभाएं प्राप्त करने में सक्षम हैं। वर्तमान में शांग कबीले में पांच महान बुजुर्ग हैं, जिनमें से तीन बाहरी बुजुर्ग हैं। हालांकि इस नीति के फायदे और नुकसान दोनों हैं। लाभ जितना अधिक होगा, कदाचार की संभावना उतनी ही अधिक होगी। बाहरी बुजुर्ग हमारे शांग कबीले के उच्च अधिकारी हैं और अगर कुछ परेशानी इसके माध्यम से प्रवेश करती है तो ये हमारे लिए एक बड़ी आपदा होगी। शांग कबीले राक्षसी फू मास्टर्स आखिरकार राक्षसी फू मास्टर्स हैं और भले ही वे बदल जाते हैं और धर्मी बन जाते हैं, फिर भी उनकी वफादारी पर सवाल उठाया जा सकता है। साथ ही राक्षसी फू मास्टर्स के अलावा अथाह उद्देश्यों वाले वे धार्मिक मार्ग वाले कबीले भी हैं। इस प्रकार शांग कबीले का युद्ध मंच वो स्थान है जिसे हमेशा शांग कबीले के उच्च अधिकारियों द्वारा सबसे अधिक महत्व दिया गया है। एक बार एक युवा मास्टर था जिसे अचानक युद्ध चरण के मैचों के लिए सट्टेबाजी का घर शुरू करने की प्रेरणा मिली। नतीजा ये हुआ कि उसने सट्टेबाजी का घर खोलने के सिर्फ दो दिनों के बाद पाँच लाख प्राइमल पत्थर अर्जित किए। हालांकि तीसरे दिन सट्टेबाजी का घर बंद कर दिया गया और युवा मास्टर को पदोन्नत कर निर्वासित कर दिया गया। ये सबसे अच्छी चेतावनी है जो दर्शाती है कि युद्ध के चरण को यूं ही नहीं छुआ जा सकता है। शांग चाओ फेंग ने एक ऐसी कहानी के बारे में बात की जो केवल अंदरूनी लोगों को ही पता है। ये जानकारी कुछ ऐसी थी जो Fang Yuan, बाई निंग बिंग और शांग शिन सी आई को नहीं पता थी। Fang Yuan को अपने पिछले जीवन की यादें हो सकती हैं, लेकिन शांग कबीले के आंतरिक मामलों के बारे में इस छोटी सी गुप्त ऐतिहासिक घटना के बारे में न जानना सामान्य बात थी, और भी अधिक तब जब इसे इतनी तेजी से बंद कर दिया गया था।
युद्ध मंच निषिद्ध क्षेत्र था। उस युवा मास्टर ने इस स्थान को छुआ और अपना युवा मास्टर पद खो दिया और यहाँ तक कि उसे कबीले से निर्वासित भी कर दिया गया। वर्तमान में शांगशिनसी अभी भी एक युवा मास्टर नहीं था, लेकिन उसके पास युद्ध के चरण के लिए एक योजना थी। इससे शांग चाओ फेंग को एहसास हुआ कि अज्ञानता वास्तव में आनंददायक थी। शिनसियाई, आपकी योजना एक नया दृष्टिकोण है और आपने इसके बारे में ठीक से सोचा है। यदि ये किया जाता है तो आप निश्चित रूप से हर दिन बड़ी मात्रा में मुनाफा कमाएंगे। हालांकि संभावना बहुत कम है, अपने भविष्य की संभावनाओं को न लें एक मजाक के रूप में। मैं गो युद्ध क्षेत्र का प्रभारी हूँ और आपका तेहवा भाई नीलामी स्थलों का प्रभारी है। आप हमें इस क्षेत्र में मदद कर सकते हैं और शांग के फैन के खिलाफ लड़ने में सक्षम होंगे। शांग चाओ फेंग ने धीरे से मना लिया। शांग शिन सी आई चुप था। बाई निंग बिंग ने अपनी भौहें सिकोड़ ली। हेनरी फैंग के होठों के कोने पर मुस्कान आ गई और वो बोलने ही वाला था, लेकिन शांग शिन सी पर एक नजर डालने के बाद उसने अपना निर्णय बदल दिया और उन शब्दों को निगल लिया जो उसके गले से निकलने ही वाले थे। एक पल के लिए स्टडी रूम का माहौल बोझिल हो गया था। काफी देर तक गहन चिंतन के बाद शांग शिन सी अचानक मुस्कुराया। बड़े भाई चाओ फेंग, युद्ध के चरण के संबंध में मेरा एक अलग दृष्टिकोण है। ये करने लायक है। हुए। शांग चाओ फेंग ने भौहें चढ़ा ली और अपनी निगाहें शांग शिन सी पर टिका दी। शांग चाओ फेंग की नजर के दबाव में शांग शिन सी ने मुस्कुराया और अपना आत्मविश्वासपूर्ण रूप दिखाया। उसने आगे कहा, युवा मास्टर सट्टेबाजी का घर खोलने के बाद असफल हो गया था। वो आग की ओर आकर्षित एक पतंगे की तरह था और अपने विनाश की तलाश में था। उसकी सजा केवल कबीले से निष्कासित होने से थी। इसे दयालु माना जा सकता है। हमारा शांग कबीला क्यों? अध्ययन में केवल शांग शिनसी की कोमल आवाज ही सुनाई देती रही। जैसा कि बिग ब्रदर चाओ फेंग ने कहा, हमारे शांग कबीले का युद्ध चरण सर्वोच्च महत्व का है और इसे उच्च अधिकारियों द्वारा अत्यधिक संरक्षित किया गया है। भारी पैसा कमाने के लिए युद्ध चरण के लिए सट्टेबाजी का घर खोलने से संभवतः ऐसे लोगों को बढ़ावा मिलेगा जो लड़ाई में हेरफेर करेंगे। पर्दे के पीछे से मंच का परिणाम ये शांग कबीले की बाहरी बुजुर्ग नीति को बहुत नष्ट कर देगा। ऐसा लगता है कि कोई सट्टेबाजी घर से भारी मुनाफा कमा सकता है, लेकिन शांग कबीले के युद्ध चरण के लिए ये शांग कबीले के लाभों का बहुत बड़ा त्याग है। अपने आप को भरने के लिए ऐसे कार्यों को निश्चित रूप से समाप्त करने की आवश्यकता है और केवल तभी ये युद्ध के चरण को परिपक्व बना सकता है। शांग चाओ फेंग ने लगातार अपना सिर हिलाया।
शांगशिनसी के शब्द तीक्ष्ण थे और उनमें एक प्रकार की आभा थी जिससे लोग उस पर विश्वास करना चाहते थे। लेकिन मैं जो सूचना व्यवसाय करना चाहता हूँ, उसकी प्रकृति सट्टेबाजी घर से बिल्कुल अलग है। मुझे पता है कि शांग कबीले की सबसे बड़ी सूचना संस्था फेंगयू जागीर हमेशा युद्ध के स्तर पर राक्षसी गु मास्टर्स की जांच करती रही है। जानने के लिए उन्हें ठीक से जांच करनी चाहिए क्या ये राक्षसी फू मास्टर सब बुरे इरादे रखते हैं। हालांकि ये जांच गुप्त रूप से की जाती है और कभी भी खुले तौर पर नहीं की जाती है। हे हे, ऐसा इसलिए है क्योंकि अधिकांश राक्षसी फू मास्टर्स अविश्वास, संदेह से भरे हुए हैं और यहाँ तक कि अत्यधिक संदिग्ध भी हैं। वे पूरे साल ऐसी स्थिति में खतरे में रहते हैं जहां उनका जीवन खतरे में रहता है, इसलिए उन पर मानसिक दबाव होता है। ये बहुत अच्छा है कि वे थोड़ा भी आराम नहीं कर सकते हैं और यदि शांग कबीले शहर में आने के बाद उनकी जांच की गई तो वे निश्चित रूप से बुरी प्रतिक्रिया देंगे और नफरत से भर जाएंगे। यदि शांग कबीले और भी अधिक और बेहतर प्रतिभाओं को अवशोषित करना चाहते हैं तो वे स्वाभाविक रूप से ऐसा नहीं कर सकते। हालांकि जांच न करना और भी असंभव है और कबीले को आराम नहीं मिल सकता है। इस स्थिति में मैं जानकारी एकत्र करने का व्यवसाय करने जा रहा हूँ। मैं प्रत्येक गु मास्टर सा की सामान्य ताकत, गुकिरे और युद्ध उपलब्धियों की जांच करने जा रहा हूँ और इस जानकारी को बेचूंगा। साथ ही मैं विशेषज्ञों से अनुरोध करूंगा और महत्वपूर्ण मैचों के परिणामों की भविष्यवाणी करने और रैंकिंग बनाने का अधिकार युद्ध चरण में भाग लेने वाले गु मास्टर्स के लिए ये बहुत महत्वपूर्ण जानकारी होगी। कई गु मास्टर्स एक बाहरी बुजुर्ग का पद प्राप्त करना चाहते हैं और वे अधिक प्रसिद्धि की आशा करते हैं और चाहते भी हैं रैंकिंग में उनके नाम देखें। ये जानकारी स्वाभाविक रूप से गुप्त मामलों को नहीं छुएगी और केवल फू मास्टर्स द्वारा दिखाई गई ताकत का सारांश और तुलना होगी। युद्ध के मंच पर राक्षसी फू मास्टर्स के लिए ये एक बड़ी मदद होगी। साथ ही ये होगा शांग कबीले को युद्ध के मंच पर अपनी पकड़ और अधिक मजबूत करने की अनुमति दें। मुझे लगता है कि मेरे स्वामी पिता निश्चित रूप से इससे खुश होंगे। वो ऐसी बात को क्यों दबाएंगे? शांग शिनसी ने अपना कारण बताना समाप्त किया और मुस्कुराते हुए शांग चाओ फेंग की ओर देखा। इस समय उसकी आंखें ज्ञान और आत्मविश्वास से चमक रही थीं और असीमित लालित्य प्रदर्शित कर रही थीं। बाई निंग बिंग की भौहें भी चिकनी हो गई थीं। ये बात है। हेनरी फैंग मन ही मन मुस्कुराया। शांग चाओ फेंग ने स्तब्ध भाव से शांग शिनसी को देखते हुए अपना मुंह थोड़ा खोला। कई सेकंड के बाद वो अपने होश में वापस आया और उसकी सराहना करने से खुद को नहीं रोक सका। अच्छी बात है, आपका विश्लेषण शानदार है। सिस्टर शिनसी, आपके पास वास्तव में एक अद्वितीय दृष्टि, शुद्ध हृदय और भावना है। मैं ऐसा कर सकता हूँ।
मैं आपकी मदद नहीं करूंगा, लेकिन मैं आपकी प्रशंसा करूंगा। मैं इस व्यवसाय के लिए अपनी पूरी ताकत से आपकी मदद जरूर करूंगा। शांगशिनसी ने अपना सिर हिलाया, धन्यवाद बिग ब्रदर चाओ फेंग, लेकिन मैंने पहले ही जनशक्ति के संबंध में अपनी पसंद बना ली है। ऐसा लगता है कि शांग चाओ फेंग सतही तौर पर लोगों को भेजकर शांग शिनसियाई की मदद करना चाहते थे, लेकिन वास्तव में वो इस सूचना एकत्रित व्यवसाय को नियंत्रित करने के लिए अपने लोगों को नियुक्त करना चाहते थे और शांग शिनसियाई पर अपना नियंत्रण भी मजबूत करना चाहते थे। हालांकि शांग शिनसी ने तुरंत इसे समझ लिया और चतुराई से इनकार कर दिया। हर मदद अच्छे इरादों से नहीं मिलती। हालांकि शांग चाओ फेंग इसे जाने देने को तैयार नहीं थे। सूचना एकत्र करने का जिस व्यवसाय से वो पहले बहुत दूर रहता था, वो अब एक समृद्ध खजाना बन गया है। उन्होंने मनाना जारी रखा। सिस्टर शिनसी, मुझे पता है कि आप हाल ही में झोकवान को भर्ती करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन ये व्यक्ति बहुत घमंडी और तिरस्कारपूर्ण है। शांग की उन ने व्यक्तिगत रूप से पहले उसे भर्ती करने की कोशिश की थी, लेकिन मना कर दिया गया था और यहाँ तक कि उसे फटकार भी लगाई गई थी। शब्द एक अनुभवहीन कनिष्ठ मुझे एक सौ वर्षीय व्यक्ति को भर्ती करने का साहस करता है। कोट जो उगवान अब सौ साल से अधिक का हो चुका था और स्वेच्छा से किसी के, विशेषकर किसी कनिष्ठ के प्रति समर्पण नहीं करता था। शांग चाओ फेंग शांग शिनसियाई द्वारा झोकवान की भर्ती के बारे में आशावादी नहीं थे। झोकवान में क्षमता थी और उसे इसके लिए पहचाना भी गया था, लेकिन वो बहुत घमंडी था। आइए कदम पीछे हटें और कहें कि आप झोकवान को भर्ती करने में कामयाब रहे। एक आदमी क्या कर सकता है? आपके पास अभी भी मध्यम और निचले स्तर के अधीनस्थ नहीं हैं। इन लोगों में भी कुछ क्षमता होनी चाहिए। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि वे आपके प्रति वफादार होने चाहिए। ऐसे बल की स्थापना के लिए समय की आवश्यकता होती है। लंबे समय तक अधीनस्थों के साथ आप सहज महसूस नहीं करते हैं, भले ही आप ये जानकारी एकत्र करने का व्यवसाय करते हों। ये शांग फैन द्वारा बहुत अच्छी तरह से नष्ट हो सकता है और वो आपका लाभ भी चुरा सकता है। शांग चाओ फेंग के अपने इरादे हो सकते हैं, लेकिन उनके शब्द बहुत उचित थे। जब शांग शिनसी ने ये सुना तो उसकी खूबसूरत भौहें सिकुड़ गईं। इसके बारे में युवा मास्टर चाओ फेंग को चिंता करने की जरूरत नहीं है। मेरे पास पहले से ही एक योजना है। इस समय Fang Yuan अचानक बोला। अध्याय 328। खाना तो खाना ही होगा, क्या ऐसा है? शांग चाओ फेंग ने संक्षिप्त उत्तर दिया। Fang Yuan ने व्यक्तिगत रूप से शांग शिनसियाई के लिए उनके प्रस्ताव को अस्वीकार कर दिया था, वो उन्हें मजबूर नहीं कर सकते थे।
Fang Yuan ने जो काई बे को हराया था, उसके पास रैंक तीन शिखर चरण साधना थी, लेकिन उसकी वास्तविक लड़ने की ताकत रैंक चार थी। उसी समय उसके पास बैगनी कांटा चिन्ह था और वो शांग कबीले में एक सम्मानित अतिथि था। इन सब के कारण शांग चाओ फेंग पहले से ही फेंग और बाई के प्रति सद्भावना दिखा रहे थे, परंतु वो मन ही मन उपहास कर रहा था। हमसा एक ताकत स्थापित करने की कोशिश कर रहा हूँ। इसमें समय लगता है, वे तुरंत कैसे सफल हो सकते हैं? कोई बात नहीं, मैं तुम लोगों को गलतियों से सीखने दूंगा। जब तुम असफल हो जाओगे, मैं सामने आऊंगा और तुम्हारी मदद करूंगा। मैं और अधिक कमा पाऊंगा तब। शांग चाओ फेंग ने चिंतन किया, लेकिन वो फिर भी गर्मजोशी से मुस्कुराए। दोनों ने कुछ देर और चर्चा की, इससे पहले कि शांग चाओ फेंग ने शांग शिन सियाई और अन्य को व्यक्तिगत रूप से बाहर भेज दिया। बाहरी लोगों के लिए ये एक स्पष्ट राजनीतिक संकेत था। शांग चाओ फेंग को अलविदा कहने के बाद शांग फेंग और बाई सड़कों पर चले गए। आज शुभ त्योहार था, अधिकांश दुकानें बंद थीं। सड़क के दोनों ओर दो कतारों में छोटी छोटी अस्थायी दुकानें लगी हुई थीं। आओ आओ आओ, खट्टे और मीठे कैंडीड फल। मैं आपको बता दूं, ये पुराना जेड मेरे पूर्वजों द्वारा दिया गया था। चावल बेचना, चावल बेचना, आधे आदिम पत्थर के लिए पांच सुगंध तेल चावल का एक बैग। छोटे छोटे स्टॉल एक के बाद एक लगे हुए थे, जिनमें हर तरह की चीजें बिक रही थीं। जहां तक नजर जा सकती थी, दो पंक्तियां फैली हुई थीं। लोग सामान खरीदने के लिए इधर उधर सिकुड़ रहे थे, जबकि अन्य लोग एक घेरे में देख रहे थे, कुछ मोल भाव कर रहे थे और कुछ इधर उधर देख रहे थे। शुभ महोत्सव वर्ष में एक बार आयोजित किया जाता था, चाहे वो Fang Yuan, बाई निंग बिंग या शांगशिन सी आई हो, वे इसके लिए विदेशी नहीं थे। दिनों की गिनती करते हुए हम पहले से ही लगभग तीन वर्षों से शांग कबीले शहर में हैं। शांगशिन सी ने अचानक भावुक स्वर में कहा, पिछले कुछ वर्षों में बहुत सारी चीजें हुई थीं। उसने आह भरते हुए जारी रखा, अगर ये पहले होता तो मैंने कभी नहीं सोचा होता कि मैं शांग कबीले के नेता की बेटी होती। इसके बाद शांगशिन सी ने Fang Yuan की ओर देखा, थोड़ा मुस्कुराते हुए, अपने शुद्ध सफेद दांत दिखाते हुए, अगर भाई हेतु नहीं होता तो मैं इतनी दूर तक नहीं पहुंच पाती। फैंग और बाई के प्रति शांगशिन सी हमेशा उनके प्रति बेहद आभारी महसूस करते थे। बाई निंग बिंग ने अवाक होकर देखा, उसकी आंखों का कोना हिल रहा था। वास्तव में मैंने नहीं सोचा था कि तुम्हारे पिता प्रसिद्ध शांगयान फे होंगे, लेकिन ये भाग्य था कि मैंने तुम्हें बचा लिया। लोग आते हैं और जाते हैं, ये इस दुनिया में स्वाभाविक है। उत्तर देते समय Fang Yuan ने आगे देखा। शांगशिन सी की अभिव्यक्ति बदल गई, वो समझ गई कि उसका क्या मतलब है। भाई हेटू, क्या आप शांग कबीले शहर छोड़ने जा रहे हैं? ये सही है। जल्द ही मुझे बाई निंग बिंग के साथ शांग कबीले शहर को छोड़कर सेंचा पर्वत की ओर जाना होगा, Fang Yuan ने कहा।
शांगशिनसी ने अपने दांत पीस लिए। वो उसे रुकने के लिए कहना चाहती थी, लेकिन उसने अंत में ऐसा नहीं कहा। उसने हेनरी फैंग के साथ काफी समय बिताया था, हालांकि उन्होंने कभी इस बारे में बात नहीं की थी, लेकिन वो उसके दिल में महत्वाकांक्षाओं को महसूस कर सकती थी। इस आदमी की महत्वाकांक्षा बहुत बड़ी थी, शांग कबीले शहर जैसी जगहों से रोक नहीं सकती थी। लेकिन चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है। जाने से पहले मैं तुम्हें एक युवा मास्टर बनाऊंगा और सुनिश्चित करूंगा कि तुम वहां सुरक्षित रूप से बैठो। Fang Yuan हंसे। चलो, मैं तुम्हें कुछ अधीनस्थों की भर्ती के लिए लाऊंगा। आज चलो अपने भविष्य के बल की नींव पूरी करें। क्या भाई हेटू, आपके पास पहले से ही आदर्श उम्मीदवार हैं? शांगशिनसी ने आश्चर्य से पूछा। किसी बल को संगठित करने में बहुत लंबा समय लगता है। वफादार अधीनस्थों को प्राप्त करने के लिए वर्षों का पालन पोषण करना पड़ता है। हेनरी फैंग के लहजे से शांगशिनसी को महसूस हुआ कि वफादार और सक्षम अधीनस्थ गोभी की तरह होते हैं, जो बाजार में आसानी से मिल जाते हैं। वो किस आधार पर इतना आश्वस्त और आश्वस्त था? सिर्फ शांगशिन सियाई ही नहीं, यहाँ तक कि बाई निंग बिंग भी उत्सुक थी। बस मेरा पीछा करो। Fang Yuan रास्ता आगे बढ़ाते हुए आगे बढ़े। कई उतार चढ़ावों के बाद आखिरकार वे एक छोटी सी गली में पहुंचे। लालटेन की दुकान और रेशम की दुकान के बीच में एक छोटी सी दुकान थी। Fang Yuan इस स्टॉल के सामने की ओर चला गया। ठेले के पीछे एक युवक लेटा हुआ था। इस युवक ने फटे हुए कपड़े पहने हुए थे और वो दीवार के सहारे झुका हुआ था। उसकी आंखें आधी बंद थीं। उसका रंग खराब होने के कारण वो चकित भाव में था। ऐसा लग रहा था जैसे वो नशे में था और उसने जिंदगी से पूरी तरह हार मान ली थी। क्या ये युवक वो व्यक्ति है जिसे भाई हेतु ढूंढ रहा है? शांगशिन सियाई ने विश्लेषण किया। बाई निंग बिंग ने इस व्यक्ति का आकलन करने के लिए अपनी तीव्र प्रवृत्ति का उपयोग किया। यद्यपि वो एक गुड मास्टर था, उसके पास केवल एक मध्य चरण की साधना थी। उसकी उपस्थिति से वो पहले से ही युवा नहीं था, लेकिन केवल ये साधना थी, ये दयनीय थी। हाय भाई, आप क्या खरीदना चाहते हैं? ओह लॉर्ड फैंग झिंग। युवक ने लोगों को महसूस किया और अपनी आंखें खोलीं, लेकिन अपने शब्दों के बीच में ही वो सदमे और हड़बड़ाहट से भर गया। Fang Yuan अब शांग कबीले शहर में एक प्रसिद्ध व्यक्ति था। उसकी शक्ल छुपाए बिना कई लोग उसे पहचान सकते थे। भगवान बाई बाई निंग बिंग। इसके तुरंत बाद उसने बाई निंग बिंग को पहचान लिया और वो हकलाने लगा। हालांकि वो शांगशिनसी को नहीं जानता था, लेकिन उसकी गुड मास्टर आभा और उसकी सुंदर उपस्थिति से वो चकित महसूस कर रहा था। ये दस आदिम पत्थर हैं, मैं यहाँ सब कुछ खरीद रहा हूँ, आप अभी जा सकते हैं। Fang Yuan ने प्राचीन पत्थरों का एक थैला फेंका।
युवक के चेहरे पर खुशी और उत्साह झलक रहा था, लेकिन आगे वो थोड़ा झिझक रहे थे। जो सामान वो यहाँ बेच रहा था वो उसके दादाजी द्वारा छोड़ी गई चीजें थीं। उनके आकलन से पता चला कि ये सब कबाड़ और कूड़ा कचरा था, इनमें कुछ भी मूल्यवान नहीं था। लेकिन क्यों लॉर्ड फैंग झिंग उन्हें क्यों खरीदना चाहते थे? क्या सचमुच उनके बीच कोई खजाना था? अगर खजाना होता तो क्या उसे बेचने से घाटा नहीं होता? जब वो अभी भी विचार कर रहा था, Fang Yuan ने पहले ही उसकी ओर प्राचीन पत्थर फेंक दिए। आप किस बारे में सोच रहे हैं? आपने मेरी बात नहीं सुनी? हमसा, ये आपका सम्मान है कि मैं इन्हें खरीदना चाहता था। आप अभी स्क्रैम कर सकते हैं, यदि आप ऐसा नहीं करते हैं तो आपके पास इसे छोड़ने का मौका नहीं होगा जगह। Fang Yuan ने धमकी दी। युवा तब तक डरा हुआ था जब तक वो कांप नहीं गया। वो कांपते हुए हथलाया। भगवान, लॉर्ड फैंग झिंग, आप ऐसा नहीं कर सकते। व्यापार में हम इच्छा इच्छा पर जोर देते हैं। आप उन्हें इस तरह जबरदस्ती नहीं खरीद सकते। आप बहुत प्रतिष्ठा वाले व्यक्ति हैं और ये शांग कबीले का शहर है। स्मैक। Fang Yuan ने उसे एक जोर का थप्पड़ मारा और ये युवक जमीन पर गिर गया। स्क्रैम। Fang Yuan ने इस युवा व्यक्ति को देखने के लिए बर्फीली निगाहों का उपयोग करते हुए भावहीन होकर बोलते हुए घोषणा की। युवक ने अपना चेहरा पकड़ लिया क्योंकि वो अत्यधिक भय से काम कर रहा था। उसने हेनरी फैंग की ओर देखने के लिए अपना सिर उठाया, लेकिन जब उसने रसातल जैसी पोटलियों से संपर्क किया तो उसने तुरंत दूसरी ओर देखा। वो तुरंत बाद चुपचाप गली से बाहर निकल गया। भाई हेटू। शांगशिन सी ने उसकी पृष्ठभूमि को देखा, उसकी अंतरात्मा इसे बर्दाश्त करने में असमर्थ थी। बाई निंग बिंग अभिव्यक्तिहीन थी, पूरी तरह से अविचलित थी। शिंसी, मैं एक राक्षसी गु मास्टर हूँ, मेरे पास काम करने के अपने तरीके हैं, मैं सीधेपन पर जोर देता हूँ। हेनरी फैग ने सहजता से धार्मिक स्वर में समझाया। आसपास के स्टॉल मालिकों की नजर उसकी ओर पड़ी। उसने एक व्यापक नजर डाली और हर कोई नजरें मिलाने से डरते हुए दूसरी ओर देखने लगा। यदि ये अतीत में Fang Yuan था तो उसे खुद को नियंत्रित करना होगा और स्टॉल में शांति से सामान खरीदने के लिए मनाना, झूठ बोलना तरीकों का उपयोग करना होगा। लेकिन अब उसकी ताकत बढ़ गई थी और उसकी स्थिति बहुत ऊंची थी। इस प्रकार वो सबसे प्रत्यक्ष विधि का उपयोग कर सकता था। इससे ऊर्जा और समय की बचत होती है, ऐसा क्यों न करें। नेक रास्ते के लोग अपनी प्रतिष्ठा से प्यार करते थे और अपनी कोट दयाकोट का प्रदर्शन करना पसंद करते थे, अक्सर कमजोरों के लिए अच्छे काम करते थे। लेकिन युआन फैंग धर्मी नहीं था, वो राक्षसी रास्ते से था। प्राचीन काल से बड़ी मछली छोटी मछली को खाती है, छोटी मछली झींगा खाती है, ये जंगल का नियम था, योग्यतम की उत्तरजीविता।
राक्षसी कृषक मांस और रक्त को फाड़कर उन्हें पूरा खा जाते थे। हालांकि धर्मी कृषक भोजन करते समय घड़ियाली आंसू बहाएंगे, ये दावा करते हुए कि उनके पास कोई विकल्प नहीं है। बहुत से मूर्ख लोग इनके धोखे में आ जाएंगे, या शायद वे खुद से झूठ बोल रहे थे, क्रूर वास्तविकता को स्वीकार करने को तैयार नहीं थे। हे हे, सच तो ये है कि खाना तो खाना ही रहेगा। हड़पने वाला हड़पे हुए को खाता है, आक्रमणकारी आक्रमण करने वाले को खाता है, ताकतवर कमजोर को खाता है, दबाने वाला दबाए हुए को खाता है, ऊंचे लोग निचले स्तर को खाते हैं। सभी जीवित प्राणी खाते हैं, यदि नहीं तो वे जीवित नहीं रह पाते। बात सिर्फ इतनी है कि उनकी खान पान की आदतें अलग अलग हैं। Fang Yuan ने उस स्टॉल मालिक का पीछा किया और स्टॉल में मौजूद वस्तुओं के बीच से एक टोकन उठाते हुए अपना शरीर नीचे कर लिया। ये टोकन काले स्टील का बना हुआ था, बदसूरत और गंदा, जिसका आधा टुकड़ा बचा हुआ था। उस पर शब्द खुदे हुए थे, लेकिन इतने लंबे समय के बाद और उसके शरीर के दूसरे आधे हिस्से के बिना शब्दों को पहचाना नहीं जा सका। लेकिन Fang Yuan को पता था कि ये शब्द कोट फैनकोट हैं। 300 साल पहले एक राक्षसी फू मास्टर गंभीर रूप से घायल हो गया था और पानी में गिर गया था। अंततः उसे नदी के किनारे मौजूद एक युवा महिला ने बचाया था। युवा लड़की बहुत दयालु थी। राक्षसी मालिक को बचाने के बाद उसने उसे शेड में रखा और उसे रोजाना खाने के लिए भोजन दिया। राक्षसी मास्टर के ठीक होने के बाद उसकी दयालुता का शुक्रिया अदा करने के लिए उसने एक काले स्टील का टोकन बनाया जिस पर कोट फैनकोट शब्द उकेरा गया था। उसने टोकन को दो हिस्सों में बांट दिया, आधा लड़की को दे दिया और आधा खुद रख लिया। राक्षसी मास्टर के जाने से पहले उसने लड़की को निर्देश दिया, भविष्य में यदि तुम्हें कोई कठिनाई हो तो तुम डैन हो पर्वत की गुई को गुफा में जा सकती हो और मदद के लिए मुझसे मिल सकती हो। आपके निधन के बाद भी ये वादा आधे टोकन के भावी मालिक के लिए अभी भी प्रभावी रहेगा। युवा लड़की ने उनके शब्दों को अपने दिल में उकेरा, लेकिन 50 साल से भी कम समय के बाद डैनहुओ पर्वत पर एक बड़ी लड़ाई हुई और ज्वालामुखी फट गया, जिससे गुई को गुफा नष्ट हो गई। उस राक्षसी फू मास्टर को टाई कबीले ने पकड़ लिया और राक्षस दमन टवर में फेंक दिया। उसके बाद इस आधे टोकन का उपयोग बंद हो गया। इसे युवा लड़की के वंशजों द्वारा पारित किया गया था, क्योंकि इसमें राक्षसी मार्ग शामिल था। जब युवा लड़की बुढ़ापे में मर गई तो उसने अपने बच्चों को ये रहस्य नहीं बताया, जिससे ये जानकारी उसकी कब्र पर आ गई। युवा लड़की के वंशजों को कबीले ने भगा दिया और अंततः वंश के पतन के कारण वे शांग कबीले शहर में बस गए। वंशज प्रतिभाहीन और अविवाहित थे। कई पीढ़ियों के बाद केवल यही युवक शेष रह गया। ये युवक बचपन से ही बिगड़ैल था। उसका स्वभाव कोट युवा मालिक था और उसे जुआ खेलना, शराब पीना और वेश्याओं से मिलना बहुत पसंद था। अपने माता पिता की मृत्यु के बाद वो जीवित रहने के लिए समय समय पर अपनी पारिवारिक संपत्ति बेचने पर निर्भर रहते थे।
लेकिन एक बार शुभ बाजार उत्सव के दौरान उनका जीवन बदल गया। तीन भाई जो राक्षसी फू मास्टर्स थे, यहाँ खरीदारी करने आए और गलती से उन्हें स्टॉल में प्रदर्शित आधा टोकन मिल गया। अध्याय तीन सौ उनतीस। ज़ियोंग कबीले के तीन भाई। वे तीनों तुरंत बहुत खुश हो गए। उन्होंने टोकन का दूसरा आधा भाग निकाल लिया और वहीं पर पूरा टोकन बना दिया। तो ये पता चला कि उस समय राक्षसी फू मास्टर के भी वंशज थे। टाई कबीले द्वारा गिरफ्तार किए जाने से पहले उन्होंने अपने वंशजों को इस घटना को याद रखने और भविष्य में यदि संभव हो तो उस दयालुता का बदला चुकाने का निर्देश दिया। तीनों भाई इस राक्षसी फू मास्टर के वंशज थे। इस टोकन को देखने के बाद उन्होंने तुरंत इस युवा स्टॉल मालिक को मामला समझाया और उससे पूछा कि क्या उसे किसी मदद की जरूरत है। वे उसकी सहायता करने की पूरी कोशिश करेंगे। ये युवक बहुत चालाक था। उन्होंने तुरंत उत्तर दिया, उनके पास तीन अधीनस्थों की कमी है और उनकी मदद के लिए आसपास कोई नहीं है। एक साथ घुटने टेकने से पहले तीनों भाइयों ने एक दूसरे की ओर देखा और वादा किया कि वे 20 साल तक उस युवक की सेवा करेंगे। वे 20 वर्षों तक उसके सभी आदेशों को सुनेंगे, लेकिन उसके बाद वे स्वतंत्र हो जाएंगे। ये तीनों भाई युद्ध के मैदान में प्रसिद्ध थे। उनमें से प्रत्येक के पास तीसरी श्रेणी की खेती थी और वे बहुयुद्धों में सबसे कुशल थे। युवक ने तीन भाइयों की ताकत पर भरोसा किया और अगले 20 वर्षों तक विलासिता में जीवन व्यतीत किया। इस अवधि के दौरान उन्होंने तीनों भाइयों से उनके लिए भोजन, पानी, प्राचीन पत्थर लाने के लिए कहा और उन्होंने उनके सभी अनुरोधों को स्वीकार कर लिया। लेकिन 20 साल बाद तीनों भाइयों ने एहसान का बदला चुकाया और चले गए। वो लंबे समय से भूल गया था कि कैसे काम करना है और भीख मांगने में उसे बहुत शर्म आती थी। वास्तव में उसने खुद को रोका भी नहीं था और एक राजा की तरह रहना जारी रखा। आधे महीने से भी कम समय के बाद उनकी मृत्यु हो गई। बेशक ये सब Fang Yuan के पिछले जीवन में हुआ था। फिलहाल तीन राक्षसी फू गुरुओं को अभी तक आधा टोकन नहीं मिला है और ये टोकन पहले से ही Fang Yuan के हाथ में था। जहां तक उस युवक की बात है, अगर वो मर भी जाए तो किसे परवाह है। उनकी यादों के अनुसार ये आधा टोकन अगले साल केवल तीन राक्षसी गुरु मास्टर भाइयों द्वारा खोजा जाएगा। लेकिन अब जब Fang Yuan के पास आधा टोकन था तो वो उन्हें सीधे ढूंढने के लिए बाई निंग बिंग और शांगशिन सी आई को ले आया। त्योहार के मूड में तीनों भाइयों ने अपने घर के सामने एक स्टॉल भी खोला और मौज मस्ती कर रहे थे। आह, ये लॉर्ड फैंग झिंग है और लॉर्ड बाई निंग बिंग है। फैंग और बाई को देखकर तीनों जल्दी से उठ गए। उन सभी को पहले युद्ध चरण में Fang Yuan या बाई निंग बिंग द्वारा पीटा गया था। इस दुनिया में ताकत ही सब कुछ थी, राक्षसी फू मास्टर्स के लिए तो और भी अधिक। बाई निंग बिंग की रैंक चार साधना थी, जबकि Fang Yuan ने जोकाई बे को हराया था। कोई राक्षसी गुरु मास्टर नहीं था जो दोनों का सम्मान नहीं करता था।
मैं आज आप तीनों को ढूंढने के लिए यहाँ आया हूँ। Fang Yuan ने तीनों भाइयों को भावहीन होकर देखा। इन तीनों भाइयों का उपनाम जियोंग था। सबसे बड़े को जियोंग कहा जाता था, तीनों में सबसे छोटा, विनम्र और ईमानदार। वो पृथ्वी पथ रैंक तीनों प्रीचरण मास्टर थे। दूसरा जियोंग था, उसने स्लीवलेस शर्ट और शॉर्ट्स पहना हुआ था, उसका शरीर चमकीला लाल था। वो अग्निपथ रैंक तीन मध्य चरण मास्टर थे। सबसे छोटा जियोंग फेंग था, जो बांस की टोपी पहने हुए था। उसकी छोटी छोटी आंखें तेज थी और जब वो लोगों को देखता है तो उसे तिरछी नजर से देखने में मजा आता है। वो पवन पथ रैंक तीन प्रारंभिक चरण मास्टर थे। हेनरी फैंग की बातें सुनकर तीनों भाई असहज हो गए। जियोंग ने तुरंत अपनी मुट्ठी बंद की और Fang Yuan को नमस्कार किया। लॉर्ड फैंग झिंग, क्या मैं जान सकता हूँ कि मामला क्या है? अगर मेरे भाइयों ने आपको अनजाने में नाराज किया है तो मैं यहाँ आपसे माफी मांगता हूँ। Fang Yuan ने थोड़ी सी नाराजगी जताई। मुझे यकीन है कि आपने सुना होगा, मैंने एक युवा मास्टर बनने में शांग शिनसी की सहायता करने के लिए युद्ध के मंच पर हार मान ली थी। हमारे यहाँ जनशक्ति की कमी है, मैं चाहता हूँ कि आप तीनों ऐसा करें, हमसे जुड़ें। ये जियोंग कबीले के तीन भाइयों ने भावनें चढ़ा दी। वे शांग कबीले शहर में आए और केवल एक ही कारण से युद्ध के चरण में प्रवेश किया, शांग कबीले के बाहरी बुजुर्ग बनने के लिए। लेकिन अब जब Fang Yuan चाहते थे कि वे शांगशिन सी की सहायता करें, तो ये उनके लक्ष्यों से बहुत अलग था। शांगशिन सी सिर्फ एक अनुभवहीन लड़की थी और उसकी योग्यता केवल प्रथम श्रेणी की खेती थी। उन तीनों में बी ग्रेड योग्यता थी और उनका संयोजन स्ट्राइक अस्थायी रूप से रैंक चार मास्टर से मेल खा सकता था। शांगशिन सी आई के अधीन जाने और उसके अधीनस्थ बनने के लिए कहने पर तीनों भाई अनिच्छुक थे। यदि अन्य लोग ऐसा कहते तो तीनों भाई पहले ही हमला कर देते और उस व्यक्ति को पीट पीट कर मार डालते। लेकिन ये Fang Yuan ही था जिसने ऐसा कहा, जिससे तीनों मुश्किल स्थिति में आ गए। Fang Yuan ने जोकाई बे को एक युद्ध में हरा दिया था। उन्होंने इसे व्यक्तिगत रूप से देखा था, भले ही वे सेना में शामिल हो गए, वे Fang Yuan को नहीं हरा सके। फैंग झिंग यहाँ गलत इरादे से आया है। वो स्पष्ट रूप से हमें जबरदस्ती अपने वश में करने की कोशिश कर रहा है। आह, क्या दुर्भाग्य है कि फैंग झिंग ने उसे निशाना बनाया। हम तीनों उसे हरा नहीं सकते और उसके पास बाइनिंग बिंग भी है। इसके अलावा बैगनी कांटा टोकन। तीनों भाइयों ने एक दूसरे की भावनाओं को समझते हुए एक दूसरे की ओर देखा। वे तीनों अनिच्छुक थे, लेकिन परिस्थितियों ने उन्हें मजबूर कर दिया। वे केवल हार मानने का विकल्प चुन सकते थे। लेकिन Fang Yuan ने अचानक कहा, मैं तुम्हें मजबूर नहीं करना चाहता, अगर तुम इच्छुक हो तो आओ, यदि नहीं तो मैं तुम्हें मजबूर नहीं करूंगा।
तीनों भाइयों ने एक दूसरे की ओर देखा, अनिश्चित थे कि हेनरी फैंग सच बोल रहा था या सिर्फ अशालीनता से पेश आने की कोशिश कर रहा था। लेकिन जियोंग फेंग जो सबसे छोटा था, सबसे साहसी था, क्योंकि उसने ध्यान से कहा, लॉर्ड फैंग झिंग, सच बोलने के लिए हम स्वतंत्रता के आदी हैं। हम शांग कबीले के युवा मास्टर प्रतियोगिता में शामिल नहीं होना चाहते हैं। इस प्रकार इस प्रकार। अन्य दो नम्रता से मुस्कुराए और वे माफी मांगते हुए फैंग युआन और बाई निंग बिंग की ओर झुके। ओ युआन फैंग की भौहें तन गई, जैसे उसकी आंखों से ठंडी रोशनी निकली। आप तीनों वास्तव में साहसी हैं, आपने मेरे निमंत्रण को अस्वीकार करने का साहस किया। तीनों भाइयों का हृदय जोर से धड़क उठा। जियोंगटू ने जल्दी से अपनी मुट्ठियां भींच लीं और हड़बड़ी में समझाया, ये मामला नहीं है, ये मामला नहीं है। लॉर्ड फैंग झिंग, कृपया गलत न समझें, आपका निमंत्रण प्राप्त करना हमारे लिए सम्मान की बात है। मेरा भाई बहुत घबरा गया था, वो नहीं जानता था कि वो क्या कह रहा है। वास्तव में वो जो कहना चाहता था वो ये था कि हमें लेडी शांगशिनसी के अधीन जाने में खुशी होगी। हाँ हाँ, मेरा यही मतलब था, जियोंग फेंग ने जारी रखा। हे हे, उस मामले में मैं आश्वस्त हूँ। आप तीनों बहुत उत्सुक हैं, शिनसी, उन्हें स्वीकार करें। Fang Yuan शांग शिनसीआई से कहते हुए घूम गया। उसके बगल में बाई निंग बिंग ने भौहें चढ़ा दी। इस तरह जबरदस्ती मिलाने पर उन्हें उनकी वफादारी नहीं मिलेगी। इतने दूर के मातहत से क्या फायदा। शांगशिनसी को भी यही चिंता थी, लेकिन उसने फिर भी हेनरी फैंग पर विश्वास करना चुना। उसने एक कदम आगे बढ़ाते हुए तीनों भाइयों से कहा, अब से कृपया कड़ी मेहनत करें। हाँ। जियोंग कबीले के तीन भाई लेडी शिनसी आई को सम्मान देते हैं। तीनों ने अपनी मुट्ठियां बांध लीं और झुककर उदासीनता से उत्तर दिया, हा हा हा। हेनरी फैंग ने अपना सिर उठाया और हंसा। तीनों भाइयों ने सोचा, ये फैंग झिंग बहुत घृणित है, एक वेश्या का जीवन जी रहा है लेकिन फिर भी शुद्धता की प्रशंसा करने वाले स्मारक की उम्मीद कर रहा है। एक नेक तरीके से बोलना लेकिन घृणित बदमाश की तरह व्यवहार करना। ये सही है, मैं कुछ भूल गया था, ध्यान से देखो। Fang Yuan ने हंसना बंद कर दिया और एक आधा टोकन निकाला और उसे जियोंगटू की ओर फेंक दिया। जियोंगटू ने इसे अवचेतन रूप से पकड़ लिया। ये क्या है? बाकी दोनों भाइयों ने उत्सुकता से देखा, लेकिन तुरंत तीनों भाई स्तब्ध रह गए। ये ये है? शांत और स्थिर जियोंगटू चिल्लाया। जियोंगहुओ ने टोकन को पकड़ लिया और उसका बारीकी से निरीक्षण किया। जियोंग फेंग भी समझ गया कि क्या हुआ। उसने अपने भाई जियोंग उसे आग्रह किया।
भाई, जल्दी से हमारा टोकन निकालो। बाई निंग बिंग और शांगशिन सी की अजीब नजर के तहत जियोंगटू ने टोकन का दूसरा आधा भाग निकाल लिया। दो आधे टोकन पूरी तरह से एक में फिट हो गए और टोकन पर एक मायावी आग जलने लगी। ये ये असली है। जियोंग कबीले के तीन भाइयों ने चौड़ी आंखों से देखा। जियोंगटू ने कांपती भुजाओं के साथ टोकन पकड़ रखा था। क्या हो रहा है? बाई निंग बिंग और शांगशिन सी आई को कोई अंदाजा नहीं था कि क्या हो रहा है। जियोंग कबीले के तीन भाई, क्या तुमने सच में सोचा कि मैं बिना किसी कारण के यहाँ आया हूँ? तुम क्यों झिझक रहे हो? Fang Yuan ने उचित समय पर बात की। उनकी बातों ने उन्हें जगा दिया। दादाजी ने एक बार कहा था, चाहे टोकन का मालिक कोई भी हो, भले ही वो दुश्मन हो, हमें उस दयालुता का बदला चुकाना होगा। ये सही है, हालांकि दादाजी फंस गए हैं, हम उनकी प्रतिष्ठा को बर्बाद नहीं कर सकते। अब से लेडी शांगशिन सी हमारी नई मास्टर है, लेकिन केवल 20 वर्षों के लिए। कर्ज चुकाने के लिए 20 वर्ष पर्याप्त हैं। तीनों भाइयों ने जल्दी जल्दी आपस में विचार विमर्श किया। इसके बाद वे तीनों शांगशिन सी के सामने एक घुटने पर बैठ गए और अपनी मुट्ठियां भींच लीं। जियोंग टू, जियोंग हो, जियोंग फेंग तीनों भाई लेडी शिन सी का स्वागत करते हैं। वे जोश और उत्साह से भरकर पहले से भी स्वर में जोर जोर से चिल्लाने लगे। भाई हेटू, क्या हो रहा है? शांगशिन सी को पता चला कि वे ईमानदारी से उसके साथ जुड़ रहे थे और उन्हें बेहद उत्सुकता महसूस हुई। Fang Yuan ने हंसते हुए कहा, ये एक लंबी कहानी है, हम इसके बारे में अगली बार बात करेंगे। अब कुछ और सदस्यों की भर्ती करते हैं। छह लोगों का गिरोह दास बाजार में पहुंचा। दुनिया में गुलामों का व्यापार होता था। कोई भी मजबूत या समृद्ध प्रथम श्रेणी कबीला या सुपर कबीला दास व्यवसाय में संलग्न होगा। शांग कबीले के दास व्यापार को पांच कबीले बुजुर्गों के मुखिया शांगबुली द्वारा व्यक्तिगत रूप से संभाला जाता था। दास व्यापार बहुत लाभदायक था। उच्च अधिकारी किसी बाहरी बुजुर्ग को इसे संभालने देने के प्रति आश्वस्त नहीं थे। इतिहास में केवल शांग कबीले के लोग ही इसके प्रभारी थे। Fang Yuan ने पहले ही योजना बना ली थी और स्पष्ट रूप से जांच की थी। वो रास्ता दिखाते हुए आगे बढ़ा और तेजी से एक पिंजरे के पास पहुंचा। पिंजरे के भीतर बहुत सारे लोग थे। Lady Shinsi, Lord Fang Jing, Lord Bai Ning Bing, क्या आप यहाँ गुलाम खरीदने के लिए हैं? अगर ऐसा है तो मैं आपको इस पिंजरे के अंदर के लोगों को खरीदने की सलाह नहीं देता। व्यवसाय को संभालने का प्रभारी एक मास्टर तुरंत आ गया। ओह, ऐसा क्या है? शांगशिन सी ने पूछा। लेडी शिनसी को नहीं पता ये लोग वे कबीले से हैं। वे कबीले में कुछ समय पहले राजनीतिक विद्रोह हुआ था और वे कबीले के नेता को उसके छोटे भाई ने उखाड़ फेंका था। इस पिंजरे के अंदर के लोग पिछले कबीले नेता के गुट से हैं। वे अब वर्तमान वे कबीले नेता द्वारा बेचे जा रहे हैं।
गु मास्टर ने उत्तर दिया। शिंसी को तुरंत समझ आ गया कि उसने उन्हें इन दासों को न खरीदने की सलाह क्यों दी। वे कबीला प्रथम श्रेणी का कबीला था। हालांकि ये शांग कबीले से छोटा था, फिर भी ये दक्षिणी सीमा में एक प्रसिद्ध कबीला था। कहा जाता है कि वे कबीले की राजनीतिक उथल-पुथल को शांगयान फी का समर्थन प्राप्त था। वर्तमान वेई कबीले के नेता ने भी कबीले के लोगों को बंधक के रूप में शांग कबीले में भेज दिया। कई वेई कबीले के बुजुर्गों ने भी गुप्त रूप से अपनी संपत्ति शांग कबीले को हस्तांतरित कर दी। वेई कबीले को पहले से ही शांग कबीले की कठपुतली कहा जा सकता है। शांग शिनसी के लिए जो शांग कबीले के युवा मास्टर बनने के लिए प्रतिस्पर्धा कर रहे थे, ये लोग मुसीबत थे। लेकिन Fang Yuan ने तुरंत कहा, हम इन लोगों को खरीद रहे हैं। बुरे काम करना लेकिन फिर भी अच्छी प्रतिष्ठा और प्रशंसा की उम्मीद करना। वापस अध्याय 330। वे देशिन ये लॉर्ड फैंग झिंग, क्या आप इन्हें खरीदने के बारे में निश्चित हैं? गु मास्टर प्रभारी झिझके। क्यों, क्या तुम्हें मेरे निर्णय पर संदेह है? हेनरी फैंग ने उस पर सीधी नजर डाली। ये गु मास्टर हंसा। वो एक शांग कबीले का व्यक्ति था। वो जियोंग कबीले के भाइयों की तरह हेनरी फैंग से नहीं डरता था। मैं हिम्मत नहीं करूंगा, मैं हिम्मत नहीं करूंगा। उसने शांगशिन सीआई की ओर मुड़ते हुए अपनी मुट्ठी पकड़ ली। अगर मैं गलत नहीं हूं तो लॉर्ड फैंग इन दासों को लेडी शिनसीआई के अधीनस्थों के रूप में कार्य करने के लिए खरीद रहे हैं। लेकिन वे युवा मास्टर पद के लिए प्रतिस्पर्धा करने वालों के लिए वास्तव में बुरी खबर है। लेडी शिनसी, आप बहुत बुद्धिमान हैं, आप क्या सोचती हैं? शांगशिनसी की नजरें Fang Yuan पर केंद्रित थीं। वो मुस्कुराई और उत्तर दिया, भाई हेटू का निर्णय मेरा निर्णय है। जैसा वो कहता है वैसा ही करो। क्या ऐसा है? गु मास्टर प्रभारी मुस्कुराने से पहले दंग रह गए। चूंकि लेडी शिनसी ऐसा कहती है, मैं तदनुसार ऐसा करूंगा। सच बोलने के लिए मैं आपके समर्थक लेडी शिनसी हूँ। आप बहुत ज्यादा बोल रहे हैं। हेनरी फैंग ने गु मास्टर को ठंडी नजरों से देखा और उसे बेरहमी से टोक दिया। हे हे। गु मास्टर हंसे। फिर मैं आपके लिए प्रक्रियाएं तय करूंगा, लेकिन बहुत सारे लोग हैं, बहुत सारी प्रक्रियाओं से गुजरना होगा। आपको एक दिन इंतजार करना होगा। एक दिन बाद बम। Fang Yuan ने अपना पैर उठाया और लात मारी। उस गु मास्टर को ये उम्मीद नहीं थी कि Fang Yuan हमला करेगा और उसे पकड़ लिया गया और पेट पर चोट लगी। तीस कदम से अधिक दूर उड़ते हुए उसने एक दर्शक को टक्कर मार दी और खून की उल्टी के बाद बेहोश होकर जमीन पर गिर पड़ा। शांग कबीले शहर में लड़ने की हिम्मत कौन करता है? क्या आप जीने से थक गए हैं?
जल्दी से अपने आप को समर्पित कर दो। इस तरह के हंगामे ने तुरंत ध्यान आकर्षित किया। दास बाजार पर पहले से भारी पहरा था, तुरंत ही गु मास्टर सके तीन समूहों ने आकर उन्हें घेर लिया। वो मैं था। युआन फैंग को खड़े होने में कोई डर नहीं था। ये फैंग झिंग है। क्रोधित समूह ने Fang Yuan को देखा और तुरंत अपना जोश खो दिया। Fang Yuan के पास रैंक चार की युद्ध शक्ति थी, वे केवल रैंक दो थे और उनके नेता जिनके पास सबसे अधिक खेती थी, वे प्रारंभिक चरण में रैंक तीन के थे। वे हेनरी फैंग के लिए साइड डिश भी नहीं हो सकते थे। Fang Yuan मौके पर खड़ा हो गया और उसने अपना बैगनी कांटा वाला टोकन निकाल लिया। शांग कबीले गु मास्टर्स ने टोकन देखा और उनकी आभा एक बार फिर कम हो गई। नेता का उग्र और भयानक चेहरा तुरंत बदल गया, क्योंकि वो मुस्कुराया और विनम्रता से Fang Yuan से कहा, लॉर्ड फैंग झिंग, हम सभी जानते हैं कि आप शांग कबीले के सम्मानित अतिथि हैं, लेकिन यहाँ तक कि एक अतिथि भी शांग कबीले में बल का सहारा नहीं ले सकता। आपने हमें भी घायल कर दिया। कुलों के लोग नियमों के अनुसार नियम के अनुसार मुझ पर उनतालीस आदिम पत्थरों का जुर्माना लगाया जाएगा। हेनरी फैंग ने तुरंत कहा। नेता हैरान थे, उन्हें उम्मीद नहीं थी कि Fang Yuan शांग कबीले के नियमों से इतनी अच्छी तरह वाकिफ होंगे। Fang Yuan ने अपना हाथ लहराते हुए प्राचीन पत्थरों का एक थैला बाहर फेंका। अंदर पचास प्राचीन पत्थर हैं, परिवर्तन रखें। नेता को एक भिखारी की तरह महसूस करते हुए आदिम पत्थर प्राप्त हुए। जब वो दूसरों के साथ चला गया तो उसके चेहरे पर हैरान और स्तब्ध अभिव्यक्ति थी। यदि हेनरी फैंग के पास ताकत नहीं होती तो बैगनी कांटेदार टोकन के साथ भी वो इतनी आसानी से इससे बाहर नहीं निकल पाता। लेकिन अब वो मजबूत था, यहाँ तक कि शांग कबीले शहर में भी अगर वो शांग कबीले के लोगों की पिटाई करता, जब तक कि ये कोई महत्वपूर्ण व्यक्ति नहीं होता, तब तक कोई परिणाम नहीं होता। गु मास्टर प्रभारी को Fang Yuan द्वारा बेहोश कर दिया गया था। दास बाजार ने तुरंत उनकी देखभाल के लिए एक और गु मास्टर को भेजा। हम इस पिंजरे में मौजूद सभी लोगों को खरीद रहे हैं, Fang Yuan ने पिंजरे की ओर इशारा करते हुए कहा। पिंजरे के अंदर लोगों ने Fang Yuan को देखा। उनमें से अधिकांश की अभिव्यक्ति चकित या स्तब्ध थी, लेकिन कुछ ने गुस्से से उसकी ओर देखा। खरीदारी के मामले में Fang Yuan के लापरवाह रवैये ने उन्हें बेहद अपमानित महसूस कराया। हाँ हाँ हाँ। नए गु मास्टर ने हेनरी फैंग की विनम्रता से देखभाल करते हुए अपना पसीना पोंछा। पंद्रह मिनट से भी कम समय में सारी प्रक्रियाएं पूरी होगी। ये रैंक तीन का जहर बिच्छू गु है, कृपया इसे अच्छी तरह से रखें लॉर्ड फैंग झिंग। अंत में गु मास्टर ने Fang Yuan को एक गु कीड़ा सौंप दिया। इस जहर बिच्छू गु का शरीर सफेद था, निर्दोष चीनी मिट्टी के बर्तन की तरह, और दो अंगुलियों के आकार का था। ये तीसरी श्रेणी का गुत्था, जिसकी केवल एक ही क्षमता थी।
शौच करना। इससे उत्पन्न बिच्छू का मल सिंह के समान काला था। ये रैंक दो गुठा। कहावत है, बिच्छू का मल दुनिया में एक है। इस बिच्छू का मल गु प्रत्येक में एक अनोखा जहर था। एक बार किसी पर प्रयोग करने के बाद उन्हें हर सात दिनों में एक बार विषहरण करने के लिए संबंधित जहर बिच्छू गु की आवश्यकता होती थी। दासों को नियंत्रित करने का ये सबसे आम तरीका था। हालांकि बेहतर प्रभाव के साथ गुलामी गु भी है, लेकिन ये पांचवें स्थान पर था। ये महंगा और दुर्लभ था, इसका सामान्यतः उपयोग नहीं किया जा सकता था। जहर बिच्छू गु, हालांकि शांगशिन सीआई इसे सक्रिय नहीं कर सका और इसे शौच नहीं कर सका, वो किसी भी आदिम सार का उपयोग के बिना किसी को डंक मार सकता था। Fang Yuan ने पहले इस जहर बिच्छू गु को शांगशिन सीआई को सौंपने और उसे इसे परिष्कृत करने देने से पहले इसे परिष्कृत करने की योजना बनाई। उसे स्वयं ऐसा करने देना बहुत कठिन था। आपने क्या कहा? किसी ने उन वेई कबीले के दासों को खरीदा। मैंने आपको क्या निर्देश दिया था? मैंने आपको उन पर ध्यान देने के लिए कहा था। शांत की उन के साथ इसे निपटाने के लिए मेरे लिए कुछ दिन प्रतीक्षा करें और स्थिति शांत होने के बाद उन्हें खरीद लें। नीचे अध्ययन कक्ष में जब शांग पुलाओ ने प्रभारी गु मास्टर को डांटा तो उनके चेहरे पर बदसूरत अभिव्यक्ति थी। प्रभारी गु मास्टर पीले भाव के साथ बिस्तर पर लेटे हुए थे। Fang Yuan द्वारा लात मारे जाने के बाद वो अभी जगा ही था कि शांग पुलाओ उससे पूछताछ करने आया। युवा मास्टर पुलाओ, मैंने पहले से ही अपना सर्वश्रेष्ठ प्रयास किया। मैं उनके बीच कलह पैदा करना चाहता था, लेकिन शांगशिन ने मेमने की तरह फैंग झिंग की बात सुनी। मैंने रोकने की कोशिश की, लेकिन इससे पहले कि मैं अपनी बात पूरी करता, Fang Yuan ने मुझे उड़ा दिया और मुझे बेहोश कर दिया। प्रभारी गु मास्टर ने बिस्तर पर लेटते समय बिना सोचे समझे समझाया। आह, ये वेई कबीले के लोग एक समय आधिकारिक व्यक्ति थे जो वेई कबीले के संचालन को नियंत्रित करते थे। उनके पास उच्च साधना और प्रबंधन का अनुभव है। अगर मैं उन्हें प्राप्त कर सकता हूँ तो मैं स्वयं आधा वेई कबीला बना सकता हूँ। उनमें से वेई कबीले का पहला महिला वेई डिशिन गार्डों का पोषण करने में सबसे कुशल हैं। वेई कबीले के नेता की रक्षक सेना एक समय में प्रसिद्ध थी। उन्होंने कई हत्या के प्रयासों को सफलतापूर्वक रोका था, यहाँ तक कि एक ही बार में पांच रैंक तीन फू मास्टर्स के हमले को भी रोका था। यदि वे उस आंतरिक संकट के लिए नहीं होते तो वे ऐसा कैसे कर सकते थे इतनी आसानी से टूट जाना। शांग पुलाओ ने एक लंबी आह भरी। मैं अब आपसे पूछ रहा हूँ, क्या स्थिति को बचाया जा सकता है? उसने फू मास्टर प्रभारी की ओर तेजी से देखा।
गु मास्टर ने रोते हुए स्वर में समझाते हुए अपना सिर हिलाया। उन सभी को पहले ही लाया जा चुका था, पूरी प्रक्रिया उचित थी और कोई समस्या नहीं थी। युवा मास्टर, मैंने तुम्हें विफल कर दिया है। कोई बात नहीं, खूब आराम करो। शांग पुलाव ने ये सुना और अपना सिर उठाने से पहले सांत्वना का एक शब्द देते हुए अपनी रुचि खो दी। अगले दिन की सुबह नानके उद्यान के आवासीय चौराहे पर वे कबीले के तीस से अधिक सदस्य खड़े थे। Fang Yuan और शांगशिन सी एक साथ आए। इससे पहले Fang Yuan ने जहर बिच्छू गु को परिष्कृत करने में शांगशिन सी की मदद की थी। रैंक तीन का गु अभी भी उसके लिए बहुत मजबूत था। इस प्रकार Fang Yuan ने जहर बिच्छू गु को नियंत्रित करने में उसकी सहायता के लिए कुछ अन्य गुगिरे को चुना। आज से शांगशिन सी आपकी नई मास्टर है, आप उसका अभिवादन क्यों नहीं कर रहे हैं? Fang Yuan ने उनके सामने जहर बिच्छू उसे सौंप दिया। शांगशिन सी आई को सम्मान देते हुए वे ही कबीले के लोगों ने धीरे धीरे फर्श पर घुटने टेक दिए। उनकी आवाजें सुनसान थीं, बेबसी और स्तब्धता से भरी हुई थीं। वे सभी कठपुतलियों की तरह व्यवहार कर रहे थे। उन्हें कबीले से निष्कासित कर दिया गया। अच्छा जीवन जीने वाले ये सभी आधिकारिक लोग गुलाम बन गए थे। उनका निराश और कम उत्साह वाला व्यवहार पूरी तरह से स्वाभाविक था। इन लोगों को देखकर कोई भी इनका उपयोग करके आश्वस्त कैसे महसूस कर सकता है। शांगशिन को उन पर दया आ गई, लेकिन खुद के लिए भी चिंता हुई। वे देशिन, बाहर आओ, मैं तुम्हारे साथ एक निजी बातचीत करना चाहता हूँ। हेनरी फैंग ने एक महिला की ओर इशारा करते हुए अपना हाथ बढ़ाया। वे अचानक ऊर्जावान हो गए, क्योंकि उनकी कई अचंभित करने वाली अभिव्यक्तियां उग्र और मजबूत होगी। आप क्या चाहते हैं? कई लोगों ने वे देशिन को बचाते हुए अपने शरीर को हिलाया। मैं तुम्हें चेतावनी दे रहा हूँ, उस पर उंगली मत उठाओ। उनमें से एक ने बड़ी सतर्कता दिखाते हुए हेनरी फैंग पर उंगली उठाई। स्मैक! हेनरी फैंग की अभिव्यक्ति गहरी हो गई, जैसे ही वो कुछ कदम आगे बढ़ा और एक थप्पड़ मारा। जिस व्यक्ति ने उसकी ओर इशारा किया, उसे भारी बल द्वारा उड़ा दिया गया। उसके टूटे हुए दांत जमीन पर गिरने से उसका मुंह खून से भर गया। ऐसा लगता है कि आप अभी भी वास्तविकता से स्पष्ट नहीं हैं। हालांकि मैंने आप सभी को खरीदने के लिए बहुत पैसा खर्च किया है, लेकिन मैं मनोरंजन के लिए आप में से कुछ को मारने के खिलाफ नहीं हूँ। तो क्या हुआ अगर मैं आपके कबीले के नेता की पत्नी के साथ कुछ भी करना चाहता हूँ, तो क्या क्या आप मुझे रोक सकते हैं? हेनरी फैंग की अभिव्यक्ति क्रूर थी और उसकी आवाज बर्फ की तरह ठंडी थी। आप।
वे कबीले का गिरोह क्रोधित हो गया। कुछ युवाओं ने अपनी मुट्ठियां भींच ली, लेकिन उन्होंने दोबारा बोलने की हिम्मत नहीं की। तुम सब खड़े हो जाओ। वे देशिन ने बाहर निकलते ही उन्हें एक तरफ खड़ा कर दिया। हालांकि उसका चेहरा गंदा था, लेकिन ये उसकी सुंदर आरो जैसी उपस्थिति को छिपा नहीं सका। उसने हेनरी फैंग को प्रणाम किया। लॉर्ड फैंग झिंग को इस नीच नौकर से क्या चाहिए? Fang Yuan ने अपने शरीर का निरीक्षण करने के लिए तीखी निगाहों का उपयोग करते हुए ठंडे स्वर में कहा, लेडी वेई, आप बहुत ज्यादा बोलती हैं। बस मेरा अनुसरण करो और मैं जो कहता हूँ उसका पालन करो। इतना कहकर वो पलट गया। चॉपिंग ब्लॉक पर मांस के रूप में वे देशिन भी असहाय थी। उसने अपने दांत पीस लिए और Fang Yuan के पीछे पीछे झील के मंडप तक चली गई। ठंडी हवा चली, जिससे झील की सतह पर लहरें उठने लगीं। झील में कार्प तैर रहे थे और पानी की सतह कमल के पत्तों से भर गई थी। पत्तों के भीतर लाल और सफेद फूलों की कलियां थीं। इस तरह के खूबसूरत दृश्यों ने वे देशिन को थोड़ा आराम दिया, लेकिन Fang Yuan के अगले वाक्य ने उसे परेशान कर दिया। उन्होंने कहा, लेडी वेई, मुझे आप में बहुत दिलचस्पी है। वेई देशिन ने तुरंत जमीन पर घुटने टेक दिए। ये नौकर नीच है। ये मेरे लिए बहुत सम्मान की बात है कि मेरी उपस्थिति ने लॉर्ड फैंग झिंग का ध्यान आकर्षित किया, लेकिन मैं अपने गंदे शरीर को भगवान के भव्य और मर्दाना शरीर को अर्पित करने की हिम्मत नहीं करता। हा हा हा, Fang Yuan ने दिल से हंसते हुए कहा, वे देशिन, गलत मत होइए। मुझे आपकी प्रतिभा में बहुत दिलचस्पी है। आपका शरीर और रूप रंग मेरी नज़र में सिर्फ कंकाल का एक जोड़ा है। इसके बाद मैं चाहता हूं कि आप वफादार महिलाओं के एक समूह का पालन पोषण करें शांगशिन सीआई के लिए गार्ड। साथ ही आपको अपने वे कबीले के लोगों को ठीक से प्रेरित करना होगा, उन्हें कड़ी मेहनत करने और सकारात्मक दृष्टिकोण रखने के लिए कहना होगा। Fang Yuan को ऐसा कहते हुए सुनकर वेई डिशिन ने राहत की सांस ली, जैसा कि उसने वादा किया था। हाँ, ये नौकर भगवान के आदेशों का पालन करेगा। हे हे हे, Fang Yuan ने फिर से गहराई से हंसते हुए गहरे अर्थ के साथ कहा, लेडी वेई, मुझे पता है कि आप गर्भवती हैं और मैं आपके इरादों को जानता हूँ। आप अपने पति के एकमात्र वंश को संरक्षित करना चाहती हैं और साथ ही सटीक जानकारी के लिए अपने छोटे भाई वे शिनजिंग से संपर्क करें। तुमसे बदला लेने के लिए क्या मैं सही हूँ? जैसे ही उसने ऐसा कहा, वेई देशिन का चेहरा पीला पड़ गया और उसका नाजुक शरीर कांपने लगा। अध्याय 331। चौथी रैंक पर उन्नति। वे देशिन को अपनी हालिया शारीरिक प्रतिक्रियाओं से पता चला कि वो गर्भवती थी। उसके गर्भ में नए जीवन ने उसे बड़ी आशा दी। ये उसका सबसे बड़ा रहस्य था और उसने कभी सोचा भी नहीं था कि कुछ ही दिनों बाद कोई बाहरी व्यक्ति इसे सीधे उजागर कर देगा। इससे उसे झटका कैसे नहीं लगता, वो घबराती कैसे नहीं।
Fang Yuan के पिछले जीवन में वे डिशिन ही थे जिन्होंने शांग पुलाव को शांग के उन्हीं के खिलाफ जीतने में मदद की और एक समय में युवा कबीले नेता के पद के लिए सबसे लोकप्रिय उम्मीदवार बन गए। हालांकि धर्मी और राक्षसी के बीच महान युद्ध में वे देश इन और वे शेनजिंग ने गुप्त रूप से एक दूसरे से संपर्क किया और वो कबीले को शांग कबीले के खिलाफ योजना बनाने में मदद की। वे कबीले को एक झटके में खत्म कर दिया और अपने पति की हत्या का बदला लिया। इसका खुलासा होने के बाद वे देश इनको शांगयानफी का नुकसान पहुंचाने वाले पहले व्यक्ति होने के लिए प्रसिद्धि मिली। इस प्रकार शांग पुलाव को फंसाया गया और कबीले से निष्कासित कर दिया गया, जिसका दुखद अंत हुआ। कोई कह सकता है कि उसकी सफलता और हार दोनों वेई देशिन के कारण थीं। वेई देशिन की प्रतिभा उत्कृष्ट थी और अब Fang Yuan के हाथ में आ गई थी। उसे नियंत्रित करना और शांगशिनसी के लिए उससे काम करवाना हेनरी फैंग के लिए कोई मुश्किल बात नहीं थी। वे देशिन, तुम्हें डरने की जरूरत नहीं है। जब तक तुम शांगशिनसी की मदद करने की पूरी कोशिश करोगे, मैं तुम्हें कुछ नहीं करूंगा। मैं तुम्हारे गर्भ में पल रहे बच्चे को ठीक से पालने में भी तुम्हारी मदद कर सकता हूँ। साथ ही मैं आपको सलाह देता हूँ कि आप कुछ समय के लिए अपने छोटे भाई वे शेनजिंग की तलाश न करें। उसे पहले ही वो कबीले द्वारा भर्ती कर लिया गया है और उस पर हर समय नजर रखी जा रही है। यदि आप मुझ पर विश्वास नहीं करते हैं तो उसका पता लगाने के लिए आपका स्वागत है खुद के लिए। हेनरी फैग ने अपनी उंगलियों को सहलाया। वो अपनी पीठ सीधी करके पत्थर की कुर्सी पर बैठा था और उसके स्वर से ऐसा लग रहा था कि सब कुछ उसकी हथेली में है। वे देशन पर उनका रवैया पूरी तरह से हावी था। जमीन पर घुटनों के बल बैठते ही उसके चेहरे के भाव बदल गए। उसने कई बार अपना मुंह खोला मानो कुछ कहना चाह रही हो, लेकिन आखिरकार चुप रहना ही बेहतर समझा। अंत में उसने हेनरी फैंग की ओर अपना सिर गहराई से झुकाया, उसका माथा जमीन को छू गया और वो सम्मानजनक स्वर में बोली, मैं। हालांकि उसने अभी अपना मुंह खोला ही था कि Fang Yuan ने उसे रोका। और कुछ कहने की जरूरत नहीं है, कोई मतलब नहीं है। आपका और आपके कुल के लोगों का प्रदर्शन सबसे अच्छा जवाब होगा। आप अब जा सकते हैं। हेनरी फैग ने अपना हाथ लहराया। वे देश ही जा सका। Fang Yuan कुछ देर तक बिना उठे मंडप के अंदर बैठे रहे। उन्होंने वे देशिन की आकृति को देखा, क्योंकि वो धीरे धीरे हरे पेड़ों की कतारों में गायब हो गई थी। वो जानता था कि इस बातचीत के बाद वो अपनी पूरी ताकत से शांगशिनसी की सहायता करेगी। आखिरकार अपने पिछले जीवन में शांग पुलाव ने भी उसके गर्भ में पल रहे बच्चे का फायदा उठाकर उसे पूरी तरह से उसकी मदद करने के लिए लोभाया था। ठंडी हवा चली। हेनरी फैग ने झील की सतह को देखा। झिलमिलाती झील उसकी अथाह हंसी काली आंखों में झलक रही थी। वो चुप था।
अब शांगशिन सी के पास वे कबीले के लोग हैं जो उसकी मध्य और निचली नींव के रूप में कार्य करेंगे। वे देश इनके साथ वो महिला रक्षकों को संगठित कर सकती है और एक शक्तिशाली और स्थिर सशस्त्र बल बना सकती है। तीन जियोंग भाई भी हैं जो उसके सेनापति होंगे और उसके पास भरोसेमंद सहायकों के रूप में उसके निजी नौकर जियोडाई और जियोल एन हैं। इसके साथ उसके बल की सामान्य रूपरेखा का निर्माण किया गया है। ये इस युवा मास्टर प्रतियोगिता से निपटने के लिए पर्याप्त है। लेकिन अगर हम झो उगवान को भर्ती कर सकते हैं और उसे प्रबंधक बना सकते हैं तो ये युवा मास्टर पद निश्चित रूप से होगा बैग। वे देशिन जियोंग कबीले के तीन भाई जियोडाई, जियोलेन सभी जनरल हैं, जबकि झोकवान कमांडर होंगे। Fang Yuan बहुत स्पष्ट थे कि भरपूर अनुभव और उत्कृष्ट प्रतिभा वाले झोकवान की मदद से शांगशिन सीआई निश्चित रूप से युवा मास्टर सा पद जीतेंगे और ये और भी अधिक स्थिर होगा। भले ही शांगशिन सी ने कड़ी मेहनत नहीं की, झोकवान की मदद से उसकी ताकतें मजबूत हो गई और धीरे धीरे विशाल आकार में बढ़ गई। केवल झोकवान ही शांगशिन सीआई के इन अधीनस्थों को नियंत्रण में रख सकता था। अभी शांगशिन सी इन प्रतिभाओं को चकित नहीं कर सका। आखिरकार वो अभी भी बहुत छोटी थी, उसकी योग्यता ऊंची नहीं थी और उसकी साधना पर्याप्त नहीं थी। गु मास्टर दुनिया में नियम क्रूर और वास्तविक है। पहली चीज जो कोई देखता है वो ताकत है, बाकी पूरक हैं। हालांकि जो उगवान को वश में करना इतना आसान नहीं होगा, विशेष रूप से अब जबकि झोकवान को भर्ती करने में शांगशिन सी की विफलता की अफवाहें एक दर्जन से अधिक बार फैल चुकी थी और उनका विशद विवरण दिया गया था। Fang Yuan को पता था कि कोई व्यक्ति परेशानी पैदा करने और शांगशिन सीआई की प्रतिष्ठा पर आघात करने के लिए गुप्त रूप से ऐसा कर रहा था, लेकिन यद्यपि Fang Yuan को ये पता था, उसने इसे रोका नहीं। अभी समय ठीक नहीं था और उसके पास पहले से ही एक योजना थी। कई दिनों के बाद रात में नानके उद्यान के एक गुप्त कमरे में जोर से मारना, जोर से मारना, छिद्र में लहरें उठी और हजारों सफेद चांदी के बर्फ के टुकड़े घूम गए। Fang Yuan की इच्छा के तहत शिखर चरण रैंक तीन आदिम सारे पर चढ़ दीवारों पर पहुंचे। दस हजार जानवरों की उछल कूद या आकाश गंगा की गति की तरह नब्बे प्रतिशत आदिम समुद्र एक राजसी और असीम शक्ति के साथ मध्यम और निम्न श्रेणी की योग्यताओं से कहीं ऊपर सब कुछ में बह गया। प्राइम एसेंस ने एपर्चर दीवारों को लगातार साफ किया। धीरे धीरे और चुपचाप सफाई से Fang Yuan की एपर्चर दीवारों में एक छिपा हुआ बदलाव आया। जब ये परिवर्तन एक निश्चित सीमा तक जमा हो जाता है तो ये गुणात्मक परिवर्तन का कारण बनेगा और उसकी साधना को तेजी से दूसरे क्षेत्र में ले जाएगा। ये क्षेत्र चौथे स्थान पर था।
Fang Yuan ने रैंक तीन शिखर चरण में आगे बढ़ने के लिए अवशेष गु का उपयोग किया और फिर बाइनिंग बिंग और हदी मानसिकता गु की मदद से उसकी साधना तेजी से प्रगति कर रही थी। हर दिन उसने इतनी प्रगति की जो सामान्य लोगों की कल्पना से भी परे थी। रैंक चार, मैं केवल एक कदम दूर हूँ। हेनरी फैंग के दिल में यह अनुभूति और अधिक तीव्र होती जा रही थी। हालांकि आदिम समुद्र की सतह लगातार घटती रही। स्नो सिल्वर प्राइमल एसेंस ने रैंक चार क्षेत्र की सीमाओं पर हिंसक हमला किया, जिससे भारी मात्रा में प्राइमल एसेंस भस्म हो गया। नब्बे प्रतिशत आदिम समुद्र से कोई मदद नहीं मिली और द्वार की दीवारों को पहले से ही साफ करके शुद्ध कर दिया गया था, लेकिन कोई बदलाव नहीं हुआ। हालांकि रैंक चार केवल एक कदम दूर थी, ये कदम एक गहरी नाली की तरह था जिसे पार करना बहुत मुश्किल था। कोई नहीं जानता था कि रैंक तीन और रैंक चार के बीच की सीमा पर कितने गु मास्टर्स को रोक दिया गया था और कितनी भव्य महत्वाकांक्षाओं को दबा दिया गया था। जैसे ही हेनरी फैग ने खाली छिद्र को देखा, ठीक उसी समय छिद्र से पीले सोने के झरने की एक धारा नीचे गिरी। ये बाहरी दुनिया से आया है। ये हड्डी मानसिकता गु के माध्यम से बाइनिंग बिंग द्वारा सुदृढ़ीकरण था। हालांकि ये केवल रैंक चार प्रारंभिक चरण का हल्का सोना आदिम सार था, लेकिन जैसे ही ये प्रकट हुआ, Fang Yuan का परचर कांप गया। Fang Yuan की इच्छा के तहत झरना जैसा आदिम सार एक ज्वार की लहर में बदल गया और बर्फ के चांदी के आदिम सार के चरणों का अनुसरण करते हुए एपर्चर दीवारों की ओर बढ़ गया। इसके पहले की सारी जमा पूंजी इसी क्षण फूट पड़ी। दरार। एक धीमी ध्वनि के बाद छिद्र की दीवारों पर छोटी छोटी दरारें दिखाई देने लगीं। दरारों से चमकदार सफेद रोशनी फूट पड़ी। दरारें बढ़ती गईं और क्रिस्टल की दीवारें हिमशैल के ढहने की तरह ढहने लगीं। टुकड़े आदिम समुद्र की तली की ओर गिरने लगे और शून्य में बदल गए। पूरे दो घंटे बाद बाइनिंग बिंग के आदिम सार के निरंतर समर्थन के तहत ये परिवर्तन समाप्त हो गया। क्रिस्टल की दीवारें अब देखने को नहीं मिली, उनकी जगह पतली प्रकाश झिल्ली की परत ने ले ली। हालांकि ये सफेद रोशनी और भी अधिक चमकदार थी और पूरे छिद्र पर चमक रही थी। हल्के सुनहरे आदिम सार की एक बूंद समुद्र के तल से तैर कर ऊपर आई। पीला सोना आदिम सार। Fang Yuan रैंक चार के दायरे में आगे बढ़े। आखिरकार मैं चौथी रैंक पर पहुंच गया। शांग कबीले शहर में केवल दो से तीन वर्षों के दौरान मैंने इतनी बड़ी प्रगति की। हेनरी फैग ने धीरे से अपनी आंखें खोलीं। चमकदार तेज रोशनी उनके बीच चमकी और अंधेरे गुप्त कमरे में बिजली की किरण खींची। वो इस परिणाम से प्रसन्न थे। दो से तीन साल की छोटी अवधि का उपयोग करके चौथे स्थान पर आगे बढ़ने में सक्षम होने के लिए उन्हें पहले हदी मानसिकता बाइनिंग बिंग और फिर शांग कबीले शहर के अनुकूल वातावरण को श्रेय देना होगा। साथ ही इसका श्रेय उनके पिछले जीवन के प्रचुर अनुभव और उनके स्वयं के प्रयासों को भी गया। चौथी रैंक पर आगे बढ़ने का मतलब एक पूरी नई दुनिया में कदम रखना है।
नश्वर संसार में रैंक एक और दो केवल निम्न स्तर थे, रैंक तीन मध्यम स्तर था, जबकि रैंक चार और पाँच उच्च स्तर थे। कई कुलों के बुजुर्ग सभी चतुर्थ श्रेणी के थे। यदि गुयू पर्वत अभी भी अस्तित्व में होता तो Fang Yuan अब कबीले के नेता के पद के लिए लड़ सकता था। चाहे वो दक्षिणी सीमा हो, मध्य महाद्वीप हो या अन्य स्थान, रैंक चार की खेती एक गु मास्टर को हर जगह घूमने के लिए पर्याप्त थी। रैंक चार कल्टीवेशन के साथ गु मास्टर से एक बड़ी ताकत थे। कई कुलों में केवल एक या दो रैंक चार गु मास्टर्स थे। इस स्तर पर पहुंचने के बाद कहा जा सकता है कि Fang Yuan बड़ा हो गया है और अधिकांश गु मास्टर्स से आगे निकल गया है। पुनर्जन्म के बाद से मेरी साधना अब चौथे स्थान पर पहुंच गई है। मेरे पिछले जीवन की तुलना में ये गति अनगिनत गुना तेज है। पहले एक कदम उठाकर और फिर कदम दर कदम आगे बढ़ते हुए मैंने लगातार अपना लाभ अर्जित किया है और आज की उपलब्धि तक पहुंच गया हूं। ये सब मेरे पिछले जीवन के अनुभव की मदद के कारण था। Fang Yuan को इस बात का अधिक से अधिक एहसास था कि रैंक छह गु स्परिंगोटम सिकाड़ा कितना दुर्जेय था। स्परिंगोटम सिकाड़ा के कारण ही उसे एक और मौका मिल सका। हालांकि हालांकि मैं चौथे स्थान पर पहुंच गया हूं, स्परिंगोटम सिकाड़ा की रिकवरी गति भी तेज हो रही है। एपर्चर पर इसका दबाव भी बड़ा होता जा रहा है। रैंक चार बिल्कुल नया प्रारंभिक बिंदु है। मैं हल्के सोने के प्राइमल सार के साथ कई और रैंक चार गु का उपयोग कर सकता हूँ। इसके बाद मुझे चार्जिंग क्रश गु को परिष्कृत करने की आवश्यकता है, लेकिन इससे पहले मुझे अभी भी कुछ करना है। चौथा भीतरी शहर, ये वो जागीर है जिसका प्रभारी झोगवान है। हेनरी फैंग एक आंगन के अंदर अपने पीछे हाथ रखकर खड़ा था और उसका स्वर उदासीन था। तुरंत उसे एक अधीनस्थ से उत्तर मिला, हाँ लॉर्ड फैंग झिंग। फिलहाल Fang Yuan के पीछे बाई निंग बिंग, जियोडाई, जियोंगन ब्रदर्स के साथ वे देश इन और उनके लोग खड़े थे, जिन्होंने हाल ही में कुछ गु को परिष्कृत करने के बाद अपनी कुछ ताकत वापस पा ली थी। ये वही जगह है। मिसी और मैं यहाँ कई बार आए, लेकिन हर बार हमें नजरअंदाज कर दिया गया। जियोडाई ने बगल से गुस्से में कहा, भगवान, यदि आप मेरे गुरु को देखना चाहते हैं तो कृपया हमें अपना विजिटिंग पत्र भेजें। मेरे गुरु इस समय दोपहर की झपकी ले रहे हैं। दरवाजा वाला आगे आया और अहंकार से कहा। उसने जियोडाई को पहचान लिया और समझ गया कि ये शांगशिन सीआई के लोग थे। दोपहर की झपकी, विजिटिंग लेटर। हे हे हे। इससे पहले कि उसकी अभिव्यक्ति तुरंत धुंधली हो जाए, हेनरी फैंग ठंडे स्वर में हंसा। उसने अपना हाथ लहराया, जाओ, दरवाजा तोड़ दो। हे हे हे।
हर कोई थोड़ी देर के लिए स्तब्ध रह गया, क्योंकि तीन जियोंग भाइयों ने मोर्चा संभाला और बड़े कदमों के साथ आगे बढ़े। आप आप क्या करने की कोशिश कर रहे हैं? दरवाजा बंदा अत्यधिक घबराया हुआ महसूस कर रहा था और चिल्लाने से खुद को रोक नहीं पा रहा था। तुम घटिया इंसान ने हमारा रास्ता रोकने की हिम्मत की, दफा हो जाओ। जियोंग ने बुरी मुस्कान दी और लात मारी, जिससे दरवाजा उड़ गया। टकराना। जियोंग ने बड़ी जागीर के दरवाजे को जबरदस्ती तोड़ने के लिए अपने क्रूर बल का इस्तेमाल किया। आप क्या कर रहे हो? कुछ नौकर शोर मचाते हुए भागे, लेकिन पैशाचिक फू मास्टर के समूह पर एक नजर डालने से वे डर के मारे शांत खड़े रहे। Crash bang crash bang, slam slam. Fang Yuan के समूह ने झोकवान की जागीर में घुसपैठ की और हिंसक तरीके से हमला करना शुरू कर दिया। जो कुछ भी उन्होंने देखा उसे तोड़ डाला और लोगों को पीटा। जियोंग फेंग ने कुछ सुंदर दिखने वाले नौकरों के साथ भी आजादी ली। जागीर में अव्यवस्था थी। कुछ नौकर घबराकर और डरकर इधर उधर भागे, जबकि कुछ मदद और माफी के लिए चिल्लाते रहे। अध्याय 332। जो उगवान का झटका। हम मास्टर क्या करते हैं? प्रबंधक निर्देशों के लिए पूछते हुए जो उगवान की ओर पागलों की तरह दौड़ा। जो उगवान जागने से पहले ही चौंक गया था। उसने देखा कि हेनरी फैंग ने उसके घर में हंगामा मचा दिया था। वो क्रोधित हो गया। ये फैंग झिंग पूरी तरह से अराजक है। उसने वास्तव में शांग कबीले शहर में बल प्रयोग करने का साहस किया। रुको, ये आभा रैंक चार, हे भगवान, उसकी उम्र कितनी है? वो पहले ही रैंक चार पर पहुंच गया है। जो उगवान ने गुप्त रूप से देखा, लेकिन अचानक उसकी आंखें खुल गईं, क्योंकि वो पूरी तरह से स्तब्ध था। वो एक बार एक कबीले के नेता रैंक चार गुट मास्टर थे, लेकिन वो रैंक चार के दायरे में तभी पहुंचे जब उनकी उम्र पचास साल के करीब थी। युद्ध के चरण में फैंग युआन की उम्र सर्वविदित थी, वो केवल बीस वर्ष का था। ये कैसी ईश्वरीय प्रतिभा थी। जो उगवान ने विलाप और ईर्ष्या, क्रोध और असहायता महसूस की। फैंग झिंग भी चौथे स्थान पर पहुंच गया। वो एक सच्चा रैंक चार गुट मास्टर है। उसके पास बैगनी कांटा टोकन भी है और शांगशिन सी आई और शांग चाओ के साथ उसके अच्छे संबंध हैं। फेंग वो बहुत जिद्दी है। पहले उसने दास बाजार में परेशानी पैदा की थी, लेकिन उस पर केवल उनतालीस प्राइमल स्टोन का जुर्माना लगाया गया था। अफवाहों के अनुसार उसके पांचवें स्थान पर पहुंचने की संभावना है। उसके बारे में बहुत सोचता है और अब पूरा शांग कबीला उसकी हरकतों से आंखें मूंद रहा है। मैं उसका मुकाबला कैसे कर सकता हूँ? लेकिन अगर मैं उसे नाराज करने का जोखिम नहीं उठा सकता तो क्या मैं छिप नहीं सकता? ये सोचकर जो उगवान ने आह भरते हुए अपने पुराने प्रबंधक से कहा, जल्दी से अपना सामान पैक करो, हम दुकान में छिपने जा रहे हैं। वे पूरी ताकत से हम पर आ रहे हैं, हमें इस अवधि के दौरान उनसे बचना होगा। हाँ मास्टर।
बूढ़ा प्रबंधक जल्दी से सामान समेटने चला गया। एक क्षण बाद गिरोह ने जागीर को उलट पुलट कर दिया। जो स्थान सुंदर और शांत था वो युद्ध क्षेत्र बन गया था। भगवान, हमने खोजा, हमें झोकवान नहीं मिला, जियोंगचू ने सूचना दी। माँ, वो पीछे के दरवाजे से निकल गया होगा। वो बहुत दूर नहीं जा सका, वो शायद दुकान में छिपा है। लेकिन ये सब मेरी उम्मीदों के अनुरूप है। मैंने जानबूझकर पिछला दरवाजा वैसे ही छोड़ दिया। हे हे, हेनरी फैग हंसे। जो उगवान ने सोचा कि Fang Yuan शांग कबीले का सम्मान करेगा और परेशानी पैदा करना बंद कर देगा, लेकिन Fang Yuan कौन था? उसके दिल में यहाँ तक कि सुपर साइज शांग कबीला भी उसकी महत्वाकांक्षाओं के लिए बस थोड़ा बड़ा कदम था। क्या तुमने वो तैयारी कर ली है जो मैंने तुम्हें करने का निर्देश दिया था? Fang Yuan ने वेई देशिन से पूछते हुए पलटा। वेई देशिन ने तुरंत जवाब दिया, ये तैयार किया गया है। बहुत अच्छा। हेनरी फैग ने अपना हाथ लहराया। चलो चलें। गिरोह ने जागीर छोड़ दी और तुरंत हंगामा मच गया। शांग कबीले का शहर हमेशा बहुत शांतिपूर्ण और सुरक्षित रहा है। Fang Yuan का किसी के घर में घुसकर गड़बड़ी करना पहले से ही काफी ध्यान आकर्षित कर चुका था। इसके अलावा Fang Yuan ने वेई देशिन को इस मामले के बारे में समाचार प्रसारित करने का निर्देश दिया। इस प्रकार ये शहर में और भी सनसनीखेज कहानी बन गई। अनेक राहगीर इस दृश्य की ओर आकर्षित हुए। जाना। Fang Yuan ने इस मार्ग का नेतृत्व किया, अपने अनुयायियों को सड़कों पर घूमते हुए, जानबूझकर उच्च प्रोफाइल बनाए रखते हुए। रास्ते में राहगीरों की संख्या बढ़ती गई। भीड़ इतनी बढ़ गई कि सड़क लोगों से खचाखच भर गई। मास्टर, मास्टर, वो फैंग झिंग फिर से यहाँ है, बूढ़े प्रबंधक ने भयभीत होकर सूचना दी। चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है, ये दुकान शांग कबीले के स्वामित्व में है, उसे यहाँ घुसने की हिम्मत नहीं होगी। जो उगवान ने अपने प्रबंधक को शांत करते हुए अपनी दाढ़ी को सहलाया। इससे पहले कि उसकी बात पूरी होती, उसे एक तेज आवाज सुनाई दी। Fang Yuan ने सबके सामने लात मारकर दुकान का दरवाजा उड़ा दिया था और दुकान में बड़े कदम उठाए थे। वहां रुकें। शांग कबीले के शहर रक्षकों का एक समूह गंभीर भाव के साथ बाहर चला गया। युआन फैंग और गिरोह इतना शोर मचा रहे थे कि शहर के गार्डों को बहुत पहले ही सूचित कर दिया गया था। ये एक शांग कबीले की दुकान है, आप बलपूर्वक प्रवेश नहीं कर सकते। ये शांग कबीले शहर के नियमों का उल्लंघन है। बातियां पसीना बहाते हुए गार्ड लीडर चिल्लाया। वो आज ड्यूटी पर था, अगर वो नहीं बोलता तो शांग कबीला शहर बाद में अपनी गैर जिम्मेदारी का पालन करेगा। लेकिन Fang Yuan ने उसे पूरी तरह से नजरअंदाज कर दिया और एक भी शब्द पर ध्यान दिए बिना अंदर चला गया। अन्य लोगों ने भी इसका अनुसरण किया।
बाई निंग बिंग बाहर रुकी, सिटी गार्ड लीडर की ओर उदासीनता से देखते हुए, अपनी रैंक चार आभा बिखेरते हुए। हम अब अंदर जा रहे हैं, तो क्या? क्या आप हमें रोक सकते हैं? इस रैंक दो नेता का दिल जोरों से धड़क रहा था। उसने फीके भाव से जवाब दिया, भले ही मैं तुम्हें रोक नहीं सकता, हमें कोशिश करनी होगी। ये शांग कबीले का शहर है, ये हमारी जिम्मेदारी है। आपको जानना होगा, लॉर्ड फेंग झिंग के कार्यों ने शांग कबीले शहर के नियमों का उल्लंघन किया था। अध्याय तीन अनुच्छेद पच्चीस। हम जानते हैं, ठीक है। बाई निंग बिंग ने अपनी भौहें ऊपर उठाई, जैसे ही उसने नेता की ओर प्राचीन पत्थरों का एक थैला उछाला। अंदर 500 आदिकालीन पत्थर हैं, पैसे बचा कर रखें। हमें बाद में भी उस जगह की पिटाई जारी रखनी है, ये अग्रिम भुगतान है। इतना कहने के बाद बाई निंग बिंग भी दुकान में दाखिल हो गई। नेता वहीं पर जमे हुए खड़े थे। जैसे ही उन्होंने प्राचीन पत्थरों के उस भारी बैग को पकड़ रखा था, वो बाई निंग बिंग की आभा से पूरी तरह से स्तब्ध थे। बहुत घमंडी, बहुत ज्यादा घमंडी, राहगीर दहाड़ रहे थे। मैंने शांग कबीले शहर में कभी किसी को इतना अराजक व्यवहार करते नहीं देखा। फैंग झिंग और बाई निंग बिंग चौथे गु मास्टर्स हैं, उनके पास क्षमता है। उनके पास पर्पल थॉर्न टोकन पैकिंग भी है, फिर उनकी नकल कौन कर सकता है? अगर मेरे पास ताकत भी हो तो भी मैं ऐसा करने की हिम्मत नहीं कर पाऊंगा। वे बहुत साहसी हैं। दिन के उजाले में ऐसा करना वास्तव में, जैसा कि कुछ लोगों ने चर्चा की, अधिकांश दर्शक अवाक रह गए। कुछ लोग शो देखने के लिए दुकान में प्रवेश करना चाहते थे, लेकिन उन्हें या तो Fang Yuan के आदमियों ने बाहर रोक दिया या शहर के गार्डों ने उनका पीछा किया। नेताजी, क्या हम अंदर जाएं? एक नगर रक्षक ने धीरे से पूछा। किस लिए अंदर जाओ? उन्हें हम पर प्राचीन पत्थर फेंकने देने के लिए। नेता चिल्लाया। रुको, बड़े बाबू के आने का इंतजार करो और स्वयं इसे सुलझाओगे। वापस Fang Yuan के पास, जो दुकान में प्रवेश कर रहा था। फैंग झिंग, तुम क्या करने की कोशिश कर रहे हो? शांग कबीले की दुकान में जबरदस्ती घुसना, क्या तुम अब भी शांग कबीले शहर में रहना चाहते हो? झो उगवान का चेहरा गंभीर था क्योंकि उसने शांग कबीले के नाम का उपयोग करके Fang Yuan के प्रभुत्व को दबाने की कोशिश की थी। हेनरी फैग ने तिरस्कार पूर्वक झोकवान को देखते हुए व्यंग्य किया। बूढ़े आदमी, क्या तुम घर पर झपकी नहीं ले रहे थे? तुम यहाँ क्यों छुपे हो? हम दोनों स्मार्ट लोग हैं, चलो व्यर्थ बातें मत करो, मैं तुम्हारे लिए यहाँ हूँ। अब आपके पास दो विकल्प हैं, या तो मेरे सामने समर्पण कर दो या फिर मर जाओ। हे हे हे। नौजवान, मैं तुम्हें अपना अहंकार बंद करने की सलाह दूंगा। जो उगवान ने मुस्कुराते हुए कहा। उसका गौरवपूर्ण चरित्र हावी हो गया। उसने अपना सिर नीचे करने से इनकार कर दिया। आप मुझे नुकसान पहुंचाना चाहते हैं, क्या आप नहीं देख सकते कि हम अभी कहाँ हैं? हम। हेनरी फैंग जोर से हंसा। तुम हंस क्यों रहे हो?
जब झोकवान ने सवाल किया तो उसका चेहरा बेहद बदसूरत था। आप इतने सालों से जीवित हैं, आपकी दूरदर्शिता खराब होती जा रही है। क्या आप नहीं देख सकते मैं शांगशिन से अलग हूँ? कोई बात नहीं, मैं आप पर दया दिखाऊंगा और आपको एक मौका दूंगा, मुझे पूरी तरह से समझने का मौका। Fang Yuan ने अचानक चिल्लाते हुए और प्रहार करते हुए कहा। जो उगवान को उम्मीद नहीं थी कि Fang Yuan इतना बेकाबू हो जाएगा। हमला करने के बाद उसे तुरंत जमीन पर गिरा दिया गया और लगभग बेहोश हो गया। लेकिन उसके पास अभी भी अपना समृद्ध अनुभव था। वो तुरंत उठा और हेनरी फैंग को युद्ध में शामिल कर लिया। बम बम बम। लड़ाई की आवाज बाहर फैल गई। दुकान के बाहर खड़ी भीड़ में हड़कंप मच गया। वे लड़े, वे लड़े। उसने वास्तव में हमला किया। इस फैंग झिंग की हिम्मत स्टील से बनी है, वो बहुत पागल है। जो उगवान उससे मिलने के लिए बहुत बदकिस्मत है। सभी ने आह भरी, किसी ने नहीं सोचा था कि झोकवान जीतेगा। वे सही थे। दुकान में लड़ाई जल्दी ही समाप्त हो गई। जो उगवान बिल्कुल भी Fang Yuan का मुकाबला नहीं कर रहा था। उसके पास अभी भी कुछ छिपी हुई चोटें थीं, भले ही वो रैंक तीन के शिखर चरण में था। दबंग युआन युआन के खिलाफ कोई रास्ता नहीं था कि वो जीत सके। मारपीट के दौरान दुकान में जमकर तोड़-फोड़ की गई, लगभग आधी दुकान नष्ट हो गई। धुआं छंटने के बाद सभी ने देखा कि झोकवान जमीन पर गिरा हुआ था, खून बह रहा था और उसकी हड्डियां टूटी हुई थीं। वो स्थिर था। Fang Yuan जमीन पर खड़ा था। जैसे ही उसने झोकवान के सिर पर कदम रखा, जिससे एक प्रभावशाली आभा उत्पन्न हुई। लॉर्ड फैंग झिंग, आपने क्या किया है? शांग कबीले के तीन बुजुर्ग चिल्लाते हुए एक साथ आए। तुम्हारी आंखें कहाँ हैं? क्या तुम देखने से नहीं बता सकते? मैं लोगों को सबक सिखा रहा हूँ। हेनरी फैंग ने जोर से उत्तर देते हुए अपनी आंखें घुमाईं। भीड़ हंस पड़ी। लॉर्ड फैंग झिंग, हम यहाँ मजाक के लिए नहीं हैं। ये मामला बहुत गंभीर है, क्या आप परिणाम जानते हैं? कबीले के बुजुर्गों ने गंभीरता से कहा। जो उकवान, जिसे Fang Yuan ने कुचल दिया था, ने व्यंग्य किया क्योंकि उसके खुले मुंह से खून बह रहा था। फैंग झिंग बहुत उतावला था। उसने मामले को बहुत गंभीर बना दिया है। इस बार वो इससे कैसे बाहर निकलेगा? हालांकि फैंग झिंग एक प्रतिभा है, आखिरकार वो शांग वंश का व्यक्ति नहीं है। सभी की निगाहों के सामने हेनरी फैंग ने हंसते हुए कहा, बेशक मैं परिणामों को जानता हूँ। इतना ही नहीं, मैं ये भी जानता हूँ कि किसी व्यक्ति की हत्या के परिणाम क्या होते हैं। इतना कहकर उसने बैंगनी कांटे की निशानी निकाल ली। बड़ों, अगर मैं शांग कबीले शहर में हत्या करता हूँ तो इससे शांग कबीले की शांति बर्बाद हो जाएगी। नियमों के अनुसार मैं बैंगनी कांटा टोकन खो दूंगा, क्या ये सही है?
Fang Yuan ने सवाल किया। हाँ, एक बुजुर्ग ने तुरंत उत्तर दिया। स्पष्ट उत्तर पाने के बाद हेनरी फैंग के होंठ मुड़ गए और उसने एक कठोर मुस्कान दिखाई। उसने ताकत लगाई और बैंगनी कांटे को पीसकर चूर्ण कर डाला। इस कार्रवाई से भीड़ सदमे में चीखने लगी क्योंकि बुजुर्गों की पोटियां सिकुड़ गईं। फैंग झिंग ने बैंगनी कांटेदार टोकन को नष्ट कर दिया। वो बैंगनी रंग का कांटा है, उसने उसे नष्ट कर दिया, कितनी बड़ी बर्बादी है। फैंग झिंग ने बैंगनी कांटा टोकन भी त्याग दिया, वो स्पष्ट रूप से झोकवान का जीवन चाहता है। झोकवान बहुत अहंकारी है, उसने कई बार शांगशिनसी के निमंत्रण को अस्वीकार कर दिया। उसने इस वजह से फैंग झिंग को नाराज कर दिया, क्या दुर्भाग्य है। बैंगनी कांटों के टुकड़ों को जमीन पर गिरते हुए देखकर, यहाँ तक कि उसके अपने चेहरे पर भी झोगवान की मुस्कान ठिठक गई। ये एक बैंगनी कांटेदार निशानी थी। फैंग झिंग ने अपने बैंगनी कांटेदार टोकन को भी नष्ट कर दिया। वो मेरी जिंदगी चाहता है। क्या वो वो क्या वो पागल है? झोगवान Fang Yuan के पागलपन, लापरवाही और पागलपन से पूरी तरह से भयभीत था। अध्याय 333। शांग कबीले शहर को छोड़ना। उसने मान लिया था कि Fang Yuan उसे सबक सिखाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन उसने ये उम्मीद नहीं की थी कि Fang Yuan का हत्या का इरादा होगा, यहाँ तक कि वो स्वेच्छा से कीमती बैंगनी कांटा टोकन भी छोड़ देगा। सिर्फ मेरी वजह से तुमने इतनी बेरहमी से काम किया, क्या ये इसके लायक था? Fang Yuan के कुछ दृढ़ संकल्प कोट को महसूस करते हुए जो उगवान रोना चाहता था। वो एक सामान्य व्यक्ति थे, उसे मौत का भी डर था। यदि नहीं तो झो कबीले के सफाई के बाद और वो अकेला और घायल हो गया, वो पहले ही मर गया होता, लेकिन वो जीवित रहा। जीने की चाहत हर जीवित प्राणी की प्रवृत्ति थी। उसने शांगशिनसी को अस्वीकार कर दिया क्योंकि वो उसे तुच्छ समझता था। वो एक घमंडी आदमी था, एक समय एक कबीले का नेता था। वो उस जैसी कमजोर और शक्तिहीन लड़की के सामने कैसे समर्पण कर सकता था? लेकिन मामला इतना बढ़ जाएगा ये उन्होंने नहीं सोचा था। अब उस पर मौत का खतरा मंडरा रहा था। हेनरी फैंग का पागलपन कुछ ऐसा था जिसकी उसे उम्मीद नहीं थी। अगर मुझे पता होता कि ऐसा होगा तो मैंने उसका निमंत्रण स्वीकार कर लिया होता। ये सोचना कि इसका अंत इस तरह होगा, जो उगवान को गहरा अफसोस हुआ। हालांकि वो घमंडी था, फिर भी वो मूर्ख नहीं था। उत्तरजीविता और गौरव, उन्होंने स्पष्ट रूप से पूर्व को चुना। यदि नहीं तो वो इतने वर्षों तक एक पिटते हुए कुत्ते की तरह जीवित नहीं रहता। ये सही है, मैं समझता हूँ।
शांगशिनसी को अस्वीकार करने का मेरा कार्य उसकी प्रतिष्ठा पर भारी आघात था। फैंग झिंग उसका सबसे बड़ा समर्थक है, इस प्रकार उसे मुझे खत्म करना होगा। शांग फैन ने मुझे गुमराह किया था। हेनरी फैंग के तीव्र हत्या के इरादे को महसूस करते हुए जो उगवान ने तुरंत कारण के बारे में सोचा। अपनी बुद्धिमत्ता से, थोड़े से विश्लेषण से वो समझ गया कि पहले की सभी अफवाहें शांग के फैन के कारण थीं। उस समय वो अभी भी प्रसन्न और आत्मसंतुष्ट था। ये अफवाहें उनके लिए शांगशिन सी आई को अस्वीकार करने का सबसे अच्छा बहाना थीं। साथ ही वो महसूस कर सकता था कि शांग के फैन इन अफवाहों से उसे बहुत महत्व देता था। सबसे खराब स्थिति में वो शांग के फैन के पास जा सकता था। चाहे वो शांग के फैन हो या शांगशिन सी, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। जब तक वो मदद करने को तैयार था, वो उन्हें आसानी से युवा मालिक बना सकता था। ये झोकवान का आत्मविश्वास था, लेकिन अब वो पछतावे से परे था। इस अफवाह के कारण Fang Yuan उसे मारना चाहता था। शांग के फैन जाने में पहले ही बहुत देर हो चुकी थी। हेनरी फैंग एक पागल था, वो नियमों का पालन नहीं करता था। जो उगवान इस बार पूरी तरह से खराब हो गया था। जो उगवान जमीन पर फैल गया, उसकी हड्डियां युद्ध के कारण दर्द कर रही थीं, क्योंकि उसके चेहरे पर Fang Yuan के पैर के कारण वो स्थिर हो गया था। वो अपना मुंह खोलकर दया की भीख मांगना चाहता था, लेकिन वो ये नहीं कह सका। इतने सारे लोग देख रहे हैं, अगर मैं सार्वजनिक रूप से भीख मांगूंगा तो मेरी प्रतिष्ठा खराब हो जाएगी, लेकिन अगर मैं ऐसा नहीं करूंगा तो मेरी जान ले ली जाएगी। चरित्र भाग्य तय करता है। महत्वपूर्ण क्षण में जो उगवान का अहंकार अभी भी उसे प्रभावित कर रहा था। कहावत है, एक बुद्धिमान व्यक्ति परिस्थितियों के सामने समर्पण कर देता है। जो उकवान, चूंकि आप अपनी परिस्थिति का नहीं समझ सकते, इसलिए आप कोई बुद्धिमान व्यक्ति नहीं हैं। मैंने तुम्हें मारने के लिए बैगनी कांटे का निशान बर्बाद कर दिया, सम्मानित महसूस करता हूँ। अब मर जाओ। जब Fang Yuan ने अपने पैर पर बल लगाया तो उसने व्यंग्य किया। जो उगवान ने उस पर तीव्र दबाव महसूस किया, उसने अंततः सभी झिझक छोड़ दी और भीख मांगी। लेकिन क्योंकि हेनरी फैंग इतना बल प्रयोग कर रहा था, उसके गाल आपस में बिछ गए थे। वो बोलना चाहता था, लेकिन बोल नहीं सका। जो उगवान घबरा रहा था। रुको, मैं मरना नहीं चाहता, भीख मांगना चाहता हूँ, मैं समर्पण करना चाहता हूँ, मुझे बोलने दो। वो अपने दिल में चिल्लाया। साथ ही उसने अपने अंगों को उन्मत्तता से इधर उधर लहराया। उसने Fang Yuan का पैर पकड़ लिया, लेकिन Fang Yuan का शरीर स्टील की तरह सख्त था, एक इंच भी नहीं हिल रहा था। मैं मरा हुआ मांस हूँ।
जैसे ही झोकवान निराश हो रहा था, उसने एक परिचित आवाज सुनी, भाई हेटू, उस पर दया करो। शांगशिन सीआई घटनास्थल पर पहुंचे। शिनसीआई, ऐसा लगता है कि अंत में आपको अभी भी पता चल गया है। मैं जानता हूं कि आप प्रतिभाओं को संजोते हैं, लेकिन आपको उसके लिए भीख मांगने की जरूरत नहीं है। ऐसा व्यक्ति मौत का हकदार है। हेनरी फैग ने ठंडे स्वर में उत्तर दिया, लेकिन अपने पैर पर बल लगाना बंद कर दिया। नहीं भाई हेटू, मुझे बोलना है। शांगशिन सी बहुत दृढ़ निश्चयी थे। उसने आगे कहा, आपने सर झोकवान के साथ ज्यादा समय नहीं बिताया, मैं उन्हें बेहतर जानती हूँ। सर झो हमेशा झो कबीले के पुनर्निर्माण पर अड़े रहे थे। उनके कंधों पर भारी भार था। वो अपने दिल में महान आकांक्षाओं वाले व्यक्ति हैं। उन्होंने एक बार बड़े दुख के साथ मुझसे कहा था कि वो अपने पूर्व कुलों को नहीं भूल सकते। उनकी पत्नी ने उनसे कहा था कि वे अपने घर का पुनर्निर्माण करें। इन वर्षों में उन्होंने भारी बोझ उठाया है और इसके लिए कड़ी मेहनत कर रहे हैं। उसकी शिकायतें। क्या ऐसा है? हेनरी फैग ने अपने पैर पर लगाई गई ताकत को कम कर दिया। उसकी अभिव्यक्ति बदल गई। मुझे याद क्यों नहीं कि मैंने कभी तुम्हें ये बताया था? जो उगवान को अजीब लगा, जब उसकी पत्नी की मृत्यु हुई तो वो घटनास्थल पर भी नहीं था, लेकिन वो तुरंत समझ गया, ये एक कृत्य था जो शांगशिन सी फैंगयुआन के साथ कर रहा था। दरअसल फैंगयुआन और शांगशिन सी आई अभी भी उसे भर्ती करने की कोशिश कर रहे थे। उन्होंने शांग कबीले को मंच के रूप में इस्तेमाल किया और अच्छा प्रदर्शन किया। उसके पहले के शब्दों से इस झंझट से बाहर निकालने का रास्ता थे। इसने न केवल प्रतिभाशाली लोगों के लिए शांगशिन सी की दयालुता और प्यार को चित्रित किया, बल्कि इसने उन्हें इस संकट से बाहर निकलने का रास्ता भी दिया। क्या शानदार योजना है, वाकई बहुत अच्छी योजना। मैं झो कबीले का नेता हूँ, लेकिन आज मैं इन युवाओं से हार गया। सचमुच नई पीढ़ी पुरानी पीढ़ी की जगह ले रही है। झो उगवान ने असहाय होकर आहें भरते हुए अपने दांत पीस लिए। उसे गुस्सा, नफरत, लेकिन दुख और बेबसी भी महसूस हुई। तो ये बात है। ये सोचना कि सा झो आकांक्षाओं वाला एक ऐसा व्यक्ति था। लेकिन आप बहुत मूर्ख हैं। शिंसी की सहायता करना आपके घर के पुनर्निर्माण की आपकी आकांक्षाओं से नहीं टकराता है। आप अपने लक्ष्यों के कारण मृत्यु से नहीं डरते हैं। मैं आपसे प्रभावित हूँ। लेकिन क्या आप जानते हैं, मरना आसान है, लेकिन शर्मिंदगी सहना और अपने आदर्शों के लिए जिंदा रहना, अपने ऊपर दबाव के साथ आगे बढ़ना, यही सच्चा साहस है। हेनरी फैग ने जोर से कहा।
जो उगवान ने ये सुना और जानता था कि ये एक अवसर था जो Fang Yuan उसे दे रहा था। संभवतः ये आखिरी भी था। यदि वो इसे स्वीकार नहीं करेगा तो उसका जीवन समाप्त हो जाएगा, उसके लिए और कोई संभावना नहीं बचेगी। ऐसा सोचते हुए इस बूढ़े आदमी ने कहा, आह, एक नई पीढ़ी नई प्रतिभाओं को जन्म देती है। आप दोनों ने जो कहा है उसे सुनने के बाद मैं बहुत प्रबुद्ध हो गया हूँ। हेनरी फैग ने अपना पैर ढीला कर दिया। जो उगवान को ऊपर उठाने में मदद करते हुए शांगशिन सी बहुत खुश था। जो उगवान ने अपने शरीर पर दर्द को सहन किया, धीरे धीरे उठे, फिर शांगशिन सी आई को सम्मान दिया। जो उगवान ने लेडी शिन सी आई का स्वागत किया। आपने क्या कहा? जो उगवान ने उस लड़की को अपना स्वामी स्वीकार किया। अध्ययन कक्ष में शांग फैन ने ये सुना और सदमे में रह गया। ये असंभव है। मैं झोकवान के व्यक्तित्व को जानता हूँ। यहाँ तक कि जब शांग्याजी प्रभारी था और सभी दुकानों को नियंत्रित करता था, तब भी वो उसे भर्ती नहीं कर सका। इस शांगशिन सीआई के पास अपनी वफादारी हासिल करने के लिए क्या क्षमताएं हैं? शांग फैन ने प्रतिक्रिया व्यक्त की और आश्चर्य से चिल्लाया, ऐसा सचमुच हुआ? बूढ़े झांग ने आह भरी। शांगशिन सी अभी भी युवा है, उसके पास स्वाभाविक रूप से क्षमता नहीं है, लेकिन उसके साथ फैंग झिंग और बाई निंग बिंग हैं। सच बोलने के लिए मैंने फैंग झिंग को कमा का ये सोचकर कि वो बहुत षड्यंत्रकारी है, उस सीधे पहलू के तहत उसने जानबूझकर मामले को हल करना असंभव बना दिया और झोकवान को उसके सामने झुकने के लिए मजबूर किया। अगर झोकवान ने समर्पण नहीं किया होता तो फैंग झिंग ने उसे मौके पर ही मार डाला होता। फिलहाल पूरे दुकान जिले में इस मामले के बारे में बात हो रही है। हर जगह अफवाहें हैं जिसमें कहा गया है कि झोकवान अपमान और शर्मिंदगी सहते हुए जी रहा था। अपने कबीले का पुनर्निर्माण करने के लिए फैंग झिंग द्वारा प्रबुद्ध होने के बाद उन्होंने शांगशिन सीआई में शामिल होने का फैसला किया, जिन्हें प्रतिभाओं से प्यार था। शांगशिन सीआई की प्रतिष्ठा अब चरम पर पहुंच गई है। शांग फैन ने ये सुना और क्रोधित हो गया। इसका मतलब है कि हमने पहले चारों ओर अफवाहें फैलाने में जो प्रयास बर्बाद किया था, उसने इसके बजाय उन्हें मदद की है। झूठे, वे सभी झूठे हैं। ये सभी अफवाहें उनके द्वारा ही भेजी जानी चाहिए। ऐसा कैसे हो सकता है? इतनी मार्मिक कहानी। हम युवा मास्टर ये फैन, शांत हो जाओ, प्रतियोगिता अभी खत्म नहीं हुई है। हालांकि शांगशिन सी के पास सब कुछ लोग हैं, वे वास्तव में उसके प्रति वफादार नहीं हो सकते हैं। अब हमारे पास अभी भी मैडम की मदद है, अभी भी एक उच्च संभावना है जीतने का। बूढ़े झांग ने शांति से विश्लेषण किया। जैसा कि उन्होंने सलाह दी, शांग फैन की भावनाएं वापस सामान्य होगी। उसने अपने दांत पीस लिए, उसकी आंखें एक अशुभ रोशनी से चमक उठीं। आप सही हैं, एक सेना बनाने में बहुत समय लगता है। उसने जिन सभी लोगों को भर्ती किया था, उन्हें या तो धमकी दी गई थी या मजबूर किया गया था। वो उनकी वफादारी कैसे हासिल कर सकती थी?
हे हे हे, अगला, मैं उनके बीच कलह भड़काएगा और फिर उन्हें पैसे से अपने वश में कर लेगा। मुझे यकीन है कि ये काम करेगा। शांगशिन सीआई के प्रभारी संरक्षक के रूप में फैंग और बाई जो उगवान की सहायता और वे देश इन और जियोंग कबीले भाइयों के सहयोग से युद्ध के चरण में खुफिया व्यवसाय अंततः स्थापित हो गया। जैसा कि शांगशिनसी ने भविष्यवाणी की थी, एक बार व्यापार शुरू होने के बाद इसने बहुत हंगामा और प्रतिक्रिया पैदा की। शुरुआत के पहले दिन ही उन्होंने अपनी निवेशित पूंजी वापस पा ली। दूसरे दिन भी कारोबार में तेजी रही। तीसरे दिन भी कारोबार में तेजी रही। सात दिनों के बाद शांगशिनसी के तीन लाख प्राचीन पत्थर बढ़कर चार लाख चालीस हजार हो गए। शांग फैन की योजनाओं में कोई प्रगति नहीं हुई। शांगशिनसी की सेना बहुत एकजुट थी और हर किसी को डिगाया नहीं जा सकता था। ऐसी एकता से अन्य युवा उस्तादों को आश्चर्य हुआ। शांग फैन घबरा रहा था क्योंकि वो जानता था, यदि शांगशिन सी अपनी वर्तमान प्रतिष्ठा के साथ इसी तरह विकसित होती रही तो वो निश्चित रूप से अंतिम विजेता होगी। इस प्रकार उसने शांग कबीले के उच्च पदस्थों को प्रभावित करने के लिए अपनी मां के प्रभाव का उपयोग करना शुरू कर दिया। शांगशिन सीआई के इंटेल व्यवसाय में युद्ध चरण शामिल था। ये एक संवेदनशील विषय था। शांग कबीले के उच्च अधिकारियों ने एक बैठक की और शांगशिन सीआई के व्यवसाय को संचालित होने से रोकने वाले थे। तभी शांगयानफी खड़े हुए और अपनी बेटी का पूरा समर्थन करते हुए सभी आपत्तियों को दूर कर दिया। शांगयानफे एक रवैया शांग फैन के लिए अंतिम झटका था। कई महीनों के बाद शांग फैन और उसकी मां की सेना शांगशिन सी से बुरी तरह हार गई। शांगशिन सी शांगयाजी के बाद दस युवा मास्टर्स में से एक बन गया, लेकिन अलगाव के दर्द ने उनकी सफलता की खुशी पर पानी फेर दिया। भाई हेटू, क्या तुम इतनी जल्दी में हो? शांगशिन सी विदाई लेते हुए शहर के बाहर चले गए। आप पहले से ही एक युवा मास्टर बन गए हैं। अपनी प्रतिभा के साथ आप निश्चित रूप से यहाँ अच्छी तरह से विकसित होंगे। शिनसियाई, कोई बोझ नहीं है जो कभी खत्म नहीं होता है। हम भविष्य में फिर मिलेंगे, दुखी मत होइए। हेनरी फैग ने सांत्वना दी, लेकिन फिर विषय बदल दिया। जाने से पहले मेरे पास आपको याद दिलाने के लिए कुछ है। हमेशा एक व्यापक दृष्टिकोण बनाए रखें और आगे देखें। दस युवा मास्टर पद से ऊपर अभी भी युवा कबीले नेता शांगतुओ है। शांगतुओ के ऊपर शांग कबीले के पांच बुजुर्ग हैं। आपके पिता शांगयान थी और यहाँ तक कि शांग कबीले के सर्वोच्च बुजुर्ग भी। निश्चिंत रहे भाई, उस समय जब शांगतुओ युवा कबीले नेता बने तो उनके पास एकदम सही स्थितियां थीं। जब अन्य युवा स्वामी सत्ता में आए तो उनके भी अनुकूल रिश्ते थे। लेकिन मेरे पास उनमें से कुछ भी नहीं है। मैं केवल मानव में निवेश कर सकता हूँ। पूंजी केवल प्रतिभाओं से ही मैं उनका मुकाबला कर सकता हूँ। भाई, अगर तुम्हें किसी चीज की जरूरत हो तो मुझे सूचित करो, मैं तुम्हारी हर संभव मदद करूंगा।
शांगशिनसी की आंखों में चमक चमक उठी। उसके शब्दों ने फैंग और बाई को उस पर दोबारा नजर डालने के लिए प्रेरित किया। जैसा कि भावी शांग कबीले नेता से अपेक्षित था, महिला प्रतिभा जिसने दुनिया को हिलाकर रख दिया। ठीक है, अगली बार जब तक हम नहीं मिलेंगे। जाने के लिए मुड़ने से पहले Fang Yuan ने शांगशिनसी को गहराई से देखा। बाई निंग बिंग तुरंत उसके पीछे चल दी। दोनों, एक ने काले और दूसरे ने सफेद कपड़े पहने हुए थे, धीरे धीरे पहाड़ी इलाके में गायब हो गए। शांगशिनसी और उसके दो नौकर मौके पर खड़े थे, बिना हिले डुले दोनों की पृष्ठभूमि को घूर रहे थे। भाई हेटू, सांचा पर्वत बहुत खतरनाक है, कृपया ध्यान रखें। शांगशिनसी की आंखों में पानी आ गया था क्योंकि वो अपने दिल में उसके लिए प्रार्थना कर रही थी। अध्याय तीन सौ चौंतीस। अमर क्रेन संप्रदाय फैंगछिंग की दुनिया में क्षेत्र जादुई थे। पूर्व में एक विशाल समुद्र था जिसके द्वीप शतरंज की बिसात पर शतरंज के मोहरों की तरह उभरे हुए थे। इसका नाम पूर्वी सागर रखा गया। पश्चिम में एक विशाल रेगिस्तान था, हरियाली अत्यंत दुर्लभ थी, हर जगह केवल पीली रेत ही दिखाई देती थी। इसे पश्चिमी रेगिस्तान का नाम दिया गया। उत्तर की ओर एक विशाल घास का मैदान था, लोग इसे उत्तरी मैदान कहते थे। दक्षिण में एक पहाड़ी इलाका था जिसे दक्षिणी सीमा के नाम से जाना जाता था। और पूर्वी समुद्र, पश्चिमी रेगिस्तान, उत्तरी मैदान और दक्षिणी सीमा के मध्य में एक केंद्रीय क्षेत्र था जिसे केंद्रीय महाद्वीप कहा जाता था। मध्य महाद्वीप 50 मिलियन किलोमीटर से अधिक चौड़ा था। हवा में आदिम ऊर्जा बेहद समृद्ध थी और कई संप्रदाय मौजूद थे। वहां कई नायक और विजेता थे, राक्षसी और धार्मिक दोनों। ये प्रचुर मानव और प्राकृतिक संसाधनों वाला क्षेत्र था। इसकी कुल ताकत अन्य चार क्षेत्रों की तुलना में सबसे मजबूत थी। मध्य महाद्वीप के दक्षिणी भाग में हजारों पहाड़ियों के बीच आसमान को भेदता हुआ बादलों के ऊपर एक बड़ा पहाड़ था, फेही पर्वत। फेही पर्वत भव्य और राजसी था, जो बादलों के समुद्र के ऊपर तैर रहा था। सूरज की रोशनी बादलों में घुस गई और पहाड़ पर हरे जंगलों पर चमक उठी। पहाड़ की तहट्टी में ज्वार के उठने और गिरने के कारण लहरें टकराती थीं। जब भी हवाएं चलती, बादलों के समुद्र में बड़ी हलचल होती। बांस के जंगल हवा के साथ लहराते, जैसे दस हजार सारस गाते। आयरन भी उड़ने वाली crane, fire pellet crane, tailwind crane, cloud mist crane, तारकीय प्रकाश क्रेन, दस हजार से अधिक प्रकार की उड़ने वाली क्रेनें चीड़ के पेड़ों में उड़ती थीं या आराम करती थीं। ये देखने में अद्भुत दृश्य था। फेही पर्वत पर मौजूद दस हजार सारस मध्य महाद्वीप में प्रसिद्ध थे। जहां तक पहाड़ पर गु मास्टर्स की बात है, वे दुनिया भर में प्रसिद्ध थे।
ये अमर क्रेन संप्रदाय था, मध्य महाद्वीप के शीर्ष दस संप्रदायों में से एक, जिसके पास मध्य महाद्वीप की सबसे मजबूत ताकत है। अभी अमर क्रेन संप्रदाय के युद्ध क्षेत्र में एक महत्वपूर्ण लड़ाई हो रही थी। एक जैसे कपड़े पहने दो युवक आपस में झगड़ रहे थे। दोनों उलझते हुए आगे बढ़े और एक साथ लड़े। बहुत बहुत मजबूत। मैं कल्पना नहीं कर सकता, वे दोनों केवल बीस वर्ष के आसपास के हैं। मैदान के बाहर दर्शक इस युद्ध को ध्यान से देख रहे थे। उनके चेहरों पर आश्चर्य, प्रशंसा झलक रही थी। वरिष्ठ भाई सुन युआन हुआ, वो एक अनुभवी विशेषज्ञ हैं। पिछले तीसरे वर्ष की छोटी परीक्षा में नंबर एक, मुझे आश्चर्य नहीं है कि उनके पास इतनी ताकत है। लेकिन वो कनिष्ठ भाई फैंग झिंग, ये चौंकाने वाला है कि उनके पास ऐसी क्षमता है। ये सही है, इस साल की आठवीं मेरिल परीक्षा में वो खतरे की घंटी है। किसी को उम्मीद नहीं थी कि वो फाइनल में पहुंचेगा। इन वर्षों में कनिष्ठ भाई फैंग झिंग एक सामान्य पहाड़ी चट्टान की तरह कम प्रोफाइल रख रहा था। किसी को उसकी परवाह नहीं थी, वो बिल्कुल भी ध्यान आकर्षित करने वाला नहीं था। लेकिन किसने सोचा होगा कि इस परीक्षा के दौरान वो इतनी ऊंचाई पर पहुंच जाएगा। आकाश और उसका नाम अमर क्रेन संप्रदाय में प्रसिद्ध हो गया। प्रशंसा और ईर्ष्या दिखाते हुए कई लोगों ने आहें भरी। फैंग झिंग ने गंभीर अभिव्यक्ति रखी क्योंकि उसकी नजरें पैनी थी और वो सुन युआन हुआ के साथ समान रूप से लड़ रहा था। इन वर्षों में वो लंबा हो गया था, उसका कंधा चौड़ा हो गया था और उसकी कमर मोटी हो गई थी। वो अधिक परिपक्व और स्थिर हो गया था। अचानक फैंग झिंग ने एक हरे रंग की हवा चलाई, जिससे सुन युआन हुआ को पीछे हटने के लिए मजबूर होना पड़ा। बड़े भाई रवि, बस हार मान लो, उन्होंने अत्यंत आश्वस्त स्वर में कहा। छोटे कनिष्ठ भाई, मुझे दिखाओ कि तुम्हारे पास कौन सा तुरुप का पत्ता है। सुन युआन हुआ उसी स्तर के आत्मविश्वास के साथ उत्तर देते हुए हंसे। तो ठीक है। फैंग झिंग ने सीटी बजाई, जैसे ही ध्वनि दूर तक गई। जल्द ही सारसों ने उसे वापस बुलाया। हर कोई देखने के लिए मुड़ा और जब वे खुले हुए मुंह से घूर रहे थे तो कई आंखें लगभग बाहर निकल आईं। एक लोहे की चोंच वाली उड़ने वाली क्रेन समूह है। स्वर्ग, इतनी सारी उड़ने वाली सारसें, क्या ये एक भ्रम है? ये कैसे संभव है? ये एक असंख्य जानवर राजा है। फैंग झिंग चौथे मध्य चरण तक पहुंचना पहले से ही एक देव स्तरीय प्रतिभा थी, लेकिन वो वास्तव में एक क्रेन समूह को नियंत्रित कर सकता है जिसकी संख्या लगभग दस हजार है। ये कौन सी विधि है? हर कोई हाँफने लगा, अपने दिल में बेहद सदमा महसूस कर रहा था। कुछ लोग अपने सामने के दृश्य पर विश्वास करने में असमर्थ थे। यहाँ तक कि कई संप्रदाय के बुजुर्ग भी सदमे में अपनी सीटों से खड़े हो गए।
सुन युआन हुआ की अभिव्यक्ति अत्यंत गंभीर हो गई। आयरन बीक लाइन क्रेन समूह एक प्रभावशाली आभा और संख्या में लाभ के साथ आ रहा था। इसने उसे बहुत दबाव दिया, लेकिन उनका इरादा हार मानने का नहीं था। उसकी आंखें दृढ़ संकल्प से चमक उठीं। जूनियर भाई फैंग, आप प्रभावशाली हैं, लेकिन क्या आप सचमुच इतनी सारी उड़ने वाली क्रेनों को नियंत्रित कर सकते हैं? मैं अभी तक नहीं हारा हूं, क्योंकि मेरे पास भी एक क्रेन समूह है। बाहर आओ। फीही पर्वत पर हजारों उड़ने वाली क्रेनें थीं। इस तरह के क्षेत्रीय लाभ का उपयोग अमर क्रेन संप्रदाय के लोगों द्वारा अच्छी तरह से किया जाता था। फैंग झिंग के पास एक क्रेन समूह था, लेकिन सन युआन हुआ भी संप्रदाय में एक प्रतिभाशाली व्यक्ति था जिसे पर्याप्त पोषण मिला। उसने एक क्रेन समूह को भी गुप्त रूप से छुपाया। सुन युआन हुआ की आज्ञा सुनकर सारसों का एक समूह तेजी से उड़ गया। ये क्रेन समूह फैंग झिंग के आयरन बीक लाइन क्रेन समूह के बिल्कुल विपरीत था। वहां केवल कुछ सौ थे, लेकिन सन युआन हुआ द्वारा नियंत्रित क्रेनें लोहे की चंच वाली उड़ने वाली क्रेनों से भिन्न थीं। उनके शरीर पर सफेद पंख थे, लेकिन पंखों और पूंछ के सिरों के साथ साथ उनके पंजों पर भी नीला रंग था। सूरज की रोशनी के तहत उन्होंने धात्विक चमक दी। उसी समय जब वे उड़ते थे तो उनके शरीर पर नीले स्थैतिक बिजली के निशान देखे जा सकते थे। सावधान रहें, ये उड़ने वाली क्रेनें मायावी बिजली वाली क्रेनें हैं। इनका स्वभाव उग्र है और ये अकेले लड़ने में कुशल हैं। साधारण लोहे की चंच वाली उड़ने वाली क्रेनें इनका मुकाबला नहीं कर सकती। फैंग झिंग ने अपने मन में लॉर्ड स्काई क्रेन की बात सुनी। मैं समझता हूँ, मास्टर। फैंग झिंग ने तुरंत उत्तर दिया। उसकी आंखें शानदार ढंग से चमक रही थीं क्योंकि उसने ब्रह्म बिजली क्रेन समूह को देखा और अपने लोहे की चंच वाले उड़ने वाले क्रेन समूह में हेरफेर किया। वे दुर्घटनाग्रस्त होने वाले हैं। लोहे की चंच वाली उड़ने वाली क्रेन समूह बहुत विशाल है। ये एक विशाल राक्षस की तरह है। वरिष्ठ भाई संघ का क्रेन समूह शायद इसमें सेंध भी नहीं लगा सकता। नहीं, वरिष्ठ भाई संघ के पास अभी भी एक मौका है। क्रेन की लड़ाई संख्या के बारे में नहीं है, ये उनके नियंत्रण और हेरफेर पर निर्भर करती है। वरिष्ठ भाई सन हमेशा से कड़ी ट्रेनिंग कर रहे थे। क्रेन समूहों पर उनका नियंत्रण निश्चित रूप से सर्वश्रेष्ठ में से एक है। ये सब अब फैंग झिंग के प्रदर्शन पर निर्भर करता है। सच बोलने के लिए मुझे नहीं लगता कि फैंग झिंग जीतेंगे। हालांकि वो एक प्रतिभाशाली हैं, फिर भी वो इंसान है। इन कुछ वर्षों में उन्हें चौथे स्थान पर रहने, संप्रदाय मिशन करने और अपने अनुकरणी को इकट्ठा करने के लिए साधना करना पड़ा। गुकीरे का सेट, इन सभी ने उसका बहुत सारा समय बर्बाद कर दिया था। मुझे नहीं लगता कि उसके पास अपने क्रेन समूह हेरफेर कौशल को प्रशिक्षित करने के लिए अभी भी समय बचा था। सभी ने बड़े उत्साह से चर्चा की।
संप्रदाय की तीन वर्षीय लघु परीक्षा और आठ वर्षीय मध्यमा परीक्षा में इतनी सघन लड़ाई कम ही देखने को मिली। पंद्रह साल की बड़ी परीक्षा में ही ऐसा कभी कभार देखने को मिलेगा। हालांकि Fang झिंग के पास बड़ी संख्या में सारस थे, लेकिन हर कोई उसके बारे में अच्छा नहीं सोचता था। अब दृश्य दो सेनाओं के बीच युद्ध जैसा था। Fang झिंग के पास लगभग दस हजार उड़ने वाली क्रेनें थीं। उनके पास एक बड़ी सेना थी, लेकिन संख्या के कारण उन पर नियंत्रण खोना आसान था। वो केवल चौथी श्रेणी का मध्य चरण था, उसकी आत्मा की शक्ति सीमित थी, उसके पास केवल उतनी ही मानसिक ऊर्जा हो सकती थी। इस बीच हालांकि सुन युआन हुआ के पास कम सारस थे, लेकिन वे सभी कुलीन थे और वो उन्हें आसानी से हेरफेर कर सकता था। जितना समय उन्होंने उन्हें नियंत्रित करने में लगाया, उसकी क्रेन हेरफेर कौशल संप्रदाय में सर्वश्रेष्ठ में से एक थी। दोनों सेनाओं को हवा में टकराते हुए देखना। इस पुल सुन युआन हुआ ने अचानक छलांग लगा दी। उसने अपने छिद्र में गु को सक्रिय कर दिया, जिससे वो बिजली की चमक में बदल गया और Fang झिंग के करीब आ गया। Fang झिंग को उम्मीद नहीं थी कि वो इतने अचानक हमला करेगा। इस तरह वो सुन युआन हुआ लोहे की चंच वाली उड़ने वाली क्रेन के घेरे में आ जाएगा और खुद को गंभीर खतरे में डाल लेगा। सुन युआन हुआ ने एक तूफान की तरह हमला किया, जैसे वो पागल हो गया हो। उसकी ताकत उससे कहीं अधिक थी जो उसने पहले प्रदर्शित की थी। Fang झिंग ने पहल खो दी और दबा दिया गया, केवल अपनी पूरी ताकत से बचाव करने में सक्षम हुआ। दोनों क्रेनें हवा में उड़ रही थीं, जबकि जमीन पर Fang झिंग और सुन युआन हुआ के बीच जोरदार लड़ाई हुई। हालांकि भ्रम पैदा करने वाली क्रेनों की संख्या कम थी, फिर भी वे एकजुट हो गईं और एक साथ चार्ज हो गईं, जिससे कई लोहे की चंच वाली उड़ने वाली क्रेनें टूट गईं। इसके विपरीत लोहे की चंच वाली उड़ने वाली क्रेनें हालांकि बहुत सारी थीं, एक गड़बड़ थीं, बिना किसी नेता के झुंड की तरह। आयरन बीक लाइन क्रेन समूह इस छोटी संख्या में भ्रम बिजली क्रेन को अवरुद्ध नहीं कर सका। बड़े भाई सन अद्भुत हैं, उनकी युद्ध रणनीति शानदार थी। ये सही है, Fang झिंग की एकाग्रता सीमित है। सारस के इस बड़े समूह के साथ छेड़छाड़ करना एक हथौड़े चलाने वाले बच्चे की तरह है, जो शौकिया और अकुशल है। उस पर खुद वरिष्ठ भाई सुन द्वारा हमला किया जा रहा है। वो अपनी एकाग्रता के साथ खुद का बचाव भी ठीक से नहीं कर पाता है। बचाव करने पर वो अपने ऊपर क्रेनों को नियंत्रित करने की जहमत कैसे उठा सकता है? लेकिन आयरन बीक लाइन क्रेन समूह बहुत बड़ा है, इसमें कई सौ जानवर राजा, कई हजार जानवर राजा और यहाँ तक कि असंख्य जानवर राजा भी हैं। भ्रम बिजली क्रेन समूह में केवल तीन सौ जानवर राजा और एक घायल हजार जानवर हैं राजा। इन जानवर राजाओं से बचने के लिए मायावी बिजली क्रेनों को दाएं और बाएं से हमला करना पड़ता है। भले ही उन्होंने कई सामान्य लोहे की चंच वाले उड़ने वाले क्रेनों को घायल कर दिया हो, वे स्वयं बहुत घायल हो जाते हैं।
सुन युआन हुआ और फैंग झिंग बराबरी पर हैं, एक आक्रमण करता है और एक बचाव करता है। वे एक दूसरे की चालों से बेहद परिचित हैं, कोई स्पष्ट विजेता नहीं है। हम केवल क्रेन लड़ाई के परिणाम को देख सकते हैं। इस मैच की जीत का हाल एक बुजुर्ग ने देखा। यदि आयरन बीक लाइन क्रेन समूह भ्रम बिजली क्रेन समूह को खा सकता है तो ये निश्चित रूप से फैंग झिंग की जीत थी। लेकिन अगर इल्यूजन लाइटनिंग क्रेन समूह आयरन बीक लाइन क्रेन के घेरे से बाहर निकलता है और सन युआन हुआ की मदद करने के लिए जाता है तो फैंग झिंग हार जाएगा। सहन करो, थोड़ा और सहन करो, कोशिश करो और कुछ ध्यान लोहे की छत से उड़ने वाली क्रेनों की ओर आकर्षित करो और सभी भ्रम बिजली क्रेनों को मार डालो। यदि आप ऐसा कर सकते हैं तो ये एक बड़ी सफलता होगी। ये भविष्य में आपके लिए बेहद मददगार होगी। फैंग झिंग के दिमाग में लॉर्ड स्काई क्रेन की आवाज सलाह देती रही। फैंग झिंग ने अपनी पूरी ताकत लगा दी और लॉर्ड स्काई क्रेन ने जो कहा उसका पालन किया। लेकिन ठीक उसी समय जब वो सफल होने वाला था, सन युआन हुआ लगातार हमलों से उसकी एकाग्रता को तोड़ देता था। सुन युआन हुआ फैंग झिंग से बड़े थे। उन्होंने अपने नियंत्रण में क्रेनों से छेड़छाड़ करने में बहुत प्रयास किया था। हालांकि क्रेनें घायल हो गई थीं, वे पहले से ही लोहे की चोंच वाली उड़ने वाली क्रेनों के घेरे से बाहर निकलने वाली थीं। जूनियर भाई फैंग झिंग, आपके लिए मुझे हराना अभी भी जल्दबाजी होगी, उसने व्यंग्य किया। ऐसे शब्द फैंग झिंग ने सुने थे और इसने उनकी स्मृति के सबसे गहरे हिस्से को जागृत कर दिया। उस समय गुयू गांव के किंग माओ पर्वत पर वो और उसके बड़े भाई फैंग युआन मैदान में लड़े थे। फैंग युआन ने बिल्कुल वही शब्द कहे, नहीं, मैं हार नहीं सकता। मुझे अपने कबीले के लिए, अपने चाचा और चाची के लिए, अपने कबीले के नेता के लिए, लॉर्ड किंग शू के लिए बदला लेना है। मैंने इन पिछले कुछ वर्षों में इतनी मेहनत क्यों की है? मुझे अपने भाई के सामने खड़ा होना होगा और उसे हराना होगा। अब मैं सुन युआन हुआ से कैसे हार सकता हूँ? फैंग झिंग की आंखों में आग की लपटें जल उठीं। उसने अपने सिर में दर्द सहा और उसकी एकाग्रता भंग हो गई। लोहे की चोंच वाली उड़ने वाली क्रेनें अचानक चली गईं, जैसे कोई विशाल जानवर अपना मुंह खोल रहा हो, भ्रमर बिजली क्रेन समूह को निगल रहा हो। ये देखकर सुन युआन हुआ का चेहरा पीला पड़ गया। विजय! भीड़ ने खुशी मनाई। फेंग झिंग आठ साल की मध्य परीक्षा में नंबर एक थे। उन्होंने सन युआन हुआ को हराया और अमर क्रेन संप्रदाय के एक विशिष्ट शिष्य बन गए। अध्याय 335। गु अमर बायहू की विरासत मध्य महाद्वीप की संप्रदाय व्यवस्था दक्षिणी सीमा की कबीला व्यवस्था से भिन्न थी।
कुलों में रक्त संबंधों ने पदानुक्रम को बनाए रखा और कुल के लोग ही पालन पोषण का लक्ष्य थे। लेकिन संप्रदायों में गुरुओं और शिष्यों ने रक्त रेखा प्रणाली का स्थान ले लिया। संप्रदायों में वे शिष्यों की भर्ती करते थे और जब तक उनमें अच्छी प्रतिभा और चरित्र होता, उन्हें स्वीकार किया जाता था। ठीक इसी प्रकार फैंग झिंग को इसके एक सदस्य के रूप में अमर क्रेन संप्रदाय में समाहित कर लिया गया था। अमर क्रेन संप्रदाय में निम्न से उच्च तक उन्हें बाहरी शिष्य, आंतरिक शिष्य, कुलीन शिष्य, विरासत शिष्य, संप्रदाय के बुजुर्ग, संप्रदाय के नेता और सर्वोच्च बुजुर्ग के रूप में वर्गीकृत किया गया था। तीन वर्ष की छोटी सी परीक्षा आंतरिक शिष्यों का चयन करना था। आठ वर्षीय मिडिल परीक्षा का उद्देश्य कुलीन शिष्यों का चयन करना था। जहां तक पंद्रह साल की बड़ी परीक्षा का सवाल है, ये व्यक्ति को एक विरासती शिष्य की ओर बढ़ने की अनुमति देता है। विरासत शिष्य के ऊपर ये संप्रदाय के बुजुर्ग होंगे। अमर क्रेन संप्रदाय में संप्रदाय के बुजुर्गों के पास कम से कम रैंक चार खेती थी। संप्रदाय के नेता की रैंक पाँच खेती होगी और सर्वोच्च बुजुर्ग रैंक छह इमोर्टल्स थे, यहाँ तक कि उनके बीच रैंक सात भी थी। उत्तर, दक्षिण, पूर्व और पश्चिम की तुलना में मध्य महाद्वीप सबसे मजबूत क्षेत्र था। अमर क्रेन संप्रदाय मध्य महाद्वीप में शीर्ष दस संप्रदाय था। ये शांग कबीले से भी अधिक मजबूत था। शिष्य चयन में जन्म स्थान या कोई क्षेत्रीय प्राथमिकताएं शामिल नहीं थीं। इस प्रकार अमर क्रेन संप्रदाय में कोई सी ग्रेड योग्यता नहीं थी। बी ग्रेड सबसे अधिक देखा गया, लेकिन कई ए ग्रेड भी थे। इसमें कोई संदेह नहीं कि फैंग झिंग ए ग्रेड योग्यता वाला एक प्रतिभाशाली व्यक्ति था, लेकिन अमर क्रेन संप्रदाय में ऐसे सुपर स्तरीय बल में उनके जैसे कई प्रतिभाशाली लोग थे। फैंग झिंग, आप बुद्धिमान पैदा हुए थे और कठिनाइयां उठाने को तैयार थे। अब जब आपके पास चौथी श्रेणी की साधना है, तो आप पहले से ही एक संप्रदाय के बुजुर्ग बनने के लिए योग्य हैं। लेकिन आपने केवल थोड़े समय के लिए संप्रदाय में प्रवेश किया है। आपको ये करने की आवश्यकता है, अपनी वफादारी साबित करने के लिए कई संप्रदाय मिशनों को पूरा करें। मुझे आशा है कि आप कड़ी मेहनत करना जारी रख सकते हैं, बड़ी परीक्षा में विजयी हो सकते हैं और एक विरासत शिष्य बन सकते हैं। अमर क्रेन संप्रदाय के नेता अपनी भव्य सीट पर बैठे और उन्होंने फैंग झिंग को देखा, जो सीढ़ियों से नीचे घुटनों के बल बैठा था। हाँ, मुझे नेताजी की सीख याद रहेगी, फैंग झिंग ने उत्तर दिया। अब मेरे पास आपको और कुछ विशिष्ट शिष्यों को सौंपने के लिए एक संप्रदाय मिशन है। वापस जाओ और विवरण पढ़ो, जाओ, पंत नेता ने किताबी कीड़ा उड़ते हुए कहा। फैंग झिंग ने इसे प्राप्त किया और छुट्टी ले ली। वापस आकर वो बिस्तर पर लेट गया और सो गया। कीड़ों को नियंत्रित करने के लिए बहुत अधिक एकाग्रता की आवश्यकता होती थी। ऐसा करने में उन्होंने अपनी बहुत सारी मानसिक ऊर्जा खर्च की। कभी-कभी उन्हें एक साथ कई काम करने पड़ते थे और एक साथ कई काम करने पड़ते थे।
सन युआन हुआ के साथ लड़ाई में फैंग झिंग ने अपने सभी तुरुप के पत्तों का इस्तेमाल किया और वास्तव में अपने सभी साधन खर्च किए। वो बहुत थक गया था। एक विशिष्ट शिष्य को आगे बढ़ाने के लिए दीक्षा पूरी करने के लिए संप्रदाय के नेता से जबरदस्ती मिल रहा था। उसका सिर अभी भी दर्द कर रहा था, जैसे उस पर कोई हथौड़ा मार रहा हो, जबकि उसके कंधे इतने दुख रहे थे कि वे मुश्किल से उसकी गर्दन को संभाल पा रहे थे। वो उन्नींदित था और उसे हल्का हल्का महसूस हो रहा था। फैंग झिंग दो दिन और दो रातों तक सोता रहा, जब तक कि कई दस्तकों ने उसे जगा नहीं दिया। एक बार जब उसने धक्का देकर दरवाजा खोला तो उसने कुलीन शिष्यों के एक समूह को देखा। इन शिष्यों में पुरुष और महिला दोनों शामिल थे। वे अधिकतर तीसरी श्रेणी के थे, लेकिन कुछ चौथी श्रेणी के साधना वाले भी थे। कुलों से भी ना, जिनमें वफादारी का परीक्षण करने की आवश्यकता नहीं होती, संप्रदायों को ऐसा करने की आवश्यकता होती है। पदानुक्रम जितना ऊंचा होगा, कुलीन शिष्यों, विरासत शिष्यों और बड़ों की संख्या उतनी ही कम होगी। कई लोग चौथी रैंक तक पहुंचे, लेकिन परीक्षा के दौरान बाहर हो गए। इस प्रकार परिणामस्वरूप कई शिष्यों और बुजुर्गों के पास समान श्रेणी चार साधना हो गई, लेकिन उनकी खेती के बावजूद बड़ों के पास निश्चित रूप से शिष्यों की तुलना में अधिक युद्ध शक्ति थी। ऐसा इसलिए है क्योंकि उनका चयन कड़ाई से परीक्षाओं के माध्यम से किया गया था और वे हजारों में से सबसे प्रतिभाशाली थे। फैंग झिंग, हमारा मिशन एक ही है। इस यात्रा पर मुझे उम्मीद है कि हम एक दूसरे का ख्याल रख सकते हैं। फैंग झिंग, मैंने सन युआन हुआ के साथ आपकी लड़ाई देखी, ये बहुत रोमांचक थी। मुझे आशा है कि हम रास्ते में घूम सकते हैं। ये लोग बहुत मिलनसार थे। ऐसा इसलिए है क्योंकि वे जानते थे कि फैंग झिंग एक आयरन बीक उड़ने वाले क्रेन समूह को नियंत्रित करता था जिसकी संख्या दस हजार थी। हालांकि वो उन्हें पूरी तरह से नियंत्रित नहीं कर सका, फिर भी ऐसी ताकत सम्मानजनक थी। आप बहुत विनम्र हैं, मेरे साथी संप्रदाय भाइयों। मुझे शर्म आ रही है, इन कुछ दिनों में मैं सो रहा था, मैंने अभी तक मिशन का विवरण नहीं देखा है। फैंग झिंग ने स्वीकार करते हुए अपनी मुट्ठी बंद कर ली। मैं देख रहा हूँ, उस स्थिति में मैं आपको सीधे बताऊंगा, इस बार हमारा मिशन बेहद महत्वपूर्ण है। फैंग झिंग, कुछ महीने पहले पियांटी पर्वत पर एक चौंकाने वाली घटना घटी थी, क्या आप इसके बारे में जानते हैं? एक संभ्रांत शिष्य ने पूछा। पियांटी पर्वत? फैंग झिंग ने सिर हिलाया। ये मामला बहुत बड़ा था, मुझे इसके बारे में पता है। पियांती पर्वत पर फेयरी बायहू की विरासत दिखाई दी। फेयरी बायहू धार्मिक मार्ग पर एक प्रसिद्ध व्यक्ति है, रैंक छह गुण अमर है और हम का मालिक है, अमर धन्य भूमि। एक बार जब ये विरासत प्रकट हुई तो कई गु अमर सामने आए।
जब तक किसी को ये विरासत विरासत में मिलती है, तब तक वे उसकी धन्य भूमि हासिल कर लेंगे। तियानती पर्वत कई गुअमरों से घिरा हुआ है। फैंग झिंग, मैं आपको सीधे बताऊंगा, इस बार हमारा मिशन तियानती पर्वत पर जाना और इस विरासत को प्राप्त करने का प्रयास करना है। हमारे अमर क्रेन संप्रदाय के भगवान गु अमर पहले ही एक समझौते पर आ चुके हैं। अन्य संप्रदायों के स्वामी शांति बनाए रखने के लिए हमला नहीं करेंगे, बल्कि निष्पक्ष तरीके से प्रतिस्पर्धा करने के लिए अपने संप्रदाय में कुछ विशिष्ट शिष्यों को चुनेंगे। Fang झिंग ने ये सुना और उसकी आंखें चौड़ी होगी, तीव्र इच्छा दिखाते हुए, क्या आप गंभीर हैं? ये एक गु अमर की विरासत थी। बेशक अगर हम वास्तव में किस्मत में हैं और उसके उत्तराधिकारी बन जाते हैं तो हम निश्चित रूप से सफलता हासिल करेंगे। भविष्य में हमारे पास गु अमर क्षेत्र में प्रवेश करने का एक बड़ा मौका है। लेकिन हमारे अमर क्रेन संप्रदाय के अलावा वहाँ स्वर्गीय कमल संप्रदाय, आत्मा, टिटली घाटी, प्राचीन आत्मा संप्रदाय, स्वर्ग की एशिया संप्रदाय और अन्य केंद्रीय महाद्वीप के शीर्ष दस संप्रदाय भी हैं। इस प्रकार इस यात्रा के दौरान हमें सहयोग करना होगा और एकजुट रहना होगा। बिल्कुल, Fang झिंग ने तुरंत उत्तर दिया। दक्षिणी सीमा पर स्थित होतान पर्वत एक सुप्त ज्वालामुखी है। ये लगभग तीन किलोमीटर ऊंचा है और पहाड़ की चोटी एक छेद के साथ सपाट है जिसके भीतर मैग्मा बह रहा है। फनल से कभी-कभी चिमनी की तरह गाढ़ा धुआं उठता था। इस पर्वत पर सबसे बड़ा संसाधन कोयला पत्थर थे, जो लगभग हर जगह देखे जाते थे। इस प्रकार का कोयला पत्थर लंबे समय तक जलता था और कम गर्मी उत्सर्जित करता था और धुआं नहीं देता था। इसका सबसे अधिक उपयोग शांग कबीले शहर, पांचवें आंतरिक शहर में किया जाता था। Fang Yuan और बाई निंग बिंग को हुओतान पर्वत पर कदम रखे हुए कई दिन हो गए थे। वे शांगलियांग पर्वत से निकले थे। सेंचा पर्वत तक पहुंचने के लिए हुओतान पर्वत एक आवश्यक पड़ाव था। कोयले के पत्थरों पर कदम रखते ही नीचे से गर्मी का एहसास होता, क्योंकि हवा शुष्क और नमी रहित थी। दूर तक देखने पर केवल गहरे लाल रंग के कोयले के पत्थर ही दिखाई दे रहे थे। इस पर्वत पर भी वृक्ष थे, लेकिन ये पेड़ छोटे और पतले थे। उनकी शाखाएं सुइयों की तरह थी और सूरज की रोशनी को नहीं रोकती थीं। इस प्रकार होतान पर्वत पर किसी को अन्य पहाड़ों की तुलना में व्यापक दृष्टि मिल सकती है। Fang Yuan और बाई निंग बिंग ने पहाड़ पर यात्रा की। अगर पक्षी आकाश में उड़ते और नीचे देखते तो उन्हें दो छोटी चींटियां धीरे धीरे रेंगती हुई दिखाई देती। सच तो ये है कि उन पर नजर रखी जा रही थी। हे हे, वे अंततः यहाँ हैं।
हुओतान पर्वत रास्ते में एक आवश्यक स्थान है, अगर वे सेंचा पर्वत पर जाना चाहते हैं तो वे निश्चित रूप से यहाँ से गुजरेंगे। एक तुच्छ कोने में दो राक्षसी फू मास्टर छिपे हुए थे। वे दो गंजे आदमी थे, बड़े वाले को जियोवांग कहा जाता था, जबकि मध्यम आयु वर्ग के व्यक्ति को मेंगटू कहा जाता था। वे राक्षसी गुमास्टर्स के बीच एक प्रसिद्ध हत्या जोड़े थे। जब तक हम इन दोनों को मार देते हैं, शांग कबीले के पास इनाम के रूप में दस हजार प्राचीन पत्थर होंगे और हमें एक पीले जोड़े का टोकन भी मिलेगा। हम इतने अच्छे सौदे को कैसे छोड़ सकते हैं? मेंगटू ने उत्साहपूर्वक अपने होंठ चाटे। लेकिन वे दोनों रैंक चार गु मास्टर्स हैं, हम केवल रैंक तीन पीक स्टेज पर हैं। ये एक अच्छा सौदा है, लेकिन जोखिम अधिक है। मुझे यकीन नहीं है कि इसे स्वीकार करना एक गलती थी। जियो हुआंग थे अधिक उम्र का और समझदार, उसके चेहरे पर चिंता झलक रही थी। बड़े भाई जियोटू, उनकी खेती से डरो मत। तो क्या हुआ अगर वे रैंक चार हैं? वे केवल रैंक चार प्रारंभिक चरण हैं। उनके हाथों में अधिकांश गुकीरे अभी भी रैंक तीन हैं। इसके अलावा यह ऐसा नहीं है कि हमने पहले रैंक चार गु मास्टर को नहीं मारा है। याद रखें कि जियो फूलू जो हमारे द्वारा मारा गया था। मेंगटू ने प्रोत्साहित किया। एक बार जब उन्होंने जियो फूलू का उल्लेख किया, जियो हुआंग ने घबराकर कहा, क्या मैंने कई बार इसका उल्लेख नहीं किया है? जियो फूलू के बारे में बात मत करो। वो जियो कबीले के सर्वोच्च बुजुर्ग का पोता है। हमने एक गु को नाराज कर दिया है। अमर, जब हमने उसे मार डाला तो इस बात को अपने पेट में रखो और फिर कभी इसका जिक्र मत करो। हम फ, तो क्या हुआ अगर वो फू अमर है? क्या हम इन सभी वर्षों में स्वतंत्र और सुरक्षित नहीं रहे? मेंगटू ने उदासीनता से कहा। गु इमोर्टल से सर्वशक्तिमान नहीं है। इन दो नवोन्नत रैंक चार गु मास्टर्स का तो जिक्र ही मत करो। भाई, ये मत भूलो कि हमने उनके लिए उस जाल को तैयार करने में कई दिन बिताए हैं। हे हे हे। उस जाल के बारे में बोलते हुए जियो हुआंग की अभिव्यक्ति शांत हो गई। वो बुदबुदाया, जब तक वे जाल में फंसेंगे और भीषण युद्ध में उलझे रहेंगे, उनका आदिम सार खत्म हो जाएगा और हमें कार्रवाई करने का मौका मिलेगा। बिल्कुल, मेंगटू ने कहा, जैसे उसकी आंखें अचानक चमक उठी। उसने धीरे से लेकिन उत्साह से कहा, जल्दी देखो, वे जाल में फंस गए। Fang Yuan और बाई निंग बिंग ने चलना बंद कर दिया। पास की जमीन जोर जोर से हिलने लगी। दोनों ओर से चट्टान के छर्रे चट्टान से नीचे गिरे। जमीन पर जैसे जैसे लावा मगरमच्छ जमीन से बाहर रेंगते गए, मिट्टी खिसकती गई। ये एक लावा मगरमच्छ समूह है, वहाँ एक हजार जानवरों का राजा है। बाई निंग बिंग ने समूह के नेता की ओर देखते हुए ध्यान केंद्रित किया।
ये लावा मगरमच्छ राजा तीन हाथियों के आकार का विशाल था। इसका शरीर गहरे लाल शल्कों से ढका हुआ है और चार मोटे पैर इसके विशाल शरीर को सहारा देते हैं। धातु जैसी चमक देने वाली मगरमच्छ की पूंछ दस मीटर से अधिक लंबी थी। इसकी पीठ पर दो छोटे ज्वालामुखी जैसे दो पिंड थे। जैसे ही उसने सांस ली, ज्वालामुखी से काले धुएं के दो निशान मोटे और पतले लयबद्ध रूप से उठे। जैसे ही लावा मगरमच्छ राजा जमीन से बाहर निकला, उसने फैंग और बाई को घूर कर देखा, लेकिन उसका ज्यादातर ध्यान Fang Yuan पर था। Fang Yuan और बाई निंग बेंग चौथे प्रारंभिक चरण के गु मास्टर्स थे, लेकिन उनके पास चौथे मध्य चरण का प्राइमल साथ था। लावा मगरमच्छ राजा की इंद्रियां तीव्र थीं, उसने तुरंत महसूस किया कि हेनरी फैंग की आभा अधिक डरावनी थी। इसने अपना मुंह खोला और एक हजार से अधिक लावा मगरमच्छों ने फैंग और बाई को घेर लिया। ऐसी खतरनाक स्थिति का सामना करते हुए Fang Yuan ने हंसते हुए कहा, ये कुछ मगरमच्छ हैं, बाई निंग बिंग, मेरे साथ सहयोग करें और इस लावा मगरमच्छ राजा को मार डालें। ठीक है, बाई निंग बिंग ने स्पष्ट रूप से उत्तर दिया, लेकिन उसकी आंखों में युद्ध का इरादा उभर आया। उस समय जब वे पहली बार किंग माओ पर्वत से निकले थे तो उनका सामना एक लावा मगरमच्छ राजा से भी हुआ था और वे उससे दूर रहे थे। लेकिन अब वे अलग थे, रैंक चार खेती वाले थे। भले ही ये लावा मगरमच्छ राजा एक हजार जानवरों का राजा था, ये उनका रास्ता नहीं रोक सकता था। अध्याय तीन सौ छत्तीस। नायक सुंदरता को बचाता है। चट्टानें टूट गईं और उड़ गईं। मगरमच्छ समूह दर्द से कराह उठा। बड़ी लड़ाई अपने अंत पर थी। Fang Yuan और बाई निंग होतान पर्वत पर ऊंचे स्थान पर खड़े थे। उनके चारों ओर लावा मगरमच्छों की लाशें थीं। इस बीच वो हजार जानवर राजा लावा मगरमच्छ राजा जमीन पर था और उसके शरीर की सभी हड्डियां टूट गई थीं। उसकी पीठ पर दो उभरे हुए छोटे ज्वालामुखी भी टूट गए थे। वो धीमी आवाज में फुसफुसा रहा था क्योंकि वो जमीन पर लेट गया था और उसके शरीर पर अनगिनत घावों से खून बह रहा था। जब उसने जमीन के अंदर खुदाई करने के लिए जमीन खोदने की कोशिश की तो उसके पंजे कांपने लगे, हालांकि अब उसमें पर्याप्त ताकत नहीं थी। उसका संघर्ष तब तक कम होता गया जब तक अंततः उस पर मृत्यु न आ पड़ी। हजार जानवरों के राजा की मृत्यु के साथ शेष लावा मगरमच्छ तुरंत बिखर गए, जमीन में समा गए या अस्त व्यस्त होकर भाग गए। युद्ध क्षेत्र को लगभग साफ करने के बाद फैंग और बाई ने अपनी यात्रा फिर से शुरू की। जियो हुआंग और मिंगचू जरा भी हिले बिना एक दूर कोने में छुपे हुए थे। इन दो प्रसिद्ध हत्यारों की अभिव्यक्ति इस समय काफी भद्दी थी, बिल्कुल लाशों की तरह। वे डरे हुए थे। क्या ये दोनों अभी भी इंसान हैं? उन्होंने सिर्फ अपनी ताकत से पूरे लावा मगरमच्छ समूह के खिलाफ लड़ाई लड़ी।
बाई निंग बिंग बर्फ के रास्ते पर चलती है और लावा मगरमच्छों को बहुत दबा देती है। उसकी मदद नहीं की जा सकती, लेकिन मुख्य बात अभी भी फैंग झिंग है, वो बस मानव त्वचा में एक राक्षस है। उसे जितनी अधिक चोटें लगी, वो उतना ही मजबूत होगा। अंत में उसने लावा मगरमच्छ राजा को भी आसानी से उड़ा दिया। जियो हुआंग और मिंगटू ने एक दूसरे की ओर देखा, दोनों ने एक दूसरे की आंखों में धड़कन देखी। फैंग और बाई की भयानक ताकत उनकी उम्मीदों से कहीं अधिक थी। वे शांग कबीले शहर में नहीं रहते थे, इसलिए पूरी लड़ाई देखने के बाद ही उन्हें फैंग और बाई के आतंक के बारे में गहराई से पता चला। ये दोनों युवा वास्तव में केवल 20 वर्ष के आसपास के हैं। पेच ये है कि उनकी तुलना में हम अपने करियर के पिछले 40 वर्षों से बस एक कुत्ते का जीवन जी रहे थे। मेंगटू ने डर के मारे श्राप दे दिया। भाई मेंगटू, ऐसा मत कहो। तुम्हें ऐसा कहते हुए सुनकर मैं खुद पर पूरी तरह से शर्मिंदा हूँ। बुजुर्ग जियाओ वांग ने गहरी आह भरी, निसंदेह ये दोनों प्रतिभाशाली हैं। खुद की तुलना दूसरों से करने से आपको केवल गुस्सा आएगा। हम बिल्कुल भी उनके मैच नहीं हैं। अगर मुझे ये पहले से पता होता तो मैं इस सौदे को कभी स्वीकार नहीं करता। भाई जियो हुआंग, आपके शब्दों ने मेरी प्रतिस्पर्धात्मकता को बढ़ा दिया है और मुझे और अधिक क्रोधित कर दिया है। ये अभी भी समाप्त नहीं हुआ है, हालांकि हम उन्हें हरा नहीं सकते हैं, हमारे पास अभी भी एक मौका है। मेंगटू ने कुछ लार थूकते हुए कहा। ए, क्या मौका? इसके बारे में सोचो भाई जियो हुआंग। वे तीन राजाओं की विरासत से लाभ लेने के लिए सेंचा पर्वत पर जा रहे हैं। सेंचा पर्वत इस समय बेहद अराजक है, हर जगह रैंक चार और रैंक पाँच के विशेषज्ञ हैं। उन्हें निश्चित रूप से दूसरों के साथ संघर्ष करना होगा। एक बार जब वे वहां पहुंच जाएं तो हम मौके की तलाश करेंगे। जब वे मुसीबत में हों तो ये सबसे अच्छा होगा। ये अनुस्मारक सुनकर जियो हुआंग की आंखें चमक उठीं। उसने मेंगटू के कंधे को थपथपाया। भाई, आपने जो कहा वो समझ में आता है। चलो सेंचा पर्वत पर चलें। लावा मगरमच्छों के उस समूह में कुछ गड़बड़ थी, हेनरी फैग ने रास्ते में सोचा। लावा मगरमच्छों का समय और वे जिस क्षेत्र में दिखाई दिए वे बहुत संयोगपूर्ण थे। जैसे ही वे प्रकट हुए, उन्होंने फैंग और बाई को मजबूती से घेर लिया। बाई निंग बिंग को कुछ भी गलत नहीं लगा, लेकिन अपने पिछले जीवन के अनुभव से चतुर Fang Yuan को किसी साजिश की बू आ रही थी। Fang Yuan ऐसी स्थितियों से बहुत परिचित थे। किसी ने जानबूझकर ये जाल रचा है और मुझसे निपटना चाहता है। लेकिन ये कौन सा पक्ष है? वो कबीला, बाई कबीला या शांग कबीला? हेनरी फैग ने अंदर ही अंदर विचार किया। क्योंकि मैं ली रेन की पहचान जानता हूं और मैंने अब शांगलियांग पर्वत छोड़ दिया है, संभावना है कि वो कबीला कोई कदम उठाएगा।
जहां तक बाई कबीले की बात है, मैं उनका दुश्मन बन गया हूँ। मैं उनके कबीले की आत्मा के सूखने का बहुत बड़ा रहस्य जानता हूँ और मैंने उनसे तीन मिलियन प्राचीन पत्थरों की उगाही की है। वे मुझसे नफरत कैसे नहीं कर सकते? शांग कबीला भी है। मैंने शांग कबीले के लोगों को बहुत नाराज किया है। शांग्याजे, शांग फैन, वे कबीले के लोगों के समूह को खरीदने के बाद मैंने शांग पुलाव को भी नाराज किया है। शांग कबीले के युवा मास्टर प्रतियोगिता में मैं शांग शिनसी की सेनाओं में से एक थी और अगर मुझे बाहर से खत्म कर दिया गया तो वो बहुत कमजोर हो जाएगी। इसे भूल जाओ, चलो इसके बारे में ज्यादा न सोचें। जैसे ही वे आएंगे मैं उनसे निपट लूंगा। हेनरी फैग ने अपना सिर हिलाया और अपने विचारों को साफ करते हुए अव्यवस्थित विचारों को अपने दिमाग से बाहर निकाल दिया। यदि ये पहले की बात है जब वो कमजोर था तो उसे हर चीज की योजना बनाने में अपनी सारी ऊर्जा खर्च करनी पड़ती, लेकिन अब उसकी ताकत बहुत बढ़ गई थी और उसमें किसी ऐसे व्यक्ति की आभा थी जो चाहे कितनी भी हवा का हमला हो हिलता नहीं था। मध्य महाद्वीप बादलों के समुद्र में हवा सीटी बजाती रही। दस हजार उड़ने वाली सारसें एक साथ अपने पंख फड़फड़ा रही थीं। फैंग झिंग और अमर क्रेन संप्रदाय के अन्य विशिष्ट शिष्य उड़ते हुए क्रेनों पर खड़े हो गए या क्रॉस लेकर के बैठ गए और तियानटी पर्वत की ओर तेजी से चले गए। बॉस फैंग झिंग, आपका क्रेन समूह वास्तव में शक्तिशाली है। हम निश्चित रूप से तियानटी पर्वत की इस यात्रा पर चमकेंगे और सब कुछ पार कर जाएंगे, एक संभ्रांत शिष्य ने कहा। बोलते समय वो गु का प्रयोग करते थे, इसलिए चाहे कितनी भी तेज हवा चले उनकी आवाज बाधित नहीं होती थी और सभी तक स्पष्ट रूप से पहुंच जाती थी। आप मेरे बारे में बहुत ऊंची बातें करते हैं। इस बार गु अमर बायहू की विरासत के लिए प्रतियोगिता में भाग लेने वाले सभी दस महान संप्रदायों के कुलीन हैं। यदि हम विरासत प्राप्त करना चाहते हैं तो न केवल हमें ताकत की आवश्यकता है बल्कि भाग्य भी। बॉस फैंग झिंग, आप बहुत विनम्र हैं। आपके असंख्य क्रेन समूह के साथ हमें कौन रोक सकता है? तुरंत तय कहने संभ्रांत शिष्य ने कहा। बॉस फैंग झिंग, आप मेरे आदर्श हैं। कोई आश्चर्य नहीं कि आपको एक विशिष्ट शिष्य बनने के बाद संप्रदाय नेता द्वारा इस मिशन पर भेजा गया था। तियानती पर्वत की इस यात्रा पर हम केवल आपके नेतृत्व का पालन करेंगे, एक संभ्रांत महिला शिष्या ने आदरपूर्वक कहा। रास्ते में फैंग झिंग ने सभी कुलीन शिष्यों के साथ झगड़ा किया था। वो बहुत ताकतवर था और उसके छिद्र में पिसू को पालने वाली एक आत्मा भी थी। लॉर्ड स्काई क्रेन की आत्मा पिसू को सेने वाली आत्मा में निवास करती थी और समय समय पर मार्गदर्शन देती रहती थी। असंख्य सारस दल का भी सहयोग रहा। इस वजह से फैंग झिंग ने अन्य सभी कुलीन शिष्यों को हरा दिया। अपनी जीत के बाद वो अहंकारी नहीं था, उसका प्रभाव बहुत अच्छा था और वो विनम्र था। आसानी से हर किसी के अच्छे प्रभाव को जीत लेता था और उनका प्रमुख बनने के लिए प्रेरित होता था।
वे सभी Fang Zheng की प्रशंसा में थे। मध्य महाद्वीप के दस महान संप्रदायों में से किसकी नींव गहरी नहीं है। मुझे यकीन है कि उनमें प्रतिभाशाली लोग भी हैं। हालांकि मेरे पास असंख्य सारस समूह हैं, लेकिन मेरी कमजोरी ये है कि मैं उन्हें पूरी तरह से नियंत्रित नहीं कर सकता। मुझे अभी भी आप सभी से उड़ती हुई क्रेनों के नियंत्रण के संबंध में मार्गदर्शन मांगने की आवश्यकता है। Fang Zheng ने अपने हाथों को अपने बगल के लोगों की ओर बढ़ाया। हम हिम्मत नहीं करेंगे। बॉस Fang Zheng के साथ बहस करने में सक्षम होना हमारे लिए सम्मान की बात है। बॉस, आप आजकल इतनी मेहनत कर रहे हैं कि हम शर्म से लाल हो जाते हैं। बॉस, आपकी प्रगति उल्लेखनीय है। आपके पास क्रेन को नियंत्रित करने की एक जन्मजात प्रतिभा है। आपके पास पहले केवल अभ्यास की कमी थी और कुछ समय दिए जाने पर आप निश्चित रूप से सुन युआन हुआ से आगे निकल जाएंगे। अन्य विशिष्ट शिष्यों ने सहमति के शब्द कहे। उनके शब्द उनके दिल की गहराइयों से थे। इस यात्रा में वे Fang Zheng की प्रगति को स्पष्ट रूप से देख सकते थे। Fang Zheng मुस्कुराया। लॉर्ड स्काई क्रेन द्वारा मार्गदर्शन और गुप्त अनुभव प्रदान करने और यहाँ तक कि कभी-कभी उसके शरीर को नियंत्रित करने के साथ वो बिजली की गति से सुधार कैसे नहीं कर सकता था। कुछ देर तक उड़ने के बाद लोहे की छत से उड़ने वाले सारस एक के बाद एक चिल्लाने लगे। Fang Zheng और बाकी लोग समझ गए। ठीक है, अब समय आ गया है, हमें उड़ने वाले सारस को उतारने और खिलाने की जरूरत है। Fang Zheng ने मुहर लगाई। उड़ने वाले क्रेन समूह ने उसके नियंत्रण में बादलों की परत को भेदना शुरू कर दिया। एक पल के लिए ये केवल सफेद विशालता का दृश्य था। जल्द ही बादल और धुंध गायब हो गए क्योंकि समूह बादलों की परत से नीचे हरे और हरे भरे मैदान में उड़ गया। उड़ने वाले सारस को भी खाना चाहिए। सारस समूह का पैमाना जितना बड़ा होगा, भोजन के लिए उनकी मांग उतनी ही अधिक होगी। सौभाग्य से लोहे की चोंच वाली उड़ने वाली क्रेनें कुछ भी खा सकती थीं। कभी-कभी वे अपना पेट भरने के लिए पत्थर भी खाते थे, इसलिए पालन पोषण करना बहुत आसान था। Fang Zheng के पास इतने बड़े पैमाने पर क्रेन समूह था, लेकिन ये भी उतना ही परेशानी भरा था। प्रत्येक निर्धारित अंतराल के बाद उसे जमीन पर उड़ना होगा और क्रेन समूह को खाना खिलाना होगा। ए, वहां एक लड़ाई चल रही है। जब वे नीचे उतर रहे थे तो अचानक एक कुलीन शिष्य बोला। सभी को तुरंत जमीन पर असामान्य स्थिति का पता चला। चार राक्षसी गु मास्टर्स तीन महिला गु मास्टर्स को घेरते हुए और धीरे धीरे उनके पास आकर बुरी तरह हंस रहे थे। तस्क, ये चार महान अश्लीलताएं हैं। जल्द ही एक कुलीन शिष्य ने घृणित स्वर में उन चार राक्षसी फू मास्टर्स की पहचान उजागर कर दी। ये चारों महान अश्लीलताएं अलग अलग थीं। पूर्वी अश्लीलता चेनी दाव, पश्चिमी चोरी बगुआंग, दक्षिणी अशांति शिबाओ और उत्तरी स्क्वांडरिंग फैन चुन्याओ। वे पूरे मध्य महाद्वीप में यात्रा कर रहे थे और सभी चौथी श्रेणी के गु मास्टर्स थे।
वे बेहद मजबूत थे और जब उन्होंने अपनी ताकत जोड़ दी तो वे रैंक पाँच गु मास्टर्स के खिलाफ भी लड़ने में सक्षम थे। देखो, वे वास्तव में हेवनली लोटस संप्रदाय की परिबिजिया के आसपास हैं। तीव्र दृष्टि वाले एक संभ्रांत शिष्य ने चिल्लाकर कहा, हम फ राक्षसी रास्ते के लोग, उनमें से हर एक को फांसी की जरूरत है। फैंग झिंग की अभिव्यक्ति अतुलनीय रूप से ठंडी हो गई और उसने बिना ज्यादा सोचे तुरंत क्रेन समूह को चार्ज करने का आदेश दिया। हे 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 परिबिजिया, आज तुम्हारे लिए इस विपत्ति से बचना मुश्किल होगा। ये सोचने के लिए कि आज हमारी किस्मत इतनी अच्छी है कि हम परिबिजिया की सुगंध को सूंघने में सक्षम है। भले ही हमें भारी चोटें आईं, ये इसके लायक है। जैसे ही वे तीन महिला गु मास्टर्स की ओर बढ़े, चारों ने अश्लील बातें करते हुए आंखें झपकाईं। धत तेरे के। परिबिजिया ने अपने बर्फ सफेद दांत पीस लिए। वो गंभीर रूप से घायल हो गई थी और उसमें आगे बढ़ने की ताकत नहीं थी। जैसे ही वो हताशा महसूस करने लगी थी और आत्महत्या करने के बारे में सोच रही थी, उसने अचानक अपने ऊपर से सारसों के समूह की चीखें सुनी। कौन है भाई? चारों महाअश्लील सिर उठाकर चिल्लाने लगे। अमर क्रेन संप्रदाय के विशिष्ट शिष्य फैंग झिंग। फैंग झिंग लोहे की छत से उड़ने वाले क्रेन राजा की पीठ पर खड़ा था। उसकी जीभ गड़गड़ाहट के साथ फूटती हुई प्रतीत हो रही थी। वो सारस की पीठ पर सीधा और गर्व से खड़ा था। उसका शरीर मजबूत था, उसकी भौहें घनी थी और उसकी आंखें बाघ की तरह थीं। उसने चारों अश्लील बातों पर अपनी निगाहें जमाई और हाथ हिलाया। उनके पीछे कुलीन शिष्य और दस हजार लोहे की चच वाली उड़ने वाली सारसें उनके पास से गुजरी और चार अश्लीलता की ओर बढ़ गई। स्वर्ग, इतने सारे सारस। ये दस महान संप्रदायों में से एक है, अमर क्रेन संप्रदाय के विशिष्ट शिष्य। क्या दुर्भाग्य है, हमारे पास चोटें हैं और हम इस समूह के खिलाफ मुकाबला नहीं कर सकते। चलो पीछे हटें। चारों ने भागने से पहले स्थिति को खराब कर दिया और जल्द ही वे बहुत दूर भाग गए। उनकी आकृतियां सभी की नजरों से ओझल होगी। ये राक्षसी पथ के कबाड़ी, उनके पास अन्य क्षमताएं नहीं हो सकती हैं, लेकिन वे दौड़ने में बहुत तेज हैं। संभ्रांत शिष्य जोर जोर से हंसने लगे। तुम ठीक हो? फैंग झिंग क्रेन के पीछे से उतरा और परिबिजिया के पास आकर धीरे से पूछा, मैं मैं ठीक हूँ। मुझे बचाने के लिए युवा मास्टर फैंग झिंग को धन्यवाद। परिबिजिया ने फैंग झिंग को देखा, उसका चेहरा लाल हो गया था और उसकी निगाहों में मोह के संकेत थे। उसने सोचा था कि वो इस विपत्ति से बच नहीं सकेगी, लेकिन एक वीर आकाश से गिरता हुआ आया। फैंग झिंग सुंदरता को बचाने वाले नायक की तरह थे और इसने परिबिजिया पर गहरी छाप छोड़ी। अध्याय तीन सौ सैंतीस। किसी को अधर में छोड़ना। दो युवा शिष्यों, अपने प्राचीन पत्थरों को पीछे छोड़ दो, अपने कपड़े उतारो और अपने दादाजी को तीन बार प्रणाम करो और मैं तुम्हारे नन्हे जीवन को बख्श दूंगा। गहा।
अस्त व्यस्त बालों वाला एक रैंक तीन पुराना राक्षसी फू मास्टर अचानक प्रकट हुआ और उसने Fang Yuan और बाई निंग बिंग का रास्ता रोक दिया। हे हे, पुराना राक्षस हे शी फिर से नए लोगों के लिए मुश्किलें खड़ी कर रहा है। ये दो युवा भाग्य से बाहर हैं, ये मानते हुए कि वे बूढ़े राक्षस हे शी से टकरा गए। वो लड़की काफी सुंदर लग रही है। वो कुछ कुछ जानी पहचानी क्यों लग रही है? ये अफसोस की बात है कि बूढ़ा राक्षस हेश यहाँ है, अन्यथा हमने कोई कदम उठाया होता। अंधेरे के भीतर से कई राक्षसी फू मास्टर्स अपने चेहरे पर भयावह मुस्कान के साथ यहाँ देख रहे थे। बम। हेनरी फैंग की प्रतिक्रिया सीधी थी। उन्होंने सीधे अपने जानवर प्रेत को बुलाया। जैसे ही उसने कोई कदम उठाया, सांस छुपाने वाले गुण ने अपना प्रभाव खो दिया और उसकी रैंक चार आभा पूरी तरह से प्रकट हो गई। बूढ़े राक्षस हेशी के चेहरे पर तुरंत सदमा और हताशा दिखाई दी। वो भागना चाहता था, लेकिन बाई निंग बिंग ने भी उसी समय एक चाल चली और उसे काबू में रखा। बूढ़े राक्षस हेशी पर सीधे जानवर प्रेत का प्रहार हुआ और वो कीमा में बदल गया। रक्त, हड्डी के टुकड़े और मस्तिष्क के पदार्थ आपस में मिलकर चारों ओर बिखर गए। मैं, क्या बकवास है? हे भगवान, ये दोनों युवा चौथी श्रेणी के गुमास्टर हैं। मुझे अब याद आया, वे काले और सफेद जुड़वा राक्षस हैं। एक का नाम फैंग झिंग है और दूसरे का नाम बाई निंग बिंग है। दोनों राक्षसी पथ के प्रतिभाशाली हैं। उन्होंने शांग कबीले शहर के युद्ध चरण में विशेष रूप से फैंग के लिए महान नाम कमाया है। झिंग लोग उसे छोटा जानवर राजा कहते हैं। लगभग पूरे युद्ध मंच पर उसका आधिपत्य है। ये दोनों लोग यहाँ क्यों हैं? सेंचा पर्वत की विरासत का प्रलोभन बहुत बड़ा है, वे भी इससे आकर्षित थे। बूढ़े राक्षस हेशी ने लोहे के बोर्ड को लात मार दी। उसकी मृत्यु वास्तव में दुखद थी। कई गो मास्टर्स अंधेरे से देख रहे थे जब उन्होंने अत्यधिक सदमे और भय से अपनी आंखें खोली। हम फ Fang Yuan बूढ़े राक्षस हेशी को मारने से संतुष्ट नहीं था। अपने दिमाग में बदलाव के साथ उसने एक और जानवर प्रेत को सक्रिय किया और एक विशिष्ट छाया की ओर हमला किया। बम! एक बड़ी आवाज गूंजी। छाया में छिपा राक्षसी फू मास्टर Fang Yuan के हमले से सीधे मांस के पेस्ट में विस्फोट हो गया। अनगिनत राक्षसी फू मास्टर्स ने अंधेरे से ठंडी हवा की तेज सांस ली। जिंग चिंगिन की भी मृत्यु हो गई। लिटिल बीस्ट किंग का भारी हत्यारा स्वभाव है, वो दर्शकों को भी जाने नहीं देता। चलो चलें चलें। यहाँ तक कि बूढ़ा राक्षस हेशी भी उनकी एक चाल का विरोध नहीं कर सका। अगर हम अब जल्दी नहीं करेंगे तो बहुत देर हो जाएगी। पेड़ हिल गए, पत्थर ऊपर उठ गए। अनगिनत परछाइयां हर दिशा की ओर भागते हुए निकल गईं। Fang Yuan और बाई निंग बिंग ने चुपचाप इसे देखा और उन्हें नहीं रोका। जैसे जैसे वे सेंचा पर्वत के करीब पहुंचे, राक्षसी फू मास्टर्स में भी वृद्धि हुई। सामान्य समय में कोई कभी कभार ही इन लोगों से मिल पाता था।
हालांकि सेंचा पर्वत एक सुगंधित शहद की तरह था जो सभी प्रकार की मक्खियों, मधुमक्खियों आदि को आकर्षित करता था। हमें अभी भी सेंचा पर्वत पर पहुंचना बाकी है, लेकिन हमने सभी प्रकार के राक्षसों और भूतों को एक दूसरे से लड़ते देखा है। ये स्पष्ट है कि सेंचा पर्वत पर स्थिति अब कितनी अराजक है। बाई निंग बिंग की अभिव्यक्ति उदासीन थी, लेकिन उसका स्वर थोड़ा भारी था। सेंचा पर्वत पर तीन राजाओं की विरासत प्रकट हुए कई महीने पहले ही बीत चुके थे। इससे दक्षिणी सीमा में भारी अशांति फैल गई। एक के बाद एक असंख्य आकृतियां प्रकट हुई और उधर की ओर दौड़ी। धर्म मार्ग और राक्षस मार्ग ने विरासत में प्रवेश के लिए कोटा में जगह पाने के लिए एक दूसरे के खिलाफ लड़ाई लड़ी। सांचा पर्वत पहले ही एक बूचड़खाने में बदल चुका था। हर दिन खुले झगड़े और योजनाओं में बड़ी संख्या में लोगों की जान चली जाती थी। उन सभी को मार डालो, हत्या के माध्यम से बदनामी हासिल करो। तब तक मारो जब तक ये लोग डर से कांप न जाएं, तभी वे हमें हल्के से उकसाने की हिम्मत नहीं करेंगे। हेनरी फैंग ठंडे स्वर में मुस्कुराया, उसकी आंखों में हत्या का गहरा इरादा भरा हुआ था। Fang Yuan को इस बात की पूरी जानकारी थी कि जब कोई बाहर जाता है तो प्रतिष्ठा बहुत महत्वपूर्ण होती है। Fang Yuan और बाई निंग बिंग इस दौरान शांग कबीले शहर में रह रहे थे, हालांकि उनकी प्रसिद्धि फैल गई थी, लेकिन ये ज्यादातर शहर के भीतर तक ही सीमित थी। ज्यादातर लोगों ने फैंग और बाई के बारे में नहीं सुना था। उनके रास्ते में आने वाले सभी लोगों को मारना, प्रसिद्धि पाने के लिए हत्या करना, ये हेनरी फैंग की भविष्य की योजनाओं के लिए बहुत बड़ी मदद होगी। ठीक है, आइए सांस छुपाने वाले गु का उपयोग जारी रखें और अपनी रैंक चार आभा को छिपाएं। इस तरह से हत्या करना वास्तव में शानदार और बहुत दिलचस्प है। हम दूसरों पर गहरी छाप छोड़ सकते हैं और उन्हें अपने पूरे जीवन के लिए हमें याद रख सकते हैं। बाई निंग बिंग मुस्कुराई, उसकी नीली आंखें ठंडी रोशनी से चमक उठीं। उसकी सुंदरता एक बर्फ परी की तरह थी जो नश्वर दुनिया से अछूती थी। हालांकि उसका लहजा खूनी, जहरीले बिच्छू जैसा था और भयानक हत्या के इरादे से भरा हुआ था। सांसद छुपाने वाला गु केवल तीसरी श्रेणी का गु था। फैंग और बाई बमुश्किल इसका उपयोग अपनी चौथी श्रेणी की खेती को छुपाने के लिए कर पाए। Fang Yuan प्रारंभिक चरण में चौथे स्थान पर पहुंच गया और उसे अपने कई गु को बदलने की जरूरत पड़ी। बाई निंग बिंग भी वैसी ही थीं। तीन राजाओं की विरासत में बहुत सारे गुण हैं जिनकी मुझे आवश्यकता है। जब तक मैं उन गुण को प्राप्त करता हूँ, मेरी शक्ति पद गु की रेखा सेट पूरा होने की ओर बढ़ेगा। ये मुझे पांचवें स्थान पर आगे बढ़ने में भी बहुत मदद करेगा और मुझे हावी होने की अनुमति देगा। नश्वर क्षेत्र। समय की गणना करते हुए मध्य महाद्वीप में हूँ अमर धन्य भूमि को भी खोला जाना चाहिए था। फेयरी बाईहू रैंक छह अमर थी और उसने जो विरासत छोड़ी थी वो बरकरार है। ये तीन राजाओं की तुलना में कई गुना बेहतर है विरासत।
दुर्भाग्य से मैं मध्य महाद्वीप में नहीं हूँ। नहीं, भले ही मैं मध्य महाद्वीप में था, मैं दस महान संप्रदायों का अनुयायी नहीं हूँ और इसलिए तियानटी पर्वत पर प्रतियोगिता में भाग नहीं ले सकता। आगे बढ़ने से पहले Fang Yuan ने दूर तक मध्य महाद्वीप की दिशा की ओर देखा। बाई निंग बेंग चुप थी जब वो Fang Yuan के साथ चल रही थी। दोनों ने पहाड़ों को पार किया और हर जगह घूमे। वे किसी भी राक्षसी फू मास्टर या धर्मी फू मास्टर्स को सीधे मार डालेंगे। उनकी दुष्ट प्रतिष्ठा तेजी से फैल गई। Fang Yuan के विचार में प्रत्येक चरण में स्वयं को विकसित करने का एक उचित तरीका था। जब कोई कमजोर होता है तो उसे कम प्रोफाइल रखनी चाहिए और गुप्त रूप से काम करना चाहिए, धैर्यपूर्वक सहन करना चाहिए और गुप्त रूप से बढ़ना चाहिए। जब वे ताकतवर थे तो उन्हें अपना नाम फैलाना चाहिए और सही समय आने पर हमला करना चाहिए, जिससे दूसरों को भय और आतंक महसूस हो। कभी-कभी प्रतिष्ठा ताकत से कहीं अधिक मजबूत हथियार होती थी। जल्द ही बाई निंग बिंग को प्रतिष्ठा के लाभ का एहसास हुआ। जब उन्होंने यात्रा शुरू ही की थी तो रास्ते में गुमास्टर्स अक्सर उनके लिए चीजों को कठिन बनाने की कोशिश करते थे। बिल्कुल उस बूढ़े राक्षस हेशी की तरह जो महज तीन श्रेणी की साधना के साथ बाहर निकलने का साहस कर रहा था। फैंग और बाई युवा थे, इसके अलावा बाई निंग बिंग की शानदार उपस्थिति ने दूसरों को अपराध करने के लिए प्रेरित किया। अब हालांकि भले ही फैंग और बाई सांस छुपाने वाले गु का उपयोग कर रहे थे और अपनी साधना छिपा रहे थे, उनका रास्ता अबाधित था, जिससे उन्हें बहुत परेशानी से बचाया जा सका। वे अभी तक वास्तव में सांचा पर्वत तक नहीं पहुंचे थे, लेकिन उनकी बुरी प्रतिष्ठा पहले ही वहां तक फैल चुकी थी। अच्छे कर्म धुंधले रह जाते हैं जबकि बुरे कर्म हजारों मील तक फैल जाते हैं। ऐसी बुरी प्रतिष्ठा सबसे तेजी से फैलती थी। अभी हर कोई जानता था कि दो भयानक राक्षसी पथ के उभरते सितारे थे। रैंक चार के प्रतिभाशाली लोग सेंचा पर्वत की ओर अपना रास्ता बना रहे थे, दो जो बहुत आक्रामक थे और आसानी से लोगों को मार डालते थे। इस दिन वे अंततः सेंचा पर्वत की तहट्टी में पहुंच गए। अचानक सामने से लड़ाई की आवाजें आईं। यहाँ मत आओ, मत आओ। एक महिला मास्टर अपने पूरे चेहरे पर भय के साथ चिल्ला रही थी और हल्की हल्की हाँफ भर रही थी। उसके कपड़े फटे हुए थे, जिससे उसके खूबसूरत कंधे और जांघें दिख रही थीं। हे हे हे, छोटी सुंदरी, चुपचाप हमारी बात मानो। यदि तुम अब और विरोध करोगी तो सावधान रहो, कहीं मैं तुम्हारे सुंदर चेहरे को काट न डालूं। प्रतिरोध मत करो। आइए हम बड़े भाई आपको उत्साह का स्वाद चखाएं। हा हा हा।
राक्षसी फू मास्टर्स की आंखें भेड़िए जैसी हरी रोशनी से चमक उठी क्योंकि वे लगातार महिला फू मास्टर की ओर बढ़ रहे थे। महिला गु मास्टर ने अपनी पूरी ताकत से विरोध किया, लेकिन वो अकेली थी और उसकी ताकत पर्याप्त नहीं थी। स्थिति कई राक्षसी फू मास्टर्स के पूर्ण नियंत्रण में थी। धिकार है, लानत है। महिला गु मास्टर ने अपने पूरे निचे होंठ को अपने शुद्ध सफेद दांतों से काटा, उसका चेहरा चिंता और आतंक से भर गया। वो धीरे धीरे पीछे हटती गई, उसके शरीर के कपड़े धीरे धीरे कटते गए। उसकी चिकनी टांगें खुली हुई थी और उसके घने बाल बिखरे हुए थे। जैसे ही वो बच निकली, उसकी छाती एक सफेद खरगोश की तरह हिल गई, जिसने हमलावर राक्षसी फू मास्टर्स को भेड़िया चिल्लाने के लिए उकसाया। क्या कोई मुझे बचा सकता है? क्या कोई मुझे बचा सकता है? मेरे पास यहाँ तीस हजार प्राचीन पत्थर हैं। महिला गु मास्टर चिल्लाई, उसकी कमजोर आवाज गु मास्टर समय इच्छा को और उत्तेजित करती है। कोई नहीं हिलता। ये छोटी लड़की हमारी दस तानाशाहों की शिकार है। हमारे बॉस के आने तक प्रतीक्षा करें। ये सही है, हमें तीस हजार प्राचीन पत्थर नहीं चाहिए। हम पहले इसका आनंद लेंगे, बाकी आप बाद में बारी बारी से ले सकते हैं। गहा। कुछ धर्मी गु मास्टर लड़की को बचाने के लिए अपनी चाल चलने ही वाले थे, लेकिन जब उन्होंने दस अत्याचारियों का नाम सुना तो उन्होंने तुरंत पीछे हटने का फैसला किया। दस तानाशाहों का बॉस चौथे दर्जे का फू मास्टर था। मुझे कौन बचा सकता है? कृपया मुझे बचाएं। मादागु मालिक कोयल के विलाप की तरह उदास होकर चिल्लाई। वो भागती रही, हर जगह मदद मांगती रही, लेकिन वो जहां भी जाती फू मास्टर से पीछे हट जाते और उससे बचते। केवल फैंक और बाई अपनी जगह पर खड़े होकर उदासीनता से देख रहे थे। दो भगवान, कृपया, मैं आपसे दया की प्रार्थना करता हूँ, कृपया मुझे बचाएं। महिला गु मास्टर सा की आंखें आशा से चमक उठीं। रोती हुई सुंदरी हेनरी फैंग की ओर दौड़ी और विनती की, ये दो लड़के कहाँ से आए? अपने काम से काम रखो। हम नान पर्वत के दस तानाशाह हैं, आप दो युवा कनिष्ठ। ए, ये नहीं हो सकता। ये कुछ राक्षसी फू मास्टर्स अचानक फीके पड़ गए जब उन्होंने फैंक और बाई की पहचान पहचानी। हालांकि वो व्यक्ति एक पुरुष के भेष में है, वो एक महिला है। ये दो, एक पुरुष और एक महिला। काला कपड़ा, काले बाल और काली आंखें, सफेद कपड़ा, चांदी के बाल और नीली आंखें, क्या वे हाल ही में प्रसिद्ध नहीं हैं? काले और सफेद जुड़वा राक्षस।
राक्षसी फू मास्टर तुरंत रुक गए। उन्होंने गहरे भय से फैंग और बाई पर अपनी निगाहें टिका दी। फैंग और बाई की प्रतिष्ठा सबसे पहली बात थी जो उन्होंने हाल ही में सुनी। ये दोनों भले ही युवा थे, लेकिन राक्षसी मार्ग के सच्चे प्रतिभावान थे। वे दोनों अत्यंत क्रूर और हत्यारे स्वभाव के थे। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि वे दोनों खेती में चौथे स्थान पर थे। ऐसी खेती भयावह थी। रैंक एक को घटिया माना जाता था, रैंक दो को कमीने कहा जा सकता था, जबकि रैंक तीन मुख्य स्तंभ थे और उन्होंने अपना दबदबा बनाए रखा। गु मास्टर्स के बीच रैंक चार पहले से ही विशेषज्ञ थे और सामान्य कुलों के नेता थे। यहाँ तक कि टेन टायरेंट्स में भी केवल उनका बॉस ही चौथे मध्य स्तर पर था। जहाँ तक रैंक पाँच का सवाल है, वे नश्वर दुनिया के शिखर पर खड़े थे और संख्या में बहुत कम थे। यहाँ तक कि सैकड़ों हजारों पहाड़ों और अनगिनत नायकों वाली दक्षिणी सीमा पर केवल सौ से अधिक रैंक पाँच गु मास्टर्स थे। भगवान जुड़वा राक्षस, मुझे बचाएं, कृपया मुझे बचाएं। महिला गु मालिक को अपनी दुविधा से बाहर निकलने का रास्ता मिल गया और वो फैंग और बाई के सामने जमीन पर घुटनों के बल बैठ गई और विनती करने लगी। आसपास के फू मास्टर्स सभी ने अपनी निगाहें यहाँ डाली। ये दोनों काले और सफेद जुड़वा राक्षस हैं जो अभी हाल ही में प्रसिद्ध हुए हैं। वे अप्रत्याशित रूप से इतने युवा हैं। काले और सफेद जुड़वा राक्षसों के खिलाफ दस अत्याचारी एक लंबे समय से प्रसिद्ध है, जबकि दूसरे राक्षसी पथ के उभरते सितारे हैं। ये दिलचस्प होना चाहिए। जब तक दस तानाशाहों का बॉस नहीं आता, तब तक उनका काले और सफेद जुड़वा राक्षसों से कोई मुकाबला नहीं है। काले और सफेद जुड़वा राक्षसों को सौदा मिल गया, वो सुंदरता मुफ्त में मिल रही है। पी ए फत्ती, छोटे जानवर राजा के पास सुंदरियां होंगी, उसके बाएं और दाएं, वो वास्तव में महिलाओं के मामले में भाग्यशाली है। सभी की निगाहों के नीचे हेनरी फैंग ने एक हल्का कदम पीछे लिया। तुम्हें बचाओ, मैं तुम्हें क्यों बचाऊंगा? तुम्हारी सतही सुंदरता के कारण, या क्या तुम्हें लगता है कि मैं एक दयालु व्यक्ति हूँ और लोगों की मदद करना पसंद करता हूँ? हेनरी फैंग ने घुटनों के बल बैठे गु मास्टर की ओर देखा। उसकी दृष्टि ठंडी और उदासीन थी। महिला गु मास्टर ने हेनरी फैंग की ओर देखने के लिए मूर्खतापूर्वक अपना सिर उठाया। Fang Yuan ठंडे स्वर में मुस्कुराया और फिर अपने पीछे टेन टायरेंट्स के सदस्यों की ओर देखा। आप जारी रख सकते हैं, मैं कोई कदम नहीं उठाऊंगा। यहाँ तक आने में मेरी यात्रा बहुत कठिन रही है, कृपया मुझे एक अच्छा शो दें। अध्याय 338। हुमेई Fang Yuan को ये कहते हुए सुनकर टेन टायरेंट्स के कुछ सदस्यों ने नरम अभिव्यक्ति दिखाई। इसके बाद उनमें से एक ने झपटा मारा और महिला गु मास्टर को जमीन पर गिरा दिया। महिला गु मास्टर को कोई फायदा नहीं हुआ क्योंकि टेन टायरेंट्स के इस सदस्य ने हंसते हुए अपनी राक्षसी हथेली से खींच लिया। धन्यवाद।
महिला गु मास्टर के रेशमी के पड़े फट गए थे, जिससे उनका अंडरवियर दिख रहा था। इस तरह के दृश्य ने लोगों को भेड़िए की तरह चिल्लाने पर मजबूर कर दिया, क्योंकि राक्षसी फू मास्टर सब बहुत उत्तेजित थे। कई धर्मी फू मास्टर्स ने गुप्त रूप से अपने दांत पीस लिए। कोई उन्हें रोकना चाहता था, लेकिन दूसरे ने रोक दिया। कुछ मत करो। यहाँ केवल दस्ताना शाह ही नहीं है, बल्कि काले और सफेद जुड़वा राक्षस भी हैं। क्या तुम मौत को दावत दे रहे हो? इसके अलावा वो महिला गुरु मास्टर एक नेक चरित्र नहीं है। आपको खुद को शामिल करने की जरूरत नहीं है। धिकार है, राक्षसी पथ के सदस्य वास्तव में दुनिया के मैल, बेईमान और बेशर्म है। कुछ गु मास्टर क्रोधित थे और अपनी मुट्ठियां भींच रहे थे। कई महिला गु मास्टर्स ने अपनी आंखें बंद करके दूसरी ओर देखा। नहीं, नहीं, मैं आपसे विनती कर रहा हूँ, कृपया रुकें। वो महिला गु मास्टर निराशा में चिल्लाई। बाई निंग बिंग भावशून्य थी, क्योंकि वो Fang Yuan को घूर रही थी। हेनरी फैंग इस दृश्य को देखकर उपहास कर रहा था। दो काले और सफेद जुड़वा राक्षसों को मेरा सम्मान। हम आपकी मित्रता के कृत्य की रिपोर्ट अपने बॉस को करेंगे, क्योंकि आपने हमें मौका दिया और केवल देखते रहे। दस तानाशाहों का एक गुरु मास्टर आगे आया और सम्मान पूर्वक मुस्कुराते हुए फैंग और बाई की ओर अपनी मुट्ठी बांध ली। अन्य सदस्य महिला गुरु मास्टर के पास चले गए। उनमें से एक ने कुछ थूक थूकते हुए कहा, छोटी फूहड़, क्या तुम्हें लगता है कि तुम भीख मांग कर दो स्वामी काले और सफेद जुड़वा राक्षसों को बहका सकती हो? नादान मूर्ख, तुम निश्चित रूप से तेजी से भागे। इसके बाद मैं ये सुनिश्चित करूंगा कि तुम आनंद लो। हे हे हे। एक अन्य व्यक्ति अत्यंत विकृत रूप में देखते हुए भद्दे ढंग से हंसा। जहां तक महिला गुरु मास्टर के शीर्ष पर बैठे व्यक्ति का सवाल है, वो कोट हमला कोट करने वाला था। इस समय महिला गुरु मास्टर सा के शरीर से एक गुलाबी रोशनी प्रकट हुई और विस्फोट हो गया। नर गुरु मास्टर को अचानक पकड़ लिया गया और उसे उड़ा दिया गया। वो धूमकेतु की तरह दूर तक उड़ रहा था, सौ कदम दूर जाकर उतर रहा था, बेहोश हो गया। क्या ये महिला गुरु मास्टर कुछ अजीब कोशिश कर रही है? चलो एक साथ हमला करें। क्या साहस! तुमने हमारा विरोध करने का साहस किया। दस तानाशाहों के अन्य सदस्य महिला गुरु मालिक पर छटपटते हुए चिल्लाने लगे, लेकिन अगले ही पल गुलाबी रोशनी फिर चमकी और तीव्र चीखें सुनाई दी। टेन टायरेंट के सदस्यों को एक साथ उड़ान भरते हुए भेजा गया। गुलाबी रोशनी ने महिला गुरु मास्टर सा की जबरदस्त युद्ध शक्ति को प्रदर्शित किया, क्योंकि उसके पास एक आकर्षक और बुरी नजर थी। उस पर छिपा हुआ बेस पूरी तरह से हटा दिया गया था, जिससे उसका असली चुलबुला रूप दिखाई दे रहा था। टेन टायरेंट के सदस्य सदमे में जमीन पर पड़े हुए थे। कौन जानता है कि उसने कौन से तरीके अपनाए जिससे वे जमीन पर कमजोर और शक्तिहीन हो गए, उठने में असमर्थ हो गए।
उग्र और दुष्ट टेन तानाशाह सदस्य वास्तव में महिला गुरु मास्टर सा मैच नहीं थे। अचानक हुए इस बदलाव से सभी के हाव भाव बदल गए। कई लोग अवाक रह गए, अत्यंत आश्चर्यचकित होकर देखते रहे। केवल हेनरी फैंग की अभिव्यक्ति वैसी ही रही, मानो वो सब कुछ जानता हो। महिला गुरु मास्टर हंसी अपना असली रूप दिखाने के बाद उसकी आकर्षक आंखें आत्मा को चुराने वाली थीं। वसंत ऋतु में खिले हुए आड़ू की तरह उत्तम घुमाव वाला पतला शरीर हर किसी को बेहद आरामदायक बनाता था। इसी दौरान टेन टायरेंट के सदस्य उठ खड़े हुए। उनकी ताकत धीरे धीरे ठीक हो गई, लेकिन फिर भी उनके चेहरे पर सदमा अभी भी स्पष्ट रूप से था। उन्हें महिला गुरु मास्टर से एक वास्तविक रैंक चार आभा महसूस हुई। ये महिला गुरु मास्टर खेती थी, वास्तव में रैंक चार थी। पता चलने पर कई लोगों के भाव बदल गए। छोटे जानवर राजा, तुमने एक लड़की को मुसीबत में छोड़ दिया, क्या तुम आदमी हो? महिला गुरु मास्टर ने Fang Yuan की ओर देखा, परेशान, नाराज अभिव्यक्ति दिखाई, जिससे लोगों को उस पर बहुत दया आई। एक ही बार में सभी पुरुष उसे घूर कर देखने लगे। कई गुरु मास्टर हेनरी फैंग से ईर्ष्या करने लगे। अगर ये महिला उन पर एक नजर डाल दे तो ये मरने लायक था। लेकिन Fang Yuan में कोई भावना नहीं थी। उसका स्वर बर्फ की तरह था, हड्डी को ठंडा करने वाला। हु मेई एर, क्या आपको लगता है कि अभिनय का ये स्तर मुझे धोखा दे सकता है? महिला गुरु मास्टर पुतिया से कुरगी। उसे उम्मीद नहीं थी कि Fang Yuan इतनी आसानी से उसकी पहचान उजागर कर देगा, लेकिन वो जल्दी ही ठीक हो गई। उसके होंठ फूट फूट कर बोले, ये सोचना कि मेरा तुच्छ नाम भगवान छोटे जानवर राजा द्वारा जाना जाता है, ये मेरे लिए बहुत सम्मान की बात है, लेकिन इससे पहले कि मैं अपना असली रूप उजागर करूं, भगवान को ये पता कैसे चल गया? Fang Yuan ने दिल से हंसते हुए कहा, इससे पहले कि आपने अपना असली रूप दिखाया, मैं केवल अनुमान लगा रहा था। लेकिन चाहे मैंने सही या गलत अनुमान लगाया हो, मुझे कोई नुकसान नहीं है। क्या मैं सही हूँ? भले ही हुमेई एक राक्षसी फू मास्टर थी, हेनरी फैंग के क्रूर शब्दों को सुनकर उसका दिल ठंडा हो गया। ये वास्तव में वो है। ये महिला राक्षसी मार्ग में प्रसिद्ध है, वो बहुत डरावनी है। वो भेष बदलने में माहिर है, उसके रूप से प्रभावित मत होना। वो एक राक्षसी है जो लोगों को निगल जाती है, वो पूरी तरह से निर्दयी है। हुमेई एर का एक व्यापक नेटवर्क है, वो कई राक्षसी फू मास्टर्स के साथ सो चुकी है। दस तानाशाहों ने उसे क्यों उकसाया? दस तानाशाह के सदस्यों ने एक दूसरे की मदद की क्योंकि उनके चेहरे खून के निशान के बिना पीले पड़ गए थे। अब तक वे पहले ही समझ चुके थे, वे स्पष्ट रूप से हुमेई एर द्वारा खिलौना बनाए गए थे।
हुमेई एर के पास खेती का दर्जा चार था, उनके लिए उनसे निपटना आसान था। उसका पहले का भेस और प्रदर्शन सिर्फ उनके साथ खिलवाड़ करने के लिए था। वो उनका उपयोग जांच करने और काले और सफेद राक्षसों के करीब पहुंचने की कोशिश कर रही थी। लेकिन छोटे जानवर राजा की आंखें तेज थीं, उसने वास्तव में उसके भेष को पार कर लिया था। हा हा हा, फैंग छिंग, तुम सच में हृदयहीन हो, लेकिन बहुत अहंकारी मत बनो। तुम दोनों इन कुछ दिनों में बहुत प्रसिद्ध हो गए हो। अब पूरा सेंचा पर्वत जानता है कि दो राक्षसी पथ के जीनियस यहाँ हैं। चाहे वो धर्मी हो या राक्षसी रास्ते पर, कई वरिष्ठ और विशेषज्ञ अब आपकी परीक्षा लेने की कोशिश कर रहे हैं। आपने कई लोगों को नाराज किया है। मैं आपको यहीं रुकने की सलाह देता हूँ, अन्यथा पहाड़ पर चढ़ने पर आपको अपनी जान गंवानी पड़ सकती है। हुमेई हंसे। ओ, इसका मतलब है आप पहले व्यक्ति हैं जिन्हें हमारी परीक्षा लेने के लिए भेजा गया है। हे हे, आप हमारी सुरक्षा के बारे में चिंता क्यों कर रहे हैं? जहां तक लोगों को ठेस पहुंचाने की बात है, एक चीज जिससे मैं नहीं डरता वो है लोगों को ठेस पहुंचाना। तो क्या हुआ अगर मैं हर इंसान को ठेस पहुंचाऊं जीवित? Fang Yuan ने स्पष्ट रूप से बात की, लेकिन उनके शब्द डरावने थे। हुमेई एर सुन रही थी और उसकी आंखों में चमक दिख रही थी, उसकी आंखों में उत्साह दिख रहा था। वो अपना मुंह छिपाते हुए हंसी। ठीक कहा, क्या महान साहस है, मुझे ये पसंद है। लोगों को अपमानित करने से नहीं डरती। फिर मैं आपको बता दूं, आपने मेरी शक्ल को तुच्छ समझा, जिससे मुझे ठेस पहुंचती है। इस दुनिया में केवल खलनायक और महिलाओं को खुश करना कठिन है। मैं न केवल एक महिला हूँ, बल्कि एक खलनायक भी हूँ। छोटे जानवर राजा, देखते हैं अंत तक कौन हंसता है। मुझे आशा है कि आप पहाड़ को जीवित छोड़ सकते हैं। हुमेई ने तीखी निगाहों से कहा और तुरंत जाने के लिए मुड़ी। सभी ने उसकी गुलाबी पोशाक को हवा में लहराते हुए देखा। उसके जाते समय उसका सुंदर रूप देखकर हर कोई अवाक रह गया। हुमेई एर Fang Yuan मन ही मन ठंडी हंसी हंसा। ये हुमेई एर राक्षसी मार्ग की राक्षसी थी। वो बहुत रहस्यमयी थी। उसकी उत्पत्ति के बारे में कोई नहीं जानता था। अपने पिछले जीवन में वो बहुत सक्रिय थी, हर जगह समस्याएं पैदा करती थी, कलह पैदा करती थी, जहां भी जाती थी झगड़े और विवाद पैदा करती थी। उसने मंत्रमुग्ध पथ, विशेष रूप से लोगों को मंत्रमुग्ध करने का मार्ग प्रशस्त किया। अपनी उपस्थिति का उपयोग करके उसने कई राक्षसी विशेषज्ञों को नियंत्रित किया और उसके पास पूरी दक्षिणी सीमा पर कई कठपुतलियां थीं। उनमें से पांचवीं श्रेणी के गुमास्टर सभी थे। यहाँ तक कि रैंक चार गुमास्टर सभी थे जो उससे ईर्ष्या के कारण लड़ते थे।
हालांकि दूसरों को उसकी उत्पत्ति के बारे में नहीं पता था, लेकिन हेनरी फैंग को पता था। इस राक्षसी की उत्पत्ति बहुत बड़ी थी, वो दादी मेई हुआ की पोती थी। ग्रैनी मेई हुआ मेई हुआ अन्य भूमि पर कब्जा करने वाली दक्षिणी सीमा में छठे अमर रैंक की थी। राक्षसी ने पूरे दक्षिणी सीमा पर पुरुषों को बहकाया और युवा पुरुषों में उसकी विशेष रुचि थी। उसके पिछले जीवन में अब से सौ साल बाद वो अपनी ताकत इकट्ठा करेगी और शियांग पर्वत की ओर बढ़ेगी। किसी को नहीं पता था कि पहाड़ पर क्या हुआ, लेकिन नतीजा ये हुआ कि वो अकेले ही पहाड़ छोड़कर चली गईं। उल्लेख करने योग्य बात ये थी कि वो रैंक चार मास्टर के रूप में पहाड़ पर चढ़ी थी, लेकिन वो रैंक पाँच के शिखर चरण के रूप में नीचे उतरी। इस राक्षसी के पास एक अकथनीय रहस्य है। अभी वो अपना जादू पद प्रदर्शित करना और लोगों को भर्ती करना शुरू कर रही है, ये सोचने के लिए कि इस बार उसे मुझ में रुचि विकसित होगी। हेनरी फैग ने अपने जीवन की तुलना की और कहा। उन्होंने तेजी से बढ़ने के लिए पुनर्जन्म के लाभों का उपयोग किया और हुमेई एर द्वारा चुने गए। हुमेई एर को उसकी क्षमता में दिलचस्पी थी और वो उसे अपनी कठपुतली में शामिल करना चाहती थी। लेकिन ऐसा कैसे हो सका? हम फ अपने पिछले जीवन के 500 वर्षों में मैंने पहले ही अपनी नश्वर इच्छाओं को खत्म कर दिया था, लेकिन जादुई रास्ते की अपनी ताकतें हैं, मैं उनसे बच नहीं सकता। हुमेई लोगों को परेशान करने के लिए उकसाने के लिए गया होगा मुझे। उसके पास दादी मेई हुआ से गु है, अगर मैं उसे मारना चाहता हूँ तो मुझे पर्याप्त तैयारी की आवश्यकता होगी और उस गु को उससे अलग करना होगा। मुझे आश्चर्य है कि कौन अंधा मूर्ख मेरे साथ परेशानी पैदा करने की हिम्मत करेगा। हेनरी फैग ने अपने दिल में विश्लेषण किया। चूंकि वो इस समय हुमेई एर को नहीं मार सकता था, इसलिए वो केवल चरण दर चरण स्थिति से निपट सकता था। अभी हुमेई एर का जादू पथ अधिक सफलता तक नहीं पहुंच पाया था। उसके आकर्षण के तहत उसके पास केवल चार गुमास्टर्स थे। जब तक वे पांचवें स्थान पर नहीं हैं, हेनरी फैंग को कोई डर नहीं था। उन्हें विश्वास था कि अपने अनुभव और गुवर्म्स के समूह के साथ भले ही वो जीत नहीं सकते, लेकिन हारेंगे नहीं। मध्य महाद्वीप, पियांती पर्वत। उड़ने वाली क्रेन पर सवार होकर फैंग छिंग और अन्य लोगों ने पहुंचने से पहले दिन और रात यात्रा की। उनसे पहले ही अन्य दस संप्रदायों के अनेक विशिष्ट शिष्य आ चुके थे। ये अमर क्रेन संप्रदाय के लोग हैं। हम हेवनली लोटस संप्रदाय की परी बिजिया अमर क्रेन संप्रदाय के साथ क्यों आई? वो लड़का कौन है? फेरी बिजिया उसके साथ इतनी खुशी से बात कर रही है। मैंने पहले कभी फेरी बिजिया को उसी पीढ़ी की किसी लड़की से इतनी अच्छी तरह बात करते नहीं देखा। फैंग झिंग और अन्य लोगों के आगमन ने सभी का ध्यान आकर्षित किया। बिजिया, आप भी आ गए। क्या आप जानते हैं, हमारे पिछले अलगाव के बाद से मैं आपसे फिर से मिलना चाहता हूँ। इस बार हो अमर विरासत में मुझे आपके आने की उम्मीद थी।
इस प्रकार मैंने अपने मास्टर से विनती की, मुझे भी यहाँ आने दो। एक युवक ने परी बीजिया को देखा और तुरंत वहां आ गया। बीजिया फैंग झिंग के साथ बात कर रही थी और हंस रही थी, लेकिन उसे देखते ही उसकी मुस्कान गायब हो गई। अध्याय तीन सौ उनतालीस। परेशानी, ओ, ये सर्वे है। चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है। युवा नायक फैंग झिंग को धन्यवाद, बीजिया सुरक्षित और स्वस्थ है। परी बीजिया ने वे वुशांग की नजरों से परहेज किया और अभिवादन किया। युवा नायक फैंग वे वुशांग ने फैंग झिंग को देखा जो फेरी बीजिया के पास खड़ा था। हेलो, मैं अमर क्रेन संप्रदाय का फैंग झिंग हूँ। फैंग झिंग हल्के से मुस्कुराए, अपनी मुट्ठियां पकड़कर अभिवादन किया, मित्रता से उठरोट। युवा नायक फैंग झिंग अमर क्रेन संप्रदाय का एक विशिष्ट शिष्य, सबसे हालिया मध्य परीक्षा में नंबर एक। वो दस हजार क्रेनों को नियंत्रित कर सकता है। इन क्रेनों की बदौलत हम इतनी जल्दी तियानती पर्वत तक पहुंच सके। फेरी बीजिया ने फैंग झिंग की ओर देखते हुए कहा। उसका चेहरा शर्म से लाल हो रहा था क्योंकि उसके स्वर में हल्की मिठास थी। रास्ते में उसने फैंग झिंग के साथ बातचीत की थी और उसे लगा कि उनके बीच तालमेल बैठ गया है। अमर क्रेन, ये सिर्फ लोहे की चंच वाली उड़ने वाली रानियां हैं, हालांकि संख्या थोड़ी बड़ी है। फेंग झिंग के प्रति बेहद गुस्सा महसूस करते हुए वे वुशांग की आंखें ठंडी चमक उठीं। उसने अपने दांत पीसकर फैंग झिंग को नमस्कार किया। फैंग झिंग, आप अमर क्रेन संप्रदाय के एक विशिष्ट शिष्य हैं। ये बहुत अच्छा है। मैंने लंबे समय से अमर क्रेन संप्रदाय के क्रेन हेरफेर कौशल के बारे में सुना है। मैं हमेशा से इसका सामना करना चाहता था। हाइफन इसके विपरीत, यदि आप मेरे साथ बहस करेंगे तो मैं इसकी सराहना करूंगा। ऐसा कहते हुए वे वुशांग ने बड़े कदम आगे बढ़ाए। जब उसने फैंग झिंग को देखा तो उसकी आंखें दबंगई से चमक उठीं। फैंग झिंग स्तब्ध रह गए क्योंकि उन्हें इस मुद्दे से दुश्मनी और बेतुकापन महसूस हुआ। हा हा हा। अपने मन में लॉर्ड स्काई क्रेन जोर से हंसे। एक सुंदरता की कृतज्ञता सबसे बड़ी समस्या है। मेरे शिष्य, उस छोटी लड़की बीजिया को बचाने का कार्य आपके लिए कई दुश्मन लेकर आया है। ये युवा लड़की बीजिया एक महान सुंदरता है। अब वो आपको पसंद है, आपके सामने परेशानी है। ये वे वुशांग आपका पहला चैलेंजर है। हाँ, मुझे पसंद करता है। फैंग झिंग मन में चिल्लाया। प्यार की बात करते हुए उसके दिल में गहरा दुख महसूस हुआ। इन सालों में उनके दिल में एक लड़की की छवि बहुत गहराई तक बसी हुई थी। वो एक नश्वर थी, वो बहुत सामान्य थी, बहुत सामान्य थी और परी बीजिया से बहुत कमतर थी। लेकिन फैंग झिंग के दिल में उसके पास एक असाधारण सुंदरता थी। उसके साथ बिताया गया समय फैंग झिंग के दिल की सबसे अच्छी यादें थीं। दुर्भाग्य से वो पहले ही मर चुकी थी, अब इस दुनिया में नहीं है। वो फेंग झिंग की पूर्व नौकरानी शेन कुई थी।
शेन कुई के बारे में सोचते हुए हेनरी फैंग का दिल डूब गया। जिस लड़की को मैं पसंद करता था वो मर चुकी है। मास्टर, आप जानते हैं कि मैंने इन वर्षों में कितनी मेहनत की है। मेरा सबसे बड़ा लक्ष्य अपने भाई को हराना और अपने पूर्वजों, अपने चाचा से बदला लेना है और चाची, शेन कुई, स्वामी कबीले के नेता, स्वामी किंग शू और उनकी इच्छाओं को पूरा करें। हालांकि गुयू गांव नष्ट हो गया था, लेकिन गुयू वंश अभी भी मौजूद है। हा हा हा, मेरे मूर्ख शिष्य, भले ही तुम यही चाहते हो, ये वेई वुशिंग तुम्हें जाने नहीं देगा। चूंकि तुमने परिबिजिया को बचाने का फैसला किया है, तो तुम्हें इसका एहसास क्यों नहीं हुआ? लॉर्ड स्काई क्रेन हंसे। लेकिन मैं उसके साथ बहस नहीं करना चाहता। मैंने अमर क्रेन संप्रदाय में इस वेई वुशांग के बारे में सुना है। वो एक उपचार करने वाला मास्टर है, स्वर्ग के एशिया संप्रदाय में एक उभरता हुआ सितारा, एक मजबूत योग्यता प्रतिभा। वो खुद को ठीक करने में सबसे कुशल है, अक्सर लड़ाई के बाद बच जाता है। भले ही मैं जीत जाता हूँ, मेरी स्थिति अपने चरम पर नहीं होगी। गु के लिए प्रतिस्पर्धा करते समय ये मेरे प्रदर्शन पर नकारात्मक प्रभाव डालेगा। अमर विरासत। लॉर्ड स्काई क्रेन दिल से हंसे। चिंता मत करो, आगे बढ़ो और लड़ो। पियांटी पर्वत पर हो अमर विरासत विशेष है। ये आपको युद्ध शक्ति के मामले में प्रतिस्पर्धा नहीं करेगा। ये इच्छा शक्ति और दृढ़ संकल्प की प्रतियोगिता है। मेरी आत्मा द्वारा गुप्त रूप से आपकी सहायता करने से आपको बहुत लाभ होगा। थोड़ी देर रुकने के बाद लॉर्ड स्काई क्रेन ने आगे कहा, आप अभी भी बहुत छोटे हैं, आप प्रतिष्ठा की उपयोगिता नहीं जानते हैं। कभी-कभी प्रतिष्ठा ताकत से अधिक उपयोगी होती है। ये एक दुर्लभ अवसर है। इन चुनौती देने वालों को हराएं और अपनी प्रतिष्ठा में सुधार करें। उड़ने वाली क्रेनों का उपयोग करें और उनकी मृत्यु के बारे में चिंता न करें। हमारे पास अमर क्रेन संप्रदाय में बहुत सारी क्रेनें हैं, भले ही आप उन सभी का उपयोग करें। हम संप्रदाय में वापस आ सकते हैं और आपकी सेना को फिर से भर सकते हैं। अपने मास्टर को ऐसा कहते हुए सुनकर फैंग छिंग ने आह भरी और वेई वुशांग से कहा, चूंकि आप युद्ध करना चाहते हैं तो ऐसा ही होगा। बहुत बढ़िया, कृपया। वेई वुशांग ने व्यंग्य किया, पेट भरते हुए बिजली की तरह हवा में तीर चलाया। फैंग छिंग ने कोई कमजोरी नहीं दिखाई, अपना हाथ लहराया और एक उड़ती हुई क्रेन पर कदम रखा, जैसे दस हजार क्रेन एक साथ चिल्ला रही थीं, मानो अपने राजा का अभिवादन कर रही हों। एक बार जब लड़ाई शुरू हुई तो हर कोई उत्साहित हो गया। बॉस फैंग छिंग, शुभकामनाएं, स्वर्ग के एशिया संप्रदाय की इस बहन को हराएं।
अमर क्रेन संप्रदाय के कुलीन शिष्य चिल्लाए, जूनियर भाई वेई, इस लड़के को सबक सिखाओ। वेई वुशेंग के पास उनके समर्थक थे। वेई वुशांग ने सिर हिलाया, उसकी आंखों में तीव्र युद्ध का इरादा जल रहा था। वो इस बार स्वर्ग के एशिया संप्रदाय द्वारा भेजे गए कुलीन शिष्यों का नेता था। फैंग छिंग का दस हजार क्रेन समूह सामान्य कुलीन शिष्यों को डरा सकता था, लेकिन उसे नहीं। उसके पास अपना तुरुप का पत्ता था। युद्ध। वेई वुशांग ने अपने शरीर में गुकीड़ों को सक्रिय कर दिया, जैसे ही उनका शरीर हवा में चमका और गायब हो गया। अगले ही पल, जैसे ही वो कई सौ कदम दूर चला गया, जगह फट गई और वो सीधे फैंग झिंग के सामने आ गया। अंतरिक्ष भेदी गु। यहाँ तक कि लॉर्ड स्काई क्रेन भी हैरान रह गए। एक तीव्र युद्ध छिड़ गया। उसी समय सेंचा पर्वत पर एक निश्चित गुफा में दस अत्याचारी एकत्र हुए। इसका मतलब है हुमेई एर द्वारा काले और सफेद राक्षसों का परीक्षण करने के लिए आप सभी का उपयोग किया गया था। दस तानाशाहों के नेता तानाशाह हिंग मेई बुड बुदाए। ये सही है मालिक, उस राक्षसी ने हम सभी को धोखा दिया और सातवें और दसवें भाई को भी घायल कर दिया। मालिक, आपको हमसे बदला लेना होगा। दस तानाशाहों का दूसरा भाई चिल्लाया। स्मैक। तानाशाह हिंग मेई को थप्पड़ मारा। टेन टायरेंट के दूसरे भाई को उसके गालों पर जोरदार थप्पड़ मारा गया, जिससे उसका शरीर वहीं पर पलट गया। बो बॉस। उसने अपना चेहरा पकड़ लिया और तानाशाह हिंग मेई को सदमे में देखा। गंभीर रूप से घायल। ये सही है, जब तक कि वे मर नहीं गए हैं। आप मस्तिष्क के लिए शुक्राणुओं का समूह बनाते हैं, अपने निचले शरीर को नियंत्रित करते हैं। मैंने आपको पहले ही अपने कार्यों और शब्दों पर ध्यान देने का निर्देश दिया था। क्या आप वास्तव में सोचते हैं कि ये अभी भी नान पर्वत है? तानाशाह हिंग मेई ने डांटा। गलत, ये सेंचा पर्वत है। चाहे वो कुंगरी तियान हो, लॉन्ग किंग तियान हो या वो शेंटोंग, ये चोंग, ये सभी आपको चींटी की तरह आसानी से मार सकते हैं। यद्यपि आपके पास रैंक तीन खेती है, सबसे महत्वपूर्ण कारण क्या है कि आप यहाँ बने रहने में सक्षम हैं यहाँ? क्या ये सब मेरी वजह से नहीं है? हमसा, ये मामला आप सभी के लिए एक चेतावनी है। मुझे आपको बताना होगा, हु मेई एर के साथ समस्या न ढूंढें। ये राक्षसी पुरुषों को उनकी मृत्यु के लिए बहकाती है, उसका एक व्यापक नेटवर्क है। वो लिन सेंची के साथ शामिल है, लीजियान और यहाँ तक कि मुवुतियान के साथ भी अफवाहें हैं। तानाशाह हिंग मेई के शब्दों ने नौ भाइयों को झकझोर दिया। लिन सेंची चौथे दर्जे का राक्षसी फू मास्टर था। वो न केवल धातु पद में कुशल था, बल्कि एक पृथ्वी पद फू मास्टर भी था।
उनकी धातु और मिट्टी की विशिष्टता भूमि के माध्यम से प्रसिद्ध थी। ली जियाओ भी वैसे ही मजबूत था। वो दक्षिणी सीमा का मूल निवासी नहीं था, बल्कि पूर्वी समुद्र से आया था। वो राक्षसी पथ के सदस्यों के बीच प्रसिद्ध एक बेईमान व्यापारी था, जो कम कीमत पर खरीदने और अधिक कीमत पर बेचने के अवसर ढूंढने में सबसे कुशल था। उसका नेटवर्क और मानवीय रिश्ते व्यापक थे। लूट के कई राक्षसी फू स्वामी उसके द्वारा बेच दिए गए थे। जहां तक मोवुतियान का सवाल है, वो और भी डरावना है। उन्हें एक प्राचीन फू अमर की रहस्यमय विरासत विरासत में मिली और वो राक्षसी पथ का नंबर एक उभरता हुआ सितारा, एक पूर्ण युवा प्रतिभा था। चाहे वो लिन सेंटी हो, लीजियान हो या मुवुतियान हो, वे सभी रैंक चार गो मास्टर्स हैं। ये सभी प्रसिद्ध लोग उस राक्षसी से संबंधित हैं। टेन टायरेंट के सदस्यों ने ये सुना और उनका चेहरा पीला पड़ गया, उनके दिल डर से धड़कने लगे। मैं आपको आखिरी बार बताऊंगा, ये नान पर्वत नहीं है। आह, मैंने आप सभी से अक्सर अपने दिमाग का उपयोग करने और गलतियों से सीखने के लिए कहा, लेकिन आपने सुनने से इनकार कर दिया। आह, ये तीन राजाओं की विरासत कोई छोटी बात नहीं है। कौन जानता है कि कितने दुर्जय किरदार सामने आएंगे। ये कहते हुए तानाशाह हिंगमे ने आह भरी। बाकी भाई निःशब्द होकर एक दूसरे की ओर देखने लगे। तानाशाह हिंगमे ने देखा कि समय सही था और विषय बदल दिया। लेकिन चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है। अब सेंचा पर्वत पर रैंक चार और पांच फू मास्टर एक दूसरे को रोक रहे हैं। कोई भी जल्दबाजी में कार्य करने की हिम्मत नहीं करता है। हम दस हैं, नान पर्वत के अत्याचारियों के साथ खिलवाड़ नहीं किया जा सकता। हम इसे चुपचाप बर्दाश्त नहीं कर सकते। आइए काले और सफेद राक्षसों को खोजने के लिए मेरे साथ चलें। बॉस, आप व्यक्तिगत रूप से काले और सफेद राक्षसों को खोजने जा रहे हैं? किसी ने सदमा जताया। बॉस, आप चौथे दर्जे के मध्य स्तर के हैं, राक्षसी पथ के वरिष्ठ हैं। जब आप दुनिया में घूम रहे थे तब भी वे बच्चे थे। ये सही है बॉस, हम जाएंगे और उन्हें आने के लिए कहेंगे। आप उन्हें दर्शक देना उनका सम्मान है। हम फ, तुम क्या जानते हो? तानाशाह हिंगमे ने डांटा। काले और सफेद राक्षस बहुत युवा हैं। तथ्य है कि उन्होंने इस बार आप पर हमला नहीं किया, इसका मतलब है कि वे मेरा नाम जानते हैं और जानते हैं कि कैसे पीछे हटना है। लेकिन वे युवा हैं, उन्हें अपना कुछ चेहरा कुछ पसंद है। यदि मैं अपने अहंकार को त्याग कर व्यक्तिगत रूप से उनसे मिलने जाता हूं, तो ये उन्हें पूरा सम्मान दे रहा है। इसके बाद यदि मैं एक साथ काम करने का जिक्र करता हूं और हुमेई एर से निपटने की योजना बनाता हूं, तो वे निश्चित रूप से सहमत होंगे।
बॉस, मैं समझता हूँ। आप उन्हें अग्रणी के रूप में उपयोग कर रहे हैं। बॉस, आप एक प्रतिभाशाली व्यक्ति हैं। ये coat black and white demons coat केवल 20 साल के आसपास हैं, वे बहुत छोटे हैं। अब वे और हुमेई एर मतभेद में हैं, अगर वे आपका सुझाव सुनेंगे तो वे बेहद रोमांचित होंगे। एक बार जब बॉस योजना बनाता है तो ये वास्तव में अभूतपूर्व होता है। टेन तानाशाह सदस्यों ने अपने बॉस को लूटना शुरू कर दिया। हा हा हा। तानाशाह हिंगमे ने अपना हाथ लहराते हुए जोर से हंसा। भाई, काले और सफेद राक्षसों से मिलने के लिए मेरे साथ आओ। Fang Yuan और बाई निंग बिंग ने सेंचा पर्वत शिखर की ओर देखा। इस सेंचा पर्वत का डिजाइन एक अजीब है। पहाड़ की तहट्टी से ये तीन पहाड़ियों तक जाता है। दूर से देखने पर ये तीन नोकों वाला एक कांटा जैसा दिखता है जो आकाश की ओर इशारा करता है। तीन चोटियों के ऊपर तीन राजाओं की विरासत के प्रवेश द्वार हैं। समय समय पर पर्वत शिखर से प्रकाश की तीन किरणें निकलती थीं और लोगों को प्रवेश करने की अनुमति मिलती थी। एक बार जब लोगों की संख्या एक सीमा तक पहुंच गई तो प्रकाश स्तंभ गायब हो जाएगा और प्रवेश द्वार भी गायब हो जाएगा। उसके बाद परीक्षणों में उत्तीर्ण नहीं होने वाले गु मास्टर्स को समय समय पर बाहर कर दिया जाता था। बेशक हर बार विरासत के अंदर कई मौतें भी होती हैं। विरासत के अगले उद्घाटन तक लगभग आठ दिन है। आइए अभी के लिए बसने के लिए एक जगह ढूंढें। Fang Yuan ने आसपास की ओर ध्यान से देखा, जैसे ही उसने पहाड़ की कमर के बीच में एक गुफा देखी। अध्याय 340। पीट पीट कर लुगदी बना लेना। सेंचा पर्वत मूल रूप से एक ऐसा स्थान था जिसके प्रति किसी ने रुचि नहीं दिखाई, और वो स्थान था जहां चे कबीले और जुहो कबीले के बीच बातचीत होती थी। हालांकि जब से विरासत खुली है, ये बेहद जीवंत हो गया है और लोग अक्सर जंगलों में घूमते रहते हैं। झड़पें और विवाद अक्सर होते रहते थे। अभी भी ये अपेक्षाकृत शांतिपूर्ण था। हर बार जब प्रकाश स्तंभ खुलता था तो प्रवेश कोटा सीमित होता था। उस समय ये सेंचा पर्वत पर नरसंहार का दृश्य होगा। विरासत में प्रवेश के अवसर के लिए लड़ने के लिए सभी फू मास्टर्स ने पहाड़ पर रहने का फैसला किया। इससे एक घटना घटित हुई। गु मास्टर जितने मजबूत थे, वे पर्वत शिखर के उतने ही करीब रहे। इससे जब विरासत सामने आई तो वे एक अनुकूल स्थिति में थे, क्योंकि वे बहुत आसानी से उसकी ओर दौड़ सकते थे। हेनरी फैंग ने जो गुफा चुनी वो पहाड़ के बीच में थी। गुफा के आसपास के निशानों से साफ पता चलता है कि उसमें कोई रहता था। निश्चित रूप से जब वे गुफा के पास पहुंचे तो गुफा के भीतर से एक तेज और स्पष्ट आवाज प्रसारित हुई, ये मेरा मंकवांग का क्षेत्र है, चले जाओ अन्यथा तुम एक हिंसक मौत मरोगे। हा हा हा, मंकवांग, ये क्या बकवास है। ये जगह बहुत अच्छी है, मुझे ये पसंद आ गई है, चले जाओ।
Fang Yuan गुफा के बाहर हंसे और एक अल्टीमेटम जारी किया। अपनी दादी को भार में जाओ, तुम इसे कठिन तरीके से चाहती हो। चूँकि तुम मरना चाह रही हो तो निर्दयी होने के लिए मुझे दोष मत दो। आवाज का पीछा करते हुए एक हट्टा-कट्टा आदमी गुफा से बाहर निकला। उसका ऊपरी शरीर नंगा था। उसने फांक से बुना हुआ घिसा पिटा शॉर्ट से पहना हुआ था। सियान सांप के शल्कों ने उसके पूरे शरीर को ढक दिया। उसका चेहरा लंबी दाढ़ी से ढका हुआ था। उसकी आंखों पर खून की नसें दिखाई दी और उसके काले बाल अस्त व्यस्त होकर उसके सिर पर गिर गए। वो एक क्रोधित राक्षस की तरह गुफा से बाहर चला गया। दो अंधे मूर्ख। एक मंगक्वांग ने फैंग और बाई की ओर देखा। वो अपनी कर्कश आवाज में गाली दे रहा था कि अचानक उसकी ठोड़ियां सिकुड़ गईं और उसका जबड़ा चौड़ा हो गया। उसकी निगाहों में एक हतप्रभ भाव प्रकट हुआ। तुम दोनों, क्या तुम काले और सफेद जुड़वा राक्षस हो सकते हो? आप क्या सोचते हैं? बाई निंग बिंग मंद मंद हंसी, उसकी नीली आंखें हत्या के इरादे से चमक रही थीं। मंगक्वांग को केवल ये महसूस हुआ कि ठंड उसकी पीठ से उठ रही थी और कुछ ही सेकंड में उसके शरीर पर फैल गई। काले और सफेद जुड़वा राक्षस रैंक चार फू मास्टर्स थे, जबकि वो केवल रैंक तीन ऊपरी स्तर पर थे। इसके अलावा उसने ये भी सुना था कि कैसे ये दोनों बिना पलकें झपकाए हत्या कर देते थे और उनके तरीके कितने क्रूर थे। धिकार है, मैं बिना कुछ किए यहाँ छिपा हुआ हूँ। मैंने ऐसा क्या किया कि मैं इसके लायक हूँ? ये वास्तव में आसमान से गिरने वाला दुर्भाग्य है। मंगक्वांग के विचार अव्यवस्थित थे। एक पल में शातिर चेहरा अचानक बदल गया। उभरी हुई भौहें झुक गईं, चौड़ी खुली आंखें एक दरार में सिमट गईं। उसके होठों का मुड़ा हुआ कोना तुरंत मुस्कुराहट में ऊपर उठ गया। उसने अपनी सद्भावना दिखाने के लिए वो सब कुछ किया जो वो कर सकता था। इस जीवन में ये मेरा सबसे बड़ा सौभाग्य है कि दोनों भगवानों ने मेरी गुफा को पसंद किया। मंगक्वांग ने अपनी पीठ झुकाई और अपने हाथ रगड़े, फैंग और बाई की ओर एक आकर्षक मुस्कान दी। उसका शरीर लंबा और मजबूत था, लेकिन जब वो सिकुड़ता था और अपनी पीठ झुकाता था तो उसकी मूल प्रचंड दबंग आभा तुरंत गुमनामी में गायब हो जाती थी। ये उसके अशिष्ट रूप से मेल खाता हुआ एक विदूषक उत्सव जैसा था। हम आप समझदार हैं, अब आप दफा हो सकते हैं। हेनरी फैग ने अपना हाथ लहराया। हाँ हाँ हाँ। ऐसा लग रहा था कि मांगक्वांग को माफी मिल गई है क्योंकि वो फिसल गया और तुरंत दूर भाग गया। मांगक्वांग को बाहर निकालने के बाद Fang Yuan और बाई निंग बिंग एक साथ गुफा में दाखिल हुए। मंगक्वांग द्वारा गुफा को पहले से ही ठीक से व्यवस्थित किया गया था और उन्हें कोई भी व्यवस्था करने के लिए अपनी ऊर्जा बर्बाद करने की आवश्यकता नहीं थी।
सेंचा पर्वत खतरे से भरा है, हम अगले आठ दिनों तक बारी बारी से रात में पहरा देंगे। यदि एक सोता है तो दूसरे को जागना होगा। Fang Yuan ने बाई निंग बिंग को चेतावनी दी। सहज रूप में बाई निंग बिंग ने सिर हिलाया। हुई मेयर इसे ऐसे ही नहीं छोड़ेंगे। इन आठ दिनों में हमें लगातार परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। हालांकि ये भी अच्छा है कि ये लोग खुद को हमारे पास भेज रहे हैं, हम अपनी ताकत स्थापित कर सकते हैं और ये हमारे इरादे से मेल खाता है। हेनरी फैग ने ये कहना अभी समाप्त ही किया था कि गुफा के बाहर से एक आवाज आई, क्या अंदर काले और सफेद जुड़वा राक्षस हैं? मैं तानाशाह हेंग में हूँ। मैं लंबे समय से आप दोनों से मिलने का इंतजार कर रहा था। इस बार मैं विशेष रूप से आपसे मिलने आया हूँ। अत्याचारी हेंग मेई, क्या वो दस तानाशाहों का मालिक नहीं है? मैंने सुना है कि वो बहुत क्रूर है, ताकत का रास्ता खेती करता है, छोटे बच्चों का मांस खाना पसंद करता है और उसने नानशान पर भय फैला रखा है। बाई निंग बिंग ने Fang Yuan पर नजर डाली। हेनरी फैग ने अंदर व्यंग्य किया। उसने इस तानाशाह हेंग मेई के साथ परेशानी ढूंढने की योजना बनाई थी, लेकिन हेंग मेई के बारे में सोचना वास्तव में उसके लिए मुश्किल था। दोनों गुफा से बाहर निकले और गुफा के बाहर खड़े आठ लोगों को देखा। सामने एक मजबूत शरीर, नंगी और सपाट छाती, पूरे सीने पर काले बाल उगे हुए थे। उसके पूरे शरीर से रैंक चार मध्य चरण की घनी आभा निकल गई। हालांकि अपनी हैवानियत के लिए मशहूर इस राक्षसी राह के शख्स के चेहरे पर अभी मुस्कान थी। जब उसने फैंग और बाई को देखा तो उसने तुरंत अपने हाथ जोड़ लिए और कोई भी उसे पहली नजर में एक सुंदर काले भालू के रूप में ही ले सकता था। ये सोचने के लिए कि काले और सफेद जुड़वा राक्षसों की पृष्ठभूमि इतनी बड़ी थी। तानाशाह हेंग मेई ने जानबूझकर ऊंची आवाज में बात की थी और आसपास के कई गो मास्टर्स का ध्यान आकर्षित किया था। यहाँ तक कि तानाशाह हेंग मेई भी उनसे व्यक्तिगत रूप से मिलने आए थे। बहुतों को आश्चर्य हुआ। सौभाग्य से मैं भाग गया। तानाशाह हेंग मेई कब इतना विनम्र हो गया? मंकवांग अभी भी बहुत दूर नहीं भागा था। अभी उसने अपनी छाती को छुआ और लंबे समय तक रहने वाले डर को महसूस किया। अत्याचारी हेंग मेई, ये अच्छा हुआ कि आप आए, मैं बस आपसे मिलने ही वाला था, Fang Yuan ने जवाब दिया। तानाशाह हेंग मेई की मुस्कान और भी गहरी हो गई, ये सोचकर कि हेनरी फैंग उससे मिलने आ रहा है। लेकिन कौन जानता था कि हेनरी फैंग के अगले शब्दों ने तुरंत उसकी मुस्कान को कठोर कर दिया। मैंने सुना है कि आप भी एक शक्तिपत हैं मास्टर, आइए जीवन और मृत्यु की लड़ाई का आनंद लें और निर्धारित करें कि कौन अधिक मजबूत है। मैं फैंग छिंग शक्तिपथ पर चल रहा हूं और शक्तिपथ में नंबर एक बनने जा रहा हूं। अपना जीवन सौंप दो। बोलना समाप्त करते हुए Fang Yuan ने अपने को सक्रिय किया और सीधे तानाशाह हेंग मेई पर हमला शुरू कर दिया। क्या?
तानाशाह हेंग में वापस होश में आया। वो चौंका हुआ था और क्रोधित भी था। उसने परंपरा को तोड़ दिया था और मिलने आया था, लेकिन ये सोचना कि ये कोट फैंग झिंग कोट एक कृतज्ञ आदमी था और उसने बिना कुछ कहे उस पर हमला कर दिया। ये ये कैसा व्यक्ति है? क्या ये अभी भी एक व्यक्ति है? उसके मस्तिष्क की नसें अस्त व्यस्त हो गई हैं, है ना? हेनरी फैग ने अपने विचारों की परवाह नहीं की और तेजी से तानाशाह हेंग मे की ओर बढ़ गया। संपूर्ण प्रयास उन्होंने बिना कुछ बोले सीधा हमला बोल दिया। ग्ररा। उसके पीछे से एक भूरे भालू का प्रेत प्रकट हुआ। हिंसक ताकत गु। तानाशाह हेंग मे ने गुस्से से अपनी आंखें खोली। उसने सिर को रोकने के लिए अपनी बाहें ऊपर कर दी। हिंसक शक्ति गु के सक्रिय होने से उसका शरीर बड़ा हो गया और उसकी ताकत तेजी से बढ़ गई। बम। Fang Yuan ने तानाशाह हेंग मेई पर जमकर प्रहार किया, जिससे हेंग मेई को पांच कदम पीछे भेज दिया, जबकि वो खुद भयानक ताकत से उछलकर वापस आ गया। तानाशाह हेंग मेई चौथे मध्य चरण में थे और उन्होंने टेन टायरेंट्स के अन्य नौ सदस्यों की कमान संभाली थी। उसने कई वर्षों तक नान पर्वत पर शासन किया था और उसकी नींव गहरी थी। हम फ छोटे जानवर राजा, मैंने तुम्हें चेहरा दिखाया लेकिन तुम नहीं जानते कि तुम्हारे लिए क्या अच्छा है। तानाशाह हेंग मेई चिल्लाया, लेकिन उसने हमला करने की पहल नहीं की। वो रैंक चार के मध्य चरण पर था और जानता था कि Fang Yuan के साथ एक चाल पार करने के बाद वो मजबूत हो गया था, क्योंकि युआन केवल प्रारंभिक चरण में रैंक चार पर था। हालांकि घटनास्थल पर केवल एक रैंक चार ही नहीं था, वहां बाई निंग बिंग भी खड़ी थी। तानाशाह हेंग मे को फैंग झिंग के खिलाफ जीत का यकीन था, लेकिन उसके लिए दो के खिलाफ लड़ना बहुत मुश्किल होगा। तानाशाह हेंग मेई, तुम इतनी सावधानी क्यों बरत रहे हो? बाई निंग बिंग, तुम दूसरों से निपटो, तानाशाह हेंग मेई मेरा है। हेनरी फैंग जोर से हंसे और तानाशाह हेंग मेई की ओर फिर से बढ़ने से पहले अपने कंधे उचकाए। मैं तुम्हें पाँच मिनट का समय दूंगा, यदि तुम तब तक इसे खत्म नहीं कर सके तो मैं कार्यभार संभाल लूंगा। बाई निंग बिंग ने अपनी भौहें थोड़ी ऊपर उठाई, उसकी नीली आंखें तेज रोशनी से चमक रही थीं। घमंडी जूनियर्स। फैंग और बाई की अनौपचारिक बातचीत सुनकर तानाशाह हेंग मे को लगा कि उसका गुस्सा फूटने वाला है। उनका स्वभाव हिंसक था, उन्होंने अब तक अपना धैर्य बरकरार रखते हुए खुद को पहले ही मात दे दी थी। ये जानते हुए कि स्थिति में सुधार करना कठिन है, उसने अपने अन्य विचारों को त्याग दिया और अपने मन में जानलेवा आभा को उभरने दिया। झगड़ा करना। दो पक्ष भिड़ गए। तानाशाह हेंग मे के खिलाफ Fang Yuan ने जबकि बाई निंग बिंग ने दस तानाशाहों के शेष सदस्यों का दमन किया। ये एक अराजक युद्ध क्षेत्र था। चट्टानें टूट गईं, पहाड़ की खाड़ियां सूख गईं, गुफाएं ढह गईं और गड़गड़ाहट जैसी विस्फोटों की आवाजें आईं।
तानाशाह हिंग में और अधिक भयभीत हो गया। हेनरी फैंग के पास कड़वी ताकत गु के पास थी, उसकी ताकत और लड़ने की ताकत उतनी ही बढ़ती गई जितनी उसे चोटें लगी। जब उसने कुछ ही समय पहले Fang Yuan के खिलाफ चालें पार की तो उसने सोचा था कि तथाकथित छोटा जानवर राजा उससे ज्यादा कुछ नहीं था। आधी अवस्था तक पहुंचते पहुंचते उसकी अभिव्यक्ति गंभीर हो गई। और जब Fang Yuan एक ही समय में छह जानवरों के प्रेत लेकर बाहर आया तो तानाशाह हेंग मे के चेहरे का रंग उड़ गया। ये छोटा सा जानवर राजा, वो इतना ताकतवर कैसे हो सकता है? न केवल उसका गुवर्म संयोजन मेरे मुकाबले बेहतर है, बल्कि उसके पास प्रचुर मात्रा में युद्ध का अनुभव भी है। वो इतनी कुशल और निर्दयी चालों के लिए कैसे जीवित रहा? उसकी कोई छाया भी नहीं है। उसमें एक युवा व्यक्ति है, वो बस 100 साल पुराना राक्षस है। इसमें कोई आश्चर्य नहीं कि वो इतनी दबंगई से, इतनी ताकत से काम करता है। यहाँ तक कि मुझे भी इस तरह का अभिनय करने में कोई चिंता नहीं होगी। इस बार मैं बुरी तरह असफल हुआ हूँ, मुझे पीछे हटना ही होगा। Fang Yuan ने तेज और भयंकर हमलों के साथ सामने से हमलों का सामना किया, जैसे कि एक भयंकर बाघ पहाड़ छोड़ रहा हो या बाढ़ ड्रैगन समुद्र को पलट रहा हो। तानाशाह हेंग में हाम फर रहा था और Fang Yuan के हमलों से उसकी ऊर्जा और रक्त अस्त व्यस्त हो गया था। मुख्य बात ये थी कि हर बार जब Fang Yuan को चोटें लगती थीं, तो वो और मजबूत हो जाता था। अब तानाशाह हेंग मेई पहले से ही Fang Yuan के खिलाफ लड़ाई जारी रखने में सक्षम नहीं था। यदि युआन फैंग और भी मजबूत हो गया तो ये बहुत भयानक होगा। हर बार जब तानाशाह हेंग मे ने इसके बारे में सोचा तो उसकी लड़ने की भावना थोड़ी कम हो गई। जैसे जैसे लड़ाई जारी रही, उसने हमला करने की बिल्कुल भी हिम्मत नहीं की। हेनरी फैंग पर हमला करने के स्पष्ट अवसर थे, लेकिन वो झिझकने लगा। मुझे क्या करना चाहिए, हमला करना चाहिए या नहीं? ऐसे विचारों के साथ वो अच्छी तरह से कैसे लड़ सकता था? तानाशाह हेंग में धीरे धीरे निष्क्रिय स्थिति में गिर रहा था। हालांकि Fang Yuan ने अपनी सभी आशंकाओं को दूर कर दिया था। उसके हमले ज्वार की तरह थे, लहरों के बाद लहरें आ रही थीं, निरंतर और अंतहीन। जानवरों के प्रेत हवा में एक के बाद एक चमकते रहे। हर बार जब हेनरी फैंग ने हमला किया तो हिंसक आवाजें आने लगीं। विस्फोटक आवाजें बार बार आ रही थीं। जिन लोगों ने भी सुना उनका दिल डर से धड़कने लगा। ये कैसा भयंकर अपराध है! यहाँ तक कि तानाशाह हेंग मे जैसा दुर्जय वरिष्ठ भी फैंग झिंग का मुकाबला नहीं कर सकता। फैंग झिंग स्पष्ट रूप से प्रारंभिक चरण में चौथे स्थान पर है, लेकिन वो मध्य चरण के तानाशाह हेंग मे को दबा रहा है। छोटा जानवर राजा।
बहुत से लोग गुप्त रूप से युद्ध देख रहे थे और उन्होंने Fang Yuan के इस उपनाम के बारे में सोचा, यहाँ अत्याचारी कौन है? मंकवांग को काफी असहाय महसूस हुआ। वो बता सकता था कि Fang Yuan तानाशाह हेंग मे की तुलना में अधिक क्रूर और अधिक अनुचित था। फैंग झिंग की तुलना में पैशाचिक तानाशाह हेंग मे फीका पड़ गया। फैंग झिंग, बहुत दूर मत जाओ। तानाशाह हेंग मे ने खून बहाया। उसकी छाती, हाथ और पैर पूरी तरह से टूट गए थे। वो पीछे हटना चाहता था, लेकिन हेनरी फैग ने पहले ही उसकी योजना को समझ लिया था। बाइनिंग बिंग ने दस अत्याचारियों के अन्य सदस्यों को मार डाला और उसे मजबूती से बंद कर दिया। हाहाकार हा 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 हाहाकार, हाहाकार हा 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 हाहाकार। हेनरी फैग ने अपनी उंगली उठाई, छह बड़े जानवर प्रेत ठोस रूपों में बदल गए और आकाश से नीचे गिर गए। तानाशाह हेंग मे को डुबो दिया। बम! एक जोरदार आवाज गूंजी और हर तरफ धूल बिखर गई। तानाशाह हेंग मे को पीट पीट कर लुगदी बना दिया गया। उसके आंतरिक अंग और हड्डियों के टुकड़े जमीन पर बिखर गए। हाँ फना। आसपास से अनगिनत तेज सांसों की आवाजें सुनाई दे रही थीं। अध्याय 341। कैसी क्रूरता और दुष्टता। पियांती पर्वत मध्य महाद्वीप का नंबर एक पर्वत था। इसे विरासतों की भूमि और ऋषियों का पर्वत भी कहा जाता था। इसकी ऊंचाई 3000 किलोमीटर से अधिक थी। ये प्रभावशाली था और इसकी भव्य उपस्थिति थी। इसकी चोटी आसमान को भेदती हुई प्रतीत हो रही थी और बर्फीले कोहरे और बादलों से परे छिपी हुई थी। जो बात बेहद असामान्य थी वो ये थी कि पहाड़ पर बहुत अधिक टेढ़ी मेढ़ी चट्टानें नहीं थीं। विशाल वर्गाकार आकार की चट्टानें एक दूसरे पर झुकी हुई थीं, जो पहाड़ के आधार से ऊपर की ओर फैली हुई थीं, जिससे सीढ़ियां बनती थीं। हालांकि इस सीढ़ियों का पैमाना इतना विशाल था कि मध्य महाद्वीप में इसके बारे में एक पुरानी किंवदंती थी कि ये सीढ़ी अमरों के दायरे तक पहुंचती थी और स्वर्ग और पृथ्वी को जोड़ने वाला एक पुल थी। पियांती पर्वत के चारों ओर कई मार्मिक, रहस्यमय, दुखद और आनंददायक कहानियां घूम रही थीं। पियांटी पर्वत मध्य महाद्वीप की गु मास्टर्स की पवित्र भूमि बन गया, जो अमर दरबार के सबसे निकट का स्थान है। कई गु मास्टर्स ने अमरता की तलाश की लेकिन असफल रहे और मृत्यु से पहले उन्होंने अपनी कब्रें यहाँ रखीं। साथ ही उनमें से अधिकांश लोग अपनी विरासतें यहीं स्थापित करेंगे। पियांती पर्वत ने अनगिनत विरासतें छिपा रखी थीं और केवल वे लोग ही उन्हें प्राप्त कर सकते थे जिनके पास भाग्य था। हर साल बादलों और धुंध के छा जाने के बाद पियांटी पर्वत पर लोगों का भारी प्रवाह होता था। कई विरासतें विरासत में मिलेंगी और कई नई विरासतें स्थापित की जाएंगी। हालांकि ये वर्ष अलग था। इस वर्ष पियांटी पर्वत पर जो विरासत खुली वो हु अमर धन्य भूमि थी, जिसके कारण गुए मोर्टल्स का उदय हुआ।
चर्चा के बाद उन्होंने एक गठबंधन बनाया और अपने संप्रदाय के कनिष्ठों के लिए एक प्रतियोगिता की स्थापना करते हुए इस पहाड़ को बंद कर दिया। अभी पियांटी पर्वत की तहट्टी में युवाओं के बीच एक तीव्र लड़ाई पहले से ही अपने अंत तक पहुंच रही थी। दस हजार क्रेन एक साथ उड़ी और फैंग झिंग के चारों ओर चढ़ने लगी। वे वुशांग वहां फैल रहा था और उसके कपड़े फटे हुए थे। उसने क्रेनों के घेरे की परतों के भीतर से सीधे फैंग झिंग को देखा। नहीं, मैं अभी तक हारा नहीं हूँ। मेरे पास अभी भी मेरा तुरुप का पत्ता है। वे वुशांग ने हारने के बाद हार स्वीकार करने के लिए इस्तीफा नहीं दिया था। यदि ये सामान्य स्थिति होती तो उन्होंने पहले ही हार मान ली होती, लेकिन भगवान जाने कितने संभ्रांत शिष्यों की निगाहें इस मुकाबले पर टिकी थीं। वे वुशांग न केवल खुद का प्रतिनिधित्व कर रहे थे बल्कि उनके पीछे स्वर्ग के ईर्ष्या संप्रदाय का भी प्रतिनिधित्व कर रहे थे। उसी समय दूसरों को कोई फर्क नहीं पड़ता था, लेकिन परिबिजिया जिसकी वो प्रशंसा करता था वो भी मैच देख रही थी। मैं हार नहीं सकता। इस विचार के साथ वे वुशांग ने बहादुरी से अपने एपर्चर में एक गु को सक्रिय किया। वो हमेशा इस गु को छुपाता रहा था, यहाँ तक कि महत्वपूर्ण संप्रदाय परीक्षा में भी इसका उपयोग नहीं करता था। एक बार जब ये गु सक्रिय हो गया तो इसने एक रंगहीन हवा पैदा कर दी। हल्की हवा वे वुशांग के शरीर के चारों ओर घूम रही थी, उसके कपड़े हिला रही थी और उसके बालों को सहला रही थी। हालांकि फैंग झिंग को ऐसा लग रहा था जैसे वो किसी बड़े दुश्मन का सामना कर रहा हो। ऐसा इसलिए था क्योंकि लॉर्ड स्काई क्रेन ने उसे पहले ही जोर से याद दिलाया था। अच्छा नहीं, इस बच्चे को वास्तव में चोट लगने वाली हवा गु है। बचाव करें, अपनी पूरी ताकत से बचाव करें। ये गुचोट हवा को भड़का सकता है। ये हल्का और हानिरहित दिखता है, लेकिन ये बेहद है भयानक। स्वर्ग के ईर्ष्या संप्रदाय का कनिष्ठ वास्तव में कमजोर नहीं था। ये उसका तुरुप का पत्ता प्रतीत होता है। चोट की हवा चली। फैंग झिंग ने हमला करना पूरी तरह से छोड़ दिया और बचाव के लिए अपनी पूरी ताकत लगा दी। चोट पहुंचाने वाली हवा हल्की लग रही थी, लेकिन जहां भी वो चली, सारस दर्द से चिल्लाने लगे। अनगिनत लोहे की चंच वाली उड़ने वाली क्रेनें जमीन पर ऐसे गिरी जैसे उनके पंख टूट गए हों। फैंग झिंग के शरीर पर चोट की हवा चली। उसके शरीर के चारों ओर रक्षात्मक रोशनी लगातार टिमटिमाती रही। फैंग झिंग के माथे से पसीने की बूंदें टपकने लगीं। उसने अपने दांत पीस लिए और अपने छिद्र से मौलिक सार को अपने रक्षात्मक गो में स्थानांतरित कर दिया। गतिरोध थोड़ी देर तक चला। आखिरकार वे वुशांग ने अंदर ही अंदर आह भरी और घायल पवन गु को सक्रिय करना बंद कर दिया। ऐसा नहीं था कि वो लड़ाई जारी नहीं रखना चाहता था, लेकिन उसका छेद पहले से ही सूखने के करीब था।
सभी गु मास्टर्स में एक समान बात थी, वो ये थी कि जब आदिम सार का उपभोग किया जाएगा तो गु मास्टर्स की लड़ने की ताकत तेजी से कम हो जाएगी। रैंक एक से लेकर रैंक पाँच तक के गु मास्टर्स से सभी आदिम सार के प्रतिबंधों से पीड़ित थे। केवल जब वे नश्वरता से परे चले गए और अमर के दायरे में पहुंच गए, गु अमर बन गए, तो क्या वे अनंत आदिम सार प्राप्त करने में सक्षम होंगे? मेरी हार हुई। वे वुशांग की निगाहें अंधेरी थीं। उन्होंने स्पष्ट रूप से गणना की थी। उनका आदिम सार समाप्त हो गया था और इसलिए उनके पास युद्ध करने की कोई ताकत नहीं थी। हालांकि फैंग छिंग शुरू से ही युद्ध के लिए उड़ने वाली क्रेनों की कमान संभाल रहे थे। उनके आदिम सार की खपत अपेक्षाकृत कम थी और ये निश्चित था कि कुछ और आदिम सार बचा रहेगा। भाई वे इस वर्ग के एशिया संप्रदाय के विशिष्ट शिष्य बनने के योग्य हैं, जिनके पास ऐसे असामान्य और तीक्ष्ण तरीके हैं। मैंने अपना ज्ञान बढ़ाया है और मेरे क्षितिज का विस्तार हुआ है। मेरा आदिम सार भी भाई द्वारा लगभग समाप्त कर दिया गया है। क्या होगा अगर हम इस स्पर को माने खींचना? फैंग छिंग मुस्कुराया। क्या? वे वुशांग स्तब्ध रह गए। फैंग छिंग क्या कह रहा था? वो अपनी स्थिति के प्रति बहुत स्पष्ट थे। उसके पास ऐसा गु कैसे हो सकता है जो फैंग छिंग के आदिम सार को खत्म कर दे? हालांकि वे वुशांग को तुरंत एहसास हुआ कि फैंग छिंग झूठ बोल रहा था। फैंग जिन मुझे इस स्थिति से बाहर निकलने का रास्ता दे रहा है। फैंग छिंग की योजना को समझने के बाद वे वुशांग के चेहरे पर एक जटिल अभिव्यक्ति थी। प्रत्येक महान संप्रदाय के शिष्य लापरवाही से अपनी चाल नहीं चल सकते थे, क्योंकि वे न केवल अपना बल्कि अपने पीछे के संप्रदाय का भी प्रतिनिधित्व करते थे। इसके अलावा घटनास्थल पर फेरी बीजिया के साथ वे वुशांग वास्तव में इस लड़ाई को हारने का जोखिम नहीं उठा सकते थे। चूंकि फैंग छिंग ने उसे बाहर जाने का रास्ता दे दिया, वे वुशांग ने एक पल के लिए झिझकने के बाद तेजी से फैंग छिंग की ओर अपनी मुट्ठी बांध ली। भाई फैंग एक युवा नायक हैं, मैं प्रशंसा से भर गया हूँ। अमर क्रेन संप्रदाय के पास वास्तव में गहरी नींव है, भाई जैसा फेगर सिखाने में सक्षम। मुझे इस पार से फायदा हुआ है और जैसा भाई फैंग ने कहा, हम इस मैच को ड्रा मानेंगे। वे वुशांग ने सतह पर ऐसा कहा, लेकिन सच में उसने गुप्त रूप से फैंग छिंग को प्रेषित किया। फैंग छिंग, मैं वे वुशांग आपकी उदारता को याद रखूंगा और भविष्य में निश्चित रूप से इसका बदला चुकाऊंगा। हालांकि परिबिजिया मेरी है प्रिय, मैं इस पर सहमति नहीं दूंगा। मैं कड़ी मेहनत करूंगा और भविष्य में फिर से तुम्हारे साथ प्रतिस्पर्धा करूंगा। फैंग छिंग मुस्कुराया, उसने सतह पर सिर हिलाया, लेकिन अंदर से सिरदर्द महसूस कर रहा था। वे वुशांग ने गुप्त संचार जारी रखा। फैंग छिंग, आपको सावधान रहने की जरूरत है।
फेरी बीजिया के कई प्रशंसक हैं, सिर्फ मेरे ही नहीं। आपकी दुर्जेय ताकत के साथ भी आपके पास अभी भी चार प्रतिस्पर्धी होंगे। वे हेवन रिवर चेन द जियांग हैं, rising purple lightning Guting, nine death sorrow, कुलविंद तांगरू क्यूरी और टाइग्रेस झाओ शू। ये आप फेरी बीजिया के बहुत करीब हैं, वे निश्चित रूप से आपके लिए परेशानी ढूंढने आएंगे। बेहतर होगा कि आप हारे नहीं। फैंग झिंग की निगाहें इन चार प्रसिद्ध नामों के उल्लेख पर टिमटिमाने से नहीं रह सकी। उन्हें लगा कि उनका सिरदर्द बदतर हो गया है। जहां तक लॉर्ड स्काई क्रेन की बात है, वो मन ही मन हंस रहा था। निश्चित रूप से, जैसा कि वे वुशांग ने कहा, तीन दिन बाद प्राचीन आत्मा संप्रदाय के शिष्य तियानटी पर्वत पर पहुंचे। उनका नेतृत्व गुटिंग कर रहे थे और फेरी बीजिया और फैंग झिंग के बीच मामले को जानने के बाद उन्होंने तुरंत एक चुनौती भेजी। इस अप्रत्याशित आपदा से बचने के लिए फैंग झिंग ने लड़ाई से बचने का फैसला किया। गुटिंग स्वाभाविक रूप से मामले को यहीं छोड़ने को तैयार नहीं था। वो हर दिन फैंग झिंग की गुफा में जाता था और उसे लड़ाई के लिए उकसाता था। ऐसा उन्होंने लगातार सात दिनों तक जारी रखा। जैसे जैसे समय बीतता गया उनकी बातें और भी अश्लील होती गईं। अमर क्रेन संप्रदाय के अन्य शिष्य असंतुष्ट थे और उसे ढूंढने गए लेकिन हार गए। प्राचीन आत्मा संप्रदाय की गति बहुत बढ़ गई और आठवें दिन हर कोई फैंग झिंग की गुफा के प्रवेश द्वार को अवरुद्ध करने गया और अंतहीन रूप से शाप दिया। फैंग झिंग, तुम शुतुरमुर्ग अभी भी बाहर नहीं आ रहे हो? फैंग झिंग, आप अभी छिप रहे हैं, लेकिन क्या आप पूरी जिंदगी छिप सकते हैं? आज्ञाकारी रूप से परिबीजिया के संपर्क में आना बंद कर दें और बड़े भाई गुटिंग उदारतापूर्वक आपको छोड़ देंगे। अमर क्रेन संप्रदाय केवल इतना ही है, उन्होंने वास्तव में ऐसे कार्य शिष्य को सिखाया। अमर क्रेन संप्रदाय के उल्लेख पर गुफा में मौजूद फैंग झिंग ने एक आह भरी और असहाय होकर गुफा से बाहर चला गया। वो अपने प्रति निर्देशित श्रापों को सहन कर सकता था। हालांकि एक बार जब इसमें उसका मालिक शामिल हो गया तो उसका स्वभाव बदल गया। शिष्यों को अपने स्वामी की प्रतिष्ठा बनाए रखने की आवश्यकता थी। ये मध्य महाद्वीप का एक महत्वपूर्ण मूल्य था। यदि उसने इसे बरकरार नहीं रखा तो जब वो बाद में फिर पर्वत पर लौटेगा तो उस पर महाभियोग लगाया जाएगा और यहाँ तक कि उसे सजा भी मिलेगी। लॉर्ड स्काई क्रेन ने उसके अंदर एक जोरदार शोर मचाया। गहा फैंग झिंग, मेरे शिष्य, क्या आप, आप समझ गए हैं? जो मैं आपको शुरू से बता रहा हूँ वो गलत नहीं है, ठीक है? आंख मूंद कर सहन करने से दूसरे लोग गलत समझेंगे और आपको धमकाएंगे। इस दुनिया में आप जितना अधिक हानिरहित और कायर दिखाई देंगे, उतने ही अधिक लोग आपको धमकाना चाहेंगे। लड़ो, इस गुटिंग को हराओ, प्राचीन आत्मा संप्रदाय के इन लोगों का मुंह बंद करो। आह!
इस दुनिया में समझौता करना ही पड़ता है, अब मैं सचमुच इसे महसूस कर रहा हूँ। मैं केवल लड़ सकता हूँ। इस घटना से फैंग झिंग को समझ प्राप्त हुई। गुटिंग, आओ लड़ें। ठीक उसी समय जब फैंग झिंग और गुटिंग के बीच लड़ाई हुई, दक्षिणी सीमा के सेंचा पर्वत पर दूर एक लड़ाई समाप्त हो गई। युद्ध का मैदान अव्यवस्थित था। सारी जमीन पर खून, टूटी हुई चट्टानें, चारों ओर नष्ट हुए पेड़ और गड्ढे। Fang Yuan युद्ध के मैदान में गर्व से खड़ा था, जबकि उसका प्रतिद्वंद्वी फीली जमीन पर घुटने टेक रहा था, झुक रहा था और माफी की भीख मांग रहा था। भगवान फैंग झिंग, कृपया उदार बने और मुझे बख्श दें। फीली फूट फूट कर भीख मांगते हुए लगातार झुकती रही। उनके पास रैंक चार मध्य चरण की साधना थी और वो एक शक्तिपद मास्टर भी थे। वो जोश से भरा हुआ था, लेकिन अब उसका शरीर खून से लथपथ हो गया था, उसका दाहिना हाथ टूट गया था और उसके दोनों पैर टूट गए थे, जिससे एक अत्यंत खेदजनक आकृति सामने आ रही थी। चूंकि तुम माफी मांग रहे हो, तो पहले अपनी खर्च करने की ताकत गु को सौंप दो और मैं विचार करूंगा कि इसे स्वीकार करना है या नहीं। हेनरी फैंग ने फीली की ओर देखा, उसकी आंखों से ठंडी रोशनी फूट रही थी। फीली ने व्यय शक्ति गु को सौंपने से पहले झिझक महसूस की। ये गु उसका महत्वपूर्ण गुत्था और उसका मूल गु भी था, इससे उसके दुश्मनों को कोई भी हरकत करते समय अधिक ताकत बर्बाद करनी पड़ती थी, जिससे उनकी सहन शक्ति का खर्च दो गुना हो जाता था। व्यय शक्ति गु को सौंपते हुए फेली ने अपना महत्वपूर्ण गु खो दिया और भारी प्रतिक्रिया का सामना करना पड़ा, जिसमें बड़ी मात्रा में खून निकला। हेनरी फैंग की निगाहें चमक उठी क्योंकि उन्होंने ताकत गु को खर्च करने की बात स्वीकार की। मैंने सोचा है, गु की ताकत खर्च करना आपके जीवन के बदले में पर्याप्त नहीं है। फेली की आंखें खुल गईं और अपने शरीर की गंभीर स्थिति पर विचार न करते हुए वो चिल्लाया, भगवान फैंग झिंग, ये मेरी सबसे कीमती गु है। बम। हेनरी फैंग के दिमाग में बदलाव के साथ पशु प्रेत सीधे आगे बढ़े और फीली को कीमा में बदल दिया। कंगाल। Fang Yuan ने अपने नीचे एक क्षत-विक्षत लाश को देखा और उपहास किया। तभी उसकी नजर युद्ध के मैदान पर पड़ी। दर्शक कम नहीं थे, लेकिन उन सभी ने अवचेतन रूप से हेनरी फैंग की नजरों से बचने का फैसला किया। Fang Yuan जोर से हंसा। क्या हुआ? स्काई टाइगर जू सांसी यहाँ नहीं है। आप लोग उससे बताएं, हम दोनों शक्तिपथ फू मास्टर्स हैं। तीन दिन बाद मैं उससे मिलने आऊंगा और संकेतों का आदान प्रदान करूंगा। ये शब्द बाहर आते ही हंगामा मच गया। छोटा जानवर राजा बहुत हिंसक था। कुछ दिन पहले उसने तानाशाह हेंग मे को मार डाला था और इस लड़ाई में फीली ने उससे माफी की भीख मांगी, लेकिन उसने उसे जाने नहीं दिया और उसे कुचलकर कीमा बना दिया। अब वो स्काई टाइगर जुसनसी को चुनौती देने जा रहा था।
ये कैसी क्रूरता और दुष्टता थी। अध्याय 342। ब्याओ, क्या छोटा जानवर राजा मुझे चुनौती दे रहा है? जब उसने पहली बार ये खबर सुनी तो जुसनसी ने इस पर विश्वास करने से इनकार कर दिया। वो सोच रही थी, उसका काले और सफेद राक्षसों से कोई संबंध नहीं था, उसने कभी उन्हें नाराज नहीं किया था, यहाँ तक कि उनसे पहले कभी मुलाकात भी नहीं की थी। वे बिना किसी कारण उसके साथ परेशानी मोल लेने कैसे आ सकते हैं? लेकिन जल्द ही उसने जांच की और महसूस किया कि ये सच था। ये कैसे हो सकता है? इस छोटे जानवर राजा का मस्तिष्क किस चीज से बना है? तीन राजाओं की विरासत कुछ दिनों में खुल रही है, वो अभी भी मुझे चुनौती देने के मूड में है। मैंने तुम्हारे साथ क्या किया? तुम मेरे साथ ऐसा खिलवाड़ क्यों कर रहे हो? ये जूसनसी को असहाय और नाराज महसूस हुआ। क्या ये सिर्फ इसलिए है क्योंकि हम दोनों ताकत की राह पर हैं, इसलिए वो तुलना करना चाहता है कि कौन अधिक मजबूत है? आह, ये पागल। जूसनसी ने इसके बारे में पूरी तरह से सोचा, अंततः Fang Yuan को एक पागल के रूप में वर्गीकृत किया जो एक सामान्य इंसान द्वारा समझने में असमर्थ था। कुछ महीने पहले उसने काले और सफेद राक्षसों की प्रतिष्ठा के बारे में सुना था। जैसे जैसे बीतता गया, वे दोनों और अधिक प्रसिद्ध होते गए, जैसे जैसे अफवाहें और अधिक फैलती गईं। वे आसुरी पथ के सर्वमान्य नए उभरते सितारे हैं। प्रारंभ में जूसनसी को इससे कोई आपत्ति नहीं थी। Fang Yuan और हुमेई एर के बीच झगड़ा हुआ था और वो इस पर खुश हो रही थी, लेकिन अब वो और नहीं हंस सकती थी। सेंचा पर्वत पर काले और सफेद राक्षसों के आने के बाद उन्होंने न केवल कम प्रोफाइल नहीं रखी बल्कि बड़ी समस्याएं भी पैदा की। विशेष रूप से वो छोटा जानवर राजा, वो बिना विवेक के अनुचित और निर्दयी काम करता है जिससे लोगों को खतरा महसूस होता है। टेन टायरेंट्स के तानाशाह हेंग मेई ने सद्भावना से उनसे मुलाकात की, लेकिन उन्हें मार दिया गया। फेली ने पहले ही दया की भीख मांगी, लेकिन Fang Yuan ने उसे नहीं छोड़ा, उसे पीट पीट कर मांस के पेस्ट में बदल दिया। बात यह है कि वे मध्य चरण की साधना के साथ रैंक चार गु मास्टर्स थे, लेकिन छोटे जानवर राजा ने इन दोनों को मारने के लिए प्रारंभिक चरण साधना का उपयोग किया। ऐसी युद्ध शक्ति ने लोगों के दिलों में डर पैदा कर दिया। जूसनसी की भी रैंक चार मध्य चरण साधना थी। उन्हें लगता है कि उनकी ताकत तानाशाह हेंग मेई और फीली के समान थी। अब जब Fang Yuan उसे चुनौती दे रहा था तो उसका दिल बैठ गया क्योंकि उसे एक बड़ा खतरा महसूस हुआ, यहाँ तक कि डर का एक अंश भी जिसे उसे स्वीकार करना पड़ा। ये फैंग झिंग बहुत क्रूर और अनुचित है। वो अपनी प्रतिष्ठा को मजबूत करने के लिए हम पर, इन वरिष्ठों की लाशों पर कदम रखने की कोशिश कर रहा है।
पहले अपनी महत्वाकांक्षाओं के लिए बलिदान था, अब मेरी बारी है। ऐसी घमंडी हरकतें जूसन सी ने तब की थीं जब वो छोटी थी। लेकिन उस समय उसने केवल रैंक तीन फू मास्टर्स को ही मारा था। वो हेनरी फैंग की निर्ममता के करीब भी नहीं थी। उसने युद्ध के लिए उससे ऊंचे स्तर पर फू मास्टर्स को चुना था। सच कहे तो जूसन सी इस पागल Fang Yuan के साथ युद्ध नहीं करना चाहता था, लेकिन दुर्भाग्य से उसके गॉडफादर हाल ही में एक गु को परिष्कृत करने के लिए बंद खेती में थे। अब जब Fang Yuan ने सार्वजनिक रूप से उसे चुनौती दी तो उसे इसे स्वीकार करना पड़ा। इस दुनिया में अक्सर लोगों के पास कोई विकल्प नहीं होता। यदि वो जू सांसी चुनौती स्वीकार नहीं करती तो इतने वर्षों में उसने जो प्रतिष्ठा बनाई थी वो नष्ट हो जाती। जू सी कई वर्षों से राक्षसी रास्ते पर है। उसे संसार की क्रूरता की स्पष्ट समझ थी। ये रहने के लिए एक कठिन दुनिया थी। जीवित रहने की उस संभावना के लिए सभी विभिन्न प्रजातियां अपने जीवन से लड़ती हैं। आप अपने आप को जितना दयालु और कमजोर दिखाएंगे, न केवल आपको शांति नहीं मिलेगी, बल्कि आप स्वयं को और भी बड़े खतरे में डाल देंगे और कई लोगों के लालच को आकर्षित करेंगे। जूसनसी की ऊंचाई तक पहुंचने वाले राक्षसी पद फू मास्टर्स ने निश्चित रूप से कई लोगों को मार डाला है और और भी अधिक लोगों को नाराज किया है। दुनिया ऐसी ही थी। यदि आप लोगों को नहीं मारते और लोगों को अपमानित नहीं करते तो आप अपनी खेती को आगे बढ़ाने के लिए आवश्यक संसाधन कैसे प्राप्त कर सकते थे? आप युद्ध के परिणामों से प्रसिद्धि कैसे प्राप्त कर सकते हैं? अपनी प्रतिष्ठा की रक्षा के लिए जूसन सी तुरंत हेनरी फैंग की चुनौती पर सहमत हो गई। दोनों ने अपनी लड़ाई के स्थान के रूप में एक विस्तृत घाटी को चुना। तीन दिन बाद जूसन सी ने पहली बार Fang Yuan को देखा। वो हैरान थी। उसकी कल्पना में Fang Yuan की उग्र उपस्थिति नहीं थी। वास्तव में वो बिना किसी अशिष्ट विशेषताओं के बल्कि सजन लग रहा था। उसकी आंखें रसातल की तरह काली थीं, बेहद शांतिपूर्ण। स्काई टाइगर, मैंने तुम्हारे बारे में सुना है। तुमने अपने कबीले के एक वरिष्ठ को नाराज कर दिया था और तुम्हें निर्वासित कर दिया गया था। तुमने गुप्त रूप से कड़ी मेहनत की, पशु राजाओं को मारने का जोखिम उठाया और खुद को हथियारों से लैस करने के लिए अपने द्वारा प्राप्त गुकीड़ों का उपयोग किया। धीरे धीरे और लगातार एक विशेषज्ञ बनते हुए आप वापस चले गए और उन कई बुजुर्गों को मार डाला जिन्होंने आपको अतीत में फंसाया था। सच कहूं तो मैं आपकी काफी प्रशंसा करता हूं, Fang Yuan बोला। इस तरह के सम्मानजनक स्वर से लोग स्तब्ध होकर सुनने लगे। उसने अपना स्वभाव क्यों बदल लिया? इतनी विनम्रता से बोल रहा है। क्या उसे स्काई टाइगर में रुचि है?
सच कहूं तो हालांकि स्काई टाइगर साधारण दिखती है, उसके शरीर के आकार उचित है, उसका शरीर बहुत अच्छा है, वो वास्तव में एक सुंदरता है। हम फ, क्या लिटिल बिस्ट किंग उस तरह का व्यक्ति है? उसने हुमेई एर की भी उपेक्षा की, वो निर्दयी और ठंडे खून वाला एक डरावना व्यक्ति है। मैंने इन कुछ दिनों से सीखा है, आप लोगों को उससे कोई उम्मीद नहीं रखनी चाहिए। जैसे ही लोगों ने चर्चा की, जूसन सी ने Fang Yuan को उत्तर दिया, मैं खुश हूँ। छोटे जानवर राजा, इस क्षेत्र में काले और सफेद राक्षसों का नाम प्रसिद्ध है। Fang Yuan ने हल्के से मुस्कुराते हुए कहा, मैं ताकत का रास्ता खेती करता हूँ, आप भी वही हैं। अगर हम प्रतिस्पर्धा करते हैं तो इससे हम दोनों को और अधिक सीखने में मदद मिलेगी। इससे पहले मैंने तानाशाह हेंग मेई और फीली के साथ प्रतिस्पर्धा की है, ये दोनों महान थे और मुझे काफी अनुभव हुआ। लेकिन इस तरह की स्पारिंग पद्धति अब मेरे लिए उबाऊ है, हम स्पारिंग पद्धति को क्यों नहीं बदलते? जूसन सी ने सुना और अपनी भौहें ऊपर उठाई। ओह, आपके पास क्या विचार है? मैं इसे सुनूंगी। सरल, मैं यहाँ खड़ा रहूंगा और तुम्हें मुझे मारने दूंगा। तुम्हारे खत्म होने के बाद मैं तुम्हें मारूंगा। क्या ये महान और सरल नहीं है? ये भी तेजी से खत्म हो जाएगा। ये कैसा रहेगा? क्योंकि तुम एक महिला हो, मैं कोर्ट में तुम्हें तीन बार दूंगा, उसके बाद मैं केवल एक बार से जवाब दूंगा। ये कहते हुए Fang Yuan मुस्कुराए। ऐसे छेटाक्षी जूसन सी की आंखें चमक उठी, हेनरी फैंग के प्रस्ताव की ओर आकर्षित हुईं। हेनरी फैंग स्थिर रहे और उसे तीन हिट करने दे, ऐसा सुझाव बहुत आकर्षक था। ठीक है, चलो ऐसा करते हैं। जूसन सी ने सहमति जताते हुए इस पर विचार किया। कृपया। हेनरी फैंग हल्के से मुस्कुराए, स्थिर रहते हुए उन्होंने अपनी दाहिनी हथेली को आगे बढ़ाया। जूसन सी की आंखें चमक उठी, जैसे ही उसका हत्या का इरादा बढ़ गया, चिल्लाया। पहला कदम। उसके छिद्र में एक ही समय में कई गुगीरे सक्रिय हो गए थे। उसकी पतली भुजाएं तेज रोशनी में चमक कर दो बाघ के पंजों में बदल गईं। बाघ के पंजे आसमान को चीरते हुए हेनरी फैंग पर जोरदार प्रहार कर रहे थे। Fang Yuan ने मुंह में खून की उल्टी की, जो तोप के गोले की तरह उड़कर उसके पीछे एक विशाल चट्टान पर जा गिरा। बम! चट्टान के फटते ही जोरदार दुर्घटना हुई, चट्टान के छर्रे हर जगह उड़ गए। अच्छा प्रहार। हेनरी फैंग खड़े होकर जोर से हंसे। उनकी छाती में स्पष्ट उभार था, कम से कम चार पसलियां टूट गई थीं। इतना ही नहीं, Fang Yuan को लगा कि उसकी आंतों से भी खून बह रहा है। जैसे ही तीव्र दर्द ने उस पर हमला किया, Fang Yuan ने इसे सहन किया क्योंकि उसकी नसें एक बड़े परीक्षण से गुजर रही थीं।
जूसनसी की अभिव्यक्ति बदल गई। ये सही है, Fang ने एक अच्छी योजना बनाई है। वो जितना अधिक घायल होगा, वो उतनी ही अधिक ताकत का उपयोग कर सकता है। तो क्या अब मैं अधिक जोर से हमला करूं या नरम तरीके से? वो जितना जोर से मारती है, हेनरी फैंग उतना ही अधिक घायल हो जाता है और उसकी युद्ध शक्ति उतनी ही अधिक हो जाती है। यदि उसकी बारी आने पर वो नरम प्रहार करेगी तो वो अधिक आसानी से बचाव कर सकेगी। नहीं, मुझे आक्रमण करने के लिए अपनी सारी शक्ति लगा देनी चाहिए। उसे तीन बार में मार डालो। जूसनसी ने अपना मन बनाते हुए विचार किया। दूसरी चाल। वो चिल्लाई और अपने कुवर्म को सक्रिय कर दिया, क्योंकि उसका शरीर अपने मूलाकार से दोगुने से भी अधिक बढ़ गया और एक विशालकाय बन गया। उसके शरीर पर बाल लंबे हो गए, भूरे पीले बाघ के फर में बदल गए। उसकी आंखें बाघ की आंखें बन गईं और उसके दांत उसके मुंह से निकलकर नुकीले दांत बन गए। उसके माथे पर एक चिन्ह था। उसकी ताकत दोगुनी से भी ज्यादा हो गई। जैसे ही उसने Fang Yuan पर झपटा मारा, उसके शरीर के पीछे एक जानवर का प्रेत दिखाई दिया। एक भयंकर बाघ आकाश की ओर गुर्राता हुआ एक भव्य आभा बिखेर रहा है। इसका शरीर भूरे पीले बालों से ढका हुआ था और इसका शरीर सख्त मांसल था। सबसे महत्वपूर्ण बात यह थी कि इसकी पीठ पर पंखों की एक जोड़ी थी। पंखों वाला बाघ, एक भयंकर बाघ जिसके पंख हैं। इसका मतलब यह है हाइफन बियाओ। बाघ सु जानवरों का राजा था और बियाओ एक उड़ने वाला बाघ है, बाघों का राजा। तीन शिकारी कुत्ते और एक मोलोरसर, पांच बाघ और एक बियाओ। एक बियाओ की ताकत बाघ से पांच गुना थी। बियाओ का जानवर प्रेत युआन फैंग के तीन से चार सामान्य जानवर प्रेतों को दबा सकता है। जूसनसी की ताकत पहले से ही दोगुनी से अधिक हो गई थी, लेकिन अब उसने बियाओ की ताकत को उजागर किया। इस विशाल बल के तहत Fang Yuan एक टूटते तारे की तरह उड़ गया और कई सौ कदम दूर जाकर एक पहाड़ी दीवार से टकराया। बम! पूरी पहाड़ी घाटी तीव्रता से हिल गई। पहाड़ की चट्टानें ढह गईं, जिससे Fang Yuan को अपनी चपेट में ले लिया। इतनी ताकत! क्या फैंग झिंग मर गया है? नहीं, अभी नहीं, उसकी आभा अभी भी आसपास है। ढही हुई चट्टानें दूर हट गईं। Fang Yuan बाहर चला गया, उसकी भुजाएं पूरी तरह से अपंग हो गईं, उसकी लोहे की हड्डियां टूट गईं, उसकी स्टील की कंडराएं कुचल गईं और उसकी कांस्य त्वचा फट गई। हर कदम पर वो चलता था, उसका शरीर कमजोर महसूस होता था और गिरने की कगार पर था। Fang Yuan अब निश्चित रूप से आठ पशु प्रेतों को मुक्त कर सकता है, लेकिन ये चोटें ठीक हो रही थीं।
Fang Yuan ने आत्मनिर्भरता फू को सक्रिय किया। उपचार प्रभाव अब मांस हड्डी फू से कहीं अधिक हो गया था। तीसरी चाल। जूसन सी चिंतित थी। वो हेनरी फैंग को ठीक होने का समय नहीं देना चाहती थी। उसकी पीठ से पंखों का एक जोड़ा निकला। पंखों की ये बड़ी जोड़ी भूरे पीले रंग की थी। जैसे ही ये फरफराती थी, जूसन सी आकाश में उड़ जाती थी। वो ऊंची और ऊंची उड़ान भरती रही जब तक कि वो आकाश में लगभग एक किलोमीटर तक नहीं पहुंच गई, फिर नीचे गोता लगाने लगी। उसने बहुत पहले ही इसकी गणना कर ली थी। ये उसकी ऊंचाई तक जाने की सीमा थी। इससे भी अधिक और वो नीचे गोता लगाने के बाद प्रभाव से घायल हो जाएगी। जैसे ही हर कोई घबराहट से देख रहा था, जू सांसी Fang Yuan की ओर बढ़ी। एक ब्याव की छवि फिर से दिखाई दी। इस बार ये उसके शरीर के ऊपर दिखाई नहीं दिया, बल्कि सीधे उसके वास्तविक शरीर पर छा गया। इस पल ऐसा लग रहा था कि वो सचमुच स्काई टाइगर बन गई है। इस कदम के साथ आप समाप्त हो गए। जैसे ही उसका हत्या का इरादा बढ़ा, जूसन सी गुराने लगी। लगातार दो बियाओ फैंटम को सक्रिय करने के कारण उसे भारी कीमत चुकानी पड़ी। ये उसकी सबसे मजबूत शक्ति, उसका सबसे मजबूत हमला था। वो हेनरी फैंग को मारने के प्रति आश्वस्त थी। हेनरी फैंग ने गोल्डन शील्ड गु को सक्रिय करते हुए उसकी ओर देखा, लेकिन गोल्डन शील्ड गु तीसरी रैंक पर थी। क्या ये जूसन सी के सबसे मजबूत हमले को रोक सकती थी? अध्याय 343। बेशर्म और घृणित जूसन सी की नजर में हरी भरी घाटी तेजी से बढ़ती गई। हवा चल रही थी और उसके कानों पर तीव्रता से गूंज रही थी। जूसन सी का चेहरा जो पूरी तरह से बदल गया था, उसने अपनी बाएं जैसी आंखों से हेनरी फैंग को देखा। उसके होठों का कोना पहले से ही एक खून की प्यासी मुस्कान में बदल गया था। वो अपने अभूतपूर्व भयंकर हमले से छोटे जानवर राजा को कीमा में तब्दील होते लगभग देख सकती थी। ऐसा कोई रास्ता नहीं है जिससे वो इस तरह के प्रभाव से बच सके। जब उसने Fang Yuan को गोल्डन शील्ड गु को सक्रिय करते हुए देखा और उसका शरीर सुनहरी रोशनी से ढका हुआ था, तो वो अंदर ही अंदर व्यंग्य करने से खुद को नहीं रोक सकी। रैंक तीन गोल्डन शील्ड गु, भले ही ये उन्नत रैंक चार गोल्डन बेल शील्ड थी, ये मेरे हमले से बचाव करने में सक्षम नहीं होगी। रैंक चार फू मास्टर्स के बीच लड़ाई की तीव्रता बहुत अधिक थी और ऐसा कुछ नहीं था जो रैंक तीन फू की रक्षा से मेल खा सके। इस बार मैं इन जूनियर्स को बता दूंगा कि जब वे इतना अहंकारपूर्ण व्यवहार करते हैं तो क्या होता है। जूसन सी की हत्या का इरादा पहले से ही इतना जबरदस्त था कि उसका विस्फोट होने का खतरा था।
समाप्त, फैंग छिंग इस बार समाप्त हो गया है। जब उन्हें जुसनसी के भयंकर हमले का एहसास हुआ तो कई दर्शक चिल्लाने लगे। ये अच्छा है, छोटा जानवर राजा बहुत उग्र हो गया था, उसे सबक सिखाया जाना चाहिए। कई धर्मात्मा गु मास्टर इस दृश्य को देखकर प्रसन्न महसूस कर रहे थे। ऐसा लगता है कि छोटा जानवर राजा इस हमले का विरोध करने के लिए गोल्डन शील्ड गु पर भरोसा करना चाहता है। ये वास्तव में बहुत भुलापन है। नहीं, शायद वो बीस्ट फैंटम को सक्रिय कर देगा। आठ बीस्ट फैंटम की संयुक्त ताकत कोई छोटी बात नहीं है, लेकिन अगर वो ऐसा करता है तो वो पहले किए गए समझौते को तोड़ देगा। जब तक वो हमला करेगा, वो तोड़ देगा समझौता, और इसका मतलब उसका नुकसान होगा। दर्शक, चाहे वे धार्मिक मार्ग के हों या राक्षसी मार्ग के, सभी चाहते थे कि हेनरी फैंग ये युद्ध हार जाए। इन दिनों Fang Yuan की गतिविधियों ने उन पर भारी मानसिक दबाव डाला। नहीं, युद्ध के मैदान पर अभी भी एक प्रभावशाली कारक है हाइफन बाइनिंग बिंग। खुश खुश खुश। कई आकृतियां अचानक घाटी के प्रवेश द्वार की ओर बढ़ाईं और चुपचाप बाइनिंग बिंग को घेर लिया। इन लोगों ने चुपचाप वही उपाय कर लिया। अगर बाइनिंग बिंग Fang Yuan को बचाने के लिए आगे बढ़ती तो वे उसे रोक देते। काले और सफेद राक्षसों के बारे में भयानक बात इन दो रैंक चार फू मास्टर्स के बीच घनिष्ठ सहयोग था। बाइनिंग बिंग पर लगाम लगाने के बाद अब सब कुछ छोटे जानवर राजा के लिए बुरा संकेत है। यदि छोटा जानवर राजा गिर गया तो केवल बाइनिंग बिंग ही बचेगा और ये इतना खतरनाक नहीं होगा। जब हेनरी फैग ने जूसनसी की ओर देखा तो उसकी निगाहें उदासीन थीं, उसकी आंखों की पोटलियों की गहराई में मजाक का निशान था। जूसनसी को अभी तक उससे टकराना बाकी था, लेकिन एक निराकार हवा का दबाव पहले से ही उसकी ओर दबाव बना रहा था। दूसरी ओर से इसने आसन्न टक्कर की जबरदस्त ताकत दिखाई। बियाओ के प्रेत ने जुसनसी को घेर लिया। जैसे जैसे उसकी गति बढ़ती गई, उसकी पीठ पर पंख लगातार फड़फड़ाते रहे और जमीन की ओर बंद हो गए। जल्द ही ये बल Fang Yuan के खिलाफ टकराएगा। अचानक हेनरी फैंग की आंखें तेज रोशनी से चमक उठी और उसने गु को सक्रिय कर दिया। सेट जावेश गु। वो अचानक बाईं ओर दौड़ा और फिर घूम गया। लंबवत दुर्घटना गु। उसने सौ कदम दूर चार्ज किया। छोटे जानवर राजा, आप। जू सांसी का गुस्सा तब भड़क गया जब उसने Fang Yuan को अचानक भागते हुए देखा। उसने अपनी आंखें इतनी चौड़ी कर ली कि कोने फटने वाले थे। उसने अपने वंश को नियंत्रित करने की पूरी कोशिश की, लेकिन उसकी गति बहुत तेज थी और वो केवल हेनरी फैंग को अपनी आक्रमण सीमा से बाहर भागने दे सके।
Fang Yuan को अचानक पीछे हटते देखकर दर्शकों ने अभी तक प्रतिक्रिया नहीं दी थी कि अगले ही पल नीले रंग से एक जोरदार विस्फोट हुआ। बूम! जूसन सी जमीन पर जोर से टकराई। उस पल में घाटी के आसपास के दर्शकों को अपने नीचे की जमीन हिलती हुई महसूस हुई। हर जगह कुचले हुए पत्थर उछले, टक्कर से तेज हवा का दबाव बना जो तुरंत सभी दिशाओं की ओर निकल गया। हवा का दबाव जहां जहां पहुंचा, पत्थर, पेड़ पौधे सब उखड़कर उसके साथ चले गए। धुआं और धूल चारों ओर घूम गई। प्रचंड विनाशकारी शक्ति ने तुरंत एक तीस मीटर विशाल गोल गड्ढा बना दिया। हर किसी का दिल डर के मारे तेजी से धड़कने लगा और जैसे ही वे इस विनाशकारी शक्ति के बारे में महसूस कर रहे थे, हेनरी फैंग ने अचानक दिशा बदल दी और धुएं में उड़ गया। सेटिज चार जगो ऊर्ध्वाधर क्रश गु। उसने एक के बाद एक दो गु का इस्तेमाल किया और ठंडी हवा के दबाव और कुचले हुए पत्थरों के दर्द की परवाह किए बिना तेजी से स्काई टाइगर जुसनसी की ओर बढ़ गया। जुसनसी विशाल गड्ढे के केंद्र में थी। टक्कर के कारण उसका शरीर गंदगी से ढका हुआ था और एक खेदजनक आकृति बना रहा था। उसके कान गूंजते रहे और उसके दिमाग पर चक्कर आने लगे। भयंकर ब्याह प्रेत पहले ही तितर बितर हो चुका था। उसका पहले वाला अतुलनीय शक्तिशाली प्रभाव अब वहां नहीं था। करवी शक्ति गु, संपूर्ण प्रयास गु। हेनरी फैंग ने जल्दबाजी की, उसकी आंखों से एक अशुभ चमक निकली। हाहाकार, हा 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 हा। आठ जानवर एक के बाद एक दहाड़ने लगे। सुअर, भूरा भालू, मगरमच्छ, हरा बैल, घोड़ा, पत्थर का कछुआ, सफेद हाथी और काला अजगर। आठ प्रेतों ने Fang Yuan के ऊपर हवा में अपनी जोरदार शुरुआत की। ताकत क्यों एक पीले सोने का आदिम सार गंभीर रूप से समाप्त हो गया क्योंकि इसे ताकत क्यू गो में डाला गया, जिससे एक विशाल निराकार शक्ति क्यू का निर्माण हुआ। ये ताकत क्यू ने खुद को आठ जानवरों के प्रेत से जोड़ लिया। पशु प्रेत एक के बाद एक ठोस और सजीव होते गए। युआन फैंग के दिमाग में बदलाव के साथ आठ जानवरों के प्रेत क्रेटर की ओर बढ़े। जूसन सी का शरीर कांप रहा था और वो बस अपने पैर जमीन से बाहर निकालने ही वाली थी कि अचानक उसे अपने ऊपर से जानवरों की दहाड़ सुनाई दी। उसने तुरंत अपना सिर उठाया और उसे केवल अंधकार दिखाई दिया। अनगिनत हमले आंधी की तरह उस पर बरस रहे थे। बम बम बम। युद्ध की दुखद ध्वनियां विशाल गड्ढे से गूंज उठीं। जूसन सी ने संघर्ष करने और विरोध करने की पूरी कोशिश की। आखिरकार वो रैंक चार गु मास्टर थी और उसकी नींव मजबूत थी। हालांकि तीन मिनट भी नहीं हुए कि युद्ध की आवाजें बंद हो गईं। आठ में से पांच प्रेत बचे रहे और शीघ्र ही हेनरी फैंग ने उन्हें वापस बुला लिया।
और हारने वाले के रूप में जुसनसी का दुखद अंत हुआ। उसकी लाश के टुकड़े गड्ढे के ऊपर बिखरे हुए थे, उसका खून पूरी जमीन पर बिखरा हुआ था और हड्डियों के सफेद टुकड़े रंगे हुए थे, मस्तिष्क के पदार्थ, बाल आदि भी थे। धुआं और धूल फैल गई, पूरा युद्ध क्षेत्र साफ हो गया। जब उन्होंने ऐसा परिणाम देखा तो सभी दर्शक हंगामा करने लगे। स्काई टाइगर मर गया है, एक अन्य रैंक चार मास्टर को छोटे जानवर राजा द्वारा मार दिया गया है। क्या छोटे जानवर राजा ने जुसनसी के साथ कोई समझौता नहीं किया था? उसने कहा था कि वो हिलेगा नहीं, लेकिन आखिरकार वो भाग गया। इस लड़ाई में छोटे जानवर राजा की हार होनी चाहिए, क्योंकि वो अपने द्वारा निर्धारित युद्ध समझौते के खिलाफ वापस चला गया। घाटी में हलचल का माहौल था क्योंकि दर्शक टिप्पणी कर रहे थे और चर्चा कर रहे थे। वे स्तब्ध और क्रोधित थे और हेनरी फैंग के बेशर्म व्यवहार के प्रति तीव्र आक्रोश और तिरस्कार दिखा रहे थे। बाई निंग बिंग दिल खोलकर हंसी और उसकी उदासीन निगाहें युद्ध के मैदान में घूम गईं। उसे पहले से ही इस नतीजे की उम्मीद थी। तथाकथित समझौता केवल हेनरी फैंग द्वारा बिछाया गया एक जाल था। Fang Yuan किस तरह का व्यक्ति था? वो बाई निंग बिंग वो व्यक्ति थी जो इसे सबसे अच्छी तरह जानती थी। गु मास्टर्स जो बाई निंग बिंग के आसपास थे, वे सभी एक ही समय में चुपचाप पीछे हट गए। Fang Yuan ने घाटी के आसपास कई फू मास्टर्स की फटकार, तिरस्कार और उपहास सुना, लेकिन वो अपने हाथों को अपनी पीठ के पीछे और अपने चेहरे को शांत करके वहीं खड़ा रहा। उसकी आंखें ऐसे झुकी जैसे वो इसका आनंद ले रहा हो। उनकी नज़र में ये तथाकथित कोट ईमानदारी कोट केवल लोगों को धोखे से डरने की थी। इस प्रकार वे दूसरों से उनके मानकों का पालन करने की आशा और अनुरोध करते थे। राक्षसी मार्ग पर चलते हुए व्यक्ति को कोई रोक टोक और वर्जना नहीं होनी चाहिए। तो क्या हुआ अगर वो समझौते के खिलाफ गया? तो क्या हुआ अगर उसने अपना वादा नहीं निभाया? जब तक किसी के पास पर्याप्त ताकत है, वो जो चाहे कर सकता है। दूसरे का तिरस्कार और उपहास क्या कर सकता है? ये शक्तिहीन और खोखले शब्द केवल कमजोरों की बेबसी को ही प्रकट करते हैं। क्या इससे उनके एक बाल को भी चोट पहुंच सकती है? हे हे हे, ये जू सनसी सचमुच मूर्ख है। वो वास्तव में प्रतिष्ठा से बंधी हुई थी और मेरी चुनौती स्वीकार करने के लिए दौड़ कर आई थी। कोट Fang Yuan इस बात का तिरस्कार कर रहा था। प्रतिष्ठा का उपयोग किया जाना चाहिए, ये केवल एक उपकरण है। लेकिन इस दुनिया में ऐसे बहुत से लोग हैं जो प्रसिद्धि को अपने जीवन से अधिक महत्वपूर्ण मानते हैं। हा हा।
सचमुच हास्यास्पद है। बेशक मैंने इस मैच में कुछ तरकीबें अपनाई। जूसन सी तानाशाह हेंग मेई और फेली से अलग था। उसके पास उड़ने वाली गो प्रजाति थी और अगर स्थिति खराब होती तो वो बहुत ऊंचाई तक उड़ सकती थी और हेनरी फैंग के पास उससे निपटने का कोई रास्ता नहीं था। इस प्रकार Fang Yuan ने शुरुआत में समझौता बढ़ाया। उसका लक्ष्य जूसन सी की गति क्षमता पर लगाम लगाना था। जब उन्होंने तीन हमलों की शर्त का उल्लेख किया तो उन्होंने पहले से ही इसका पालन करने की योजना नहीं बनाई थी। जूसन सी कदम दर कदम Fang Yuan के जाल में गिरती गई और Fang Yuan की चोटों ने उसे लगातार आगे बढ़ने के लिए प्रेरित किया। दूसरे प्रहार के बाद Fang Yuan ने जानबूझकर उसके सामने खुद को ठीक किया। जूसन सी अपने प्रयासों को बर्बाद होते नहीं देखना चाहती थी और अपनी चिंता के तहत बिना ज्यादा सोचे अपने सबसे मजबूत हमले का चयन करते हुए आकाश में उड़ गई। हालांकि अंत में हेनरी फैग ने थोड़े प्रयास से उसे बहुत कमजोर करने के लिए अपनी ताकत उधार ली, फिर जल्दी से हमला करने के लिए गया और उसे मार डाला। यदि ये वास्तव में एक ईमानदार और स्पष्ट लड़ाई होती तो जुसन सी अपने पंखों के साथ उड़ सकती थी और Fang Yuan द्वारा इतनी आसानी से नहीं मारी जाती। छोटे जानवर राजा, तुम सचमुच बेशर्म और नीच हो। आप समझौते के विरुद्ध वापस चले गए, आप इस मैच में हारे हुए हैं। कई दर्शक इसी तरह के शब्द कहते हुए चीखने चिल्लाने लगे। ये सही है, मैं हार स्वीकार करता हूँ, तो क्या? हेनरी फैग ने उपहास किया और जोर से उत्तर दिया। उनकी आवाज घाटी में गूंज उठी। शोरगुल अचानक शांत हो गया। ये सही है, अगर वो हार गया तो क्या हुआ? विजेता को देखो, वो खून और मांस के ढेर में बदल गई है, यहाँ तक कि उसके अपने पिता भी उसे पहचान नहीं पाएंगे। ऐसे नतीजे का क्या मतलब है? कोर्ट इस बिंदु पर प्रतिक्रिया करने के बाद घाटी में शोर अचानक एक सप्तक तक बढ़ गया, जो पहले की तुलना में बहुत अधिक हिंसक था। हेनरी फैग ने शांतिपूर्वक अपनी हार स्वीकार की और उससे भी अधिक अपनी बेशर्मी दिखाई, जिससे दर्शकों में आक्रोश और रोष व्याप्त हो गया। Fang Yuan ने अपना सिर पीछे फेंक दिया और दिल से हंसा। चूंकि आप लोग इतना गुस्सा महसूस कर रहे हैं, क्या आप जू सांसी से बदला लेना चाहते हैं? मुझे नहीं पता था कि उसके इतने अच्छे रिश्ते थे। आओ आओ आओ, तुम सब जो बदला लेना चाहता है एक साथ मेरे पास आओ। दर्शकों की तीखी आलोचना अचानक शांत हो गई और एक पल में आसपास का माहौल शांत हो गया। हालांकि Fang Yuan ने तेजी से हमला किया और जू सांसी को मार डाला। जू सांसी अंत में एक प्रसिद्ध रैंक चार मध्य चरण की हस्ती थी और तीन हमलों के बाद उसके लिए ताकत की कमी होना असंभव था। हालांकि उसे भी Fang Yuan द्वारा मांस के पेस्ट में बदल दिया गया था, जिससे हेनरी फैंग की दुर्जेय लड़ाई की ताकत एक बार फिर प्रदर्शित हुई।
Fang Yuan ने अपनी रैंक चार प्रारंभिक चरण साधना के साथ लगातार तीन रैंक चार मध्य चरण विशेषज्ञों को हराया। ऐसी ताकत चंद व्यक्तियों के अलावा किसे डर नहीं लगेगा। इसके अलावा हेनरी फैंग को जितनी गंभीर चोटें लगीं, उसकी ताकत उतनी ही मजबूत हो गई। हेनरी फैंग ने अहंकार पूर्वक उन्हें चुनौती दी, लेकिन कोई भी खड़ा नहीं हुआ। राक्षसी फू मास्टर्स परस्पर नियंत्रित थे और एक दूसरे के प्रति संदेह रखते थे। उनमें से लगभग हर एक अकेला था। जूसन सी के लिए कोई भी खड़ा नहीं हुआ। इसके विपरीत धर्मी मार्ग के कुछ सदस्य इस शैतान Fang Yuan को मिटाना चाहते थे, लेकिन वे इस समय आसानी से आगे नहीं बढ़ सकते थे। क्यों? क्योंकि एक बार जब वे खड़े हो गए तो ये जूसन सी से बदला लेना बन जाएगा। और जूसन सी एक राक्षसी व्यक्ति थी। क्या कोई नहीं है जो उससे बदला लेना चाहता हो? है या नहीं? हेनरी फैग ने फिर जोर से पूछा। असंख्य दर्शकों की अभिव्यक्ति उदास हो गई। कुछ ने एक दूसरे की ओर देखा, लेकिन किसी ने उत्तर नहीं दिया। अगर कोई नहीं है तो मैं जा रहा हूँ। हेनरी फैग ने अपनी भौहें उठाई और कुछ कदम चलकर रुकने से पहले कहा, मैं वास्तव में जा रहा हूँ। फिर भी कोई नहीं बोला। हेनरी फैंग के प्रभुत्व ने उपस्थित सभी लोगों को दबा दिया। इस तरह के अनियंत्रित असर ने कई रैंक चार विशेषज्ञों को नाराज कर दिया। कई लोग बेचैन हो गए, लेकिन फिर भी अंत में खुद पर काबू पा लिया। हा हा हा। हेनरी फैग ने अपना सिर आसमान की ओर उठाया और जोर से हंसते हुए बड़े कदमों से चला गया और जल्द ही युद्ध के मैदान से बाहर चला गया। अध्याय 344। सद्गुण के बिना प्रतिभाशाली बड़े भाई, आपको एक कदम उठाने की जरूरत है। हुमेई लीजियान की छाती पर पीट करके लेट गया और विनम्रता से बोला। लीजियान छोटा और मोटा था। उसकी गोल नाक, बड़ी बड़ी आंखें और चौड़ा माथा था। उसके बालों से भी चिपचिपी चमक निकलती थी। अभी उसका एक छोटा और खुरदरा हाथ हुमेई एर की नाजुक छोटी कमर पर था, जबकि दूसरा हाथ उसके पैर पर था। लीजियान चौथी श्रेणी के ऊपरी चरण गुण मास्टर थे। हालांकि वो कभी कभार ही लड़ते थे, व्यापार करके जीविकोपार्जन करते थे और राक्षसी रास्ते के एक प्रसिद्ध बेईमान व्यापारी थे जिनके व्यापक संबंध थे। उन्होंने हुमेई एर को गले लगाया और व्यंग्यपूर्ण मुस्कान के साथ कहा, मैं एर, तुम्हारे शरीर में ऐसा लगता है जैसे कोई हड्डियां नहीं है और त्वचा जड़ जैसी नाजुक है। मैंने तुम्हें कुछ दिनों से नहीं देखा है और तुम और अधिक सुंदर हो गई हो। हुमेई एर ने अपनी आंखें घुमाई और अप्रसन्न स्वर में कहा, बड़े भाई, मैं आपसे बात करने की कोशिश कर रहा हूँ। उस काले और सफेद जुड़वा राक्षसों ने मुझे नाराज कर दिया। मैं पहले से ही आपका हूँ, आपको मेरे लिए न्याय मांगना चाहिए। ठीक है, ठीक है।
लीजियान ने आधे अधूरे मन से कहा, जबकि उसकी दसों उंगलियां हुमेई एर के शरीर पर घूम रही थीं। हुमेई एर की सांसें तेज हो गईं और उसका चेहरा लाल हो गया। अपनी पनीली आंखों के साथ साथ वो बेहद आकर्षक लग रही थी। हालांकि उसका दिमाग बर्फ की तरह साफ था। उसने लीजियान को मनाने की कोशिश की, लेकिन उसने केवल कोट ममकोट कहा और नहीं माना, बल्कि उसका फायदा उठाया। हुमेई एर ने लीजियान को धक्का दिया और व्यथित भाव से खड़ा हो गया। बड़े भाई ली, मुझे एक निश्चित उत्तर दो। मैं तुमसे इस तरह भीख मांग रहा हूँ, क्या तुम्हें मुझ पर दया नहीं आती? आह मेरे प्रिय, मेरा छोटा खजाना। ऐसा नहीं है कि आपका बड़ा भाई ली ऐसा नहीं करना चाहता है, लेकिन काले और सफेद राक्षसों से निपटना कुछ हद तक मुश्किल होगा। वे दो बैंक चार फू मास्टर हैं, आपके बड़े भाई ली एक अकेली ताकत है, सिर्फ एक व्यक्ति। ली जियान ने असहाय भाव से अपनी बाहें फैला दी। हुमेई एर ने कहा, ठीक है, मैं बार का नीचे कर दूंगा। आपको केवल उस छोटे जानवर राजा के खिलाफ निपटने की जरूरत है। ये फैंग झिंग सबसे घृणित है। आप उस बाई निंग को अभी के लिए अकेला छोड़ सकते हैं। ये ली जियान झिझका। बड़े भाई ली। हुमेई एर ने एक मौका देखा और खुद को लीजियान की बाहों में फेंक दिया। धीरे से लीजियान के मोटे कान पर फूंक मारी। लीजियान को तुरंत अपने क्रॉच के पास आग जलती हुई महसूस हुई। उसकी आंखें चौंधिया गईं। ठीक है, चूंकि तुम ऐसा पूछ रहे हो, बड़े भाई ली तुम्हें बदला लेने में मदद करेंगे। लेकिन उन्होंने विषय को थोड़ा बदल दिया। तीन राजाओं की विरासत एक या दो दिनों में फिर से खुलेगी। इस महत्वपूर्ण मोड़ पर कोई समस्या नहीं हो सकती है। तीन राजाओं की विरासत के बाद मैं उस छोटे जानवर राजा को सबक सिखाऊंगा, ठीक है? तीन राजाओं की विरासत का उद्घाटन निकट था और हर कोई इस पर ध्यान दे रहा था। हुमेई एर ने अपने होठों को सिकोड़ लिया। उसके पास लीजियान के टालमटोल के बारे में कहने के लिए बहुत कुछ नहीं था। अंतरंगता की अवधि के बाद हुमेई एर ने छुट्टी ले ली। हालांकि लीजियान ने उसे रोकने की कोशिश की, हुमेई एर का रवैया दृढ़ था। अंत में ली हाओ ही उसे विदा कर सका। वो गुफा के प्रवेश द्वार पर खड़ा था और अधीरता से हुमेई एर की आकृति को धीरे धीरे दूर जा रहा था और जंगल के भीतर गायब हो रहा था। हम फ, ये छोटी प्रलोभिका। लीजियान अपनी गुफा में वापस लौट आया। उसके चेहरे पर वासना कहीं दिखाई नहीं दे रही थी, उसकी जगह सतर्क और उदास अभिव्यक्ति ने ले ली। कलह पैदा करने और छोटे जानवर राजा से निपटने के लिए मुझे एक उपकरण के रूप में इस्तेमाल करने की कोशिश की जा रही है।
ये छोटी प्रलोभिका वास्तव में सोचती है कि वो अपने जादू पथ में बड़ी सफलता तक पहुंच गई है। हास्यास्पद। लीजियान के चेहरे पर मुस्कान ठंडी थी। बेशक मेरे पास काले और सफेद जुड़वा राक्षसों से निपटने के तरीके हैं, लेकिन मैंने, लीजियान ने, कभी भी लाभहीन व्यवसाय कब किया? हे हे, ये छोटा जानवर राजा फैंग झिंग सरल नहीं है। वो गंवा लगता है लेकिन वास्तव में उसके विचार सूक्ष्म हैं। तीन राजाओं की विरासत के उद्घाटन से पहले एक पंक्ति में तीन राक्षसी फू मास्टर्स को चुनौती देना, ये निश्चित रूप से एक पूर्व निर्धारित योजना थी। गु मास्टर्स हर जगह से आए और सेंचा पर्वत पर एकत्र हुए। क्यों? क्या ये तीन राजाओं की विरासत नहीं थी? हेनरी फैंग की आक्रामकता के कारण उन्हें कोई परेशानी नहीं हुई। इन दिनों उन्हें ही दूसरों के लिए परेशानी नजर आती थी। ऐसा क्यों था? क्योंकि सभी लोग अधीरता से तीनों राजाओं की विरासत को देख रहे थे, उसके लिए हर संभव प्रयास और गुप्त तैयारी कर रहे थे। कौन चाहेगा कि वो छोटे जानवर राजा इस पागल के साथ खून खराबा करे और इस महान अवसर को गंवा दे? किसी को भी नहीं। इस छोटे जानवर राजा ने इस मनोविज्ञान का इस्तेमाल किया और अपनी प्रतिष्ठा स्थापित करते हुए बेलगाम काम किया। दो दिन बाद जब तीन राजाओं की विरासत खुलेगी तो कौन उसका रास्ता रोकना चाहेगा? भविष्य की भविष्यवाणी करते हुए लीजियान ने अपना सिर हिलाया। जब से Fang Yuan ने जू सनसी को मार डाला, तब से उसे भी इस छोटे जानवर राजा के प्रति कुछ डर महसूस हुआ। इससे पहले जब Fang Yuan ने तानाशाह हेंग मेई और फीली को मार डाला तो इसने लीजियान का ध्यान आकर्षित नहीं किया। हालांकि जब Fang Yuan ने अपना वादा तोड़ा और स्काई टाइगर को मारने का मौका लिया तो लीजियान को एहसास हुआ कि वो कितनी कठिन समस्या थी। ऐसा किस लिए? धर्मपथ ने प्रतिभाओं को चार श्रेणियों में वर्गीकृत किया। प्रथम श्रेणी में प्रतिभा और गुण दोनों थे। प्रतिभा और नैतिक चरित्र का होना उच्चतम गुणवत्ता वाली प्रतिभा थी जो अपनी पकड़ बनाए रखने में सक्षम थी। दूसरे दर्जे में गुण तो थे लेकिन प्रतिभा नहीं। उनमें भले ही कोई प्रतिभा न हो लेकिन उनमें नैतिक चरित्र था। पुत्रवधू वाले लोग अपने माता-पिता की आज्ञा का पालन करेंगे। वफादार लोग अपने नेताओं की बात मानेंगे। सच्चे लोग अपने वादे नहीं तोड़ेंगे। इनका उपयोग आसानी से किया जा सकता है, कम से कम कोई बड़ी समस्या तो नहीं होगी। इसके अलावा कई क्षमताओं को अनुभव के माध्यम से सीखा जा सकता है। तीसरी कक्षा में प्रतिभा तो थी लेकिन गुण नहीं। उनमें प्रतिभा तो थी लेकिन कोई नैतिक आचरण नहीं था। अपनी प्रतिभा के साथ वे एक बदले सकते हैं, लेकिन उच्च अधिकारी उनका उपयोग करने में सहज महसूस नहीं करेंगे। उन्हें डर है कि किसी दिन वे उनके साथ विश्वासघात करेंगे। चौथी कक्षा में न तो प्रतिभा थी और न ही गुण। न प्रतिभा न नैतिक आचरण।
वे बेकार थे और कोई भी उनका उपयोग करने में सहज महसूस नहीं करता था। राक्षसी मार्ग के अंतर्गत वर्गीकृत किए जाने पर किस प्रकार की आकृति सबसे अधिक परेशानी वाली होगी? आसुरी मार्ग में चतुर्थ श्रेणी में गुण तो थे लेकिन प्रतिभा नहीं। उनमें प्रतिभा नहीं थी लेकिन वे अपने आदर्शों के बीच रहते हुए सद्गुणों पर विशेष ध्यान देते थे। अक्सर वे स्वयं ही अपने विनाश का कारण बनते थे। तीसरी कक्षा में न तो प्रतिभा थी और न ही गुण। उनमें भले ही प्रतिभा न हो, लेकिन उनमें कोई नैतिक आचरण भी नहीं था। वे कम से कम कुछ निम्न कार्य तो कर सकते थे और जीविकोपार्जन कर सकते थे। दूसरे दर्जे में प्रतिभा और गुण दोनों थे। प्रतिभा से वे अपना पेट भर सकते थे। हालांकि साथ ही सद्गुण, पितृभक्ति, सम्मान, वफादारी आदि वे रस्सियां बन गई जो उन्हें बांधती थीं। आसुरी पद में ऐसे परस्पर भ्रामक चरित्र ने तय कर दिया कि इस प्रकार के लोग मुख्य भूमिका नहीं निभाएंगे। और पहली कक्षा, जिसमें प्रतिभा तो है लेकिन गुण नहीं। Fang Yuan एक ऐसे व्यक्ति थे। उनमें प्रतिभा थी, वास्तव में प्रतिभा कूट कूट कर भरी हुई थी। उनकी योग्यता उत्कृष्ट थी, एक ग्रेड योग्यता हर किसी के पास नहीं होती थी। दूसरे, उनकी युद्ध प्रतिभा ने उन्हें दायरे से आगे बढ़कर लड़ने की अनुमति दी। तानाशाह हेंग मेई, फेली और जुसनसी की खेती उससे अधिक थी, लेकिन सभी उसके हाथों एक दुखद मौत मर गए। ये इस बात को साबित करने के लिए पर्याप्त था। आखिरकार उसके पास व्यवसाय करने की क्षमता आ गई। शांग कबीले शहर में उन्होंने आश्चर्यजनक रूप से अच्छा प्रदर्शन किया और कुछ वर्षों की छोटी सी अवधि में वो फूकीड़ों का इतना दुर्जेय समूह इकट्ठा करने में सक्षम हो गया। यदि ऐसे प्रतिभाशाली व्यक्ति में सद्गुण होते तो ली जियान को इतनी कठिनाई महसूस नहीं होती। हालांकि Fang Yuan एक ऐसा व्यक्ति था जिसमें नैतिकता का लेश मात्र भी नहीं था। उसने हुमेई एर को अधार्मिक छोड़ दिया, सुंदरता की परवाह न करते हुए। वो गंवार, अनुचित, आसानी से लोगों को मार डालता था और जीवन को तुच्छ समझता था। उसने तानाशाह हेंग मेई और अन्य दो को मार डाला। हर बार उसने उन्हें कुचलकर कीमा बना दिया। इससे उसका क्रूर और क्रूर स्वभाव स्पष्ट था। उसने जूसनसी को धोखा दिया और सबके सामने अपना वादा तोड़ दिया, लेकिन फिर भी उसे खुद पर गर्व था। ये तो और भी भयावह था। इससे पता चलता है कि उसने बिना किसी रोक टोक या निचली सीमा के काम किया। वो किसी को इतनी आसानी से धोखा दे सकता था जितनी आसानी से अपनी उंगलियां चटका सकता था, जबकि उसके दिल में अपराध का कोई निशान भी नहीं था। ली जियान गहराई से जानते थे, यदि छोटे जानवर राजा जैसे व्यक्ति को शांतिपूर्ण वातावरण में धार्मिक मार्ग पर रखा गया जाता है तो उन्हें निश्चित रूप से लोगों द्वारा बहिष्कृत कर दिया जाएगा, दबाया जाएगा, निर्वासित किया जाएगा या कैद किया जाएगा। हालांकि अपने क्रूर प्रतिस्पर्धी माहौल के साथ अराजक राक्षसी रास्ते में Fang Yuan पहाड़ में प्रवेश करने वाले एक बाघ की तरह था, समुद्र में प्रवेश करने वाले एक बाढ़ ड्रैगन की तरह।
जब तक उसकी किस्मत बहुत बुरी नहीं थी, उसे निश्चित रूप से बड़ी उपलब्धियां मिलेंगी। ऐसा व्यक्ति, अगर मैंने उसे जल्दी खोज लिया होता तो मैंने उसे दबा दिया होता और मार डाला होता। हालांकि अब बहुत देर हो चुकी है, बहुत देर हो चुकी है। लीजियान ने गहरी आह भरी। Fang Yuan पहले ही परिपक्व हो चुका था और उसके पास एक साथी भी था। हालांकि लीजियान के पास खेती का चौथा उच्च चरण था, लेकिन वो व्यापार करने में सर्वश्रेष्ठ था, लड़ने में नहीं। स्वाभाविक रूप से हमेशा कोई न कोई ताकतवर होता था। सेंचा पर्वत पर ऐसे लोग भी थे जो Fang Yuan को मार सकते थे। वे कोंगरी तियान, लॉन्ग किंग तियान और अन्य जैसे चार रैंक चार शिखर चरण गो मास्टर्स थे। हालांकि लीजियान ने ऐसे दुर्जेय पात्रों की कमान कैसे संभाल सकता है? इसके अलावा ये चारों एक सूक्ष्म निरोधक संतुलन में थे। उनमें से किसी ने भी आंख मूंद कर काम करने की हिम्मत नहीं की और उनकी नजरें तीन राजाओं की विरासत पर टिकी थीं। उन्हें अन्य चीजों पर विचार करने का मूड कैसे हो सकता था? हम फ, ये छोटी प्रलोभिका बुरे इरादे पालती है। वो वास्तव में मुझे उत्तेजित करना चाहती है और ऐसे राक्षसी व्यक्ति से लड़ना चाहती है। ये कैसे संभव है? न केवल मैं उसे नाराज नहीं करूंगा, बल्कि इसके बजाय मैं उसके साथ एक अच्छा सहकारी संबंध बनाऊंगा। शैतानी रास्ते के सभी आंकड़े लाभ को सबसे ऊपर रखते हैं। हालांकि जूसनसी की हत्या करके छोटे जानवर राजा ने एक अन्य व्यक्ति को नाराज कर दिया है। स्काई टाइगर की गॉड फादर जो रैंक चार ऊपरी चरण गु मास्टर सेंचुरी बॉय हैं। इन दिनों सेंचुरी बॉय गु को एकांत में परिष्कृत कर रहा है। वो निश्चित रूप से दिखाई देगा। इस बार जब विरासत खुलेगी तो सबसे अधिक संभावना है कि उसे काले और सफेद जुड़वा राक्षसों से परेशानी होगी। हे हे हे, मैं सतह पर किनारे रहकर गुप्त रूप से छोटे जानवर राजा से दोस्ती करूंगा। मैं सेंचुरी बॉय और काले और सफेद जुड़वा राक्षसों के बीच लड़ाई देखूंगा। फिर परिणाम देखने के बाद मैं एक अवसर का इंतजार करूंगा। कदम नतीजा चाहे जो भी हो, लीजियान को ज्यादा नुकसान नहीं होगा। ये लीजियान था, राक्षसी मार्ग का एक बेईमान व्यापारी जो दूसरों के खर्च से लाभ उठाने में माहिर था। जोर से मारना, जोर से मारना। Fang Yuan की इच्छा के तहत चमकीले सुनहरे प्राइम वाले सेंसर ज्वार ने ए पर चढ़ दीवारों को साफ कर दिया। यहाँ तक कि सेंचा पर्वत पर भी वो हमेशा लगन से खेती करता रहता था। उनकी वास्तविक साधना केवल चौथे चरण का प्रारंभिक चरण था। ये मूल रूप से केवल हल्के सोने का आदिम सार था। हालांकि नौ आंखों वाले शराब के कीड़े के प्रभाव में आदिम सार की गुणवत्ता एक छोटे दायरे से बढ़ गई और चमकीले सुनहरे आदिम सार में बदल गई। चमकीला सुनहरा आदिम सार उनकी लड़ाइयों में बहुत बड़ी सहायता थी।
ये भी उसके लगातार तीन रैंक चार मध्य चरण गो मास्टर्स को मारने में सक्षम होने का एक मुख्य कारण था। इन दिनों मेरी प्रतिष्ठा बहुत बढ़ गई है। निश्चित रूप से बहुत सारे लोग हैं जो मुझसे नफरत करते हैं और मुझसे डरते हैं। हालांकि इसका किसी भी चीज से क्या लेना देना है। हे हे, मैं जिस राक्षसी रास्ते पर चल रहा हूँ उसे ऐसा ही होना चाहिए। इसके अलावा ये पृथ्वी नहीं है। यहाँ व्यक्तिगत ताकत एक समूह से ऊपर हो सकती है। अलग अलग वातावरण में खेल के नियम भी अलग अलग थे। यदि पृथ्वी पर भी कोई राक्षसी मार्ग पर चलता तो उसे भी नैतिक चरित्र का विचार करना पड़ता, क्योंकि पृथ्वी पर व्यक्तिगत शक्तियों के बीच अंतर छोटा था। आसुरी पथ के लोग भी केवल भव्य महत्वाकांक्षाओं को पूरा करने के लिए ही समूह में एकत्रित हो सकते थे। दो दिन और और ये वो दिन होगा जब तीन राजाओं की विरासत खुलेगी। ये संभावना नहीं है कि कोई मेरे लिए परेशानी लेकर आएगा। मैं इस समय का उपयोग चार्जिंग क्रश गु को परिष्कृत करने के लिए करूंगा। Fang Yuan के पास अपने भविष्य के लिए एक सटीक योजना और व्यवस्था थी। अध्याय 345। चार्जिंग क्रश गु। उस समय जब Fang Yuan ने अपने आंदोलन गु के रूप में क्षितिज चार्ज और ऊर्ध्वाधर क्रश गु को चुना, तो उन्होंने पहले ही उस स्थिति पर विचार कर लिया था जब वो चौथे स्थान पर आगे बढ़े थे। चार्जिंग क्रश गु को परिष्कृत करने के लिए क्षितिज चार्ज गु और ऊर्ध्वाधर क्रश गु दो मुख्य सामग्रियां थीं। चार्जिंग क्रश गु को परिष्कृत करने के लिए इन दो रैंक तीन गु को मुख्य के रूप में गु मास्टर सा आदिम सार और कुछ पूरक सामग्रियों आदि के साथ चार्जिंग क्रश गु को परिष्कृत करने की प्रक्रिया कठिन नहीं थी। Fang Yuan ने पर्याप्त तैयारी की थी और इस नुस्खे की सफलता दर अपने आप में काफी अधिक थी। दो दिन बाद Fang Yuan परिष्कृत करने में सफल रहा और उसने एक बिल्कुल नया गु चार्जिंग क्रश गु प्राप्त किया। क्षितिज चार्ज गु और ऊर्ध्वाधर क्रश गु एक साथ केवल सौ कदम की दूरी तक ही चार्ज कर सके, लेकिन इन दोनों गु से जुड़े चार्जिंग क्रश गु ने इस चार्जिंग दूरी को 200 कदम तक बढ़ा दिया। साथ ही बार बार इस्तेमाल के बीच की देरी भी आधी हो गई। हालांकि प्राइम एसेंस की खपत थोड़ी बढ़ गई थी, लेकिन ये छोटा सा दोष Fang Yuan के लिए कुछ भी नहीं था, जिसके पास नौ आंखों वाला शराब का कीड़ा और स्वर्गीय सार खजाना कमल था। मेरे पास अब पहले से ही छह रैंक चार गु हैं। करवी ताकत गु, चार्जिंग क्रश गु, यिन रोटेशन गु, कायांग गु, नौ आंखें शराब कीड़ा, व्यय शक्ति गु और रक्त खोपड़ी गु। संपूर्ण प्रयास गु, ताकत क्यू गु, गोल्डन शील्ड गु और अन्य सभी रैंक तीन हैं। वे धीरे धीरे मेरी आवश्यकताओं को पूरा करने में विफल हो रहे हैं।
Fang Yuan पर अधिकांश गु रैंक तीन थे। हालांकि वो अब प्रारंभिक चरण में चौथे स्थान पर था और उसके पास मध्य चरण का चमकीला सुनहरा आदि सार था। इस प्रकार ये गुकिरे धीरे धीरे उसके लिए अनुपयुक्त होते जा रहे थे। स्वाभाविक रूप से इसका मतलब ये नहीं था कि गु जितना अधिक होगा वे उतने ही बेहतर होंगे। उदाहरणार्थ हार मानसिकता गु। ये केवल रैंक तीन गु था, लेकिन ये कई गु मास्टर्स को इस रैंक पर भी इसका उपयोग करने की अनुमति दे सकता था। इससे इसका मूल्य उजागर हो गया। हालांकि कुल मिलाकर गु वर्म्स और गु मास्टर्स को पारस्परिक रूप से सहकारी रैंक की आवश्यकता थी और सबसे अच्छा होगा यदि ये समान हो ताकि उनका उपयोग करना अधिक सुविधाजनक हो। हेनरी फैंग ने एक छोटा सा विचार किया। उसके पास अपग्रेड करने के लिए बहुत सारे गुकीड़े थे। सबसे पहले गु ने सर्वांगीण प्रयास किया। उस पर गु का पूरा प्रयास केवल तीसरे स्थान पर था। ये केवल रैंक तीन जानवर प्रेत को सक्रिय कर सकता है। अपने रैंक को आगे बढ़ाने के लिए उसे तीन राजाओं की विरासत से अपराजित सु लड़ाइयों को प्राप्त करने की आवश्यकता होगी, इसलिए इस योजना को अभी के लिए अलग रखा जा सकता है। ताकत क्यूई गु भी तीसरे स्थान पर थी, लेकिन Fang Yuan के पास इसके अनुरूप नुस्खा नहीं था, इसलिए वो इसे आगे बढ़ाने में असमर्थ था। Fang Yuan ने रैंक तीन गोल्डन शील्ड गु को रैंक चार गोल्डन बेल शील्ड गु में आगे बढ़ाने की योजना बनाई। भंडारण प्रकार रैंक तीन तुसिता फूल को रैंक चार तुसिता लालटेन गु में अपग्रेड किया जा सकता है। आत्मनिर्भरता गु भी रैंक तीन गु थी, लेकिन ये पहले से ही अपने चरम चरण पर थी और इसकी उन्नति के लिए प्रासंगिक नुस्खा नहीं था। लेकिन यद्यपि ये रैंक तीन फू था, जब तक Fang Yuan ने जबरदस्त ताकत प्रदर्शित की, इसके उपचार प्रभाव रैंक चार हीलिंग फू के साथ मेल खा सकते थे। आत्मनिर्भरता के समान गुहार मानसिकता गुट्ठा। सांसद छुपाने वाला गु जिसका उपयोग साधना को छिपाने के लिए किया जाता था वो भी तीसरे स्थान पर था। हालांकि इसे उन्नत किया जा सकता था, हेनरी फैग ने इसे एक तरफ रखने का फैसला किया। मौजूदा समय में उन्हें अपनी आभा छुपाने की जरूरत नहीं पड़ी। और स्वर्ग सार खजाना कमल भी तीसरे स्थान पर था। Fang Yuan के पास पहले से ही रैंक चार स्वर्ग सार खजाना सम्राट कमल के लिए सनलियन नुस्खा था, लेकिन इसे परिष्कृत करने के लिए उसे कई आत्मा स्रोत प्राप्त करने की आवश्यकता थी। ये एक बड़ी परियोजना थी और इसे फिलहाल स्थगित ही किया जा सकता था। इस तरह की गणना करते हुए हेनरी फैंग को पूरे प्रयास गु, गोल्डन शील्ड गु, तो सीता फूल और स्वर्गीय सार खजाना कमल को आगे बढ़ाने की आवश्यकता थी। ये चार गु। हालांकि ये सिर्फ इतना ही नहीं था। Fang Yuan ने अपने शरीर को बदलने के लिए लोहे की हड्डी गु, स्टील टेंडन गु और तांबे की त्वचा गु का इस्तेमाल किया था।
ये सभी गु रैंक तीन गु थे। रैंक चार गु मास्टर्स के बीच लड़ाई के दौरान उन्होंने जो रक्षा प्रदान की वो बहुत कम थी। Fang Yuan के शरीर में आठ प्रेत भी थे, उनमें से कोई भी चौथी ताकत वाले गुस्से नहीं था। इस प्रकार हेनरी फैंग को भी इन प्रेतों को बदलने की आवश्यकता थी। मेरे पास जो आठ फैंटम हैं, वे सामान्य जानवरों से हैं। केवल उन्हें बियाओ स्ट्रेंथ फैंटम, मास्टिक स्ट्रेंथ फैंटम वगैरह से बदलकर मैं रैंक चार क्षेत्र में सबसे मजबूत लड़ाई की ताकत प्रदर्शित कर सकता हूँ। Fang Yuan को जूसनसी की बियाओ ताकत गो में दिलचस्पी थी। हालांकि उसने जुसनसी को कीमा में बदल दिया था और उसके शरीर पर गुकीड़े भी नष्ट हो गए थे। हेनरी फैंग के तरीके बहुत क्रूर थे। वो बार बार अपने दुश्मनों को मांस के पेस्ट में तब्दील कर देता था। हालांकि ये शक्तिपथ फू मास्टर्स की एक निरंतर विशेषता भी थी। ये विधि बहुत हिंसक थी और युद्ध समाप्त होने के बाद शायद ही कोई जीवित फूकीड़े होंगे। Fang Yuan ने लगातार तीन रैंक चार राक्षसी गुमास्टर्स के खिलाफ जीत हासिल की थी, लेकिन केवल एक व्यय शक्ति गु प्राप्त की थी और इस व्यय शक्ति गु को भी आत्मसमर्पण कर दिया गया और फीली ने अपनी इच्छा से योगदान दिया। जिस तरह से गु मास्टर्स ने गु कीड़े प्राप्त किए, वो मूल रूप से व्यापार, पालन पोषण, कैप्चरिंग, फ्यूजिंग या रिवर्स रिफाइनिंग से था। गु मास्टर्स को शायद ही कभी गु कीड़े प्राप्त हुए क्योंकि उनकी जीत खराब हो गई। एक तरफ ऐसा इसलिए था क्योंकि गुमास्टर्स ने गुप्त और खतरनाक तरीकों का इस्तेमाल किया था। यदि लड़ाई शुरू हो जाती है तो दोनों पक्ष हमला करने के लिए अपनी पूरी ताकत लगा देंगे और अपनी सुरक्षा के लिए कोई कसर नहीं छोड़ेंगे। इस तरह गुकीड़े भी नष्ट हो जाएंगे और नष्ट हो जाएंगे। दूसरी ओर फू मास्टर्स के लिए अपने फूकीड़ों को नष्ट करना बेहद आसान था। इसके लिए उन्हें केवल एक विचार की आवश्यकता थी और उनके गुकीरे स्वयं नष्ट हो जाएंगे। मुझे उन सभी को आगे बढ़ाने के लिए बहुत कुछ करना है। हेनरी फैग ने आह भरी और गुफा से बाहर चला गया। बाइनिंग बिंग पहले से ही गुफा के प्रवेश द्वार पर उसका इंतजार कर रही थी और चोटी की ओर देख रही थी। हेनरी फैंग ने उसकी निगाहों का पीछा किया और ऊपर भी देखा। उन्होंने केवल सेंचा पर्वत की तीन सबसे ऊंची चोटियों से विशाल प्रकाश स्तंभों को उठते देखा, जो बादलों को भेदते हुए आकाश की ओर उड़ रहे थे। इसकी विशाल आभा ऐसी महसूस हो रही थी मानो ये स्वर्ग और पृथ्वी को सहारा दे रही हो। तीन राजाओं की विरासत खुल चुकी थी। इस विरासत के साथ मेरी शक्ति पद को पूर्णता तक ले जाया जाएगा। हेनरी फैंग की निगाहें चल रही थी, लेकिन उन्होंने उसे रोक लिया। हालांकि उनमें उत्कृष्ट युद्ध कौशल था, फिर भी मंच पर आने की उनकी बारी नहीं थी।
खुश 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 खुश। पूर्व, दक्षिण, उत्तर और पश्चिम से अलग अलग चार आंकड़े निकाले गए। वे बीच हवा में रुक गए और एक दूसरे से भिड़ गए। रैंक चार के शिखर चरण की आभा बिना किसी छिपाव के सामने आ गई। पूर्वी दिशा से जहर पदभू मास्टर लॉन्ग किंग त्यान था। उसके लंबे काले बाल, पीली हरी त्वचा थी और उसकी हरी फोटियां हल्की चमक रही थीं, जैसे उसमें बहुत ठंडी आग जल रही हो। पश्चिमी दिशा से वो कबीले के बुजुर्ग वु शेंटोंग का धर्म मार्ग था। उनकी प्रसिद्धि शक्तिशाली और दबंग थी, लेकिन उनका शरीर एक बीमार विद्वान की तरह पतला था। उसका रंग पीला पड़ गया था और वो समय समय पर खांसता रहता था, जैसे कि वो इस पहाड़ी हवा को सहन नहीं कर सकता। दक्षिणी दिशा से आसुरी पथ विशेषज्ञ कोंगरी तियान थे। उन्होंने फूल पैटर्न वाला गाउन पहना हुआ था। वो हवा में खड़ा होकर मुस्कुरा रहा था, गुलाबी तितलियां उसके चारों ओर उड़ रही थीं। उत्तरी दिशा से कबीले के बुजुर्ग चोंग थे। उसका पूरा शरीर नीली मछली के छिलकों से ढका हुआ था, जो एक पतले कवच के रूप में बना हुआ था। उसकी नाक लंबी और बाहर निकली हुई थी, उसकी आंखें सामान्य व्यक्ति की तुलना में दोगुनी बड़ी थी और उसका सिर चमकते हुए बिखरे बालों से भरा था। उसके पूरे शरीर की मांसपेशियां उलझकर गांठों की परतें बना रही थीं। उनका कद छोटा था लेकिन शरीर अत्यंत प्रभावशाली था। उसकी पीठ से शार्क की पीठ पर लगे काले पंख की तरह एक विशाल त्रिकोणीय पंख निकला हुआ था। ये चारों वर्तमान में सेंचा पर्वत पर सबसे मजबूत गो मास्टर्स थे। रैंक चार शिखर चरण साधना रैंक पांच से केवल एक कदम दूर था। यदि वे पांचवें स्थान पर आगे बढ़े तो वे नश्वर संसार के सम्राट होंगे और एक क्षेत्र पर अधिकार जमा लेंगे। उनकी शक्ति और आभा हर जगह फैल जाएगी। ये चारों सेंचा पर्वत पर महीनों तक एक दूसरे से भिड़ चुके थे। इस दौरान वे कई बार एक दूसरे से लड़े भी, लेकिन कोई एक दूसरे का कुछ नहीं बिगाड़ सका, जिससे अराजक स्थिति बन गई। धर्मपथ के वु शेंटोंग और ली चोंग सहयोगी प्रतीत होते थे, लेकिन अंदर से वे एकमत नहीं थे। जबकि स्थिति खराब होने पर कोंगरी तियान और लॉन्ग किंग तियान भी कभी कभी सहयोग करते थे। इन चारों ने शीर्ष गुफाओं पर कब्जा कर लिया और सेंचा पर्वत पर विरासत प्रवेश द्वार के सबसे करीब थे। इन चारों की उपस्थिति ने पहाड़ पर सभी फू मास्टर्स की निगाहें आकर्षित की। विरासत उनकी आंखों के सामने थी। चाहे वो कोई भी हो, वे सभी कोई कदम उठाने की इच्छा को रोक रहे थे। थोड़े गतिरोध के बाद कोंगरी तियान ने राजा बाओ की विरासत को चुना, लॉन्ग किंग तियान ने किंग शिन की विरासत को चुना और वु शेनतोंग ने किंग वान की विरासत को चुना। तीन विरासतें एक दूसरे से मिल नहीं खाती थीं, लेकिन चार रैंक चार पीक स्टेज गो मास्टर्स थे।
गु मास्टर शीर्ष ये चोंग अंततः राजा बाओ की विरासत को चुनने से पहले थोड़ी देर के लिए झिझके। इसके साथ राजा बाओ की विरासत में कोंगरी तियान और ले चोंग दो विशेषज्ञ हैं। लॉन्ग किंग तियान ने इस बार किंग शिन की विरासत को चुना। पिछली बार हम उसके जाल में फंस गए थे, हमें उससे बचना चाहिए। वू शिनटोंग एक दास्ता पदगु मास्टर है। कथित तौर पर वो पहले से ही किंग वान की विरासत के मध्य चरण में आगे बढ़ चुका है। इस विरासत में वो पानी में मछली की तरह है और असाधारण ताकत प्रदर्शित कर सकता है। यदि हम किंग वान की विरासत चुनते हैं, हमें केवल उसका बचा हुआ भोजन ही मिल सकता है। जब भीड़ चर्चा कर रही थी, गो मास्टर्स का एक समूह शिखर पर चढ़ गया। वे रैंक चार के ऊपरी चरण गो मास्टर्स थे। कुछ का रूप विचित्र था, कुछ का राक्षसी रूप था, कुछ का गरिमा में रूप था और कुछ का रूप जंगल के समान अंधकार पूर्ण था। उनमें से एक काले कपड़े पहने एक लड़का था। विरासत में प्रवेश करने से पहले उसने नीचे देखा और हेनरी फैंग को गहराई से देखा। हम फ सेंचुरी बॉय। हेनरी फैंग ने अपनी आंखें सिकोड़ ली और एक खतरनाक आभा छोड़ी। सेंचुरी बॉय एक शक्तिपद गु मास्टर भी था और उसके संरक्षक जूसन सी का गॉडफादर था। Fang Yuan ने जूसन सी को मार डाला और सेंचुरी बॉय को नाराज कर दिया। हालांकि तीन राजाओं की विरासत को देखते हुए सेंचुरी बॉय के पास अब Fang Yuan के साथ हिसाब चुकाने का दिमाग और दिल नहीं था। लेकिन एक बार जब विरासत बंद हो गई तो वो हेनरी फैंग के खिलाफ अपनी चालें चलने के लिए निश्चित था। हेनरी फैंग को इसके प्रति जरा सा भी डर नहीं था और वो गुप्त रूप से इसका इंतजार कर रहा था। अपनी वर्तमान ताकत के साथ वो रैंक चार प्रारंभिक चरण गो मास्टर्स के बीच लगभग बेजोड़ था और सामान्य मध्य चरण गो मास्टर्स पर भी हावी हो सकता था। हालांकि रैंक चार के ऊपरी चरण से उनका मुकाबला बराबरी का होगा। उससे ऊपर रैंक चार शिखर चरण एक कठिन प्रतिद्वंद्वी होगा। हालांकि यदि कांग्रेतियान जैसे चार गो मास्टर्स और अन्य लोग Fang Yuan को मारना चाहते हैं तो उन्हें भी एक विनाशकारी कीमत चुकानी होगी। जैसे जैसे गो मास्टर्स कल्टीवेशन बाद के चरणों में पहुंची, प्रत्येक छोटे क्षेत्र में अंतर बढ़ा था और युद्ध के लिए इन रैंकों को पार करना और अधिक कठिन हो गया। युद्ध के लिए क्षेत्रों को पार करना तो दूर की बात है। Fang Yuan के पास प्रचुर मात्रा में युद्ध का अनुभव था और उसके पास उत्कृष्ट शक्तिपद गुकीरे का एक सेट भी था, लेकिन वो केवल एक दायरे को पार करने और मध्य चरण गो मास्टर्स को मारने में सक्षम था। निश्चित रूप से अगर मैं अपने फूवर्म्स को रैंक चार में बदल दूं तो मेरे पास ऊपरी चरण गो मास्टर्स के खिलाफ जीतने की ताकत होगी।
और यहाँ तक कि रैंक चार के शिखर चरण के खिलाफ भी समान रूप से बराबरी की जा सकती है। तीन राजाओं की विरासत में यहाँ आ गया हूँ। तुरंत Fang Yuan ने चार्जिंग क्रश गु को सक्रिय किया और चरम की ओर चार्ज किया। रैंक चार के ऊपरी चरण के गु मास्टर्स ने विरासत में प्रवेश किया था। तीनों विरासतों के प्रकाश स्तंभ पहले से ही काफी धुंधले थे। रैंक चार मध्य चरण गो मास्टर्स का एक समूह सेंचा पर्वत पर चढ़ रहा था, जब उन्होंने अचानक Fang Yuan और बाई निंग बिंग को उनकी ओर आते देखा। सबके रंग रूप बदल गए और कुछ मौन सहमति से वे रास्ते से हट गए। Fang Yuan और बाई निंग बिंग ने किंग वान की विरासत में एक साथ प्रवेश किया। अध्याय तीन सौ छियालीस। किंग वान इनहेरिटेंस में पहली प्रविष्टि जैसे ही उसका शरीर प्रकाश स्तंभ में प्रवेश किया, हेनरी फैंग को तीव्र भारहीनता महसूस हुई। जब उसकी दृष्टि ठीक हुई तो उसने स्वयं को जंगल में खड़ा पाया। वो अपने चारों ओर केवल भूरा सफेद आकाश देख सकता था। जमीन पर भूरे सफेद चट्टानें कब्र के पत्थरों की तरह छोटे छोटे टीलों में बन गईं। दूसरे रंग की जमीन उपजाऊ नहीं थी, कठोर और सूखी थी, दरारों के बीच कुछ पीली घास उगी हुई थी। आकाश सफेद था, पृथ्वी भूरी थी और घास पीली थी। दुनिया के तीन रंग थे, उसके अलावा और कोई रंग नहीं था। उसे केवल सन्नाटा, या यूं कहें कि मृत सन्नाटा सुनाई दे रहा था। वहां न हवा थी, न हिलते पेड़ के पत्ते, न पक्षियों और जानवरों की चीखें। यहाँ खड़े किसी भी व्यक्ति को लगेगा कि इस पूरी दुनिया में वो अकेला व्यक्ति बचा है, अकेला जीवित बचा है। शून्यता की भूमि में होने के कारण उनके दिलों में अकेलापन, अकेलापन, हानि और यहाँ तक कि डर भी बढ़ जाएगा। हालांकि वो बाई निंग बिंग के साथ विरासत में गए थे, फिलहाल Fang Yuan अकेले थे, लेकिन Fang Yuan बेहद शांत थे। तो ये किंग वान वंशानुक्रम है। उसने इधर उधर देखा और धीरे से अपने आप में बुदबुदाया। सामान्य रैंक पांच गुण मास्टर सा की विरासत की तुलना में तीन राजाओं की विरासत में बहुत बड़ा अंतर था। एक साधारण रैंक पांच विरासत, चाहे वो मध्य महाद्वीप हो, दक्षिणी सीमा हो, उत्तरी मैदान हो, पूर्वी समुद्र हो या पश्चिमी रेगिस्तान हो, वे सभी मुख्य दुनिया में थे। लेकिन तीन राजाओं की विरासत एक अमर धन्य भूमि के अंदर बनाई गई थी। इसके बाद तीन राजा फंस गए और दुर्घटनावश एक प्राचीन अमर की विरासत की खोज की, जिससे उनकी किंवदंती शुरू हुई। तीनों राजा अपने अपने क्षेत्र में प्रतिभाशाली थे। छठे स्थान पर आगे बढ़ने में असफल होने के बाद उन्होंने अपनी मृत्यु से पहले इस धन्य भूमि में अपनी विरासत स्थापित की। इस प्रकार हेनरी फैंग अब मुख्य दुनिया में नहीं था।
गु अमर धन्य भूमि हाइफन एक छोटी सी दुनिया जो मुख्य दुनिया के भीतर मौजूद थी। हर दुनिया के अलग अलग नियम और कानून थे। किसी दुनिया में प्रवेश करने का अर्थ है उसके नियमों का पालन करना और उनका पालन करना। हालांकि बाई निंग बिंग ने मेरे साथ विरासत में प्रवेश किया, उसे निश्चित रूप से इस छोटी सी दुनिया में दूसरी जगह भेज दिया गया था। लेकिन ये कोई समस्या नहीं है, जब तक वो विरासत में आगे बढ़ती रहेगी, हम निश्चित रूप से रास्ते में मिलेंगे। हेनरी फैंग को पता था कि ये एक छोटी सी दुनिया के अंदर अंतरिक्ष का अनोखा नियम था। साथ ही समय के प्रवाह में भी अंतर आ गया। यहाँ समय का प्रवाह बाहरी दुनिया से तीन गुना अधिक है। Fang Yuan के एपर्चर में सोई हुई स्प्रिंग ऑटम सिकाड़ा जाग गई थी और इस दुनिया के अंदर तीन गुना गति से ठीक हो रही थी। वसंत पतझड़ सिकाड़ा समय की नदी के पानी से पोषित हुआ। इस छोटी सी दुनिया में समय की नदी में पानी का बहाव बाहरी दुनिया से तीन गुना तेज था। इस प्रकार इसने स्प्रिंग ऑटम सिकाड़ा को ठीक होने में बहुत मदद की। लेकिन ये Fang Yuan के लिए अच्छी खबर नहीं थी। स्प्रिंग ऑटम सिकाड़ा अपनी आदर्श स्थिति में जो दबाव उत्सर्जित करता है वो रैंक चार एपर्चर में नहीं हो सकता है। किंग वान विरासत, हालांकि ये Fang Yuan के लिए बढ़ने का एक मौका था, ये मृत्यु की भूमि भी थी जिसने उनके निधन को बढ़ा दिया। यहाँ एक दिन रुकने का मतलब है तीन दिन बाहर रहना। मुझे जल्दी करनी होगी और अपना समय बचाना होगा। हेनरी फैंग ने तीव्र तात्कालिकता महसूस की। शुक्रवार है, उनकी यादों के साथ रैंक पाँच गुण मास्टर का किंग वान विरासत उनके लिए अपरिचित नहीं था। अगर मैं गलत नहीं हूँ तो यहाँ कहीं न कहीं एक कुत्ते जैसा जंगली जानवर होना चाहिए। हेनरी फैंग इधर उधर घूमता रहा, हर जगह देखता रहा और अपने मन में जो था उसे ढूंढता रहा। वुफ वफ वफ। अचानक उसने दूर से रोने की आवाज सुनी, जैसे एक कमजोर जंगली कुत्ता फीकी हरी रोशनी में चमकती आंखों के साथ हेनरी फैंग की ओर भाग रहा था। इस जंगली कुत्ते की हड्डियां पतली थीं, उसके दांत पीले थे और वो केवल Fang Yuan की घुटने की ऊंचाई पर था। वो बेहद क्रूर लग रहा था, जाहिर तौर पर भूखा था। मानव मांस को सूंघने के बाद जो कि हेनरी फैंग था, वो बिना किसी हिचकिचाहट के आगे बढ़ गया। हेनरी फैंग ने भौहें चढ़ा दी। ये जंगली कुत्ता बहुत साधारण था, पहले चरण में उससे मिलना उसका दुर्भाग्य था। वो चुपचाप वहीं खड़ा रहा और कुत्ते को अपनी ओर दौड़ने दिया। वर्तमान परिवेश में Fang Yuan अपने अन्य गु कीड़ों का उपयोग नहीं कर सका, वो केवल रैंक एक कुत्ते की दास्ता गु का उपयोग कर सकता था। ये थी इस छोटी सी दुनिया में कानून की बंदिश। किंग वान ने गु अमर धन्य भूमि को संशोधित किया, जिससे गु मास्टर को एक रैंक के कुत्ते को गुलाम बनाने वाले गु को अपनी विरासत में लाने की अनुमति मिल गई और साथ ही अन्य गुकीरे का उपयोग नहीं किया जा सकता है।
बेशक वसंत शरद ऋतु सिकाड़ा के अलावा स्प्रिंग ऑटम सिकाड़ा छठी श्रेणी का गुत्था, एक गुकीड़ा छठी श्रेणी में पहुंचने के बाद, चाहे वो मुख्य दुनिया हो या छोटी दुनिया, इसमें से केवल एक ही अस्तित्व में है। स्प्रिंग ऑटम सिकाड़ा एक नश्वर प्राणी नहीं था, ये एक अमर गुठा। यहाँ तक कि धन्य भूमि में भी इसका उपयोग स्वतंत्र रूप से किया जा सकता है। केवल किंग वन इनहेरिटेंस ही नहीं, किंग शिन इनहेरिटेंस और किंग बाओ इनहेरिटेंस एक ही हैं। जब गु मास्टर शुरू में विरासत में प्रवेश करता है तो वे केवल रैंक एक कुत्ते की दास्ता गु, पेपर क्रेन गु और विस्फोटित अंडा गु का उपयोग कर सकते हैं। जंगली कुत्ते को अपनी ओर दौड़ते देख Fang Yuan ने अपने क्षेत्र में कुत्ते को गुलाम बनाने वाले गु को सक्रिय कर दिया। ये कुत्ता गुलाम गु एक जेट पत्थर की तरह दिखता था, केवल अंगूठे के आकार का। जेट पत्थर का बाहरी भाग कुत्ते के सिर जैसा दिखता था। इस कुत्ते की दास्ता गु को सक्रिय करने के लिए Fang Yuan ने हल्के सुनहरे आदिम सार की केवल एक बूंद का उपयोग किया। कुत्ते को गुलाम बनाने वाला गु एक जेड लाइट में बदल गया, फूटकर ठोस से खोखला हो गया। इसके बाद वो पलक झपकते ही जंगली कुत्ते में उड़ गया। जंगली कुत्ता चिल्लाया, मानो वो बुरी तरह घायल हो गया हो, और जमीन पर गिर पड़ा। क्योंकि वो दौड़ रहा था, वो जमीन पर तब तक फिसलता रहा जब तक कि वो हेनरी फैंग के पैरों पर लुढ़क नहीं गया। कुछ देर आराम करने के बाद कुत्ता उठ गया, लेकिन इस बार उसने Fang Yuan पर अपने नुकीले दांत नहीं दिखाए, बल्कि जमीन पर फैल गया, अपनी जीभ बाहर निकाली और अपनी पूंछ हिलाई। उठना, हेनरी फैंग ने इच्छा व्यक्त की। जंगली कुत्ते ने आज्ञा मानी और उठ गया। इसके शरीर पर मुलायम रोए थे, रोए गहरे रंग की थे, लेकिन उस पर कोई चोट नहीं थी। कुत्ते को गुलाम बनाने वाला गु सीधे उसकी आत्मा में चला गया। इससे कुत्ते के भौतिक शरीर को कोई नुकसान नहीं हुआ। उसके चारों अंग जमीन पर थे और सिर केवल Fang Yuan की घुटने के पास था। हेनरी फैग ने देखा और अपना सिर हिलाया। ये एक साधारण जंगली कुत्ता था, इसकी युद्ध शक्ति बहुत कम थी, लेकिन वास्तव में वो इस पर कुत्ते को गुलाम बनाने वाले गु का उपयोग इतनी आसानी से कर सकता था। फिर भी मुझे दूसरे दौर में पहुंचने के लिए इस पर निर्भर रहना होगा, हेनरी फैग अपने मन में सोच रहा था। तभी अचानक स्वर्ग और पृथ्वी से एक शक्ति ने उसके शरीर को घेर लिया। तुरंत हेनरी फैंग एक इंच भी आगे नहीं बढ़ सका। उसके सामने एक रोशनी चमकी और दूसरा कुत्ता गुलाम गु उसके सामने आ गया। हेनरी फैंग को पता था कि ये विरासत का इनाम था, साथ ही दूसरे दौर की कुंजी भी थी। इस प्रकार उन्होंने इसे तुरंत परिष्कृत किया। ये कुत्ता दास्ता गु भी रैंक एक था, इसे परिष्कृत करना आसान था। जब Fang Yuan ने इस गु को परिष्कृत किया और इसे अपने क्षेत्र में रखा तो झपटा मारकर वो मौके पर ही गायब हो गया, स्वर्गीय शक्ति द्वारा दूसरे स्थान पर चला गया। ये अभी भी जंगल था, सफेद आकाश, भूरी धरती और पीली घास के साथ।
Fang Yuan एक निचले टीले पर खड़ा था, क्योंकि तीन जंगली कुत्ते उसे घेर रहे थे। वे सभी टहनियों की तरह पतले थे, जैसे दो भोजन की तलाश में अपना सिर नीचे झुका रहे थे। तीसरा थोड़ा बड़ा था, जमीन पर निश्चल पड़ा हुआ था। हेनरी फैंग की अचानक उपस्थिति से तीनों कुत्ते पागल हो गए। वे तीनों दिशाओं से Fang Yuan की ओर ऐसे भागने लगे जैसे उन्हें बिजली का झटका लगा हो। हेनरी फैंग ने पहले जंगली कुत्ते को नियंत्रित किया और उसकी क्रूरता को सक्रिय किया। Fang Yuan के आदेश के तहत उसने जंगली कुत्तों में से एक पर अपने पंजे खोल दिए, लेकिन ये केवल एक जंगली कुत्ते को ही रोक सका। जल्द ही दूसरा Fang Yuan पर आ गया। हेनरी फैंग ने पहले के उसी दृश्य को दोहराया, दूसरे कुत्ते को गुलाम बनाने वाले गु का उपयोग किया और उसे वश में किया। तीसरे जंगली कुत्ते ने झपटा मारा और Fang Yuan ने अपनी एकाग्रता को दो भागों में विभाजित कर दिया और दोनों जंगली कुत्तों को हमला करने का आदेश दिया। यदि ये एक साधारण गु मालिक था और कुत्ते की दास्ता वाले गु से परिचित नहीं था, तो एक ही समय में दो झगड़े आयोजित करने से वे अपनी सहन शक्ति खो देंगे। लेकिन हेनरी फैंग घबराया हुआ नहीं था, वास्तव में वो अभी तक पूरी तरह से आउट भी नहीं हो रहा था। अपने 500 वर्षों के अनुभव के साथ Fang Yuan ने कई पशु समूहों को युद्ध की कमान सौंपी थी। विशेष रूप से ब्लेड विंग रक्त चमगादड़ रक्त समुद्र की विरासत से प्राप्त होता है। इस जीवन में सेंचा पर्वत की विरासत के लिए उन्होंने शांग कबीले शहर में कई महीनों तक प्रशिक्षण लिया था और खुद को कुत्ते समूहों को नियंत्रित करने से परिचित कराया था। हेनरी फैंग की अपेक्षित दिशा में लड़ाई सुचारू रूप से आगे बढ़ी, लेकिन Fang Yuan ने भौहें चढ़ाई। पहले जंगली कुत्ते के शरीर की स्थिति भयानक है। इस तरह लड़ते हुए अगर मैं जीत भी गया तो मेरे पास केवल एक जंगली कुत्ता ही बचेगा। जैसे ही उसने इस पर विचार किया, उसने जानबूझकर दोनों कुत्तों को लड़ते समय पीछे हटने का निर्देश दिया। आखिरकार Fang Yuan ने सफलतापूर्वक दोनों लड़ाइयों को एक साथ मिला दिया। इससे Fang Yuan के आदेशों पर दबाव बढ़ गया, लेकिन इससे उनके लिए बड़ा फायदा भी हुआ। Fang Yuan के दो जंगली कुत्ते पूरी तरह से सहयोग कर रहे थे, लेकिन उनके दुश्मन अकेले लड़ रहे थे। कुछ ही समय बाद ये गहन युद्ध समाप्त हो गया। दो जंगली कुत्तों की लाशें जमीन पर पड़ी थीं, उनसे खून बह रहा था। जिन जंगली कुत्तों को Fang Yuan ने नियंत्रित किया था वे घावों से लथपथ होकर जमीन पर खड़े थे। पहला कुत्ता अधिक घायल था, जबकि दूसरा कुत्ता अपेक्षाकृत स्वस्थ था। लड़ाई अभी समाप्त ही हुई थी जब स्वर्गीय शक्ति फिर से उतरी और उसने हेनरी फैंग और उसके दो साधारण जंगली कुत्तों को घेर लिया। उसकी दृष्टि फिर से बदल गई क्योंकि भारहीनता ने उस पर आक्रमण किया। तीसरा दौड़।
हेनरी फैग ने तुरंत अपने आसपास का निरीक्षण किया। इस बार वो एक टीले की चोटी पर खड़ा था और छह जंगली कुत्तों से घिरा हुआ था। छह। जवाब महसूस करते हुए हेनरी फैंग की निगाहें एकाग्र होगी। उनके साथ दो जंगली कुत्ते थे। उन्हें अपने से तीन गुना अधिक बल से लड़ना पड़ा। उसी समय उनके कुत्ते घायल हो गए। आराम करने या सोचने का समय दिए बिना छह कुत्तों ने उसे पहचान लिया और तुरंत हमला कर दिया। हेनरी फैंग की आंखें चमक उठी। जैसे ही उसने पास में एक गड्ढा देखा, वो उसमें कूद गया। वो गड्ढे में कूद गया। उसके पीछे एक सख्त दीवार थी। उसने अपने दोनों कुत्तों को अपने सामने रख दिया। छह जंगली कुत्ते अलग अलग गति से उसकी ओर दौड़े। दो स्वस्थ जंगली कुत्ते सबसे पहले दौड़े, जबकि बाकी चार अलग अलग चोटों के कारण बहुत पीछे थे। ये देखकर हेनरी फैंग ने राहत की सांस ली। यदि ये छह कुत्ते स्वस्थ होते तो उसके पास कोई मौका नहीं था, लेकिन इस इलाके के लाभ और अपने कुशल हेरफेर के साथ वो इस दौर को पार करने और अगले दौर में जाने के लिए आश्वस्त था। अध्याय तीन सौ सैतालीस। दास्तापद में ये किस स्तर की प्रवीणता है? वुफ वुफ वुफ। कुत्तों के उग्र भौंकने की आवाज जनवृत गूंजती रही। दर्जनों कुत्ते भयंकर लड़ाई में थे। एक पक्ष के पास कई संख्याएं थीं, लेकिन उनकी संरचनाएं बिखरी हुई थीं। दूसरे पक्ष के पास संख्या कम थी, लेकिन वे एक मजबूत संरचना में थे और इसके अलावा वे बचाव, पीछे हटना, हमला करना आदि जैसी युद्ध रणनीतियां प्रदर्शित कर रहे थे। हेनरी फैंग पास की एक पहाड़ी पर खड़ा था और अपने कुत्तों को आदेश देते हुए पूरे युद्ध क्षेत्र को देख रहा था। किंग वान की विरासत में ये पहले से ही उसकी दसवीं लड़ाई थी। अपने प्रचुर अनुभव और किंग वान की विरासत की समझ के साथ उन्होंने बिना किसी घटना के पूरी प्रक्रिया को पूरा किया। लड़ाई खत्म होने से पहले पाँच मिनट तक चली। पूरे युद्ध क्षेत्र में उन्नीस कुत्ते अभी भी खड़े थे। ये सभी हेनरी फैंग के कठिन संचय का परिणाम थे। हेनरी फैंग ने धीरे से गंदी हवा का झोंका छोड़ा। उसका मन थोड़ा थका हुआ महसूस हुआ। किंग वान की विरासत में हर दस दौर की लड़ाई में कठिनाई तेजी से बढ़ती है। मैंने इस बार अट्ठाईस कुत्तों का इस्तेमाल किया, लेकिन लगभग साठ कुत्तों के हमले का विरोध करने और इस बाधा को पार करने के लिए उनमें से नौ की बलि देनी पड़ी। सच कहूं तो इस प्रक्रिया के दौरान Fang Yuan के पास कुछ चिंताजनक क्षण थे। तीनों राजा राक्षसी फू मास्टर्स थे। राक्षसी विरासत में हमेशा योग्यतम के जीवित रहने का नियम था, एक तीव्र और ठंडी प्रतियोगिता। ये दौर उन अधिकांश प्रतिभागियों को खत्म करने के लिए पर्याप्त होना चाहिए जो लाभ चुराना चाहते हैं। सेंचा पर्वत पर अनगिनत धर्मी और राक्षसी फू मास्टर्स थे।
जब भी तीन राजाओं की विरासत खुलती, बड़ी संख्या में गुरु मास्टर अपनी किस्मत आजमाने आते। हालांकि चाहे तीनों राजाओं की विरासत कोई भी हो, वे सभी बेहद सख्त थे। सबसे उपयुक्त उत्तराधिकारी चुनने के लिए तीन राजाओं ने जो बाधाएं खड़ी की, वे ऊंची थीं। तीन राजाओं में से किंग क्वान एक दास्ता पदगु मास्टर था, किंग शिन एक शोधन पदगु मास्टर था और राजा बाओ एक अग्नि पदगु मास्टर था। स्वाभाविक रूप से उनके चुने हुए उत्तराधिकारियों को भी इन्हीं रास्तों पर चलना चाहिए। पहले दस राउंड की कठिनाई ने अन्य रास्तों के अधिकांश फू मास्टर्स को बेरहमी से खत्म कर दिया। तीसवें दौर में अन्य पथों का कोई फू मास्टर नहीं होगा। पचासवें दौर में जो बचे होंगे वे इन पथों के कुलीन और प्रतिभाशाली होंगे। सत्तरवें दौर में केवल गहरे नींव वाले विशेषज्ञ ही बचे रहेंगे। बहुत कम लोग नब्बेवें दौर तक पहुंच सके और उन्हें दो हाथों से गिना जा सका। विशेष रूप से नब्बेवें से सोलहवें दौर तक अंतिम दस दौर में कठिनाइयां स्वर्गीय खाई की तरह अत्यधिक और अजेय थीं। यहाँ तक कि Fang Yuan जैसा राक्षस भी इसे पार नहीं कर सका। उनके पिछले जीवन में तीन राजाओं की विरासत लगभग दस वर्षों तक चली। इसमें अनगिनत लोग शामिल थे, राक्षसी और धार्मिक, नायक और खलनायक दोनों। अभी तक तीनों राजाओं की विरासत को प्रकट हुए एक वर्ष भी नहीं हुआ था और वो अपनी प्रारंभिक अवस्था में थी। कई लोगों के लिए एक दर्जन बाधाओं के माध्यम से चार्ज करने में सक्षम होना पहले से ही आश्चर्यजनक था। मध्य चरण तक प्रतिभागियों को लगभग पचासवीं बाधा से आगे बढ़ना मुश्किल हो जाएगा। वे अपने अनुभवों का आदान प्रदान करेंगे और कई नियमों का सारांश देंगे। अंतिम चरण में अधिकांश प्रतिभागी सत्तरवें से अस्सीवें बैरियर के आसपास मंडराएंगे। केवल बहुत ही कम संख्या में प्रतिभागी उन्नीसवें दौर में संघर्ष कर रहे होंगे। ये लोग अधिकतर रैंक पाँच गु मास्टर थे। उनकी हर गतिविधि कई लोगों की निगाहों को आकर्षित करती थी और अंतिम अवधि में कई रैंक छह फू अमरों की रहस्यमय आकृतियां भी सामने आईं। हेनरी फैंग को अधिकांश भाग स्पष्ट रूप से याद थे। बेशक कुछ धुंधले क्षेत्र भी थे, लेकिन वे मामूली विवरण थे। उन्हें तीन राजाओं की विरासत की गहरी समझ थी। वो जानता था कि चाहे वो कोई भी विरासत चुने, वो केवल अपनी ताकत से नब्बेवें दौर तक ही आगे बढ़ सकता है। नब्बेवें दौर के बाद सभी बाधाएं कुछ ऐसी थीं कि केवल रैंक पाँच गु मास्टर्स को ही पार करने का मौका मिला। हेनरी फैंग को पता था कि पांचवें स्थान पर पहुंचने के लिए साधना करना उनके लिए बहुत मुश्किल होगा। दस वर्ष बिल्कुल पर्याप्त नहीं थे। ऐसा केवल इसलिए नहीं था कि उनके गुरु मास्टर जितना अधिक आगे बढ़ता था, खेती और अधिक कठिन हो जाती थी, बल्कि स्प्रिंग ऑटम सिकाड़ा के कारण भी। इस गु अमर धन्य भूमि में समय का प्रवाह तेज हो गया, जिससे स्प्रिंग ऑटम सिकाड़ा की पुनर्प्राप्ति गति तेज हो गई। ये उनके लिए बहुत बड़ा खतरा था। स्वर्गीय शक्ति एक बार फिर उतरी और हेनरी फैंग की दृष्टि चमक उठी।
एक पल में उसने पाया कि वो खुद को एक और अजीब जगह पर ले जाया गया है। उनका देखने का क्षेत्र पिछले दस राउंड की तरह स्पष्ट नहीं था। आसपास का वातावरण घने भूरे कोहरे से भरा हुआ था, जिससे कोई भी दिशा भी नहीं पहचान पा रहा था। रैंक छह स्प्रिंग ऑटम सिकाड़ा के अलावा उनके किसी भी अन्य गुकीरे का उपयोग नहीं किया जा सका। उन्नीस कुत्ते उसके चारों ओर घूम रहे थे, लेकिन कुत्ते की दास्तागो से केवल एक हल्का सा संबंध बचा था। हालाँकि Fang Yuan घबराया नहीं था। वो स्पष्ट था कि दसवें दौर से शुरू होकर विरासत प्रत्येक चुनौती देने वाले को चुनने की शक्ति देगी। वो शांति से खड़ा रहा और जल्द ही भेद करने में सक्षम हो गया। उसके बाईं ओर कोहरे की गहराई की ओर एक नारंगी चमक थी, जैसे किसी ने लालटेन जला दी हो। इसके साथ एक ध्वनि भी थी, कुत्ते के भौंकने की स्पष्ट ध्वनि। उसके सामने एक अस्पष्ट काली मानव छाया थी, जो पास तो दिखाई दे रही थी लेकिन दूर भी। उसके दाहिनी ओर भूरे कोहरे की गहराई में नीली बिजली का एक गोला कड़क रहा था। नारंगी रोशनी गुलदाउदी अकेता कुत्ते का प्रतिनिधित्व करती है। ये कुत्ता मेरे साथ सामान्य कुत्तों की तुलना में अधिक वफादार है, उन्हें नियंत्रित करना आसान है और उत्कृष्ट युद्ध रणनीति को निष्पादित कर सकते हैं। नीली रोशनी बिजली का प्रतीक कुत्ता होना चाहिए। ये बहुत तेज है, सामान्य से तेज है, दो बार कुत्ते। और काला मानव आकृति मेरा प्रतिद्वंद्वी होना चाहिए, एक और गुण मास्टर। हेनरी फैग ने विचार किया। ये सभी अनुस्मारक किंग वन की विरासत द्वारा उन्हें प्रदान किए गए थे। पहली बार जब कोई व्यक्ति प्रवेश करता है तो उसकी दृष्टि धुंधली हो जाती है और वो केवल अवरोध के माध्यम से अपना रास्ता महसूस कर पाता है, सबसे लाभप्रद विकल्प चुनने में सक्षम नहीं होता है। हालाँकि Fang Yuan अच्छी तरह से जानता था, चाहे वो गुलदाउदी अकेता कुत्ता हो, बिजली का प्रतीक कुत्ता हो या गु मास्टर हो, वे सभी चुनौतियां थीं लेकिन अवसर भी थे। हेनरी फैंग ने बस थोड़ी देर के लिए इस पर विचार किया और बाएं और दाएं दिशाओं को छोड़कर सीधे आगे बढ़ गए। जैसे जैसे वो आगे बढ़ता गया, धूसर कोहरा छंटता गया और उसकी दृष्टि स्पष्ट होती गई। साथ ही अपने उन्नीस कुत्ते को गुलाम बनाने वाले गु पर भी उसका नियंत्रण मजबूत हो गया और उसके बाईं और दाईं ओर का धूसर कोहरा और अधिक घना हो गया। खान बुलियू शांत खड़ा रहा, शांति से उस व्यक्ति को देखा जो कोहरे से बाहर निकल रहा था। खान बुलियू पहले से ही अड़तालीस वर्ष के थे। वो रैंक चार मध्य चरण की साधना के साथ एक धर्मी पदगु मास्टर थे और पहले से ही कई बार किंग वन की विरासत में प्रवेश कर चुके थे। इससे उन्हें किंग वन की विरासत के संबंध में काफी समझ प्राप्त हुई। अभी जैसे ही उसने कोहरे में Fang Yuan की आकृति को धीरे धीरे अपनी ओर आते देखा, उसे तुरंत पता चल गया कि ये उसका प्रतिद्वंद्वी है। हालांकि वो जरा भी घबराया हुआ नहीं था।
वो एक गुलामी पतगु मास्टर था और किंग वान की विरासत में पानी में मछली की तरह था। इस विशेष वातावरण में गु मास्टर के पिछले सभी संचयों को नहीं गिना गया। वे केवल उस गु का उपयोग कर सकते थे जो विरासत ने उन्हें लड़ने के लिए दिया था। खेती का अंतर तेजी से कम हो गया था। ये व्यक्ति वास्तव में दुर्भाग्यपूर्ण है, वास्तव में मुझसे टकरा रहा है। मैं इस व्यक्ति के खिलाफ सबसे छोटी हार के साथ जीतने की पूरी कोशिश करूंगा। फिर मैं बाईसवें बैरियर की ओर बढ़ूंगा। खान बुलियू अपने प्रति बहुत आश्वस्त थे। पिछली बार उन्होंने इक्कीसवें बैरियर पर चार्ज किया था। इस तरह की उपलब्धि उनके सर्कल में सर्वश्रेष्ठ में से एक थी। यहाँ तक कि कई रैंक चार ऊपरी चरण और शिखर चरण गो मास्टर्स को भी पीछे छोड़ दिया। हेनरी फैंग कोहरे से बाहर निकला। उसकी आंखें रसातल की तरह काली थी और उसकी अभिव्यक्ति पानी की तरह शांत थी। हान बुलियू की पोटलियां तेजी से सिकुड़ गई क्योंकि उन्होंने भयभीत अभिव्यक्ति प्रकट की। ये छोटा जानवर है राजा। वो तुरंत घबरा गया और घबरा गया। हालांकि Fang Yuan कुछ समय पहले ही सेंचा पर्वत पर आया था, उसने अपने प्रारंभिक चरण साधना से तीन मध्य चरण के फू मास्टर्स को मार डाला था। उसकी शक्ति विस्मयकारी थी और उसकी दुष्ट प्रतिष्ठा दूर दूर तक फैली हुई थी। खान बुलियू भी मध्य चरण में था, लेकिन वो स्वयं जानता था कि उसकी युद्ध शक्ति की तुलना स्काई टाइगर और अन्य से नहीं की जा सकती। लेकिन जल्द ही खान बुलियू को होश आ गया। ये अमर धन्य भूमि है, बाहरी दुनिया नहीं। इस दौर में हम केवल कुत्ते को गुलाम बनाने वाले गु का उपयोग कर सकते हैं। छोटा जानवर राजा अपने गुसेट का उपयोग नहीं कर सकता। वो वो ताकत के रास्ते पर चलता है और वो इतना छोटा है, उसे गुलामी के रास्ते पर कोई दक्षता कैसे मिल सकती है? हान बुलियू की आंखें परमानंद और लालच से चमक उठी और वो अपने मन में दहाड़ने लगा। आहा हा हा, ये स्वर्ग द्वारा भेजा गया अवसर है। छोटे जानवर राजा को मारकर मैं अपनी प्रतिष्ठा फैला सकता हूँ। उसके गु कीड़े लेकर और उन्हें बेचकर मैं ये कर सकता हूँ। सारे प्राचीन पत्थर बनाओ, चार्ज करो। धार्मिक मार्ग की विरासतें सौम्य थी और आमतौर पर किसी की मृत्यु का कारण नहीं बनती थी। कभी कभी जब कोई असफल होता था तब भी उसे कुछ लाभ होता था। हालांकि किंग वान की विरासत एक राक्षसी पद की विरासत थी। यहाँ कोई भी हत्या कर सकता था और मृत्यु एक सामान्य बात थी। सबसे महत्वपूर्ण बात यह थी कि इस अमर धन्य भूमि में गु मास्टर्स अपने गुकीरे का उपयोग नहीं कर सकते थे। इसका मतलब ये था कि यदि गु मालिक मर गया तो वे अपने गुकीड़ों को आत्मविनाश नहीं कर सकेंगे। सेंचा पर्वत पर गु मास्टर्स ने पहले ही लड़ाई के माध्यम से इस बिंदु की खोज कर ली थी। इससे विरासत में हताहतों की संख्या में भारी वृद्धि हुई। बाहरी दुनिया में फू मास्टर्स अपनी मृत्यु से पहले अपने फू कीड़ों को आत्मविनाश का कारण बन सकते हैं, अपने दुश्मनों को उनके पास नहीं जाने देंगे। लड़ाइयों से होने वाला मुनाफा बहुत कम था।
लेकिन यहाँ यदि कोई फू मास्टर मर जाता है तो उनके फूकीरे पीछे रह जाएंगे। इसने लोगों को अपराध करने के लिए प्रेरित किया। यदि हान बुलियो ने Fang Yuan को मार डाला तो Fang Yuan के लगभग सभी गुकीरे पीछे रह जाएंगे। इस तरह की भारी लूट के कारण हान बुलियो ने बिना किसी रोक टोक की हत्या के अपने इरादे को उजागर कर दिया। उसके दिमाग में बदलाव के साथ ग्यारह कुत्ते Fang Yuan की ओर बढ़े। वुफ वुफ वुफ। उन्होंने क्रूर भौंकना शुरू कर दिया और अजय लग रहे थे। हेनरी फैंग उदासीन था। उसने तब तक इंतजार किया जब तक कि ये कुत्ते उसके करीब नहीं आ गए और फिर अपना हाथ लहराया। एक हल्की सी लहर के साथ उन्नीस कुत्ते उसके पीछे भूरे कोहरे से बाहर निकल आए। उन्नीस। हान बुलियो बेहद सदमे में था। उसकी आंखें लगभग अपनी जेबों से बाहर गिर रही थीं। इतने सारे लोग कैसे हो सकते हैं? वो शंकाओं से भर गया। वो एक गुलामी पतगु मास्टर था और उसे कुत्तों को कमांड करने का बहुत अनुभव था, लेकिन उसके सबसे बड़े प्रयासों के बावजूद जब उसका दसवां राउंड पूरा हुआ तो केवल ग्यारह कुत्ते बचे थे। और छोटे जानवर राजा, ये शक्तिपद मास्टर उन्नीस है, उससे पूरे आठ अधिक। दास्तापद में ये किस स्तर की प्रवीणता थी? नहीं, असंभव। ये बिल्कुल इसलिए है क्योंकि वो भाग्यशाली था, अन्यथा उसके पास इतने सारे कुत्ते कैसे बचे रहते। असली प्रतियोगिता अब शुरू होती है। मैं तुम्हें देखूंगा कि गुलामी पतगु मास्टर का कमांडिंग कौशल कैसा दिखता है। हान बुलियो ने अपने मन को शांत किया और जल्दी लड़ने की भावना से भर गया। उनकी राय में छोटा जानवर राजा इतना छोटा था, चाहे वो कितना भी प्रतिभाशाली क्यों ना हो, वो एक ही समय में शक्तिपथ और दास्तापथ दोनों में आगे नहीं बढ़ सकता था। एक, एक दोष। Fang Yuan शुरू से ही अपने प्रतिद्वंद्वी को देख रहा था। हान बुलियो की अभिव्यक्ति को अनियमित रूप से बदलते देखकर उसने तुरंत इस क्षणभंगुर अवसर को समझ लिया और आक्रामक संरचना बनाने के लिए निर्णायक रूप से कुछ सबसे मजबूत कुत्तों को जुटाया। अगले ही पल इस कोटिर ने अचानक प्रतिद्वंद्वी की व्यूह रचना तोड़ दी। अरे नहीं! खान बुलियो का दिल तेजी से उछला क्योंकि उसने तुरंत अपने कुत्तों को नियंत्रित कर लिया। हालांकि हेनरी फैंग उसे ये मौका कैसे दे सकता था। उसके शेष कुत्ते दो उत्कृष्ट चापों में बन गए और प्रतिद्वंद्वी के गठन को बाएं और दाएं से मात दे दी और एक पल में स्थिति पर नियंत्रण कर लिया। अध्याय तीन सौ अड़तालीस। गुलदाउदी अकेता कुत्ता ये भीषण नरसंहार था। हान बुलियो ने स्थिति को पलटने की कोशिश करते हुए सख्त विरोध करने की कोशिश की, लेकिन हेनरी फैंग ने हर बार उसकी हरकतों को देखा और उसकी युद्ध रणनीति को नष्ट कर दिया। उनके सभी प्रतिरोधों को दबा दिया गया। उनके हर प्रयास का कोई परिणाम नहीं निकला। एक घंटे बाद केवल आठ जंगली कुत्ते बचे थे। वे सभी Fang Yuan के थे।
हान बुलियू की अभिव्यक्ति पीली थी, वो अत्यधिक पसीना बहा रहा था और वो जमीन पर स्तब्ध खड़ा था। प्लॉप! वो अचानक जमीन पर घुटनों के बल बैठ गया और Fang Yuan से विनती करने लगा, भगवान छोटे जानवर राजा, कृपया मेरी जान बख्श दो। मैं आपकी दयालुता का बदला चुकाने के लिए कुछ भी करूंगा। आप एक प्रतिभाशाली, एक राक्षसी प्रतिभा हैं। मैं डर गया था और मेरे पास इसके अलावा कोई विकल्प नहीं था। आपसे युद्ध करने के लिए दासता के मार्ग पर आपकी महारत ने मुझे प्रशंसा में निःशब्द कर दिया है। भगवान छोटे जानवर राजा, आज से आप मेरे स्वामी हैं। ओह, क्या ऐसा है? लेकिन आप कैसे चाहते हैं कि मैं आपकी ईमानदारी देखूं जब तक आप मुझे गुलामी गु का उपयोग करने देने के लिए तैयार नहीं हैं। हेनरी फैंग ने हल्के से हंसते हुए खान बुलियू को घेरने के लिए आठ जंगली कुत्तों को उकसाया। खान बुलियू घबरा गए। हे भगवान, इस गु अमर धन्य भूमि के अंदर गु मास्टर से अपने गुकीरे का उपयोग नहीं कर सकते। इसके अलावा मेरे पास गुलामी गु नहीं है। तब मेरे पास कोई विकल्प नहीं है। जब आठ जंगली कुत्ते झपटे तो हेनरी फैंग ने अपना हाथ ठंडे स्वर में हिलाया। लॉर्ड फैंग झिंग, नहीं। खान बुलियू घबराकर चिल्लाने लगा और भागने की कोशिश करने लगा, लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी थी। आठ जंगली कुत्तों ने उसे घेर लिया, अपना मुंह खोला और अपने नुकीले कैनाइन दांतों से उसके शरीर को चबा डाला। खान बुलियू दयनीय रूप से चिल्लाया, एक पागल की तरह अपनी बाहें सिकोड़ते हुए जमीन पर लौट रहा था, लेकिन ये बेकार था। भले ही उसके पास धन्य भूमि के अंदर बर्फ की मांसपेशियां, स्टील की हड्डियां या कांसे की त्वचा थी, ये सभी कमजोर हो गए थे और बेकार हो गए थे। Fang झिंग, मैं तुम्हें भूत बनकर भी नहीं छोड़ूंगा। तुम। उसके शाप और रोने से खान बुलियू का मांस और त्वचा फट गई, उसकी आंखें खोद ली गईं और उसमें से खून बहने लगा, जिससे उसकी पीली सफेद हड्डियां दिखाई देने लगीं। हेनरी फैंग चुपचाप देखता रहा जब तक कि वो पूरी तरह से मर नहीं गया और गतिहीन नहीं हो गया। उसने हल्के से अपना हाथ हिलाया और आठ जंगली कुत्तों ने अपने हमले रोक दिए, दोनों तरफ पीछे हट गए और Fang Yuan के लिए रास्ता खोल दिया। उनके शरीर खून के निशानों से भरे हुए थे। कुछ लोग अभी भी हान बुलियू की हड्डियों को चबा रहे थे। उनके कुछ पंजों में अभी भी हान बुलियू के बाल, मांस वगैरह थे। हान बुलियू की लाश पूरी तरह से नष्ट हो गई थी, लेकिन हेनरी फैंग के नियंत्रण से उसके पेट का क्षेत्र जानबूझकर बरकरार रह गया था। उसने अपनी हथेली हान बुलियू के पेट पर रखी, उसका दिमाग छिद्र में प्रवेश कर रहा था। ये एक मानक रैंक चार मध्य चरण एपर्चर था, लेकिन हान बुलियू पहले ही मर चुका था। इस प्रकार उसका छिद्र धीरे धीरे मर रहा था और सिकुड़ रहा था। इस धन्य भूमि के कानून के कारण उसके सभी गुकीरे दब गए और हिलने डुलने में असमर्थ हो गए, चुपचाप आदिम समुद्र की सतह पर पड़े रहे। पांच गुथे सभी गुलामी के रास्ते से थे, उनमें से दो चौथी श्रेणी के गुथे।
हेनरी फैग ने चारों ओर देखा और उन सभी को बाहर निकाला, आसानी से उन्हें अपने एपर्चर में परिष्कृत किया। पूरी प्रक्रिया के दौरान उन्होंने स्परिंगोटम सिकाड़ा का उपयोग नहीं किया। धन्य भूमि के कानून ने उसे इस समय प्रतिबंधित नहीं किया। वास्तव में इससे उसे इन गु को आसानी से परिष्कृत करने में मदद मिली। किंग क्वान गु मास्टर्स को एक दूसरे को मारने के लिए प्रोत्साहित करते दिखे। इससे राक्षसी विरासत की क्रूरता का पता चला। Fang Yuan ने हान बुलियू को मार डाला। उसके पास सात जंगली कुत्ते बचे थे। हान बुलियू के अंतिम संघर्ष के दौरान उसने उस जंगली कुत्ते को मार डाला जो सबसे अधिक घायल था। मृत्यु के कगार पर लोग अक्सर महान शक्ति प्रकट करने में सक्षम होते थे। हेनरी फैग ने इन सात जंगली कुत्तों को देखा। उसकी शांतिपूर्ण निगाहों में थोड़ा अफसोस दिख रहा था। केवल सात जंगली कुत्ते बचे हैं, जिनमें से प्रत्येक घायल हैं। इससे भविष्य के दौर से गुजरना बहुत कठिन हो जाएगा। लेकिन मुझे मिले पुरस्कारों की तुलना में बारह जंगली कुत्तों की मौत नगण्य है। ये जंगली कुत्ते आमतौर पर बाहरी दुनिया के जंगलों में देखे जाते थे। दो रैंक चार गु, तीन रैंक तीन गु के बदले में बारह कुत्तों का उपयोग करना ये बहुत बड़ा सौदा था। तीन राजाओं की विरासत न केवल विरासत एक खजाना है, बल्कि धन्य भूमि में प्रवेश करने वाले फू मास्टर से सभी चलते हुए खजाने हैं। उन्हें मारना और उनके फू कीड़े लेना ये खुद को मजबूत करेगा। जैसे ही स्वर्गीय शक्ति फिर से उतरी, हेनरी फैग ने व्यंग्य किया क्योंकि उसकी हत्या का इरादा बढ़ गया था। धुंधला कोहरा फिर उसके सामने आ गया। Fang Yuan ने बाएं और दाएं देखा। उसके ठीक सामने एक काली छाया थी, इसका मतलब है एक दुश्मन फू मास्टर। बाईं ओर वो भी एक काली छाया थी, लेकिन इस छाया के किनारे पर एक उभरी हुई कांटेदार आकृति थी। दाईं ओर ये एक नारंगी छाया थी, पहले की तरह ये गुलदाउदी अकेता कुत्ते का प्रतिनिधित्व करती थी। मेरे पास अब सात जंगली कुत्ते हैं, मेरी युद्ध शक्ति में कमी है, मैं गु मास्टर प्रतिद्वंद्वी नहीं चुन सकता। बाईं ओर यह जरौब है, इसका शरीर कांटों से भरा है और हमले की शक्ति एक सामान्य कुत्ते की तुलना में दोगुनी है। दाईं ओर गुलदाउदी अकेता कुत्ता जाता है। हेनरी फैंग की निगाहें इधर उधर घूमी और वो दाहिनी ओर चला गया। हालांकि हेजरॉग के पास आक्रमण की शक्ति अधिक थी, लेकिन इस रास्ते से गुजरने पर उसका नुकसान गंभीर होता। Fang Yuan के साथ जंगली कुत्ते घायल हो गए थे, अगर उनकी आंतों में कीलें चुभ गई तो इसका मतलब मौत थी। हेनरी फैंग के पास अनुभव था, हेजरॉग खतरनाक था, बिना किसी स्टील कवच वाले कुत्ते या इन कुत्ते, उसे जितना संभव हो सके उनसे बचना चाहिए।
ये सभी अनमोल अनुभव गु मास्टर्स द्वारा जानबूझकर छिपाए गए थे जब उन्हें विरासत के पहले कुछ महीनों के दौरान पता चला था। अधिकांश लोग स्वयं इन मुश्किलों में पड़ने के बाद ही सीखते हैं और दूसरों को भी इसका अनुभव कराना पसंद करेंगे। हेनरी फैंग ने बड़े कदम आगे बढ़ाए और कोहरा छंट गया। उसके पैर के पास सात जंगली कुत्ते बारीकी से पीछा कर रहे थे। रास्ते में उनकी Fang Yuan से लड़ाई हुई और वे सभी घायल हो गए। विशेष रूप से हान बुलियू के साथ तीव्र युद्ध में इसने उनकी जीवन शक्ति और युद्ध शक्ति को खर्च कर दिया। कुत्ते को गुलाम बनाने वाला गु हवा में उड़ता हुआ हेनरी फैंग के हाथों में पड़ता हुआ दिखाई दिया। जब कोहरा गायब हो गया तो Fang Yuan को बीस कुत्ते दास्ता गो प्राप्त हुए, सभी रैंक एक। कुत्ते की दास्ता गो को पुनः प्राप्त करना कठिन था, उन्हें कुत्ते की आत्मा में डाल दिया गया था। जब कुत्ता मर जाता है तो उनकी आत्मा नष्ट हो जाती है और कुत्ते को गुलाम बनाने वाला गु भी इसके साथ मर जाता है। भले ही गु मास्टर गु को विरासत में बहुत सारे रैंक एक कुत्ते की गुलामी लाए, इससे कोई मदद नहीं मिलेगी। धन्य भूमि की रहस्यमय शक्तियों के साथ ये गु मालिकों के हाथों में कुत्ते की दास्ता वाले गु को छीन लेगा और इसे वापस नहीं करेगा, केवल उनके लिए एक छोड़ देगा। कुछ कोशिशों के बाद गु मास्टर्स ने अपना सबक सीख लिया। कुल मिलाकर लगभग सात गुलदाउदी अकीता कुत्ते Fang Yuan के सामने आए। इन कुत्तों का फर नारंगी पीला था, नारंगी के रंग जैसा। उनके लंबे कान नीचे की ओर झुके हुए थे, जिससे उनके कान के छेद ढके हुए थे। वहीं उनके फर पर गुलदाउदी पैटर्न बने हुए थे। उनके शरीर का आकार एक सामान्य जंगली कुत्ते के समान या उससे भी थोड़ा छोटा था। लेकिन हेनरी फैंग की अभिव्यक्ति बदल गई। गुलदाउदी अकीता कुत्ते स्वाभाविक रूप से सहयोग में अच्छे थे, उनकी संख्या जितनी अधिक होगी वे उतने ही उग्र रूप से लड़ेंगे। और Fang Yuan का स्थान बहुत ही भयानक था, एक मैदान के बीच में बिना किसी इलाके के लाभ के। अगर वो केवल सात जंगली कुत्तों पर भरोसा करता तो उसे आसानी से निगल लिया जा सकता था। Fang Yuan का अंत हान बुलियू से बेहतर नहीं होगा। मुझे उस टीले की चोटी पर जाना है। केवल एक सांस के समय में Fang Yuan ने आसपास का निरीक्षण किया और बिना किसी हिचकिचाहट के टीले की ओर भाग गया। वो पांच कदम तक दौड़ा, इससे पहले कि गुलदाउदी अकीता कुत्तों ने उसे ढूंढ लिया। वुफ वुफ वुफ। वे भौंकने लगे जैसे ही कई गुलदाउदी अकीता कुत्तों ने प्रतिक्रिया दी। एक ही बार में आसपास के सभी गुलदाउदी अकीता कुत्ते एक स्थान पर एकत्र हो गए। जैसे ही वे हेनरी फैंग की ओर बढ़े, एक नदी जैसी संरचना बन गई।
ये स्थिति, यदि ये जंगली कुत्ते, बिजली का प्रतीक कुत्ता या हेजहॉग होता, तो ऐसा नहीं होता जब तक कि उन्हें आदेश देने के लिए कोई कुत्ता राजा न हो। लेकिन गुलदाउदी अकेता कुत्तों में सहयोग की प्रबल भावना थी। कुत्ते राजा के बिना भी वे अभी भी समन्वय कर सकते थे और एक समूह पर हमला कर सकते थे। ये व्यक्तिगत रूप से लड़ने से बिल्कुल अलग था। इससे पहले कि गुलदाउदी अकेता कुत्तों ने उसे घेर लिया, Fang Yuan बाल बाल टीले की चोटी पर पहुंच गया। हेनरी फैंग तब तक पीछे हट गया जब तक उसके पीछे एक चट्टान नहीं आ गई। गुलदाउदी अकेता कुत्ते फिर से चार्ज करने से पहले एक पल के लिए रुके। क्योंकि इलाका संकरा था, कुत्तों का समूह एक बार में केवल पंद्रह कुत्तों को ही बाहर भेज सका। हेनरी फैग ने तुरंत अपने साथ जंगली कुत्तों को उनसे बचाव करने का आदेश दिया। दोनों समूहों के बीच जोरदार लड़ाई हुई, क्योंकि Fang Yuan ने उन्हें रोकने के लिए अपने उत्कृष्ट हेरफेर का इस्तेमाल किया। उसी समय उसने अपना हाथ लहराया और पांच कुत्तों को गुलाम बनाने वाले गु को सही समय पर बाहर फेंक दिया। तुरंत उसके पास नई लड़ाकू सेनाएं थीं। पांच स्वस्थ गुलदाउदी अकेता कुत्ते घूमकर हेनरी फैंग से जुड़ गए, जिससे स्थिति उलट गई। मूल पंद्रह बनाम सात, बारह के मुकाबले दस हो गए। Fang Yuan ने फायदा उठाया। जैसे ही साथी दुश्मन बन गए, कुत्तों का समूह दहशत में आ गया। Fang Yuan ने उस अवसर का उपयोग हमला करने के लिए किया और छह गुलदाउदी अकेता कुत्तों को मार डाला, जबकि अन्य चार पीछे हट गए। वो मूल रूप से सभी दस गुलदाउदी अकेता कुत्तों को मार सकता था, लेकिन उसने चार गुलदाउदी अकेता कुत्तों को भागने देने का फैसला किया। Fang Yuan का समृद्ध अनुभव सिर्फ इस पहलू में नहीं था। उसके पास बीस कुत्ते गुलामी गो थे, लेकिन उसने उन सभी का उपयोग एक बार में नहीं, बल्कि बैचों में किया। इस इलाके ने युद्ध में प्रवेश करने वाले कुत्तों की संख्या को सीमित कर दिया। उसी समय जितने कम कुत्ते थे, उतना ही अधिक हेनरी फैग अपने उत्कृष्ट हेरफेर कौशल का उपयोग कर सकता था। जब अधिक कुत्ते होंगे तो Fang Yuan लड़ाई में अधिक विचलित हो जाएगा और उसका नियंत्रण कमजोर हो जाएगा। गुलदाउदी अकेता कुत्ते समूह ने Fang Yuan की रक्षात्मक रेखा पर फिर से हमला किया। Fang Yuan ने पूर्णता के साथ गणना की थी। हर बार जब उसने कुत्ते को गुलाम बनाने वाले गु का उपयोग किया, तो इसका उपयोग सबसे महत्वपूर्ण क्षेत्र में किया गया था। उसने न केवल सबसे स्वस्थ गुलदाउदी अकेता कुत्ते को चुना जो उसे मिल सकता था, बल्कि दुश्मन गुलदाउदी अकेता कुत्तों के गठन को भी बर्बाद कर दिया। ऐसे लाभ स्पष्ट नहीं थे, लेकिन समय के साथ उन्हें इससे बहुत लाभ हुआ। लगभग दस हमलों के बाद गुलदाउदी अकेता कुत्तों को हर बार खदेड़ दिया गया। Fang Yuan के पास तीन कुत्ते गुलामी वाले गु बचे थे और शेष दस या इतने ही गुलदाउदी अकेता कुत्ते डर के मारे भाग गए। ये सभी गुलदाउदी अकेता कुत्ते घायल थे। उनके मरते संघर्ष से बचने के लिए Fang Yuan ने उन्हें पहले ही छोड़ दिया था।
फिलहाल वे पहले से ही डरे हुए थे और उन्होंने पीछे हटने का फैसला किया। ये सब उन्हें आदेश देने के लिए कुत्ते के राजा की कमी के कारण है, अन्यथा वे इतनी आसानी से भाग नहीं पाते। Fang Yuan ने हमला न करने का फैसला करते हुए कुछ गंदी हवा छोड़ी। इस लड़ाई के बाद उनके साथ जंगली कुत्तों में से तीन बचे थे, लेकिन उन्हें सोलह गुलदाउदी के कुत्ते प्राप्त हो गए। हेनरी फैंग के कुशल नियंत्रण में उसने इन कुत्तों पर चोटें समान रूप से वितरित की। हालांकि उन सभी को चोटें आई थीं, फिर भी उन्होंने अपनी युद्ध शक्ति बरकरार रखी, जिससे Fang Yuan पिछले दौर में अपनी हार से काफी हद तक उबर गया। अध्याय तीन सौ उनचास। बड़ी बिजली का प्रतीक कुत्ता तेरहवां दौर, चौदहवां दौर, सत्रहवां दौर, अठारहवां दौर। Fang Yuan सभी चरणों से गुजर गया और उसके द्वारा नियंत्रित कुत्तों की संख्या में वृद्धि हुई। उन्नीसवें दौर के अंत तक उसके पास अस्सी से अधिक कुत्ते थे। उनमें से उनके पास चालीस से अधिक गुलदाउदी के कुत्ते, बीस से अधिक बिजली के प्रतीक कुत्ते और उन्नीस ही जरॉग थे। इस अवधि के दौरान उसने एक अन्य व्यक्ति की हत्या कर दी। ये रैंक तीन शिखर चरण जलपदगु मास्टर था, लेकिन आखिरकार उनकी मुलाकात बाई निंग बिंग से नहीं हुई। बीसवां दौर। हेनरी फैग अपने दिल में गिन रहा था। तीन राजाओं की विरासत में हर दस राउंड में कठिनाई तेजी से बढ़ती थी। बीसवें दौर के बाद सौ जानवर राजा होंगे और सैकड़ों से लगभग एक हजार जानवर एक साथ हमला करेंगे। कोहरे में फिर से बाएं, दाएं और केंद्र में प्रकाश छाया की तीन गांठें दिखाई दी। बीच वाला नारंगी रंग का था, एक विकट टोकरी के आकार का। बाईं ओर एक भयानक नीली बिजली स्थिर चमकती हुई और एक पत्थर की चक्की के आकार की थी। दाहिनी ओर ये पानी में चंद्रमा, कोहरे में फूल की तरह था। ये एक हरी सफेद निराकार प्रकाश छाया थी। तीनों में से ये सबसे छोटी प्रकाश छाया थी। हेनरी फैंग स्पष्ट था, प्रकाश छाया का आकार जानवर समूह के आकार को दर्शाता है। ये जितना बड़ा होगा उतने अधिक जानवर होंगे। सामने की नारंगी छाया गुलदाउदी के कुत्तों का प्रतिनिधित्व करती थी, जिनकी संख्या लगभग दो सौ थी। बाईं ओर भयानक नीली छाया थी, जिसमें एक सौ पचास बिजली के प्रतीक कुत्ते दिख रहे थे। दाहिनी ओर एक हरी सफेद छाया थी, जो इन कुत्तों के समूह को दिखा रही थी, जिनकी संख्या केवल सौ के आसपास थी। Fang Yuan ने अपनी पसंद से गुलदाउदी के कुत्तों को हटा दिया। एक बार जब गुलदाउदी के कुत्ते समूह के पास एक कुत्ता राजा होता तो वे और भी अधिक एकजुट हो जाते। जितनी बड़ी संख्या उतनी अधिक उनकी युद्ध शक्ति।
दो सौ से अधिक गुलदाउदी अकेता कुत्ते वर्तमान Fang Yuan के लिए एक आपदा थे। इसके बाद उन्होंने इन कुत्ते समूह को खारिज कर दिया। ये इन कुत्ते बहुत अनोखे थे, उनके पास भौतिक शरीर नहीं था और वे कुत्ते के आकार में इन ऊर्जा की एक गांठ की तरह हवा में तैर रहे थे। साधारण हमले उन्हें नहीं मार सकते, वे पहाड़ की चट्टानों में भी घुस सकते हैं, जमीन के माध्यम से चरणबद्ध हो सकते हैं और पानी के नीचे छिप सकते हैं आदि। Fang Yuan के कुत्तों में उन्हें मारने की क्षमता नहीं थी। बिजली का प्रतीक कुत्ते केवल गति का प्रतिनिधित्व करते थे, उनमें बिजली उत्सर्जित करने की क्षमता नहीं थी। कुछ देर सोचने के बाद हेनरी फैंग ने बायां रास्ता चुना। कोहरा छंटने के बाद कुत्तों के समूह ने उसे घेर लिया और धीरे धीरे उसके साथ साथ चलने लगा। एक रैंक दो कुत्ते का गुलाम आसमान से गिर गया, उसकी हथेली में उतर गया। जब वो कोहरे से बाहर निकला तो बिजली का प्रतीक कुत्तों का समूह इलाके में घूम रहा था। टीले पर एक बड़ा कुत्ता घास पर लेटा हुआ सो रहा था। ये अपने आकार के सामान्य बिजली प्रतीक कुत्ते से दो गुना बड़ा था। इसका शरीर गहरे नीले फर से ढका हुआ था, तेज और कांटेदार, स्थिर रूप से बह रहा था। ये सो जानवरों का राजा था। हाइफन बड़ी बिजली का प्रतीक कुत्ता। एक ईश्वरीय उपहार। Fang Yuan युद्ध की स्थिति से स्पष्ट था, क्योंकि उसकी आंखें तेज रोशनी में चमक रही थीं और उसने तुरंत अपना निर्णय ले लिया। उसने अपना हाथ हिलाया और अपने सभी सैनिकों को बाहर भेज दिया। बीच में अस्सी से अधिक कुत्तों ने उसे घेर लिया और बड़े बिजली के प्रतीक कुत्ते की ओर बढ़ने लगे। बड़े बिजली के प्रतीक कुत्ते की प्रतिक्रिया तेज थी, उसके कान हिल गए और उसने अपनी आंखें खोली और तुरंत खड़ा हो गया। उसने अपना सिर उठाया और पास के बिजली प्रतीक कुत्ते समूह को इकट्ठा करते हुए चिल्लाया। अपने राजा से आदेश पाकर आसपास के बिजली प्रतीक कुत्तों ने प्रतिक्रिया व्यक्त की और तेजी से सभी दिशाओं से कुत्ते राजा के पास इकट्ठा हो गए। हालांकि बिजली के प्रतीक कुत्तों की गति बहुत तेज थी, Fang Yuan के पास पढ़ल थी। उसके पास जो ताकत थी, उसने उसे इकट्ठा किया और उसका इस्तेमाल अपने दुश्मनों के नेता पर सामूहिक हमला करने के लिए किया। पास के कुछ बिजली प्रतीक कुत्ते Fang Yuan से भी तेज थे और कुत्ते राजा के पास इकट्ठे हो गए। शुल्क। हेनरी फैंग की आंखें संकल्प से चमक उठी। इस समय झिझक सबसे बड़ी वर्जना थी। एक बार जब उसने अपना मन बना लिया तो वो निडर होकर आगे बढ़ेगा। बचाव करने वाले बिजली प्रतीक कुत्ते जल्दी ही अभिभूत हो गए। Fang Yuan की संरचना कड़ी थी, जबकि बिजली के प्रतीक कुत्ते शिथिल स्थिति में थे, क्योंकि उनमें से अधिकांश अभी तक कुत्ते राजा तक नहीं पहुंचे थे। उफ! सु जानवरों के राजा बड़े बिजली के प्रतीक कुत्ते के रूप में अपनी प्रजा को वध करते देख उसकी आंतरिक क्रूरता उजागर हो गई, क्योंकि उसने अपने पंजे लहराते हुए हेनरी फैंग की ओर हमला किया।
युआन फैग ने इच्छा व्यक्त की और 20 बिजली प्रतीक कुत्ते दो समूहों में विभाजित हो गए, बाएं और दाएं तरफ। उन्नीस हिजरॉग पंक्तिबद्ध होकर बड़े बिजली के प्रतीक कुत्ते पर निर्भर होकर आक्रमण कर रहे थे। शेष कुत्ते हाइफन चालीस से अधिक गुलदाउदी अकेता कुत्ते Fang Yuan को घेरे हुए थे, धीरे धीरे फैल रहे थे और हेजरॉग के साथ आगे बढ़ रहे थे। बड़ा बिजली प्रतीक कुत्ता Fang Yuan के घेरे में गिर गया था, बीच में फंस गया था। हेनरी फैग ने अपनी मानसिक ऊर्जा के खर्च, अपने कुत्ते समूह को संगठित करने और सबसे उत्तम समन्वय का उपयोग करने की परवाह नहीं की। बड़े बिजली प्रतीक कुत्ते की गति सामान्य बिजली प्रतीक कुत्ते की तुलना में अधिक थी, लेकिन Fang Yuan के घेरे के कारण इसका सबसे बड़ा लाभ सीमित था। वो अपनी प्रजा को इकट्ठा करके जोर जोर से भौंकने लगा। इसकी प्रजा इसे बचाने की कोशिश करते हुए उन्माद में इधर उधर भाग रही थी। Fang Yuan को बड़े बिजली के प्रतीक कुत्ते को फंसाना था। बाहरी कुत्ते समूह के हमलों को रोकते समय उसे बहुत दबाव का सामना करना पड़ा और उसके सिर में दर्द होने लगा, क्योंकि उसके माथे से पसीना निकलने लगा। स्थिति खतरनाक थी। यदि वो उनसे सीधे लड़ता, भले ही वो जीत जाता, तो ये एक दुखद जीत होती और उसके सैनिक कम हो जाते। इस प्रकार उन्होंने कुत राजा को पकड़ने कुत के दृष्टिकोण के बारे में सोचा। लेकिन अगर वो इस जानवर राजा को नियंत्रित नहीं कर सका तो हेनरी फैंग पकौड़ी के अंदर भरने वाला बन जाएगा। न केवल वो इस दौर में असफल हो जाएगा, बल्कि उसे अपनी जान भी गंवानी पड़ सकती है। इस गु अमर धन्य भूमि में विरासत के गु कीड़ों के अलावा अन्य गु को संगठित नहीं किया जा सकता है। इस प्रकार गु मास्टर्स के लिए मरना आसान था। Fang Yuan की ताकत क्यों एक गु सभी प्रयासों से गु का उपयोग नहीं किया जा सका। बेशक उसके पास अपना अंतिम तुरुप का एक था हाइफन स्परिंगॉटम सिकाड़ा, लेकिन स्परिंगॉटम सिकाड़ा की वर्तमान स्थिति के साथ हालांकि वो इसे सक्रिय कर सकता था, लेकिन ऐसा करने में एक बड़ा जोखिम था। उसके आत्मविस्फोट करने और बिना कुछ लिए मरने की संभावना थी। इस प्रकार जब तक उसे अत्यधिक मजबूर नहीं किया जाता और उसके पास कोई अन्य विकल्प नहीं बचा होता, तब तक युआन फैंग इसका अचानक उपयोग नहीं करेगा। उसके माथे पर पसीना बूंदों के रूप में एकत्रित होकर जमीन पर गिर रहा था। हेनरी फैग ने इसे पूछने की परवाह नहीं की। वो रैंक दो कुत्ते की गुलामी करने वाले गु को पकड़ रहा था और अभी तक हमला नहीं किया था। उसे सबसे अच्छा मौका मिल रहा था। एक रैंक के कुत्ते को गुलाम बनाने वाले गु का उपयोग करके और सामान्य कुत्तों को वश में करके वो इसे आधे अधूरे मन से कर सकता था, लेकिन एक रैंक दो कुत्ते की दास्ता गु का उपयोग करके एक सौ जानवर राजा को वश में करने में विफलता की संभावना थी।
ऐसा इसलिए है क्योंकि सु जानवरों के राजा के शरीर पर प्राकृतिक गुकीरे हैं। ये गु Fang Yuan की योजनाओं को बर्बाद कर सकते हैं। उसके पास केवल एक मौका था, अगर रैंक दो कुत्ते की गुलामी करने वाले गु को नष्ट कर दिया जाता तो वो समाप्त हो जाता। इस प्रकार उसे सावधान रहना पड़ा। वुफ। बड़ा बिजली प्रतीक कुत्ता चिंतित हो रहा था। उसने अचानक अपना मुंह खोला और नीले प्लाज्मा की एक गांठ बाहर निकाल दी। गहरा नीला प्लाज्मा किसी चिपचिपे पदार्थ जैसा था जो ऊपर से गिर रहा था। जैसे ही वो घास पर गिरा, वो नष्ट नहीं हुआ बल्कि चमकता रहा, जिससे घास और चट्टानें चटकने की आवाज के साथ जलकर काली होगी। ये रैंक दो प्लाज्मा गु है। Fang Yuan ने तुरंत इस प्लाज्मा के पीछे के अपराधी को पहचान लिया। प्लाज्मा गु में मजबूत आक्रमण शक्ति नहीं थी। हालांकि हमला बहुत अचानक हुआ था और Fang Yuan के कई गुलदाउदी अकेता कुत्तों को अपनी चपेट में ले लिया। उसने तुरंत प्लाज्मा के इस क्षेत्र में कुत्तों को पहले सेकंड में पीछे हटने का आदेश दिया। कुत्तों के सारे बाल जल गए थे और वे करंट से लकवाग्रस्त होने के बाद धीमी गति से चल रहे थे, परंतु उनमें अभी भी कुछ लड़ने की शक्ति शेष थी। वुफ वफ वफ। बड़े बिजली के प्रतीक कुत्ते ने प्लाज्मा को बाहर निकालना जारी रखा क्योंकि उसने घास के एक बड़े क्षेत्र को कवर किया था। युआन फैंग की भौहें कसकर चिपकी हुई थीं, उसकी अभिव्यक्ति गंभीर हो रही थी। प्लाज्मा गु की आक्रमण शक्ति अधिक नहीं थी, लेकिन ये कुछ समय के लिए इलाके को प्रभावित करेगी। इस अवधि के दौरान ये क्षेत्र Fang Yuan के कुत्तों के लिए निषिद्ध क्षेत्र होगा। Fang Yuan की सेना पहले से ही केंद्र में थी, उनके पास हिलने के लिए ज्यादा जगह नहीं थी। प्लाज्मा ने इस नुकसान को और बढ़ा दिया, जिससे सैनिकों को जुटाने या उनके गठन को बदलने में हेनरी फैंग की योजनाओं में एक बड़ा प्रतिबंध लग गया। बिना कोई विकल्प बचे, Fang Yuan को अपने सैनिकों को फिर से तैनात करना पड़ा। उसने मूल रूप से बिजली के प्रतीक कुत्तों को रक्षा की बाहरी रेखा पर रखा था, लेकिन अब वे सु जानवर राजा से निपटने के लिए अंदर चले गए। उन्होंने सौ से अधिक बिजली प्रतीक कुत्तों से बचाव के लिए गुलदाउदी अकेता कुत्तों को भेजा। बिजली के प्रतीक कुत्ते प्लाज्मा से प्रभावित क्षेत्र में स्वतंत्र रूप से घूम रहे थे। वास्तव में विद्युत प्रवाह की उत्तेजना के कारण उनकी गति भी बढ़ गई थी। ये दृश्य Fang Yuan के लिए बेहद नुकसानदायक हो गया था। लाइटनिंग सिंबल कुत्तों के मन में hundred beast king big lightning symbol कुत्ते के प्रति स्वाभाविक रूप से कुछ डर और झिझक थी। इससे Fang Yuan का हेरफेर कठिन और अधिक ऊर्जा ग्रहण हो गया और साथ ही उसका नियंत्रण कमजोर हो गया। रक्षा की बाहरी रिंग में गुलदाउदी अकेता कुत्तों की गति बिजली के प्रतीक कुत्तों से कम थी। वे केवल रक्षा की एक तंग रिंग बना सकते थे और उनके खिलाफ निष्क्रिय रूप से बचाव कर सकते थे।
यदि वे बिजली के प्रति कुत्ते होते तो Fang Yuan अभी भी पतंगबाजी के माध्यम से उन्हें प्रतिबंधित करने के लिए गति का उपयोग कर सकता था। धीरज रखो, हमें इसे सहना होगा। मैंने पहले ही सु जानवरों के राजा के पहले गु के बारे में जान लिया है। अगला, हमें जारी रखना होगा। हालांकि वो खतरे में था, हेनरी फैंग का दिल अभी भी शांत और शांतिपूर्ण था। हर बार जब प्लाज्मा गु सक्रिय होता था तो उसे पांच सांसों की शीतलन की आवश्यकता होती थी। प्लाज्मा गु को भी आराम की जरूरत थी। इन पांच सांसों के दौरान Fang Yuan प्लाज्मा गु के हमले के डर के बिना रैंक दो कुत्ते दास्ता गु को सक्रिय कर सकता था। लेकिन हेनरी फैंग को नहीं पता था कि इस जानवर राजा के पास और क्या गु है। सुरक्षित रहने के लिए उन्हें परीक्षण जारी रखना पड़ा। समय बीतता रहा और हेनरी फैंग के लिए स्थिति कठिन होती जा रही थी। उसने चौदह बिजली प्रतीक कुत्तों को खो दिया था, केवल नौ बचे थे। हेजरॉग बिजली के प्रतीक कुत्ते के समान नस्ल के नहीं थे, इस प्रकार हठातों की संख्या कम थी, लेकिन केवल ग्यारह बचे थे। सबसे अधिक नुकसान गुलदाउदी अकेता कुत्तों को हुआ, वे लगभग पचास से गिरकर बीस से भी कम रह गए। लेकिन हेनरी फैंग उन जानवरों में से ये पता लगाने में कामयाब नहीं हो सका कि राजा के पास दूसरा गुट्ठा। उसने हड़ताल करने का फैसला किया। मैं अब और इंतजार नहीं कर सकता। सबसे अधिक संभावना है इस बड़े बिजली के प्रति कुत्ते पर केवल एक है। उसे जोखिम उठाना पड़ा। यदि वो प्रतीक्षा करता रहा तो उसकी रक्षा पंक्ति पूरी तरह से टूट जाएगी। रैंक दो कुत्ते की दास्ता गु। जबकि बड़े बिजली के प्रति कुत्ते ने एक प्लाज्मा बोल्ट को बाहर निकाला, Fang Yuan ने तुरंत मारा और अपने गु को मुक्त कर दिया। Fang Yuan की देखरेख में कुत्ते को गुलाम बनाने वाले गु ने सफलतापूर्वक बड़े बिजली के प्रति कुत्ते में उड़ान भरी और खुद को उसकी आत्मा में स्थापित कर लिया। मानसिक ऊर्जा के संदर्भ में एक निराकार प्रभाव ने हेनरी फैंग पर उसके कुत्ते को गुलाम बनाने वाले गु के माध्यम से हमला किया। Fang Yuan का सिर पहले से ही दर्द कर रहा था, लेकिन इस हमले को झेलने के बाद उसे तुरंत चक्कर आ गया। ये सुजानवर राजा की आत्मा थी, दास्ता के प्रति प्रतिरोध। सुजानवर राजा को वश में करना आसान नहीं था। हेनरी फैंग का शरीर डगमगा रहा था और वो सहन करते हुए अपने दांत भींच रहा था। एक मानसिक संबंध ने Fang Yuan और बड़े बिजली के प्रति कुत्ते को संवाद करने की अनुमति दी। कुत्ता पहले भी विरोध कर रहा था, युआन फैंग को टुकड़ों में काटना चाहता था, लेकिन कुछ ही देर बाद उसने भौंकना शुरू कर दिया और हेनरी फैंग पर प्यार से अपनी पूंछ हिलाने लगा। आसपास के बिजली प्रतीक कुत्ते समूह ने कुत्ते राजा की पुकार सुनी और अपना हमला रोक दिया। गहन युद्ध समाप्त हो गया था और शांति लौट आई थी। Fang Yuan मौके पर खड़ा था, अपना सिर घुमा रहा था और युद्ध के मैदान को देख रहा था।
जोखिम का फल मिला। हालांकि उसे कुछ नुकसान हुआ था, लेकिन अपने चारों ओर देखने पर हाइफन वहां कम से कम 120 बिजली के प्रतीक कुत्ते थे। भूलने की बात नहीं है, उसके पास 100 जानवर राजा थे जिनके पास प्लाज्मा उठा। हेनरी फैंग की युद्ध शक्ति बढ़ी। अध्याय 350। कुत्ते की हिम्मत गु आगे कोहरा घना था। Fang Yuan कोहरे में चल रहा था, उसके बगल में कुत्तों का एक बड़ा समूह था। ग्यारह जरॉग, एक सौ बत्तीस बिजली प्रति कुत्ते, सत्रह गुलदाउदी अकेता कुत्ते। इसके अलावा वहां एक सौ जानवर राजा, बड़ा बिजली प्रति कुत्ता था। स्वर्गीय शक्ति द्वारा प्रतिबंधित कुत्ते के समूह ने चुपचाप, शांत और आज्ञाकारी, बिना आवाज किए हेनरी फैंग का पीछा किया। कोहरे की दुनिया में सब खामोश था। ये इतना शांत था कि हेनरी फैंग को अपनी सांसें सुनाई दे रही थीं। हालांकि उसने 20 राउंड झेले थे और उसके हाथ में कुत्ते अब तक के उच्चतम स्तर तक पहुंच चुके थे, Fang Yuan आशावादी नहीं था। इस तीन राजाओं की विरासत में हर 10 राउंड में कठिनाई कई गुना बढ़ जाती थी। हालांकि मेरे पास अब सौ से अधिक कुत्ते हैं, लेकिन अगले 10 राउंड में जीवित रहना और मेरे पहले प्रयास में 30वें राउंड तक पहुंचना संभव नहीं होगा। आसान 30 राउंड किंग वान विरासत में अपने पहले प्रयास के लिए Fang Yuan का लक्ष्य था। उनके पिछले जीवन में तीन राजाओं की विरासत कई वर्षों के बाद पूरी तरह से खत्म हो गई थी। Fang Yuan को सेंचा पर्वत पर काफी समय बिताना होगा। एक बार में विरासत प्राप्त करने का प्रयास करना यथार्थवादी नहीं था। तीन राजाओं की विरासत तीनों थे कठोर। भले ही हेनरी फैंग के पास सौ जानवर राजा और सौ से अधिक कुत्ते हों, वो केवल अपनी वर्तमान स्थिति को स्थिर कर सकता था। भविष्य के दौरों में यदि वो उनमें से किसी में भी लापरवाह हो गया तो वो सब कुछ खो सकता है, उन कुत्तों को खो सकता है जिन्हें उसने कड़ी मेहनत से वश में किया था, और यहाँ तक कि अपना जीवन भी खो सकता है। एक राक्षसी विरासत एक रूढ़ थी। किंग वन की ये विरासत, हम जितनी गहराई तक जाएंगे, ये गुलामी के रास्ते मास्टर के लिए उतना ही फायदेमंद होगा। मैं अपने पिछले जीवन में पहले भी गुलामी के रास्ते पर चला था, लेकिन इस बार मैं ताकत के रास्ते पर चलने वाला मास्टर हूँ। उस खतरनाक लड़ाई का अनुभव करने के बाद हेनरी फैंग का सिर अभी भी चक्कर आ रहा था। अपनी मानसिक ऊर्जा का इतनी तीव्रता से उपयोग करना, अपनी सारी ऊर्जा कुत्तों के समूहों को युद्ध के लिए नियंत्रित करने में खर्च करना, ये प्रतिक्रिया थी। लेकिन अगर ये एक मजबूत आत्मा वाले मास्टर की गुलामी का रास्ता होता तो ऐसे लक्षण बहुत छोटे होते। गुलामी के रास्ते पर गु मास्टर्स ने जानवरों या कीड़ों को गुलाम बना लिया। उन्हें एक ही समय में बड़ी संख्या में कीड़ों या जानवरों को नियंत्रित करना पड़ता है, इससे उनकी मानसिक ऊर्जा का बहुत अधिक उपयोग होता है। इस प्रकार गुलामी पथ के फू मास्टर्स अक्सर अपनी आत्मा की गुणवत्ता को प्रशिक्षित करने और बढ़ाने के लिए फू कीड़े के एक विशेष सेट का उपयोग करते थे।
किंग वान की विरासत में स्वर्गीय शक्ति ने फू मास्टर्स की आत्मा संवर्धन को बिल्कुल भी प्रतिबंधित नहीं किया। इस प्रकार दास्ता पद गु मास्टर्स को किंग वान इनहेरिटेंस में एक बड़ा फायदा हुआ। लेकिन गुलामी का रास्ता बहुत कठिन है। सबसे पहले भोजन एक बहुत बड़ा बोझ था। आपके जानवर या कृमि समूह का आकार जितना बड़ा होगा, आपको उतना ही अधिक भोजन की आवश्यकता होगी। दूसरे, मजबूत कृमि या जानवरों को भर्ती करना आसान नहीं है। कोई भी कर सकता है, आसानी से प्रतिक्रिया झेलते हैं, एक बेवकूफ में बदल जाते हैं। गुलामी की राह पर चलने वाले गुमास्टर्स अपने जानवरों या कीड़ों पर अत्यधिक भरोसा करते हैं, उनका शरीर कमजोर होता है और अकेले होने पर वे आसानी से निपट जाते हैं। हेनरी फैग ने अपने मन में विश्लेषण किया। गुमास्टर्स की विभिन्न शैलियों की अपनी अपनी खूबियां और कमजोरियां, कठिनाइयां और फायदे थे। दुनिया बदल रही थी, दुनिया बदल रही थी। वर्तमान गु दुनिया में क्यों पथ अस्तित्वहीन था, शक्ति पथ घट रहा था, केवल अपने पूर्व गौरव का निशान बचा था। गुलामी का रास्ता बेहद सामान्य था और ऊपर उठना कठिन था। कभी कभी कुछ दास्ता पथ विशेषज्ञ उभरते हैं, लेकिन टूटते तारे की तरह गायब हो जाते हैं, केवल एक पल के लिए चमकते हुए। गुलामी पथ गुमास्टर्स को संसाधनों की भारी आवश्यकता है। ये मन और शरीर के लिए थका देने वाला है, यहाँ तक कि एक मध्यम आकार का कबीला भी गुलामी पथ गु मास्टर को खिलाने का जोखिम नहीं उठा सकता है। अधिक से अधिक बड़े या सुपर कबीले पालन पोषण करना चुनेंगे। युद्ध के उद्देश्यों के लिए कुछ गुलामी पथ फू मास्टर्स। राक्षसी पथ के भीतर दास्ता पथ फू मास्टर्स के लिए जीवित रहना और भी कठिन है, इसलिए मैंने ये रास्ता नहीं चुना। हेनरी फैग ने अपने दिमाग पर ध्यान केंद्रित करते हुए अपनी आत्मा को शांत किया। थोड़ी देर बाद उसे लगा कि उसका सिर साफ हो रहा है, क्योंकि चक्कर आना कम हो गया है। उसने चारों ओर देखते हुए अपनी आंखें खोली। उसके बाएं, दाएं और सामने एक एक हल्की छाया थी। पहले रोशनी की परछाइयां धुंधली होती थीं, लेकिन 20 राउंड के बाद वे बेहद स्पष्ट हो गए। बाईं छाया गुलदाउदी के कुत्तों का एक समूह थी, उनमें से लगभग 200 थे। कुछ जमीन पर फैलकर आराम कर रहे थे, कुछ खेल रहे थे, जबकि बाकी अपनी मां का दूध पी रहे थे। हेनरी फैंग ने गहनता से देखते हुए अपनी निगाहें एकाग्र की। गुलदाउदी के कुत्तों के जानवर राजा दूसरों से अलग थे। वे जितने मजबूत थे, उनका शरीर उतना ही छोटा था। विशेष रूप से एक अराजक युद्ध क्षेत्र में जानवर राजा कुत्तों के समूहों के साथ मिल जाता है और छिप जाता है। ये खुद को बचाने का एक अच्छा तरीका था। हंड्रेड बीस्ट किंग कहाँ हो सकता है? Fang Yuan ने चारों ओर देखा और अचानक प्रकाश छाया बदल गई, जिसमें एक गु दिखाई दे रहा था। ये गु मुट्ठी के आकार का, कंकड़ के आकार का, गहरे भूरे रंग का था। उसकी सतह चिकनी थी, जैसे उस पर तेल की परत हो। कुत्ते ने गु को खा लिया।
Fang Yuan ने पहले सेकंड में इस गु को पहचान लिया। जानवर समूह के बाद आने का मतलब है कि अगर मैं गुलदाउदी अकेता कुत्तों के इस समूह को चुनता हूँ और जीत हासिल करता हूँ तो मुझे एक कुत्ते की हिम्मत गो मिलेगी। थोड़ी देर बाद ये हल्की छाया गायब हो गई। Fang Yuan ने अपना निर्णय नहीं लिया, लेकिन बीच वाले की ओर देखा। उसके सामने की हल्की छाया में काले काले कुत्तों का समूह दिख रहा था। ये कुत्ते एक दूसरे पर भौंक रहे थे, हमला कर रहे थे और एक साथ टकरा रहे थे। इसमें इस प्रकार के कुत्तों की क्रूरता और हिंसक प्रकृति को दर्शाया गया है। ये स्टील कवच कुत्ता था। इस प्रकार के कुत्ते पर चमड़े का कवच होता था। चमड़े का कवच स्टील की तरह गहरा और भारी होता था। इसमें मजबूत सुरक्षा होती थी। बड़े होने की प्रक्रिया में कुत्ते एक दूसरे से टकराते थे ताकि उनके बड़े होते शरीर की तीव्र खुजली कम हो सके। स्टील आर्मर कुत्ते के सुजानवर राजा का आकार बड़े बिजली के प्रतीक कुत्ते के समान था। ये कुत्तों के समूहों के बीच बहुत ध्यान देने योग्य था। हेनरी फैग ने इसे लगभग तुरंत ही ढूंढ लिया। इसके तुरंत बाद हल्की छाया चमकी और एक गु प्रकट हुआ। ये गु Fang Yuan इससे परिचित था। उसने पहले इसका प्रयोग किया था। रैंक दो कुत्ते की दास्ता गु। अगर मैं स्टील आर्मर कुत्ता समूह चुनता हूँ और जीता हूँ तो मुझे कुत्ते की दास्ता मिलेगी गु। हेनरी फैग ने अपनी निगाहें दाहिनी ओर घुमाते हुए बुदबुदाया। दाहिनी ओर की हल्की छाया में कोई कुत्ता नहीं था। इसके बजाय इसने एक पहाड़ी दृश्य दिखाया जिसमें भूरे सफेद पहाड़ी चट्टानें और चट्टानें हवा के साथ लहराते हरे पेड़ थे। थोड़ी देर बाद ये छवि गायब हो गई, पहले जैसा कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। ये किंग वान विरासत को छोड़ने का एक मौका है। हेनरी फैंग उसके दिल में जानता था। किंग वान इनहेरिटेंस को धन्य भूमि के अंदर बनाया गया था। गु मास्टर सजो प्रवेश करते थे उन्हें स्वर्गीय शक्ति द्वारा प्रतिबंधित कर दिया गया था। वे अपनी इच्छा से प्रवेश करने या छोड़ने में असमर्थ थे। लेकिन तीन राजाओं की विरासत बिना निकास वाली जगह नहीं थी, उसमें बचे रहने की उम्मीद थी। प्रत्येक निर्धारित अंतराल पर विरासत से पीछे हटने का मौका मिलेगा। इस बार की तरह यदि हेनरी फैग ने सही पक्ष चुना तो जब वो कोहरे से बाहर निकलेगा तो उसे बाहर ले जाया जाएगा। वो पहाड़ी क्षेत्र में दिखाई देगा जैसा कि हल्की छाया में दिखाया गया था, और ये पहाड़ी कमर बहुत दूर नहीं थी, ये सेंचा पर्वत पर कहीं थी। लेकिन हेनरी फैग ने सही पक्ष नहीं चुना। मेरे पास आगे बढ़ने के लिए पर्याप्त संसाधन है। अगर मैं अभी चला जाता हूँ तो ये बहुत अफसोस की बात है। बेशक बाद में मुझे जाने का मौका नहीं मिलेगा। ये भी एक निराकार परीक्षण था। कई गु मास्टर्स, हालांकि उनके पास ताकत थी, सुरक्षित रहने के लिए उन्होंने इतना अच्छा अवसर बर्बाद करते हुए हार मानने और विरासत छोड़ने का फैसला किया। कुछ गु मास्टर्स के पास कोई प्रतिभा नहीं थी, लेकिन वे लापरवाही से आगे बढ़ गए, पीछे हटने का अवसर चूक गए, वे अफसोस में मर गए। हेनरी फैंग में साहस की कभी कमी नहीं थी, उन्होंने दृढ़तापूर्वक इस अवसर को छोड़ दिया।
उनके लिए केवल दो ही विकल्प थे। बाईं ओर ये गुलदाउदी अकेता कुत्ते हैं। ये कुत्ता सबसे एकजुट है और कुत्ते के राजा का स्थान अज्ञात है। अगर मैं जीतता हूँ तो मुझे डॉबेगट्स गो मिलता है। डॉबेगट्स गो रैंक दो का पूरक गु है दास्ता पथ। इसका उपयोग कुत्तों पर किया जाता है। एक बार सक्रिय होने के बाद ये मेरे कुत्तों के साहस और मनोबल को एक निश्चित सीमा तक बढ़ने देता है, उनके डर को दूर करता है और उनकी पूरी युद्ध शक्ति को बाहर निकालता है। Fang Yuan ने अपने पिछले मैच के बारे में सोचा। उसे बड़े बिजली प्रतीक कुत्ते पर हमला करने के लिए बिजली प्रतीक कुत्तों का उपयोग करने के लिए मजबूर होना पड़ा। अंत में बिजली के प्रतीक कुत्ते भयभीत थे और घबराहट में लड़ते थे। उनकी युद्ध शक्ति सामान्य से बहुत कम थी। उन्हें लड़ने के लिए मजबूर करने के लिए हेनरी फैंग को अपनी मानसिक ऊर्जा बर्बाद करनी पड़ी, जिससे उनका दिमाग थका हुआ महसूस करने लगा। पशु राजाओं ने साधारण जंगली पशुओं का दमन किया और उनमें भय उत्पन्न किया। लेकिन अगर Fang Yuan ने पहले कुत्ते की आंत गु का इस्तेमाल किया था तो इसे बिजली के प्रतीक कुत्तों पर इस्तेमाल किया था। ये बिजली प्रतीक कुत्ते बेहद साहसी महसूस करेंगे, अब भयभीत नहीं होंगे और बड़े बिजली प्रतीक कुत्ते पर बहादुरी से हमला कर सकते हैं। इस प्रकार कुत्ते ने गु को मार डाला। हालांकि हमलावर गु नहीं था, ये सबसे अच्छा पूरक गु था। इसने कुत्तों को निशाना बनाया, जिससे उनका साहस दो गुना या तिगुना हो गया, जिससे उनका मनोबल आसमान पर पहुंच गया। डॉबेगट्स गु केवल दूसरे स्थान पर है। ये सामान्य कुत्तों को सौ जानवरों के राजाओं के प्रति अपने डर को दबाने की अनुमति दे सकता है। इससे ऊपर माउंटेन गु के ऊपर रैंक तीन का कुत्ता गटसा होगा, जो एक हजार जानवरों के राजा के प्रति डर का विरोध करने में सक्षम है। रैंक चार पर ये समुद्र गु के ऊपर कुत्ते की आंत होगी, जो असंख्य जानवर राजा की आभा का विरोध करने में सक्षम होगी। यदि ये पांचवें स्थान तक पहुंच सकती है तो ये स्वर्ग गु के ऊपर कुख्यात कुत्ते की आंत होगी। ये कुत्तों को उन्माद में डाल सकती है। पागल हो जाना और सुनामी की तरह हमला करना, यहाँ तक कि कुत्तों के सम्राट को पलटने का साहस भी रखना। Fang Yuan स्पष्ट रूप से जानता था और यहाँ तक कि जानता था कि किंग वन इनहेरिटेंस में डॉगगट्स श्रृंखला के रैंक एक से पाँच गो थे। अपने पिछले जीवन में कई लोगों ने रैंक तीन और चार डॉगगट्स गो प्राप्त किया था और एक भाग्यशाली व्यक्ति भी था जिसने स्वर्ग गु के ऊपर एकमात्र रैंक पाँच डॉगगट्स प्राप्त किया था। अगर मैं किंग वन इनहेरिटेंस को जीतना चाहता हूँ तो कुत्ते की हिम्मत गु जरूरी है। हेनरी फैंग को स्वीकार करना पड़ा। उसके मन में हमेशा कुत्ते की आंत गु के प्रति इच्छा थी, लेकिन उसके कदम बाईं ओर नहीं बढ़े बल्कि आगे बढ़ गए। हाइफन उन्होंने स्टील आर्मर डॉग ग्रुप को चुना। हालांकि वो चाहता था कि कुत्ता गु को बुरी तरह से कुचल डाले, लेकिन वो लालच से अभिभूत नहीं था।
गुलदाउदी अकेता कुत्ते बेहद एकजुट थे, वे समूह लड़ाई में बेहद मजबूत थे, ये एक कठिन लड़ाई होगी। उसी समय वे कुत्ते राजा ने खुद को बहुत अच्छी तरह छुपाया, हेनरी फांग इसे ढूंढ नहीं सका, ये एक बड़ा खतरा होगा। लेकिन स्टील कवच वाले कुत्ते अलग थे। उनका कुत्ता राजा बहुत स्पष्ट था और Fang Yuan के हाथों में उसके पास एक विशेष उपकरण था जो स्टील कवच कुत्तों के खिलाफ बेहद प्रभावी था। Fang Yuan कोहरे से बाहर चला गया और स्टील कवच कुत्ते समूह सतर्क था, तुरंत प्रतिक्रिया हुई। सु जानवरों के राजा के रूप में बड़ा स्टील कवच कुत्ता चिल्लाया, जिससे कुत्ते भाग गए और उसके पास इकट्ठा हो गए। पूरी प्रक्रिया के दौरान Fang Yuan चुपचाप देखता रहा। उसने पहले की तरह हमला नहीं किया, क्योंकि पिछली बार उसके पास रैंक दो का कुत्ता गुलाम गुठा, लेकिन अब उसके पास ये नहीं था। इस दौर को पार करने के लिए उसे कुत्तों के इस समूह को खत्म करना था और इनाम के रूप में कुत्ते को गुलाम बनाने वाला गु प्राप्त करना था। अध्याय तीन सौ इक्यावन।